हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? Myself Amit Mahajan and welcome you all on this incredible platform of Physics Wallah. तो कैसे हो यार आप सब लोग, क्या हाल चाल है जी? यस, यशवंत हैं, नीतीश हैं, रचित, प्रज्वल, जहरा, ईशु, प्रिया, शाहिद, सौम्य, राशिद, ईशान, बहुत सारे बच्चे हैं भाई। जनसंख्या का विस्फोट चैट बॉक्स में होते हुए जी। Good evening, good evening, good evening everyone. कैसी चल रही है भाई तैयारी neet 2024 की? ये सब जानों को बताओ, ये तुम ट्वेल्थ के साथ दे रहे हो या फर्स्ट ड्रॉप है या सेकंड ड्रॉप है या लास्ट ड्रॉप है तुम्हारा, बताओ जरा। है सब जानों को पता चलना चाहिए आज यूट्यूब पे ये ड्रॉप की काउंटिंग अभी बढ़नी है या स्टेबल हो गई है, लास्ट ड्रॉप है। अगले साल हमने गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में देखना भाई। अबे फर्स्ट ड्रॉप नहीं बोलते, बोलते हैं लास्ट ड्रॉप है ये, है ना? यस, ट्वेल्थ वाले तो कसम ही खा लो भाई साहब कि कोई ड्रॉप लेना ही नहीं है, और जो ड्रॉप ले रहे हैं फर्स्ट है सेकंड है, ये लास्ट है भाई, है ना? जो बचा हुआ समय है अपने ब्लड का एक एक कतरा दे दो भाई अब neet 2024 के लिए, सिलेक्शन हो ही जाएगा, है ना? नमस्ते जी, नमस्ते नमस्ते, है ना? तुम लोगों के आने से गर्मी बढ़ गई है, एसी ऑन करवाते हैं, एसी ऑन कर दो जी जी जी, स्टार्ट करें, स्टार्ट। बता दूंगा फिर चैप्टर का नाम क्या है भाई? चैप्टर है हमारा some basic concepts of chemistry, जिसको हम लोग आसान सी लैंग्वेज में mole concept भी बोल देते हैं। फिजिकल केमिस्ट्री का वो चैप्टर जो सारी फिजिकल केमिस्ट्री का बेस है ये बेसिकली ना, दिस इज द बेस। ये अच्छा होता है तो ऑब्वियसली कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है और फिर उसके बाद चीजें और ज्यादा स्मूथ होती है, है ना? सर आज हम क्या करने वाले हैं? क्या हम थ्योरी पढ़ेंगे? यस। क्या हम जीरो से स्टार्ट करेंगे? यस। क्या हम PYQs करेंगे? यस। आज umeed 2024 में हम कुछ ऐसा करने वाले हैं जो अभी तक फिजिक्स वाला के किसी भी चैनल पर नहीं हुआ है। You heard it right. हमेशा कोई भी टीचर पढ़ाते हैं, सारे टीचर अच्छे पढ़ाते हैं, हमेशा वो क्या करते हैं, या तो PYQs करते हैं, जो हम भी करेंगे आज, ताकि आप एक ही बार आए, एक ही दिन में ये चैप्टर इतने अच्छे तरीके से हो जाए कि दोबारा आपको सिर्फ थोड़ा सा रिवाइज करने की कोशिश करनी पड़े, ठीक है।
या कुछ फ्यूचर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आते हैं कि यार ये क्वेश्चंस जो है आगे कुछ सालों में आ सकते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट जो टर्म होती है ना वो हर एक टीचर के लिए थोड़ी थोड़ी डिफर कर सकती है। मैं कह सकता हूं ये वाला टॉपिक इंपॉर्टेंट है, कोई और टीचर कह सकते हैं कोई दूसरा टॉपिक इंपॉर्टेंट है, सब अपने एक्सपीरियंस से बोलते हैं और अच्छा बोलते हैं। बट आज हम पहली बार pw के इतिहास में competition wallah चैनल पर लेके आए हैं वो क्वेश्चंस जो एनटीए कहती है इंपॉर्टेंट है। Yes you heard it right. जो कंडक्टिंग एजेंसी है वो कहती है कि ये वाला चैप्टर अगर आप कर रहे हो some basic concepts of chemistry, इसमें कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपको प्रैक्टिस करके जाने चाहिए, जिनके ऊपर पेपर में ऐसे सिमिलर क्वेश्चंस दिख सकते हैं। आज हम वो सारे क्वेश्चन भी लेके आए हैं। अभी तक उम्मीद में आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ है, आज पहली बार हो रहा है। आप आज इतिहास के साक्षी बनेंगे, ठीक है जी। बिल्कुल बिल्कुल, इलेवेंथ वाले देख सकते हैं जी, बिल्कुल ठीक है। बहुत मजा आएगा यार, है ना। पता भी चल जाएगा आप लोगों को। ये सॉर्ट ऑफ रेप्लिका होगा neet 2024 का। अगर आप उन क्वेश्चंस में अच्छा परफॉर्म करोगे तो पता चल जाएगा कि मेरी तैयारी दो महीने बाद के लिए कैसी है, ठीक है। चलिए फिर, चलिए शुरू करें भाई लोग, क्लास शुरू करें, है ना। भाइयों और उनकी बहनों दोनों शुरू करें मतलब। <laughs> चलिए, चैप्टर का नाम आप लोगों को पता चल ही चुका है। स्टार्ट करेंगे हम लोग इस चैप्टर को, ठीक है। आ, कोशिश हमने पूरी रखी है पीपीटी बनाते टाइम भी कि यार जो हमारी न्यू एनसीईआरटी का पैटर्न है उसी के हिसाब से जो है पूरी की पूरी पीपीटी को अलाइन किया जाए, उसी में से सारी चीजों को किया जाए, ठीक है। हाँ हाँ हाँ, आइए। सबसे पहले इंपॉर्टेंस ऑफ केमिस्ट्री। अगर आप एनसीईआरटी उठा के देखें, शुरू के दो तीन चार पेजों में थ्योरी भर भर के भर भर के भर भर के दे रखी है इंपॉर्टेंस ऑफ केमिस्ट्री से रिलेटेड, बट उसमें से काम की चीजें क्या हैं, सिर्फ चार या पांच लाइनें, सिर्फ चार या पांच लाइनें जो आपको पता होनी चाहिए। थ्योरेटिकल बात है, थ्योरेटिकल बात है इस पेज पे, बट ये पता जरूर होनी चाहिए आपको, ठीक है। क्योंकि neet का वही फंडा है भैया, एनसीईआरटी की कोई लाइन उठाओ उसी में से क्वेश्चन बना लो, ठीक है। तो इसी हिसाब से ये दे रखा है। इंपॉर्टेंस ऑफ केमिस्ट्री सबसे पहले कहां पर है? फर्टिलाइजर्स बनाने में आपको पता है सर कौन कौन से फर्टिलाइजर्स होते हैं। फर्टिलाइजर काम क्या करते हैं वो आपको पता है कि प्लांट्स की प्रोडक्शन में, उनकी ग्रोथ में, मेंटेनेंस में ये हेल्प करते हैं। कौन कौन से फर्टिलाइजर्स होते हैं? एक है ये सोडियम फॉस्फेट, एक है अमोनियम सल्फेट। वैसे तो एनपीके के बारे में आपको पता ही होगा, बट स्टिल एनसीईआरटी में कौन-कौन से दे रखे हैं वो आपको जरूर पता होने चाहिए। एंड यूरिया, यूरिया का फॉर्मूला है N H two C O N H two. Sir और कहां पर जरूरत है केमिस्ट्री की? बहुत जगह पे है, बट एनसीईआरटी जहां पे कहती है वहां पर हमें ध्यान ज्यादा देना है। एक फूड प्रिजर्वेटिव में मार्केट से बहुत सारी ऐसी चीजें मिलती हैं जिनको आप लोग खाते हैं और उनकी शेल्फ लाइफ महीनों तक की होती है, है ना। कोई जैम परचेज करके लाते हैं, कोई टोमेटो केचप परचेज करके लाते हैं, तो महीनों सालों तक वो ठीक रहती है, वो खराब नहीं होती है, ठीक है। वो किस कारण हो पाता है कि उसके अंदर फूड प्रिजर्वेटिव्स डाले जाते हैं। सर कौन सा फूड प्रिजर्वेटिव हमें पता होना चाहिए? हमें पता होना चाहिए that is sodium benzoate. Sodium benzoate, sodium benzoate का फॉर्मूला ये रहा, बेंजोइक एसिड का सोडियम सॉल्ट, ठीक है। और बात करते हैं सर और कहां कहां पर यूज होते हैं। अभी अभी अनफॉर्चुनेटली हम सब लोग जो है वो निकले हैं that is Covid nineteen crisis में। कोविड नाइनटीन क्राइसिस में एक ऐसा केमिकल ही था जिसने हजारों लाखों करोड़ों लोगों की जिंदगी बचाई, that is, that is sanitiser. Yes, तो जो सैनिटाइजर था वो भी ऑब्वियसली उसने बहुत बड़ा रोल प्ले किया है और रिसेंटली प्ले किया है, तो ऑब्वियसली इसके एग्जाम में आने के चांसेस भी थोड़े से ज्यादा बढ़ जाते हैं। आइसोप्रोपाइल अल्कोहल या प्रोपेन, प्रोपेन टू ऑल, ये रहा उसकी स्ट्रक्चर है। तो आइसोप्रोपाइल अल्कोहल या प्रोपेन टू ऑल जो है वो है ये सैनिटाइजर, ठीक है। आईआईटी वाले देख सकते हैं, हाँ बिल्कुल जेईई मेन लेवल तक का चीजें जरूर डिस्कस होंगी, ठीक है। झूठ नहीं बोलेंगे कि जेईई एडवांस भी होगा, नहीं, बट जेईई मेन लेवल तक जरूर डिस्कस होगा, ठीक है। है तो आइसोप्रोपाइल अल्कोहल जो है वो सैनिटाइजर है, बट जब कोविड नाइनटीन का प्रकोप चल रहा था तब मार्केट में बहुत सारे अल्कोहल जो है वो सैनिटाइजर बनाने में यूज हो रहे थे, इथेनॉल भी एंड और भी कई तरह के जो सैनिटाइजर बनाने में यूज कर रहे थे, ठीक है जी। नेक्स्ट है और कौन सा बताएं, हाँ कुछ मेडिसिन के बारे में बात कर लेते हैं। कैंसर में ऑब्वियसली यूज होती है, एक तो है सिस्प्लैटिन। आपने कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जब आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ेंगे तब आप इसके बारे में और भी पढ़ेंगे। And taxol used in treatment of cancer.
और एक और है A Z T, that is azidothymidine used in treatment of AIDS. ठीक है जी, ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपको पता होनी ही चाहिए, ठीक है, बिल्कुल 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 ठीक है। एक बच्चा अभी भी पूछ रहा है सर ये क्लास शुरू तो हो गई है, ये खत्म कब होगी? अरे भाई जब जंग लड़ने जाते हैं तब ये पूछा जाता है क्या कि ये जंग खत्म कब होगी? है? अगर ये इतने टाइम तक खत्म हो गई तब तो मैं ये जंग लड़ूँगा, और अगर ये किसी इस पर्टिकुलर टाइम से आगे बढ़ गई तो मैं तो सर इस जंग से बाहर हूँ, ठीक है। This is a fight, a fight to make your career to an exponential growth, ठीक है। ऐसी जब फाइट चल रही हो ना तो ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं कि सर आप सिर्फ पढ़ाएँ और हम पढ़ने के लिए बैठे हैं, आप सारी चीजें कराइएगा, हम सारी चीजें करेंगे, ठीक है। एंड फिर वही ये फाइट है, जैसे अभी जितने भी बच्चे लाइव होंगे, मुझे पता नहीं है कितने भी बच्चे लाइव हैं, ठीक है, जितने भी बच्चे लाइव होंगे, ठीक है, ये फाइट अभी चलती जाएगी और कुछ अनफॉर्चुनेटली इस फाइट को बीच में से छोड़ के जाते जाएँगे, जाते जाएँगे, जाते जाएँगे। जो एंड तक टिकेगा, लास्ट क्षण तक टिकेगा, जीत उसी की होगी, ठीक है। भगवान भाई साहब सब कुछ देख रहे हैं कि तुम लोग कितनी मेहनत कर रहे हो या कितनी मेहनत नहीं कर रहे हो, ये सब देखा जा रहा है जी, ठीक है। तो ये ऐसे क्वेश्चन पूछ के ऐसे बच्चे हैं, प्यारे प्यारे बच्चे ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं तो कैसा लगता है? बुरा लगता है, है ना, दिल से बुरा लगता है, दिल से बुरा लगता है। आइए क्वेश्चन का आंसर बताइए, आइए क्वेश्चन का आंसर बताइए। आपको सिर्फ और सिर्फ आंसर देना है, आंसर देना है चैट बॉक्स में। चैट बॉक्स से अपने आप ही आंसर उठा लिया जाएगा, ठीक है। Which of the following is a chemical fertilizer? क्या यूरिया है, सोडियम नाइट्रेट है, <clears throat> और कौन सा, अमोनियम सल्फेट है, या ऑल ऑफ दीज है, ठीक है। जैसे ही समय पूरा होगा लिखा हुआ है only first answer will be considered. ऐसा नहीं कि पहले बी लगा दिया फिर डी कर दिया, ऐसा नहीं करने का है। आंसर है जी इसका ऑल ऑफ दीज। आपको पता ही है जो मेनली फर्टिलाइजर्स होते हैं वो किस किस से बने होते हैं, दैट इज एन पी के से बने होते हैं। यूरिया भी हमने लिखवाया, सोडियम नाइट्रेट में भी नाइट्रोजन है, अमोनियम सल्फेट में भी नाइट्रोजन है। तो आंसर क्या है? Option number D, option number D. तो देखते हैं जी 93.6 अप्रोक्सीमेटली 94% बच्चों का सही है, है ना। महेंद्र सिंह जी, प्रगति हैं, अनुश्री हैं, नीट एस्पिरेंट हैं, आतिफ हैं। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, ओ अच्छा अच्छा सॉरी है, सबके नाम तो भाई साहब नहीं लिए जाएंगे हैं, बट बहुत सारे बच्चे हैं जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं। वेल डन, वेल डन है। टॉप 100 के नाम दे भी रखे हैं यहाँ पे। आइए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मैटर के बारे में। सर मैटर होता क्या है, है ना? मैटर तो ऑब्वियसली क्या होता है, कोई भी ऐसी चीज जो कि उसका मास होता है और वो कोई जगह ऑक्यूपाई करती है, उसे क्या बोलते हैं? मैटर, ठीक है। ऑल्दो, ऑल्दो, ऑल्दो इन लोगों ने प्रूव किया है age, weight and colour does not matter, ठीक है। और आपको, आपको एग्जाम में प्रूव करके आना है, एग्जाम में प्रूव करके आना है, है ना। ये, ये जो कोना है ना, ये आपके लिए छोड़ा हुआ है, आज के लिए छोड़ा हुआ है कि दिमाग मैटर्स, है ना। बिना दिमाग के तुक्के नहीं लगाने हैं। जैसे कि अभी 94% बच्चों का सही हुआ था, 6% का गलत हुआ था, ऐसी 6% वाली हरकतें नहीं करनी है। ये आपको बता के आना है neet 2024 में कि दिमाग डेफिनेटली मैटर्स, है ना। आइए आइए बात करते हैं मैटर के बारे में, ठीक है। मैटर के, मैटर के बारे में क्या मैटर क्या है? Anything which occupy space and has, has mass, which occupies space, जो जगह घेरता है और उसका कोई ना कोई मास होता है, उसे क्या बोलते हैं आप? मैटर। जैसे मैं हूं, ठीक है, मेरी, मैं जिस भी जगह पे खड़ा हूं, पहले यहां पे खड़ा था, अब यहां पे खड़ा हूं, ठीक है, तो ऑब्वियसली मैंने कुछ ना कुछ जगह तो घेर ही रखी है फ्लोर के ऊपर, एंड ऑब्वियसली मेरी बॉडी का कुछ मास भी है, ठीक है, तो obviously I am a matter, ठीक है। चाहे आपको कोई ये भी कह दे कि अबे तेरे दिमाग में भूसा भरा हुआ है, भाई भूसा इज ऑल्सो मैटर, है ना, तेरे में दिमाग है ही नहीं, अगर कोई ऐसा कह रहा है, है ना, है ही नहीं, खाली है वो बिल्कुल, ठीक है, हाँ, तब आप जरूर कह सकते हैं कि वहां पर वैक्यूम, अगर एयर नहीं है वहां पे तो वैक्यूम है, तब आप कह सकते हैं कि हाँ भाई साहब वहां पे मैटर नहीं है। बट अगर भूसा भी भरा हुआ कोई कह देता तो भाई साहब वो मैटर है, वो मैटर है, वो मैटर है, बहुत बड़ा मैटर हो जाएगा अगर वहां पर मैटर नहीं निकला तो। चलिए आइए आइए बात करते हैं।
मैटर में अगर आप फिजिकल क्लासिफिकेशन के बारे में बात करेंगे, फिजिकल क्लासिफिकेशन के बारे में बात करेंगे, है तो पांच तरह का, बट हमें पढ़ना है मेनली तीन तरह का, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। ठीक है, आइए बात करते हैं सॉलिड, लिक्विड और गैस के बारे में। ठीक है, सारी छोटी छोटी चीजें हैं, इनके ऊपर बहुत ज्यादा टाइम ना लगा के क्वेश्चन प्रैक्टिस पे काम करेंगे। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया और एक बार फिर मैं आप लोगों को दोबारा बता रहा हूं कि आज हम पहली बार वो क्वेश्चन करेंगे क्लास के अंदर जो एनटीए ने बोला है कि इस चैप्टर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हर एक बच्चे को वो क्वेश्चन प्रैक्टिस करके जाने ही चाहिए। ठीक है, वो आज सारे क्वेश्चन मैं साथ में लेके आया हूं और मैं भी पहली बार ही उन्हें करवा रहा हूं लाइव में। ठीक है, आइए, सॉलिड, लिक्विड और gas. How to join poll? Poll आप सिर्फ यूट्यूब चैट में आंसर लिखेंगे, पोल अपने आप आंसर आ जाएगा। सॉलिड, लिक्विड एंड गैस, जल्दी जल्दी बताइए। सर सॉलिड में क्या होता है? सर सॉलिड में सारे पार्टिकल पास पास होते हैं, बहुत आस पास होते हैं। सर सॉलिड में जो पार्टिकल्स के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है वो बहुत ज्यादा होती है, वो एक दूसरे से चिपके चिपके से होते हैं, जैसे सर हम लोग होते हैं। हाँ, सर्दियों में जब स्कूल के बेंच में बैठते थे ना, पास पास, बिल्कुल बिल्कुल, है ना। तो सॉलिड में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगी? मैक्सिमम होगी सॉलिड की। ठीक है, फिक्स्ड शेप होती है और फिक्स्ड वॉल्यूम होती है। ट्रू सॉलिड्स के बारे में बात कर रहा हूं, क्रिस्टलाइन सॉलिड्स के बारे में बात कर रहा हूं। उनकी शेप भी क्या होती है? फिक्स्ड, और वॉल्यूम भी क्या होती है? फिक्स्ड। ठीक है, ये रिजिड होते हैं, हाँ, ये एक जगह से दूसरी जगह मुंह मारने नहीं जाते हैं, इनकी पोजीशन क्या होती है? फिक्स्ड होती है। ठीक है, फिक्स्ड होती है। ठीक है, अब बात करेंगे हम लिक्विड के बारे में। सर लिक्विड में क्या होता है? सॉलिड से थोड़ी कम क्या होती है? फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है। सॉलिड से थोड़ी कम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है। लिक्विड के बारे में वो लाइन बोली जाती है ना, है ना। वैसे तो मैं बहुत सख्त लौंडा हूं, बट यहां मैं पिघल गया, बस बस बस, वो जब पिघलने के बाद जो स्टेट बनेगी वो क्या कहलाएगी? लिक्विड कहलाएगी। यहां पर पार्टिकल्स के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इसके कंपैरिजन में थोड़ी क्या होती है? कम होती है। ठीक है, थोड़ी क्या होती है? कम होती है। ठीक है, और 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 यहां पर पार्टिकल्स रिजिड नहीं होते हैं, ये एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हुए नजर आते हैं। ठीक है, ये एक जगह से दूसरी जगह पार्टिकल्स मूव करते हुए नजर आते हैं। अब बात करेंगे हम इनकी वॉल्यूम जो है वो फिक्स्ड नहीं होती है ना। जिस भी कंटेनर में डालेंगे ये उसी की वॉल्यूम को ले लेते हैं। जैसे अगर आप देखें, है ना, पानी रे पानी तेरा रंग कैसा है ना, जिसमें मिला दो लगे उस जैसा, रंग के बारे में है बट वॉल्यूम के बारे में भी वही बात हो रही है, ठीक है। <clears throat> लाइक पानी की राइट नाउ शेप आपको इस कंटेनर में डाला तो ऐसी दिख रही है, किसी और कंटेनर में डालेंगे तो वैसी ही दिखने लगेगी, ठीक है। यहां पर बात करेंगे गैस के बारे में। गैस में पार्टिकल बहुत दूर दूर होते हैं, इनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होती है, मिनिमम होती है, ठीक है। और यहां पर पार्टिकल्स की ना तो शेप फिक्स्ड है, ना वॉल्यूम फिक्स्ड है, ना शेप फिक्स्ड है, ना वॉल्यूम फिक्स्ड है, है ना। ये, ये तीनों प्रकार के बच्चे जो हैं दुनिया में पाए जाते हैं। एक वो होते हैं, एक वो होते हैं जो कहते हैं ना I am a one woman man, है ना, मैं तो बस एक के साथ ही मैंने जीने मरने की कस्में खा ली हैं। ये वही है, इनके जो रिलेशंस होते हैं वो बड़े स्ट्रांग होते हैं, ठीक है। और ये, ये क्या, ये क्या, इनका जैसे जैसे समय बीतता जाता है इनके रिलेशंस जो हैं वो फ्लूइड होते हैं, मूव होते रहते हैं, है ना। वो कहते हैं ना, ये, ये वही लोग कहते हैं, ये वही लोग कहते हैं, कह रहे हैं कि पहला प्यार जो होता है वो सच्चा प्यार होता है। और ऐसे वाले लोग कहते हैं यार मुझे तो ऐसा लगता है बाईसवां तेईसवां जो प्यार होता है ना वो ज्यादा सच्चा होता है। तो ये वही है, ठीक है। और ये वो गैस है, ये भंवरे हैं भाई साहब, भंवरे, है ना। इधर चला मैं उधर चला, जाने मैं किधर चला, ये इन्हीं के लिए बनाया गया है, गैसियस मॉलिक्यूल के लिए बनाया गया है, ठीक है। कुछ बच्चे बता भी रहे हैं सर मैं गैस हूं नेचर के हिसाब से। हम्म, सही जा रहे हो बेटा, सही जा रहे हो ना। अगर अभी यही बात तुम्हारे पिताश्री ने पढ़ ली ना, जितनी गैस तुम्हारे पेट में हो रही है ना सारी निकल जाएगी। चलिए आइए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। जल्दी जल्दी चैट बॉक्स के अंदर वन टू थ्री फोर का मतलब है ये ऑप्शन ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, ठीक है। जो भी ऑप्शन आपको लगता है कि करेक्ट है प्लीज उसको आंसर दीजिए। देखते हैं आज क्लास के एंड तक लीडर बोर्ड पे कौन पहुंचता है, है ना। बच्चों को अगर आंसर वन देना है तो ए लिखना है, टू देना है तो बी लिखना है, पता करके आओ ये बात। वन लिखना है कि ए लिखना है। आइए बात करते हैं, मैं भी क्वेश्चन पढ़ता हूं। Solids have definite volume and shape. क्या सॉलिड्स की डेफिनेट वॉल्यूम भी होती है, डेफिनेट शेप भी होती है? यस। सॉलिड्स में पार्टिकल एक दूसरे के बहुत ज्यादा क्लोज होते हैं, हाँ। And there is not much freedom of movement. Yes, ये वो है जो एक दूसरे के साथ परिणय सूत्र में बन चुके हैं, शादीशुदा हैं, अब इनकी मूवमेंट के कोई भी चांसेस नहीं है, ठीक है।
ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। क्या ये इसको एक्सप्लेन कर रहा है? यस। इसकी डेफिनेट वॉल्यूम या डेफिनेट शेप होने का यही रीजन है कि यहां पर मूवमेंट नहीं हो सकता।
Sir poll A B C D C ही कैच करेगा।
ए बी सी डी से, ठीक है। आपको पोल में जब भी आंसर देना है, नेक्स्ट क्वेश्चन से भी याद रखिएगा, मैंने भी वैसे अभी बताया, वन का मतलब ए, अगर वन आंसर देना है तो ए, टू देना है तो बी, थ्री देना है तो सी, फोर देना है तो डी, ठीक है। वन टू थ्री फोर ना लिख के ए बी सी डी में आंसर देना है, ठीक है। तो ये इसका रीजन भी है, both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion. So option number A is the correct answer. 96% बच्चों का सही है, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया, है ना। बहुत सारे बच्चे हैं भाई साहब, बहुत सारे। फिजिकल क्लासिफिकेशन ऑफ मैटर के बारे में तो हमने पढ़ लिया, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। अब बात करेंगे हम chemical classification of matter. Chemically अगर हम क्लासिफाई करेंगे तो ये दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं प्योर सब्सटेंस, एक होते हैं मिक्सचर। एक होते हैं प्योर सब्सटेंस, एक होते हैं मिक्सचर। सर प्योर क्या होता है, मिक्सचर क्या होते हैं, आइए इनके बारे में डिटेल में बात करते हैं, डिटेल में बात करते हैं। सर प्योर सब्सटेंसेस क्या होते हैं, प्योर सब्सटेंसेस क्या होते हैं? प्योर सब्सटेंसेस होते हैं जिनका कॉम्पोजिशन फिक्स्ड होता है, जिनका कॉम्पोजिशन क्या होता है, फिक्स्ड होता है। ये टाइम के साथ चेंज नहीं होते हैं, नहीं होते हैं, नहीं होते हैं। एक बार जो इनकी कॉम्पोजिशन बनती है, बन, बन जाती है, वही हमेशा रहती है। सर प्योर सब्सटेंसेस कितने प्रकार के होंगे, कितने प्रकार के होंगे? दो टाइप के होंगे। पहला एलिमेंट, क्या होगा? एलिमेंट होगा। सर ये एलिमेंट क्या होगा? हमने नाम सुना हुआ है पीरियोडिक टेबल का। क्या नाम सुना हुआ है? पीरियोडिक टेबल में। पीरियोडिक टेबल में ये एटॉमिक नंबर वन से लेके एटॉमिक नंबर 118 तक ये सारे एलिमेंट्स ही हैं, ये सारे एलिमेंट्स ही हैं। हाइड्रोजन एक एलिमेंट है, हीलियम कोई और एलिमेंट है, लिथियम कोई और, बेरिलियम कोई और, बोरॉन, कार्बन, ये सारे क्या हैं? एलिमेंट्स ही हैं। बट हर एक एलिमेंट का जो सबसे छोटा हिस्सा होता है, हर एक एलिमेंट का जो सबसे छोटा हिस्सा होता है वो क्या कहलाता है? एटम। वो क्या कहलाता है? एटम। हालांकि एटम के अंदर भी बहुत सारी चीजें होती हैं, electron, proton, neutron, pi mesons वगैरह, बट हमें जो पढ़ना है, हमें जो डिस्कस करना है वो क्या है? एटम। ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा। जैसे ये देखिए, हीलियम, हीलियम गैस की फॉर्म में पाया जाता है। मान लीजिए किसी बैलून के अंदर आपने हीलियम गैस भर दी, क्या भर दी? हीलियम गैस भर दी, तो इसके अंदर ये सारे एटम्स हीलियम के ही होंगे, सारे एटम्स जो हैं वो हीलियम के ही होंगे, और ये सारे एक जैसे हैं, सारे एक जैसे हैं, सारे एक जैसे हैं, सारे एक जैसे हैं, ठीक, सारे एक जैसे हैं, सारे एक जैसे हैं, ठीक है। सर अगर ऐसे ही अगर नियॉन एक एलिमेंट है किसी बैलून के अंदर या किसी भी जगह के अंदर, मैं बैलून कंसिडर कर रहा हूं, आपने नियॉन रख दिया तो यहां पर जितने भी एटम्स होंगे वो सारे नियॉन के होंगे और सारे एक जैसे होंगे, सारे एक जैसे होंगे, इनमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। नियॉन के सारे एटम्स एक जैसे हैं, हीलियम के सारे एटम्स एक जैसे हैं, बट हीलियम और नियॉन के एटम्स अलग अलग हैं। हीलियम और नियॉन के एटम्स क्या हैं? अलग अलग हैं। इसके एटम्स में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और जो न्यूट्रॉन होंगे, और इसके एटम्स में जो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन होंगे वो दोनों अलग अलग होंगे, वो दोनों अलग अलग होंगे, ठीक है। सर कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, कितने प्रोटॉन होंगे, कितने न्यूट्रॉन होंगे, वो भी बात करेंगे, वो भी बात करेंगे, वो भी बात करेंगे। बट मैं कह रहा हूं कि इसके सारे एटम एक जैसे हैं, इसके सारे एटम एक जैसे हैं, बट इन दोनों के एटम्स एक दूसरे से क्या हैं? डिफरेंट है। इन दोनों के एटम्स एक दूसरे से क्या हैं? डिफरेंट है। प्योर सब्सटेंस दो प्रकार के थे, एक थे एलिमेंट और एक है कंपाउंड, ठीक है। यहां पर क्या होता है, अलग-अलग एलिमेंट्स के एटम्स आपस में कंबाइन करते हैं और एक नई चीज बनती है, उसे क्या बोलते हैं हम लोग? दैट इज कंपाउंड। अलग-अलग एलिमेंट के एटम्स आपस में कंबाइन, कंबाइन करते हैं और एक नई चीज जो बनती है, ठीक है, उस केमिकली कंबाइन करने के बाद उसे क्या बोलते हैं हम? कंपाउंड। जैसे ये देखिए सोडियम, आपको पता है जब सोडियम अकेला होता है पानी में डालने पर ही ज्वलनशील होता है और वहां पर आग लगनी शुरू हो जाती है। जैसे ही क्लोरीन, क्लोरीन भी ऑब्वियसली एक जो गैस है, ठीक है, बट जब ये दोनों आपस में मिलते हैं, दोनों आपस, वो भी बहुत रिएक्टिव है, वो भी बहुत रिएक्टिव है, बट जब ये आपस में मिलते हैं तो क्या बनते हैं? एक नया कंपाउंड बनता है, NaCl, नमक, जो घर में स्वाद अनुसार आप यूज करते हैं अपनी रोटी और सब्जी में, ठीक है। तो ये रहा सोडियम का एटम, ये रहा क्लोरीन का एटम, आपस में कंबाइन करके जब ये बनाएंगे ये क्या कहलाएगा? एक कंपाउंड, ठीक है। कंपाउंड का नाम है जी। सर क्या इसको मॉलिक्यूल कह सकते हैं? कंपाउंड के सबसे छोटे हिस्से को मॉलिक्यूल कहते हैं। कंपाउंड के सबसे छोटे हिस्से को क्या बोलेंगे हम लोग? मॉलिक्यूल बोलेंगे। एक कार्बन का एटम, दो ऑक्सीजन के एटम मिलके क्या बना रहे हैं? CO2। CO2 एक कंपाउंड है, उसका सबसे छोटा हिस्सा क्या कहलाएगा? मॉलिक्यूल। उसको भी CO2 बोलेंगे, इसको भी CO2, उसको भी CO2 ही बोलेंगे, ऐसा थोड़ा उसको कुछ और बोल देंगे।
चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। बताइए जी, आंसर दीजिए जल्दी जल्दी, बिना शर्माए आंसर बताएं। आंसर फिर भाई इसके लिए ए बी सी डी, जल्दी से आंसर दीजिए, जल्दी से। 1 2 3 4 नहीं लगाना है, ए बी सी डी लगाना है। मैं भी पढ़ूं। जब दो या दो से ज्यादा एलिमेंट आपस में कंबाइन करते हैं केमिकली, केमिकली एक दूसरे के साथ रिएक्ट करते हैं, तो क्या बनता है? एलिमेंट बनता है? नहीं, वो तो आपस में रिएक्ट कर रहे हैं। मिक्सचर बनता है? नहीं। फ्लूइड बनता है? नहीं। कोई लिक्विड नहीं। क्या बनता है जी? दैट इज कंपाउंड बनता है। कंपाउंड, कंपाउंड का सबसे छोटा हिस्सा मॉलिक्यूल कहलाएगा। बढ़िया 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 बढ़िया, शाबाश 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 मेरे चीतो। बट आंसर देखते हैं, आंसर से पता चलेगा जी क्या कर रहे हैं आप। 95% बच्चों का सही है जी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, है ना। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। सर आपने ये बताया पीरियोडिक टेबल के अंदर 118 एलिमेंट्स होते हैं, 118 टाइप के डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स होते हैं। सर आपने बोला था एलिमेंट का सबसे छोटा हिस्सा एटम होता है, थोड़ा एटम के बारे में हो और प्रकाश डालिए, ठीक है। देखो यार, जैसे कोई भी फैमिली होती है, फैमिली का जो सबसे छोटा पर्सन होता है ना, सबसे छोटा, वो क्या कहलाता है? एटम। वो क्या कहलाता है? एटम कहलाता है। जैसे ये देखो, ये एक फैमिली नजर आ रही है, इसमें ये जो हैं माताश्री हैं, ये पिताश्री हैं, ये बड़े भैया हैं, है ना, एल्डर ब्रदर, और ये है इस एलिमेंट, इस फैमिली का यंगर ब्रदर। यही एटम है, यही एटम है, यही एटम है, है ना, इस फैमिली का एटम यही है। सिमिलरली ये भी आपको एक फैमिली नजर आ रही है जिसके अंदर ये फादर हैं, ये मदर हैं, और ये आई थिंक बड़ी सिस्टर हैं, ये भी बिग ब्रदर हैं, ये बिग सिस्टर हैं, बिग ब्रदर हैं, और ये रही वो छोटी सी सिस्टर, ठीक है। सर हमें पता था सर यही एटम है, मैं कैसे सर, हमारी नजरें ही इसी के ऊपर टिकी हुई थी। अबे कभी नो पढ़ लो, 2 महीने रह गए हैं, ठीक है जी जी जी, यही एटम है, यही एटम है, ठीक। तो जैसे किसी भी फैमिली का जो सबसे छोटा बच्चा होता है वो एटम होता है, इसी तरह से किसी भी एलिमेंट का सबसे छोटा हिस्सा क्या होता है, वो क्या होता है? एटम। वो क्या होता है? एटम होता है, ठीक है, बस बस, ठीक है। एटम क्या होगा? Smallest particle of an element, of an element, सबसे छोटा। सर ये जो सबसे छोटा होता है, क्या ये इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकता है या नहीं कर सकता? क्या ये वाकई नेचर में एग्जिस्ट कर सकता है या नहीं कर सकता? जैसे इस फैमिली के बारे में बात करें, इस फैमिली के जो सबसे छोटी मेंबर हैं वो अबव 18 मेरे को लग रही हैं, तो ये अपने लिए जॉब भी कर सकती हैं, कमा भी सकती हैं, खा भी सकती हैं, कोई अपने घर के कोई भी काम हो, कपड़े धोना, खाना पकाना, गाना, ठीक है, जो भी करना है ये इंडिपेंडेंटली कर सकती हैं। इस फैमिली के एटम का इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस है, बट अगर आप इस फैमिली को देखें, ये जो नन्ना मुन्ना राही आपको नजर आ रहा है, ठीक है, ये अपने हर एक काम के लिए मम्मी या पापा के ऊपर निर्भर है, ठीक है। मम्मी सुसु आई है, मम्मी पॉटी आई है, बस बस बस। तो ये इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं कर सकता, नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। तो कुछ ऐसी फैमिली होंगी जिसका एटम इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकता है, कुछ ऐसी फैमिली होंगी, है ना, है ना, जिसका एटम का इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं है, ठीक है। तो अलग-अलग पे डिपेंड करता है। इसी तरह से कुछ ऐसे एलिमेंट होंगे जिनका एटम इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकता है, कुछ ऐसे एलिमेंट होंगे जिनका एटम इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। तो क्या लिखेंगे? सबसे छोटा तो होगा विच मे और may not have independent existence, independent existence. समय के साथ साथ आपको पता चलता जाएगा कि <clears throat> वो कौन सी एलिमेंट है जिनका इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस है या नहीं, ठीक है। ज्यादा इसके ऊपर ध्यान ना दें क्योंकि अगले पेज पे है ना वचन दिया गया है, don't trust atoms, they make up everything. दुनिया की हर एक चीज जो है वो एटम से ही बनी हुई है, तो इनके ऊपर बहुत ज्यादा ट्रस्ट करने की जरूरत नहीं है। आइए कुछ एग्जांपल्स लेते हैं, आइए कुछ एग्जांपल्स लेते हैं, ठीक है। जैसे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन बताइए, हाइड्रोजन का सिंबल बताइए सर, आई से लिखा जाता है। क्या हाइड्रोजन नेचर में, क्या हाइड्रोजन नेचर में एच की फॉर्म में पाया जाता है? नहीं, नहीं, इसके एटम का इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं है। ये कैसे पाया जाता है? ये H2 की तरह पाया जाता है। कैसे पाया जाता है? H2 की तरह पाया जाता है। तो इसके एटम का इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं है, नहीं है, नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं सर हीलियम, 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 ये रहा हीलियम का सिंबल। क्या हीलियम नेचर में ऐसे ही पाया जाता है? हाँ सर ऐसे ही पाया जाता है। ये H E two, H E three, H E four, H E five नहीं पाया जाता है सर, ऐसे ही पाया जाता है। इट हैज इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस, ठीक है सर, ठीक है, ठीक है। और बताओ sir chlorine, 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 chlorine का एटम कैसे लिखा जाता है? ऐसे लिखा जाता है। क्या इसके एटम का इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस पाया जाता है? ठीक है। अब ये चैट बॉक्स में कौन ही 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 कर रहा है? अबे ही ही नहीं है वो, वो हीलियम है भाई। क्या हो गया तुम लोगों को? ये वाला सस्ता नशा मैं भी करना चाहता हूं क्योंकि मेरे बहुत ज्यादा पैसे लग रहे हैं ये काम करने में। <laughs> आओ इधर आ जाओ वापस। और बात करते हैं, और बात करते हैं, हम्म, फॉस्फोरस के बारे में बात करते हैं। जल्दी से बताओ फॉस्फोरस के।
इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस है कि नहीं? सर फॉस्फोरस का एटम लिखा जाता है पी से। सर इसके भी एटम का इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं है क्योंकि ये P4 की फॉर्म में पाया जाता है। शाबाश शाबाश। अगला कौन सा है? सल्फर। सल्फर कैसे लिखा जाता है? सर एस से लिखा जाता है। सल्फर के एटम का भी इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं है क्योंकि ये S8 की फॉर्म में पाया जाता है। सर नियॉन के बारे में बात करेंगे। नियॉन, नियॉन का सिंबल Ne रहा। क्या इसके बारे में अगर हम बात करें तो जल्दी से बताइए, क्या नियॉन कैसे पाया जाता है? सर एनई, एनई की फॉर्म में ही पाया जाता है, ठीक है, दैट इज यस, इसका भी इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस है। आइए अब बात करते हैं, <clears throat> अब बात करते हैं मॉलिक्यूल के बारे में। एलिमेंट क्या था? सबसे छोटा हिस्सा होना चाहिए किसी भी, सॉरी एटम क्या था? एलिमेंट का सबसे छोटा हिस्सा होना चाहिए, सबसे छोटा हिस्सा होना चाहिए, ठीक है। पॉपुलर डिमांड पे वही वाली फोटो वापस आ गई है जिसके लिए तुम वीडियो पीछे कर करके देख रहे थे। मैं कहा एक बार फिर दिखा दें, लास्ट टाइम है, ब्रेकअप करवा दे फिर आगे आगे बढ़ेंगे, ठीक है। मॉलिक्यूल क्या होगा? मॉलिक्यूल होगा सर जी क्या, किसी भी एलिमेंट या कंपाउंड का सबसे छोटा हिस्सा, एलिमेंट या कंपाउंड का सबसे छोटा हिस्सा जिसका इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस होगा ही होगा, वो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट करना ही चाहिए, ठीक है। ये कंडीशन है, सबसे छोटा भी होना चाहिए और इंडिपेंडेंट एग्जिस्ट भी करना चाहिए, सबसे छोटा भी होना चाहिए और इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस भी होनी चाहिए, ठीक है। स्मॉलेस्ट पार्टिकल वो एलिमेंट का भी हो सकता है, वो कंपाउंड का भी हो सकता है, विच मस्ट हैव, मजबूरी है कि उसका इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस होना चाहिए। सबसे छोटा भी और इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस भी, दोनों चीजें होनी चाहिए, दोनों चीजें होनी चाहिए। सर इस फैमिली के बारे में बात करो, हमें इस फैमिली के बारे में बड़ा इंटरेस्ट आ रहा है, ठीक है। हाँ जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। इस फैमिली का सबसे छोटा पर्सन बताइए। सर ये रही वो है ना, यंगर सिस्टर जो थी, ये थी। सर ये एटम है, क्या ये इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकती है? हाँ सर बिल्कुल कर सकती है सर। ये अपने लिए खाना पकाना जो भी सारे काम है दुनिया के, ये अपने खुद कर सकती हैं। अबव 18 है, ये अपने माताश्री और पिताश्री पे डिपेंडेंट नहीं है, खा सकती हैं, कमा सकती हैं, सारे काम कर सकती हैं। तो इस फैमिली का जो एटम है वही इस फैमिली का मॉलिक्यूल भी है। बिल्कुल सही कह रहे हैं, सबसे छोटी भी है और इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट भी कर सकती हैं, ठीक है।
हाँ, इस फैमिली में एटम और मॉलिक्यूल सेम है। आइए इस फैमिली के बारे में बात करते हैं, इस फैमिली के बारे में बात करते हैं। क्या इस फैमिली का एटम ये है? ये रहा नन्ना मुन्ना राही, बिल्कुल सर। इस फैमिली का मॉलिक्यूल कौन है? मॉलिक्यूल कौन है? सबसे छोटा और इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस भी। ये सबसे छोटा तो है बट इसका इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं है, है ना। ये तो सुसु पोटी हाथ करते ही हाथ खड़ा कर देगा, भाई साहब मैंने तो कर दिया, अब मम्मी जो तुमने करना वो तुमने ही करना है जी, बिल्कुल। क्या सर ये है? नहीं सर, ये सुसु पोटी तो कम से कम बता देता है, बट खाना बनाना कमाना वो भी इसके बस की नहीं है। तो ना तो ये मॉलिक्यूल है ना ये मॉलिक्यूल है। हाँ, ये जो इनकी मम्मी है, है ना, ऑब्वियसली अबव 18 है, खा सकती हैं, बना सकती हैं, कमा सकती हैं, सारे काम कर सकती हैं। इस फैमिली की मदर ही मॉलिक्यूल है, मदर ही मॉलिक्यूल है। इस फैमिली का एटम कोई और, मॉलिक्यूल कोई और, एटम कोई और, मॉलिक्यूल कोई और। इस फैमिली का एटम भी यही है, यस सर, और मॉलिक्यूल भी यही है, यस सर। ठीक है जी। सर क्या ऐसे आप भी एग्जांपल दे सकते हैं? बिल्कुल दे सकते हैं, क्यों नहीं दे सकते। आइए सबसे पहले बात करना शुरू करते हैं हाइड्रोजन। एलिमेंट लिखा हुआ है हाइड्रोजन हमने यहाँ पे, यस सर। क्या उसका एटम ये था? यस। इसका मॉलिक्यूल क्या होगा? हाइड्रोजन H की फॉर्म में एग्जिस्ट करता ही नहीं है। वो कैसे एग्जिस्ट करता है? H2 की फॉर्म में। किसमें? H2 की फॉर्म में। यही है इसका एक मॉलिक्यूल, यही है इसका एक मॉलिक्यूल। बात करते हैं नेक्स्ट एलिमेंट क्लोरीन। क्लोरीन का एटम तो ये रहा। क्या क्लोरीन ऐसे एग्जिस्ट करता है? नहीं सर, नहीं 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 सर नहीं। क्लोरीन कैसे पाया जाता है? Cl2 में। तो ये क्लोरीन का मॉलिक्यूल है, ये क्लोरीन का एटम है, ये हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल है, ये हाइड्रोजन का एटम है। हीलियम के बारे में बात करते हैं, जिसके बारे में आप ही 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 कर रहे थे, यस, है ना। ये हीलियम का एटम है। और हीलियम पाया कैसे जाता है? सर वो भी हीलियम की फॉर्म में ही पाया जाता है। तो ये हीलियम का एटम भी है, मॉलिक्यूल भी है, एटम भी है, मॉलिक्यूल भी है, एटम भी है, मॉलिक्यूल भी है। ऑक्सीजन एटम ये रहा, मॉलिक्यूल ये रहा। सल्फर एटम ये रहा, मॉलिक्यूल ये रहा। फॉस्फोरस एटम ये रहा, मॉलिक्यूल ये रहा। नाइट्रोजन एटम ये रहा, मॉलिक्यूल ये रहा। ठीक है, जल्दी से मुझे बताइए हाइड्रोजन के एक मॉलिक्यूल में, एक मॉलिक्यूल में, एक मॉलिक्यूल में, है ना, कुछ ऐसी फैमिलीज हैं जिनका एटम और मॉलिक्यूल सेम है, कुछ ऐसी फैमिलीज हैं जिनका एटम और मॉलिक्यूल अलग अलग है। जल्दी से बताइए हाइड्रोजन के एक मॉलिक्यूल में कितने एटम्स हैं? कितने एटम्स हैं सर? हाइड्रोजन के दो हैं सर, दो, हाँ बिल्कुल। क्लोरीन के भी कितने सर? दो हैं। हीलियम का एक ही है सर। हीलियम का एटम और मॉलिक्यूल सेम ही है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। उसको लिखेंगे ऐसे, ये रहा हीलियम का एटम भी यही है, मॉलिक्यूल भी यही है। क्लोरीन का एटम ये है, मॉलिक्यूल ये है। ऑक्सीजन के बारे में बात करें सर, दो एटम्स हैं। सल्फर के बारे में बात करें तो एक मॉलिक्यूल के अंदर आठ एटम्स हैं। फॉस्फोरस के बारे में बात करें तो एक मॉलिक्यूल के अंदर चार एटम्स हैं। नाइट्रोजन के बारे में बात करें तो एक मॉलिक्यूल के अंदर दो एटम्स हैं। ठीक, सर ये जितनी भी बात करी आपने हमेशा एक एलिमेंट लिया है। सर कंपाउंड वाले भी करा दो, कुछ कंपाउंड वाले भी करा दो, करा देते हैं भाई सब। आइए ये रहा carbon dioxide, carbon dioxide, compound है, उसका मॉलिक्यूल कैसे लिखा जाएगा? CO2। जल्दी से बताइए इसके अंदर कार्बन के एटम्स कितने हैं? कितने हैं भाई कार्बन के एटम? सर एक ही नजर आ रहा है, वाकई बढ़िया सही है जी। ऑक्सीजन के कितने एटम्स नजर आ रहे हैं? सर दो नजर आ रहे हैं, दो दो, बहुत बढ़िया। अमोनिया कंपाउंड है, उसका फॉर्मूला होगा NH3, ये रहा उसका मॉलिक्यूल। इसके अंदर नाइट्रोजन के कितने एटम्स हैं? नाइट्रोजन कितने नजर आ रहे हैं? सर एक। हाइड्रोजन कितने नजर आ रहे हैं? सर तीन। नेक्स्ट है ग्लूकोज, ग्लूकोज में कार्बन के, ये रहा उसका मॉलिक्यूल, ऐसे लिखा जाएगा ग्लूकोज का। इसके अंदर कार्बन के कितने एटम्स हैं? सिक्स। हाइड्रोजन के कितने हैं? ट्वेल्व। ऑक्सीजन के कितने हैं? सिक्स। जल्दी से मुझे टोटल एटम्स बताइए मॉलिक्यूल के अंदर, टोटल एटम्स बताइए मॉलिक्यूल के अंदर, है ना। चैट बॉक्स में पार्टिसिपेट करिए जब भी क्वेश्चन पूछा जाए, अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो, है ना। टाइम पास करने नहीं आए हैं ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि ये लास्ट ही उम्मीद है भाई, ये लास्ट ही उम्मीद है, अभी नहीं तो कभी नहीं, ठीक है। It all depends upon your tenacity, है ना। Work hard boys and girls, work hard, है ना। मजाक वगैरह अपनी एक जगह पे है, ठीक है, but give your best shot. ये दो तीन के महीने की करी हुई मेहनत पासा पलट सकती है, डेफिनेटली पलट सकती है। हाँ, मैं ये नहीं कहूंगा कि आप जीरो से सीधा सात सौ बीस पे आओगे, बट हाँ आप अपने आप को इंप्रूव करके सिलेक्शन में जरूर ला सकते हो, ठीक है। जल्दी से बताइए जी, यहां पर कितने, एक मॉलिक्यूल के अंदर एक एटम कार्बन का, दो इसके, सर वन प्लस टू थ्री आ जाएगा सर, यहां पर वन प्लस थ्री सर फोर आ जाएगा, six plus twelve plus six sir twenty four आ जाएगा। एब्सोल्युटली राइट, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बात करेंगे आयंस के बारे में। सर आयंस क्या होते हैं? ठीक है, आयंस कब बनते हैं? जब भी कोई पार्टिकल, जब भी कोई पार्टिकल चाहे एटम हो या मॉलिक्यूल हो, वो इलेक्ट्रॉन लूज या गेन कर देते हैं, इलेक्ट्रॉन लूज या गेन कर देते हैं, तब क्या बनते हैं? दैट इज आयंस बनते हैं, फॉर्म्ड बाय लॉस और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। आयंस आगे दो टाइप के होते हैं बेटा, कितने टाइप के होते हैं? दो टाइप के, एक है कैटायन, एक है एनायन। सर कैटायन कैसे बनता है? जब लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, ये पॉजिटिवली चार्ज्ड होते हैं, जितना ज्यादा इनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होगा इन्होंने उतने ही इलेक्ट्रॉन लूज किए होंगे। अगर किसी के ऊपर प्लस वन चार्ज है, प्लस वन चार्ज है तो उसने एक इलेक्ट्रॉन लूज किया है, प्लस टू चार्ज है मतलब उसने दो इलेक्ट्रॉन लूज किए हैं, प्लस थ्री चार्ज है मतलब उसने तीन इलेक्ट्रॉन लूज किए हैं। जितना पॉजिटिव चार्ज है उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स लॉस्ट है। जितना पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है। अगर यही एनायन के बारे में बात करें तो यहां पर होगा गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। एक जो एटम है अगर वो किसी से इलेक्ट्रॉन लेके अपने पॉकेट में डाल लेगा तब क्या बनेगा, एनायन बनेगा। ये गाना गाता है लेजा लेजा, और ये गाता भाई साहब देजा देजा, है ना। ये नेगेटिवली चार्ज होते हैं। जितना नेगेटिव चार्ज होगा उतने ही इलेक्ट्रॉन गेन किए होंगे, जितना नेगेटिव चार्ज होगा उतने ही इलेक्ट्रॉन गेन किए होंगे। Electrons gained, number of electrons gain, ठीक। अगर किसी के ऊपर माइनस वन चार्ज है तो उसने एक इलेक्ट्रॉन गेन किया होगा, माइनस टू है दो किए होंगे, माइनस थ्री है तीन किए होंगे, माइनस फोर है फोर किए होंगे, ठीक। एक कह रहा है सर इंपॉर्टेंट चैप्टर्स करवाओ, मैं करवा दूंगा, पहले आप अपने दिमाग को किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाओ, ठीक है। आइए आइए, डॉक्टर बनने से पहले किसी अच्छे से डॉक्टर से कंसल्ट करें, फिर उसके बाद बात करेंगे, ठीक है। माइनस फोर होता है क्या? क्यों नहीं होता भाई? माइनस फोर क्यों नहीं होता है? तुम्हें कार्बन के ऊपर ही माइनस फोर थोड़ा करना है, किसी के ऊपर भी कर लो। आइए, इसका मतलब क्या है? वन इलेक्ट्रॉन लॉस्ट है। इसका मतलब क्या है? दो इलेक्ट्रॉन्स लॉस्ट है। इसका मतलब क्या है सर? तीन इलेक्ट्रॉन्स लॉस्ट है। इसका मतलब क्या है? वन इलेक्ट्रॉन गेन्ड है। इसका मतलब क्या है सर? दो इलेक्ट्रॉन गेन है। सर इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है तीन इलेक्ट्रॉन गेन है, ठीक है जी। बिल्कुल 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 सर क्वेश्चन कराएं, बिल्कुल छोटा सा एक टॉपिक रह गया। सो पार्टिकल तीन ही तरह के होंगे, एटम, मॉलिक्यूल, आयन, तीनों के बारे में बात कर लिया और भी बात करेंगे, बट बात करते हैं एलिमेंट के सिंबल के बारे में। एलिमेंट के सिंबल के बारे में, ठीक है। हर एक एलिमेंट का अपना कोई ना कोई सिंबल जरूर होता है, हर एक एलिमेंट का। हाइड्रोजन का सिंबल ये रहा, लिथियम, मैग्नीशियम, हर एक का, हर एक का, हर एक का अपना, क्रोमियम का सी आर है, मैंगनीज का एम एन है, कॉपर का सी यू है, है ना। हर एक एलिमेंट का अपना सिंबल जरूर होता है, ठीक है। उस सिंबल को मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं एक्स से, किससे? एक्स से, ठीक है। सिंबल ऑफ एलिमेंट, इस सिंबल के एक तो पाँव में और एक सिर पे कुछ ना कुछ लिखा होता है। ये देखिए जी, नीचे जो इसके लिखा होता है वो लिखा होता है Z, ऊपर जो लिखा होता है वो लिखा होता है A। क्या नीचे क्या लिखा होता है? That is Z। ऊपर क्या लिखा होता है? That is A। Sir Z क्या है? Z है एटॉमिक नंबर, नंबर। और ये जो ऊपर A लिखा होता है वो क्या होता है? Mass number. Sir atomic number किसे बोलते हैं, मास नंबर किसे बोलते हैं, थोड़ा सा उनके बारे में बताइए। बिल्कुल बात करेंगे जी, एमआईटी में से लिखेंगे। That is most important things जो आपको on the end of the day पता जरूर होनी चाहिए। किसी भी एलिमेंट का जो एटॉमिक नंबर है, किसी भी एलिमेंट का जो एटॉमिक नंबर है, that is represented by Z। Sir atomic number क्या बताता है? एटॉमिक नंबर बताता है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स। क्या बताता है? Number of protons. प्रोटॉन्स को स्मॉल पी से लिख दूंगा मैं, ठीक है। नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कि एक एटम के अंदर कितने प्रोटॉन्स हैं वो उसका एटॉमिक नंबर ही बताता है, उसका एटॉमिक नंबर ही बताता है, ठीक है सर। सर इलेक्ट्रॉन्स कैसे पता चलेंगे? एटम के अंदर, एटम के अंदर, एटम के अंदर जितने प्रोटॉन्स उतने इलेक्ट्रॉन्स, यानी कि वो भी Z के इक्वल है, वो भी Z के इक्वल है। एटॉमिक नंबर क्या था? Z ही तो था। सर न्यूट्रॉन्स कैसे पता चलेंगे? पहले मास नंबर बताता हूं फिर न्यूट्रॉन्स। मास नंबर जो हमने A लिखा है, ये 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 बता क्या बताता है? कितने प्रोटॉन्स हैं और कितने न्यूट्रॉन्स हैं। न्यूट्रॉन्स को मैंने N से लिख दिया है। क्या ये Z था? यस। ये A है? यस। क्या नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स निकल जाएंगे? बिल्कुल निकल जाएंगे सर। अगर मैं Z उधर ले जाऊं, इसका मतलब नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कितने हो जाएंगे? That is A minus Z, A minus Z, A minus Z। जल्दी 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 जल्दी, छोटे छोटे से क्वेश्चन है, किसी भी चीज को हल्के में मत ले लेना कहीं कि तो बहुत आसान है, इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आता। अब ये क्वेश्चन कराऊंगा PYQ। जल्दी जल्दी इसमें प्रोटॉन बताओ, इलेक्ट्रॉन बताओ, न्यूट्रॉन बताओ। सर प्रोटॉन होता है एटॉमिक नंबर, दैट इज 3।
इलेक्ट्रॉन, जितने प्रोटॉन होते हैं उतने इलेक्ट्रॉन होते हैं किसी भी एटम के अंदर। न्यूट्रॉन कैसे निकालने थे? That is A minus Z, A minus Z, A minus Z, that is seven minus three comes out to be कितना? फोर। नेक्स्ट बात करेंगे सर, प्रोटॉन होता है ये एटॉमिक नंबर, दैट इज इलेवन। जितने प्रोटॉन होते हैं उतने इलेक्ट्रॉन होते हैं किसी भी एटम के अंदर। सर न्यूट्रॉन कैसे निकालेंगे? This minus this, sir twenty three minus eleven comes out to be twelve. फिर भाई एक एटम ही दे रखा है जिंक का, उसके अंदर पूछे हुए ये प्रोटॉन्स हैं, जितने प्रोटॉन होते हैं उतने इलेक्ट्रॉन होते हैं। सर न्यूट्रॉन कितने होंगे? This minus this comes out to be that is thirty five. ठीक है जी, आइए शुरू हो जाइए और बताइए अगला क्वेश्चन आज की क्लास का पहला PYQ है जो NEET में आया है और रिसेंट ईयर में ही आया है। आओ इसमें पार्टिसिपेट करो, ठीक है, और शो करो अपनी स्ट्रेंथ को, ठीक है, जिससे पता चल पाए टाइम पास करने नहीं आए हो, ठीक है, सिलेक्शन लेने के लिए आए हो। हाँ देख सकते हो इलेवेंथ वाले आंसर। फिर भाई इसका ए लिखना है, इसका बी, इसका सी, इसका डी। आंसर आपको ए बी सी डी की टर्म में ही देना। आइए आइए कित क्या बता रहे हैं? प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन। प्रोटॉन्स कितने होंगे जो एटॉमिक नंबर है, इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे जो एटॉमिक नंबर है, न्यूट्रॉन्स कितने होंगे? दिस माइनस दिस 104। पहले प्रोटॉन फिर न्यूट्रॉन। प्रोटॉन 71, ये 104 और ये भी 71, तो 71, 104, 71, that is option number D, option number D, option number D. देखते हैं जी कितने परसेंट बच्चों ने सही दिया है। ये गलत बात है यार, है ना। आप आ देखो है ना कितनी सिली मिस्टेक करी है, पता क्या कर दिया है? प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन लिख दिया। प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन। क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ था? प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन। देखो इतना आसान क्वेश्चन भी गलत हो सकता है। इसे ही बोलते हैं सिली मिस्टेक, इसे ही बोलते हैं सिली मिस्टेक। देखिए देखिए पूछा था प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन और आपने फाइंड आउट किया है प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन। पहले प्रोटॉन लिख दिया, फिर इलेक्ट्रॉन लिख दिया, फिर न्यूट्रॉन लिख दिया। This is silly mistake. इसी को अवॉइड करना है आपको अपने फाइनल एग्जाम में। जो बच्चे बोलते हैं ना पेपर एनालिसिस कैसे करें, मान लीजिए आपके एग्जाम में आया था, आपसे गलती हो गई, तो आप इसको लिखेंगे सिली मिस्टेक। और सिली मिस्टेक में भी क्या सिली मिस्टेक है, आपने क्वेश्चन अच्छे तरीके से नहीं पढ़ा। ऐसा नहीं कि आपको ये आता नहीं था, आपको, आपको आता था, बट आपने ये क्वेश्चन अच्छे तरीके से नहीं पढ़ा। तो क्वेश्चन को पढ़ने का भी टाइम देना है आपको। वेल डन, हाँ जिन्होंने सही किया, बट बाकी जाने जिन्होंने थोड़ा गलत किया, कोई बात नहीं बेटा, हाँ, अगली बार से इस बात का ध्यान रखिएगा। बात करते हैं <clears throat> Symbol of a molecule अभी अभी बताया था, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड था, ये रहा कार्बन डाइऑक्साइड का मॉलिक्यूल ऐसे लिख दिया जाएगा, वाटर का ऐसे लिख दिया जाएगा H two O, sodium sulphate का ऐसे लिख दिया जाएगा N A two S O four, कोई भी हो, कोई भी हो, ठीक है। एच सी एल का हाइड्रोजन क्लोराइड का ऐसे लिख दिया जाएगा। ये ना सिंबल ऑफ ए मॉलिक्यूल, इसमें कोई खास बताने वाली बात नहीं है, ठीक है, नहीं है, ठीक है। बट प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन कैसे फाइंड आउट करेंगे आप किसी मॉलिक्यूल में? प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन कैसे फाइंड आउट करेंगे आप किसी भी मॉलिक्यूल में, किसी भी मॉलिक्यूल में कैसे फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। आइए आइए ध्यान से देखिए, मान लीजिए कोई भी मॉलिक्यूल लिखा हुआ है E X B Y, where E कोई एलिमेंट का सिंबल है, बी भी कोई एलिमेंट का सिंबल है। एक्स क्या है? एक मॉलिक्यूल के अंदर एटम्स ई के एक्स हैं, एक मॉलिक्यूल के अंदर बी के एटम्स वाई हैं। मैं रिपीट कर देता हूं, रिपीट करता हूं। एक मॉलिक्यूल के अंदर ई के कितने एटम्स हैं? एक्स। एक मॉलिक्यूल के अंदर बी के कितने एटम्स हैं? वाई। मान लीजिए आपको यहां पर पूछा हुआ है number of protons, number of protons या इलेक्ट्रॉन, सेम ही होते हैं, सेम मॉलिक्यूल के अंदर प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन सेम ही होते हैं, करने का तरीका भी सेम रहेगा। जस्ट अभी आपने पीछे पढ़ा, जस्ट अभी आपने पीछे पढ़ा, मान लो ये कोई एलिमेंट है ई, इसके एक एटम के अंदर, एक एटम के अंदर मुझे बताओ कितने प्रोटॉन्स थे? सर एटॉमिक नंबर था, एटॉमिक नंबर जिसको जेड लिखा था आपने, तो बताओ एक्स एटम्स के अंदर कितने होंगे? सर जेड इंटू एक्स, उसमें कौन सी बड़ी बात है सर, ठीक है। बी कोई एलिमेंट है, इसके एक एटम के अंदर मुझे बताओ जल्दी से प्रोटॉन्स कितने होंगे? सर जो इसका जेड होगा एटॉमिक नंबर, ठीक है। और वाई एटम्स के अंदर कितने होंगे? सर वाई इंटू जेड कर दूंगा, उसमें कौन सी बड़ी बात है। तो ये देखो जरा, ये है समेशन। समेशन का मतलब होता है ऐड करो, किसको? Atomic number into number of atoms, atomic number into number of atoms of each element. करके दिखाएंगे, करके दिखाएंगे, घबराओ मत, ठीक है। प्रो जितने प्रोटॉन होते हैं उतने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो कोई घबराने वाली बात है नहीं। प्रोटॉन भी जितने, इलेक्ट्रॉन भी उतने। बट सर न्यूट्रॉन कैसे फाइंड आउट करोगे? न्यूट्रॉन कैसे फाइंड आउट करोगे? वन मॉलिक्यूल, न्यूट्रॉन कैसे फाइंड आउट करोगे? यहां पर भी वही है। पहले बताओ एक एटम में न्यूट्रॉन कितने होते थे? Sir A minus Z, A minus Z. तो एक्स एटम्स के अंदर कितने होंगे? X into A minus Z. एक एटम के अंदर, एक एटम ऑफ बी के अंदर कितने न्यूट्रॉन्स होंगे? सर ए माइनस जेड, जो भी इसका ए होगा, जो भी इसका जेड होगा, ठीक है। वाई एटम्स के अंदर कितने होंगे? Y into A minus Z. वही कर रहा हूं, वही कर रहा हूं। A minus Z into number of atoms of each element, छोटी से छोटी चीज पे ध्यान दे रहे हैं क्योंकि ये आप लोगों के कई जानों के प्रिपरेशन की लास्ट उम्मीद है ये, ठीक है। एमआईटी का मतलब है मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स। चलो चार क्वेश्चन है जी, ऐसे सी ओ है, ये भी एस ओ टू है, अच्छे तरीके से लिख देता हूँ सी ओ, ये भी अच्छे तरीके से लिख देता हूँ एस ओ टू। आओ जी, क्या क्या फाइंड आउट करना है? प्रोटॉन फाइंड आउट करने हैं, इलेक्ट्रॉन फाइंड आउट करने हैं और न्यूट्रॉन फाइंड आउट करने हैं। सबसे पहले सीओ में C H four, C A C O three और एस ओ टू, चार क्वेश्चन हो जाएंगे भाई, ठीक है। सबसे पहले प्रोटॉन के लिए बताओ सर, प्रोटॉन के लिए क्या लिखा हुआ है? Atomic number into number of atoms. Atomic number कितना कार्बन का? Six into number of atoms. बताओ यहां पर कार्बन के कितने एटम्स हैं? वन, फिर प्लस का साइन लगाना है। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर, ऑक्सीजन का eight into number of atoms. बताओ ऑक्सीजन कितने एटम्स हैं? Sir one, sir six plus eight fourteen होता है, जितने प्रोटॉन उतने इलेक्ट्रॉन, ठीक है सर। सर न्यूट्रॉन कैसे फाइंड आउट करेंगे? Neutron A minus Z, mass number minus atomic number. Carbon के लिए पहले करूंगा mass number minus atomic number, sir six आ गया, into number of atoms. Carbon में कितने एटम्स हैं यहाँ पे? वन प्लस ऑक्सीजन का भी ऐसे ही करेंगे, mass number minus atomic number, बेटा एट आ गया, into number of atoms. Sir by chance यहां पर प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन सेम आया, बाय चांस आया, कोई बात नहीं, आने दो, हमें क्या। सी एच फोर में करो पहले protons, atomic number into number of atoms, carbon के कितने एटम्स हैं? वन। हाइड्रोजन के लिए atomic number into number of atoms कितने? फोर। सर टेन आ गया, जितने प्रोटॉन होते हैं उतने इलेक्ट्रॉन होते हैं मॉलिक्यूल में। सर न्यूट्रॉन कैसे फाइंड आउट करेंगे? This minus this, mass number minus atomic number six into one, क्योंकि एक ही एटम है कार्बन का। हाइड्रोजन के बारे में बात करते हैं, न्यूट्रॉन कितने होंगे? This minus this, sir zero आएगा, जीरो। जीरो को नंबर ऑफ एटम से मल्टीप्लाई करेंगे तब भी जीरो ही रहेगा। आंसर क्या रहेगा? सिक्स। आंसर क्या रहेगा? सिक्स, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं कैल्शियम कार्बोनेट के बारे में। कैल्शियम एटॉमिक नंबर कितना है? Twenty into number of atoms one, carbon atomic number six into number of atoms, oxygen atomic number eight into number of atoms, twenty four six thirty fifty आएगा, ये भी फिफ्टी आएगा, क्योंकि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन सेम होते हैं, चाहे एटम हो चाहे मॉलिक्यूल हो।
आयन में अलग अलग होते हैं। आइए बात करते हैं आगे, दैट इज न्यूट्रॉन। कैल्शियम का पहले 40 माइनस 20, 20 आएगा इंटू 1। कार्बन का भी 12 माइनस 6, 6 आएगा। ऑक्सीजन का भी 16 माइनस 8, 8 आएगा। सर ये भी 50 आया बाय चांस, चलिए कोई बात नहीं। SO2 के बारे में बात करते हैं। Atomic number into number of atoms, atomic number into number of atoms, 32 32। Neutron भी फाइंड आउट करके देखना, 32 ही आएंगे। आगे बढ़े, किसी आयन के बारे में बात करेंगे, आयन के बारे में बात करेंगे। देखो आयन में कैसे फाइंड आउट करना है, number of protons and neutrons same as done in molecule. Proton वैसे ही फाइंड आउट करने हैं, प्रोटॉन वैसे ही फाइंड आउट करने हैं जैसे मॉलिक्यूल में किया था। न्यूट्रॉन वैसे ही फाइंड आउट करने हैं जैसे कि जैसे कि मॉलिक्यूल में किया था। बट अगर हम बात करें इलेक्ट्रॉन्स की, वो पता किसके बराबर होगा? देखो आयन बनता ही तभी है जब कोई वो इलेक्ट्रॉन लूज करता है या गेन करता है, लूज करता है या गेन करता है। ये कौन कह रहा है? विराट कोहली को बेटा हुआ है। बेटा आपको मामा बनने की बधाई हो, ठीक है, बट अभी पढ़ ले जरा, अभी पढ़ ले, ठीक है। भगवान करे ऐसे ही जब भी इंडिया में कोई भी बेटा लड़का हो आप मामा जरूर बने, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। Number of electrons in one molecule, ठीक है, तो number of protons plus minus charge on ion. देखो प्रोटॉन फाइंड आउट करना तो हमें आता है, अभी अभी हमने सीखा है। पहले प्रोटॉन लिख लो फिर plus minus charge. Sir plus minus charge का मतलब है यहां पर पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। अगर कैटायन है, कैटायन है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स लॉस हुए होंगे तो यहां पर नेगेटिव आएगा। कैटायन के केस में नेगेटिव चार्ज आएगा।
और एनायन के केस में पॉजिटिव चार्ज आएगा, उल्टा होगा, उल्टा। To calculate electron, to calculate electron, क्योंकि कैटायन में क्या हुआ था, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स लॉस हुए थे, तो हमने आयंस नेगेटिव चार्ज लगाएंगे, यानी कि सब्ट्रैक्ट करेंगे हम इसमें, सब्ट्रैक्ट। एनायन में इलेक्ट्रॉन गेन हुए थे, गेन हुए थे, तो इसी कारण मैं पॉजिटिव लिख रहा हूं, जितने प्रोटॉन है उसमें इलेक्ट्रॉन गेन हुए हैं, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। Number of electrons find out करने हैं आपको किसके अंदर, दैट इज, uh, 40 19 के पॉजिटिव दे रखा है। इलेक्ट्रॉन फाइंड आउट करने हैं, क्या हम सबको पता है? पहले तो number of protons, sir number of protons कैसे, जो एटॉमिक नंबर है। फिर मैंने बोला था या तो चार्ज पॉजिटिव में आएगा या नेगेटिव में आएगा, यहां पर प्लस वन दे रखा है तो चार्ज क्या होगा, माइनस होगा। यही नेगेटिव में होता तो ऐड हो जाता है माइनस वन, ये प्लस वन है तो माइनस कर दूंगा, माइनस वन होता तो प्लस कर देता, 18 आ जाएगा सर, 18 आ जाएगा, 18, ठीक। क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव का मतलब ही वही है, एक इलेक्ट्रॉन लॉस हुआ है, लॉस हुआ है, 19 होने चाहिए थे, एक लॉस हुआ है, 19 होने चाहिए था, एक लॉस हुआ है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अच्छे से एक क्वेश्चन के बारे में। देखिए एक एटम है, उसके ऊपर नेट चार्ज माइनस वन है, तो सर फिर वो एटम थोड़ा हुआ, वो तो आयन हुआ ना भाई। किसी एटम ने माइनस वन चार्ज है, उसने एक इलेक्ट्रॉन गेन कर लिया है, तो फिर तो वो आयन हुआ सर। हाँ बात तो सही है। चलिए नेट चार्ज माइनस वन है, उसमें 18 इलेक्ट्रॉन्स हैं, 20 न्यूट्रॉन है, तो बताइए उसका सिंबल कौन सा होगा? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन यही होता था, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, या तो चार्ज यहां पर प्लस में आना है या माइनस में आना है। नेट चार्ज माइनस वन है, एनायन है एनायन, तो चार्ज यहां पर क्या होना है, ऐड होना है, ऐड। ये कितने दे रखे हैं, 19। नंबर ऑफ प्रोटॉन निकाल लेंगे, चार्ज बताइए जी, नंबर ऑफ प्रोटॉन पता चल गए, सॉरी 18 है, 18 है, गलती से मैंने 19 लिख दी, 18 था, तो 18 में से 1 गया, ये प्लस वन उधर चला जाएगा, 17 आ गया। अच्छा प्रोटॉन्स आ गए 17, प्रोटॉन्स आ गए 17 और न्यूट्रॉन्स 20 हैं, तो बताओ ए जिसे मास नंबर बोलते थे, वो क्या होता था? Number of proton, number of neutron, number of proton, number of neutron. क्या 37 होगा? यस। Cl है जिसके ऊपर नेट चार्ज माइनस वन है। प्रोटॉन्स कितने हैं? 17, atomic number 17, mass number, mass number 37। क्या ये यही होगा? Option number B, option number B. बढ़िया बढ़िया बढ़िया, शाबाश। चार्ज तो नेगेटिव आना है ना, नेगेटिव आने लिया भाई हमने, माइनस वन का मतलब है एक इलेक्ट्रॉन गेन किया हुआ है, प्रोटॉन से एक इलेक्ट्रॉन ज्यादा है तो ज्यादा ही तो करूंगा, ज्यादा ही तो करूंगा ना। जब भी एनायन होगा एक इलेक्ट्रॉन गेन होगा, जब भी एनायन होगा एक इलेक्ट्रॉन गेन होगा, जब भी कैटायन होगा एक जो चार्ज जो है वो सब्ट्रैक्ट होगा। देखो हमने कैटायन वाला क्वेश्चन भी कर लिया और इसी कारण हमने एनायन वाला भी कर लिया। केमिकल क्लासिफिकेशन ऑफ, आइए मैं थोड़ा पीछे लेके चलता हूं आपको ताकि आपको पता चल सके कि हम कहां से बात कर रहे हैं। मैटर का केमिकल क्लासिफिकेशन किया था तो एलिमेंट, कंपाउंड, ये सारी बातें हो चुकी हैं। एटम क्या है, मॉलिक्यूल क्या है, आयन क्या है, सब पढ़ लिया। अब केमिकली मिक्सचर भी हो सकता है मैटर। जैसे यहां पर कॉम्पोजिशन फिक्स्ड थी, यहां पर वेरिएबल होगी, यहां पर वेरिएबल होगी। आइए बात करते हैं मिक्सचर्स के बारे में, बात करते हैं मिक्सचर के बारे में। इनकी वेरिएबल कॉम्पोजिशन होगी। अभी मिक्सचर में दो चीजों में एक की क्वांटिटी लेस है, दूसरे की ज्यादा है। आप चाहो तो दूसरे की कम कर दो और पहले वाले की बढ़ा दो, ठीक है, पहले वाले की बढ़ा दो, ठीक है। ये देखिए जी, सबसे पहला मिक्सचर है होमोजीनियस मिक्सचर। इनकी यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन होती है थ्रू आउट। ये ऊपर से लेके नीचे तक दिखने में बिल्कुल एक जैसे दिखते हैं, इनमें कोई भी डिफरेंस नहीं होता। क्या जैसे मान लीजिए ये पानी है, इस पानी के अंदर अगर आप चीनी मिक्स कर दें और अच्छी तरह से उसको शेक कर लें, मिक्स कर दें, तो आप बता नहीं सकते कि चीनी ऊपर है और नीचे नहीं है। ऐसा तो कभी नहीं होता ना कि पानी पिए ऊपर ऊपर मीठा लगे नीचे फीका लगे, या उल्टा भी नहीं होता कि ऊपर फीका लगे नीचे मीठा लगे, ऐसा नहीं होता। इसमें यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन होगी ऊपर से लेके नीचे तक, ऊपर से लेके नीचे तक। ये देखिए, देखिए ना, जो ग्रीन और पिंक का मिक्सचर बना हुआ है, पिंक जितने ऊपर हैं उतने ही नीचे हैं, ग्रीन जितने ऊपर हैं उतने ही नीचे हैं, ठीक है। एग्जाम्पल आपके सामने दे रखा है, है ना।
कुछ एग्जाम्पल और भी दे रखे हैं, आ, किसके हैं ये, होमोजेनियस मिक्सचर के। वॉडका, वॉडका में अगर पानी वगैरह मिलाते हैं, मूवीज में आपने देखा होगा, यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन होता है। ऐसा नहीं होता है कि पानी ऊपर रह जाए वॉडका नीचे रह जाए, या वॉडका नीचे रह जाए पानी ऊपर आ जाए, ऐसा नहीं होता, ठीक है। स्टील, स्टील भी एलॉय होता है डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों का, बट मिलने के बाद एक ही जैसा लगता है, ठीक है। एयर, एयर के अंदर भी डिफरेंट गैसेज होती हैं, ऑब्वियसली इसके अंदर ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है और भी कई सारी गैसेज हैं, बट ऐसा नहीं है कि ऑक्सीजन ज़्यादा है नाइट्रोजन कम है। नाइट्रोजन, सॉरी, किसी रूम में, जैसे जिस, जिस रूम में मैं हूं कि इस कोने में ऑक्सीजन ज़्यादा है, उस कोने में नाइट्रोजन ज़्यादा है, ऐसा नहीं है, नहीं है, नहीं है, ठीक है। रेन भी इसी तरह से है। बात करेंगे हेट्रोजीनियस मिक्सचर में, इनकी कॉम्पोजिशन थ्रू आउट जो है वो सेम नहीं होती है, ठीक है। एक एग्जांपल है इसका, रेत और पानी। जैसे ही आप पानी के अंदर रेत को मिक्स कर देते हो, आप देखते हो कि थोड़ी देर बाद रेत नीचे सेटल डाउन हो जाती है, पानी ऊपर रह जाता है। नीचे कॉम्पोजिशन में रेत ज्यादा है, पानी कम है, ऊपर पानी ज्यादा है और रेत कम होती है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट, पत्थर और पानी या कीचड़। यस, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, है ना। एग्जाम्पल है सीरियल्स इन मिल्क, है ना। कोई भी आपने सीरियल्स वगैरह खाए होंगे, है ना, केलॉग्स वगैरह के, तो आपको पता होगा उसमें जनरली, जनरली अगर देखा जाए सीरियल्स को आपने मिक्स नहीं किया तो सीरियल्स ऊपर रहते हैं, मिल्क नीचे रहता है, मिक्स हो जाते हैं। थोड़ी देर बाद सीरियल्स के अंदर वो मिल्क चला जाता है, वो नीचे सेटल डाउन हो जाते हैं, मिल्क ऊपर आ जाता है। आइस इन सोडा, जब तक आइस मेल्ट नहीं हुई होती है जनरली वो ऊपरी सतह के पास होती है, ठीक है। नेक्स्ट और भी एग्जांपल दे रखे हैं, मेरे ख्याल से ब्लड दे रखा होगा और सॉइल दे रखा होगा, बिल्कुल सही है जी, ब्लड एंड सॉइल, ठीक है। ब्लड भी हेट्रोजीनियस मिक्सचर है, बहुत सारे अलग अलग कंपोनेंट्स होते हैं उसके अंदर, ठीक है। हाँ, नाम इसका है हेट्रोजीनियस, गलती से टाइपिंग में होमोजीनियस लिखा हुआ है। थैंक यू बेटा बताने के लिए। आओ शुरू हो जाओ और बताओ, जल्दी जल्दी पार्टिसिपेट करिए। जब आप पार्टिसिपेट करते हैं तब ही मजा आता है, तभी पता चलता है कि सीरियस बच्चे कितने हैं और टाइम पास करने वाले कितने हैं। एंड तक लगे रहेंगे, मजा आ जाए आप, है ना, कि यूट्यूब में लीडर बोर्ड में आपका नाम दिखे।
क्या क्या जी, which of the following pairs have both are present. एक कंपाउंड है और एक मिक्सचर है, एक कंपाउंड है और एक मिक्सचर है। अमोनिया एक कंपाउंड है, हाँ, अलग अलग एलिमेंट के एटम से बना हुआ है। और सॉल्ट का सॉल्यूशन, नमक वाला पानी, मिक्सचर है, हाँ नमक इश्क का, बिल्कुल सही कह रहे हैं सर, यही है। लेमन जूस, ये तो मिक्सचर है। लिक्विड गम, ये भी उसी में है। आइसक्रीम मिक्सचर है, ये मिक्सचर है, ये कंपाउंड है। पर क्या बोला है फिर वही गलती नहीं होनी चाहिए, सिली मिस्टेक नहीं करनी है। पहले कंपाउंड और फिर मिक्सचर है, पहले कंपाउंड और फिर मिक्सचर, इसने पहले मिक्सचर और फिर कंपाउंड दे रखा है। गन पाउडर भी काफी चीजों का मिक्सचर है और ये तो एक कंपाउंड है, ठीक है जी। पहले मिक्सचर फिर कंपाउंड नहीं, पहले कंपाउंड फिर मिक्सचर। आंसर आएगा option number 1, that is A, A, A. 98% बच्चों का सही है, क्या बात है यार, बहुत बढ़िया है ना। 100 तक वाले नाम होंगे यहाँ पे, है? मजा आ रहा है भाई साहब। एक और है ना, कोई ये ना कहे कि असर्शन रीजन नहीं कराया सर, असर्शन रीजन करिए करिए करिए, पार्टिसिपेट करिए, बताइए, शो ऑफ स्ट्रेंथ शो करिए कि आप पीडब्ल्यूएन है, है ना। चलो चलो जल्दी जल्दी। On heating a solid usually changes to liquid and the liquid on further heating changes to gas. हाँ, हीट करने पर पहले सॉलिड लिक्विड में जाता है और फिर लिक्विड है ना गैस में। हाँ वही, तभी तो लाइन बनी है। वैसे तो मैं सख्त लौंडा हूं, यहां मैं पिघल गया, सही कह रहे हैं। Arrangement of constituent particles is different in solid, liquid and gas. हाँ ये भी सही है कि पार्टिकल्स, पार्टिकल्स का जो अरेंजमेंट होता है वो अलग-अलग होता है सॉलिड में, लिक्विड में और गैस में। बट ये इसको एक्सप्लेन तो नहीं करता मेरे ख्याल से। I don't think so, I don't think so. I think answer इसका बी होना चाहिए, आई थिंक बी होना चाहिए, है ना। बहुत सारे बच्चों ने ए लगाया, कोई बात नहीं, ठीक है, शायद मैंने गलती ना करी हो, बट मेरे ख्याल से मैंने करेक्ट बताया। Which of the following statement is correct? अच्छा, दो या दो से ज्यादा एटम जो है एलिमेंट के कंबाइन करके कंपाउंड, अ, बना सकते हैं, ठीक है। Atom retain their property when they form a compound. Each substance of a mixture loses its original property. Each substance of mixture can be separated by physical और केमिकल मेथड। हाँ, ये किए जा सकते हैं, ये गलत होना चाहिए। ये एटम्स अपनी प्रॉपर्टी रिटेन थोड़ा करते हैं, एटम अपनी प्रॉपर्टीज यहां पर डिफरेंट एलिमेंट कर देता हूं। अच्छा करेक्ट बतानी है, सॉरी सॉरी, हाँ सॉरी सॉरी सॉरी, करेक्ट बताना है, मेरे को लगा रॉन्ग बताना है, सॉरी। Two और more than two atoms of the same element combined to form a compound two, हर एक सब्सटेंस जो है अपनी मिक्सचर, अच्छा अच्छा अच्छा, मेरे को लगा था रॉन्ग बताना है। Each substance of a mixture loses its original property. नहीं, आपने नमक वाला पानी लिया है तो क्या नमक अपनी प्रॉपर्टी लूज कर देता? नहीं, नमक वैसे भी अगर सॉलिड फॉर्म में लोगे तब भी नमक नमकीन होता है, अगर नमक वाला पानी लोगे तब भी नमकीन होता है। हर एक सब्सटेंस मिक्सचर का क्या फिजिकल और केमिकल मेथड से सेपरेट किया जा सकता है? हाँ, किया जा सकता है, ठीक है। अगर यहां पर सेम एलिमेंट लिखा होगा तब ये रॉन्ग हो जाएगी, और लिखा होगा मेरे ख्याल से शायद टाइपिंग एरर है कुछ, शायद कुछ टाइपिंग एरर है मेरे ख्याल से। आइए बात करते हैं डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी के बारे में। डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी के बारे में छोटी छोटी चीजें हैं डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी, ठीक है, छोटी छोटी चीजें हैं डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी में, बट उनके बारे में बात करते हैं। थ्योरी के दो चार पॉइंट्स हैं, उनके बारे में बात करते हैं। Matter is made up of small atom, small particle called atoms. कोई भी चीज है उसका सबसे छोटा हिस्सा जो है वो एटम ही है, जो सबसे छोटा है वो एटम ही है, ठीक है, एटम ही है, ठीक है। पोल कहाँ पार्टिसिपेट करेंगे? आप चैट बॉक्स में जो आंसर लिखेंगे वही हमारा सॉफ्टवेयर पकड़ लेता है। क्लास में रेगुलर रहेंगे, छोड़ के नहीं जाएंगे तो पता रहेगा, लेट आए हैं इस कारण पता नहीं है। सेकंड बात करेंगे, हर एक एलिमेंट के अंदर जो एटम्स होंगे, same element is made up of same atoms. अगर किसी बैलून के अंदर आपने हीलियम गैस भरी है तो हीलियम गैस के सारे एटम एक जैसे हैं, सारे एटम एक जैसे हैं। हर एक हीलियम एटम के अंदर दो प्रोटॉन है, दो इलेक्ट्रॉन है, दो न्यूट्रॉन है, ठीक है सर। थर्ड पॉइंट, अलग अलग एलिमेंट के एलिमेंट एटम्स अलग अलग होंगे। एक एटम के एलिमेंट सारे सेम है, दूसरे एलिमेंट के एटम सारे सेम है, ठीक है, बट दोनों के, दोनों के एटम एक दूसरे से क्या है, अलग अलग हैं, अलग अलग है, ठीक है। Different element have different atoms. Hydrogen one का जो आइसोटोप है उसके अंदर एक प्रोटॉन, एक इलेक्ट्रॉन, एक जीरो न्यूट्रॉन है। हीलियम का जो है दो प्रोटॉन, दो इलेक्ट्रॉन, दो न्यूट्रॉन है। हाइड्रोजन के सारे एटम एक जैसे हैं, हीलियम के सारे एटम एक जैसे हैं, बट हाइड्रोजन के एटम और हीलियम के एटम अलग अलग है, अलग अलग है। हाइड्रोजन के अंदर एक प्रोटॉन, एक इलेक्ट्रॉन, जीरो न्यूट्रॉन, हीलियम के अंदर दो प्रोटॉन, दो इलेक्ट्रॉन, दो न्यूट्रॉन, ठीक है। चलिए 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 आगे बात करते हैं। अलग अलग एलिमेंट के एटम्स आपस में कंबाइन करके कंपाउंड बनाते हैं अलग। जैसे अभी एक कार्बन का एटम, दो एटम ऑक्सीजन के मिलके क्या बनाएँगे, CO2 बनाएँगे। दो एटम हाइड्रोजन के, एक एटम ऑक्सीजन का, आपस में कंबाइन करके क्या बनाएँगे, H2O बनाएँगे, ठीक है। डिफरेंट एलिमेंट के atoms combine to form, to form compound. Sir जैसे दो हाइड्रोजन के एटम, एक ऑक्सीजन का एटम मिलके क्या बनाएगा, एक कंपाउंड वाटर जिसका मॉलिक्यूल है H2O। एक कार्बन का एटम, दो ऑक्सीजन के एटम मिलके का कंपाउंड बनाएगा कार्बन डाइऑक्साइड जिसका एक मॉलिक्यूल है CO2। एक नाइट्रोजन का एटम, तीन हाइड्रोजन के एटम्स मिलके एक कंपाउंड बनाएँगे अमोनिया जिसका मॉलिक्यूल है NH3, ठीक है। फिफ्थ पॉइंट, जितने भी लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन है, आज पढ़ेंगे हम law of conservation of mass, law of constant composition, वो सारे के सारे डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी द्वारा ही एक्सप्लेन किए गए हैं, ठीक है। Laws of chemical combination based on Dalton's atomic theory. But Dalton's atomic theory की, डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी की कुछ लिमिटेशंस भी थी, ठीक है, लिमिटेशंस भी थी, लिमिटेशंस भी थी। कौन-कौन सी लिमिटेशन थी? पहली तो यहीं पर लिखी हुई है, ठीक है। डाल्टन थ्योरी एक्सप्लेन नहीं कर पाई कि जो एटम कंबाइन करते हैं उनके एटॉमिक वेट के बारे में कुछ भी बता नहीं पाई, ठीक है, कुछ भी बता नहीं पाई। ये पहली लिमिटेशन थी, है ना। अक्षय कुमार जी से कह भी रहे हैं इस बात का ढिंढोरा पीटने की जरूरत तो नहीं है, है ना, तो लिमिटेशन है बेचारे की, ठीक है। दूसरा, law of combination of gaseous volume, उसको भी एक्सप्लेन नहीं कर पाए, not explained by Dalton. यही दो लिमिटेशन थी। एटॉमिक वेट के बारे में कुछ भी नहीं बता पाया था, ठीक है, एटॉमिक वेट के बारे में कुछ भी बता नहीं पाया था। बात करेंगे बेटा अब एवोगैड्रो नंबर के बारे में। Hey, I just met you and this is crazy, but here is my number 6.022 into ten raise power 23, so call me maybe. Ah yes, जैसे हर एक चीज के लिए नंबर होता है, जैसे बताओ पेयर, पेयर का मतलब होता है जोड़ा, यस, जिसको आप बनाने की कोशिश करते रहते हैं, ठीक है, वो पेयर का मतलब होता है कितने जाने हैं, दो। जैसे डजन, डजन का मतलब क्या होता है, क्या नंबर होता है सर? जैसे पेयर का मतलब है दो, ठीक है, डजन का मतलब है 12, वैसे ही एवोगैड्रो नंबर का मतलब है 6.022 into ten raise to power 23। तो एवोगैड्रो नंबर एक नंबर है, ठीक है। एवोगैड्रो, जैसे वन पेयर का मतलब क्या होता है बेटा, दो। जैसे तुम कोशिश करते रहते हो कि अकेले से दुकेले हम हो पाए, है ना, बस वैसे ही एक डजन का मतलब क्या होता है, 12। जैसे ही एवोगैड्रोज नंबर, इसको बुक्स में एन नॉट से भी लिखा जाता है, एन ए से भी लिखा जाता है। एवोगैड्रो नंबर कितना होता है, 6.022 into ten raise to power 23। Sake of simplicity, है ना, कैलकुलेशन को आसान करने के लिए हम उसको 6 into ten raise to power 23 भी रख लेते हैं, 6 into ten raise to power 23 भी रख लेते हैं, ठीक है, ठीक है।
और छोटी सी एक बात आपको बता देता हूं, ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा। कोई भी एलिमेंट ले लो, कोई भी एलिमेंट ले लो, उसके मास नंबर के आगे ग्राम लगा दो। क्या लगा दो? मास नंबर के आगे क्या लगा दो? दैट इज ग्राम लगा दो, बन जाता है ग्राम एटॉमिक मास। ठीक है, हर एक एलिमेंट के ग्राम एटॉमिक मास में, हर एक एलिमेंट के ग्राम एटॉमिक मास में एवोगैड्रो नंबर ऑफ एटम्स होते हैं, एवोगैड्रो नंबर ऑफ एटम्स होते हैं। ठीक है, ईच एलिमेंट, कोई सा भी एलिमेंट हो, चाहे वो हाइड्रोजन हो, हीलियम हो, ठीक है, has N A atoms in it. Sir कोई एग्जांपल दोगे? बिल्कुल देंगे। जैसे कार्बन है, क्या ये उसका मास नंबर है? यस। इसके आगे ग्राम लगा दो, लगा लगा दो, ये आ गया इसका ग्राम एटॉमिक मास कार्बन का। तो 12 ग्राम ऑफ कार्बन के अंदर कितने एटम्स होंगे कार्बन के? That is N A. N A का मतलब 6.022 into ten raise power twenty three. Sir एक एग्जांपल और, एक एग्जांपल, बिल्कुल बिल्कुल आइए ना। ऑक्सीजन का सिंबल ये रहा 8 16, ये एटॉमिक मास के आगे ग्राम लगा दो, ये आ गया इसका ग्राम एटॉमिक मास। इसके ग्राम एटॉमिक मास में, इसके ग्राम एटॉमिक मास में कितने एटम्स होंगे? दैट इज, ये भी कितने होंगे? दैट इज एन ए। क्या ये क्लियर है सबको? यस और नो बोलें ताकि हम आगे बढ़ सके, ताकि हम आगे बढ़ सके। ठीक है, आइए जल्दी से इसका आंसर बताएं, जल्दी से इसका आंसर बताएं। फिर वही, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है। 45 सेकंड का टाइम देता हूं क्योंकि असर्शन रीजनिंग है, पढ़ना पड़ेगा। कार्बन का सिंबल ये होता है, एल्यूमिनियम का ये होता है। जल्दी जल्दी बताइए बेटा, थोड़ा सोचें, दिमाग लगाएं और आंसर बताएं। आंसर आपको ए बी सी डी की फॉर्म में देना है। 1 आंसर है तो ए, 2 है तो बी, 3 है तो सी एंड 4 है तो डी।
आइए आगे बढ़ते हैं। क्या 12 ग्राम ऑफ कार्बन में six point zero two two, six point zero two ten raised to twenty three atoms होंगे? बिल्कुल सर, ये इसके अंदर ग्राम लगाऊंगा तो 12 ग्राम हो जाएगा। 12 ग्राम के अंदर six point zero two into ten raised to twenty three atoms होंगे कार्बन के। इसके आगे भी 27 लग, के आगे ग्राम लगाऊंगा, 27 ग्राम ऑफ एल्यूमिनियम में भी six point zero two into ten raised to twenty three atoms होंगे एल्यूमिनियम के। Statement 2, gram atomic mass के अंदर एवोगाड्रो नंबर ऑफ एटम्स होते हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं, और दोनों स्टेटमेंट ट्रू हैं। और सेकंड स्टेटमेंट एक्सप्लेन भी कर रही है फर्स्ट स्टेटमेंट को, फर्स्ट को, फर्स्ट को, फर्स्ट को। 95%। आदित्य, अंकिता, आर्यन, बेसाली, अंश, शिवानी है भाई, नाम ही बड़ा मुश्किल सा भाई, ईशान, अमृता और अंशुमन, बढ़िया बढ़िया है ना टॉप 10 में। बाकी वैसे बहुत सारे बच्चे हैं। आइए बात करते हैं एक एटम के अंदर जो पार्टिकल्स पाए जाते हैं उनको हम लोग बोलते हैं, उनको हम लोग बोलते हैं सब एटॉमिक पार्टिकल्स। मुझे जल्दी से बताओ एटम के अंदर कौन-कौन से पार्टिकल्स पाए जाते हैं? सर एटम के अंदर पाया जाता है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। यस, हम उन्हीं के मास के बारे में बात कर रहे हैं, उन्हीं के मास के बारे में बात कर रहे हैं। इलेक्ट्रॉन का मास होता है 9.1 into ten raise to power minus thirty one K G. Gram में लिखना चाहोगे तो 1000 से मल्टीप्लाई कर देना तो ये ग्राम में आ जाएगा। मास ऑफ प्रोटॉन, एक प्रोटॉन का जो मास होता है वो होता है 1.67 भी लिख सकते हो, 1.66 भी लिख सकते हो, ठीक है। एटॉमिक नंबर या एटॉमिक मास याद करने होंगे? नहीं, याद नहीं करने होंगे, क्वेश्चन में गिवन होंगे आपको। 1.66 भी लिख सकते हो, 1.67 भी लिख सकते हो into ten raised power minus twenty seven K G. But फिर वही बात, अगर आपको ग्राम में कन्वर्ट करना है तो 1000 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। इसी को, इसी को एक प्रोटॉन के मास को हम लोग 1 ए एम यू भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? 1 ए एम यू या 1 यू भी बोलते हैं। 1 A M U, A M U is atomic mass unit, atomic mass unit.
बट अगर न्यूट्रॉन के मास की बात करें, हालांकि न्यूट्रॉन जो होता है वो प्रोटॉन से थोड़ा सा हैवी होता है, थोड़ा सा हैवी, जस्ट थोड़ा सा हैवी होता है, बट हम लोग अप्रोक्सीमेटली, अप्रोक्सीमेटली, अप्रोक्सीमेटली इसके मास को भी मास ऑफ प्रोटॉन जितना लिख सकते हैं। हालांकि ये थोड़ा सा हैवी होता है, मैं एग्री करता हूं, यानी कि इसको भी हम अप्रोक्सीमेटली वन ए एम यू बोल सकते हैं। सर वन ए एम यू आया कहां से, वो भी बताता हूं, वो भी बताता हूं, वो भी बताता हूं। ये भी एम आई टी में लिखिएगा, इंपॉर्टेंट है, काफी सारी चीजें अब यहां पर आएंगी काम की। फर्स्ट सेकंड पॉइंट, ये वन ए एम यू आया कहां से, ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा। एक एटम ऑफ कार्बन ट्वेल्व का वन ट्वेल्थ हिस्सा, मैं रिपीट कर रहा हूं, एक एटम ऑफ कार्बन का मास निकाल लो, उसका वन ट्वेल्थ हिस्सा, वो यही है, वो यही है। सर कैसे निकालेंगे, मैं बताता हूं ना, बताता हूं, आओ आओ आओ, टॉपिक पर पीछे चलते हैं, टॉपिक पर पीछे चलते हैं। ये लिखा हमने, ये लिखा क्या, ट्वेल्व ग्राम ऑफ कार्बन में इतने एटम्स होंगे। इसी लाइन को लिख रहा हूं मैं, इसी लाइन को लिख रहा हूं, कोई नई लाइन नहीं लिख रहा हूं, कुछ नया नहीं लिख रहा हूं। ट्वेल्व ग्राम ऑफ कार्बन के अंदर एटम्स कितने होंगे, अप्रोक्सीमेटली six into ten raised पर ट्वेंटी थ्री। क्या इसी लाइन को ऐसे लिख सकता हूं, six into ten raised पर twenty three atoms of carbon का जो मास होता है, मास वो ट्वेल्व ग्राम होगा। हाँ सर, इसी लाइन को आपने लिखा है, बारह ग्राम के अंदर इतने एटम्स होते हैं या इतने एटम्स के अंदर बारह ग्राम होते हैं, ठीक है। Six into ten raised twenty three atoms का मास बारह ग्राम है, तो एक एटम का कितना होगा, एक एटम का कितना होगा, एक एटम का सर ट्वेल्व divided by six into ten raised twenty three. ये एक एटम ऑफ कार्बन का मास आया है, एक एटम। हमें एक एटम का फाइंड आउट नहीं करना, हमें एक एटम के ट्वेल्थ हिस्से का फाइंड आउट करना है, एक एटम के ट्वेल्थ हिस्से का फाइंड आउट करना है। तो mass of one twelfth of one atom of carbon twelve, एक एटम का मास नहीं फाइंड आउट करना है, उसके वन ट्वेल्थ हिस्से का फाइंड आउट करना है। ट्वेल्थ, वन ट्वेल्थ हिस्से का, एक एटम का आ गया, ट्वेल्थ हिस्सा फाइंड आउट करना है, तो ट्वेल्व से डिवाइड कर दो। ये देखो ट्वेल्व से डिवाइड कर दिया, ट्वेल्व से ट्वेल्व कैंसिल आउट हो जाएगा, ये one upon six point zero two two भी लिख सकते हो या सिक्स भी लिख सकते हो। इसको सॉल्व करोगे बेटा, इसको सॉल्व करोगे तो यही आएगा, यही आएगा, यही आएगा, one point six seven into ten raise power minus twenty four gram. यही वन ए एम यू है, यही वन ए एम यू है, यही वन ए एम यू है, ठीक है जी। श्रुति अभी करेंगे बेटा, यादव जी पेट साफ नहीं हुआ क्या बेटा? हैं, वो काम यहां क्यों कर रहे हो जिसके लिए टॉयलेट बनाया है तुम्हारे पिताश्री ने, हैं? मोदी जी ने भी बनवाए हैं, वहां जाके कर लो बेटा, हैं? जरूरी है यहां करना है? इतना तो पक्का है कि पांच सात साल और लगने हैं तुम्हारे एमबीबीएस कंप्लीट होने में, आई सॉरी सॉरी एमबीबीएस में जाने में, ठीक है। ब्रेक ब्रेक का तो नाम भी मत लेना अभी, कोई सोच भी नहीं अभी ब्रेक की ना, कुछ जाने शौच जरूर कर रहे हैं, ठीक है, बट सोच तो नहीं है। चलिए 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 आइए शुरू करते हैं, शुरू करते हैं, है ना। एक पहले चीज बताता हूं छोटी सी, फिर रिलेटिव एटॉमिक मास पे आता हूं। चलिए, है ना, ये देखिए कोई बच्चा है चैट बॉक्स में बार बार स्पैम कर रहा है, ठीक है। इसके नंबर आए हैं, इसके नंबर आए हैं, मान लेते हैं किसी स्कूल एग्जाम हुआ है ना, अभी neet का तो देने में इसके है चार पाँच साल, बट स्कूल का कोई एग्जाम हुआ, मान लीजिए उसमें आए बीस आउट ऑफ तीस, खुद के नंबर तो इसके बीस आए हैं, पिताश्री ने पकड़ के खूब डंडे लगाए हैं। क्यों? क्योंकि हुआ क्या कि इसको छोड़ के इसके घर में सब पढ़ते हैं, है ना, ये इसके चाचा या बुआ का कोई बेटा है जिसके आए हैं twenty eight out of thirty, twenty eight out of thirty. तो इस बेचारे के खुद के मार्क्स नहीं देखे जा रहे हैं, खुद के मार्क्स नहीं देखे जा रहे हैं, क्या किया जा रहा है? कंपेयर किया जा रहा है, कंपेयर किया जा रहा है। तो ऑब्वियसली घर वाले क्या कर रहे हैं, जब खुद के मार्क्स नहीं देख रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं, रिलेटिव मार्क्स देख रहे हैं, रिलेटिव, रिलेटिव कैसे, है ना, इसका नाम रख देते हैं ए, इसका नाम रख देते हैं बी। तो रिलेटिव मार्क्स ए के देखे जा रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू बी। कैसे? खुद के मार्क्स कितने आए हैं? ट्वेंटी, वो नहीं देखे जा रहे, है ना। घर वाले कह रहे हैं जो शर्मा जी का बेटा है उसके कितने आए थे? ट्वेंटी एट। देखो तुम्हारे कितने कम है, फोर के टेबल में ये फाइव पे जाएगा और ये सेवन पे जाएगा। तो जितने उसके मार्क्स आए हैं उसका फाइव बाई सेवन आया तुम्हारा, जितने उसके मार्क्स आए हैं उसका फाइव बाई सेवन आया है, ठीक है, फाइव बाई सेवन आया, ठीक है, ठीक है जी। ये आपके साथ भी कभी ना कभी हुआ होगा लाइफ में, जब भी मार्क्स आते हैं घर वाले हमारे मार्क्स से ज्यादा, है ना, कोई ना कोई हमारी बुआ चाचा मामा का बेटा होता है, है ना, जिसको इंडियन मीम्स में बोला जाता है शर्मा जी का बेटा, लोग उससे मार्क्स क्या करने लगते हैं, कंपेयर करने लगते हैं। मान लीजिए कोई और भी है, कोई और भी है, इनके कोई और बुआ चाचा मामा का बेटा, ठीक है, उस बेचारे के आए हैं टेन आउट ऑफ थर्टी, तो ये भी यही कहता है अरे इससे क्यों कंपैरिजन कर रहे हो, उससे कंपैरिजन करो। Relative marks of A with respect to B है ये, है ना? बच्चे भी चालाक है ना आजकल, वो कह रहे हैं कंपैरिजन करना है तो किसी और से करो, इससे करो ना। ये देखो मेरे आए हैं ट्वेंटी, उसके आए हैं दस, जिससे कंपैरिजन करना है उसको नीचे लिखेंगे, जिसका कंपैरिजन करना है उसको ऊपर लिखेंगे। कंपैरिजन ए का हो रहा है तो वो ऊपर लिखा जाएगा, जिससे कंपैरिजन हो रहा है उसका नीचे लिखा जाएगा। कंपैरिजन ए का हो रहा है वो ऊपर लिखा जाएगा, जिससे कंपैरिजन हो रहा है वो नीचे लिखा जाएगा। ये कहेगा देखो जी उससे तो मेरे क्या आया, डबल आया जी, डबल आया, ठीक है। चलिए चलिए चलिए, ठीक है। इसी तरह से बेटा रिलेटिव एटॉमिक मास भी होता है, रिलेटिव एटॉमिक मास भी होता है, ठीक। घर वाले भी ये कह देते हैं ना, तू हमेशा इस गधे से ही कंपैरिजन करियो अपना, ठीक है, कभी इससे कंपैरिजन मत करियो। यहां पर भी ऐसा ही है, एक एटम का रिलेटिव मास फाइंड आउट किया जा रहा है। रिलेटिव, रिलेटिव मतलब कंपेयर किया जा रहा है, ठीक है। सर किससे कंपेयर किया जा रहा है? एक एटम के मास को किससे कंपेयर किया जा रहा है? जैसे यहां पर ए के मार्क्स को बी से कंपेयर किया गया, यहां पर ए के मार्क्स को सी के साथ कंपेयर किया गया। यहां पर भी रिलेटिव एटॉमिक मास है क्या? पहली बात तो ये रिलेटिव मास है, रिलेटिव का मतलब कंपेयर किया हुआ है, कंपेयर कितने एटम्स का? एक एटम का, एक एटम का, ठीक है। सर किसके रिस्पेक्ट में, किससे कंपेयर किया जा रहा है? वन एएमयू से, वन एएमयू से। अच्छा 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 अच्छा, तो रिलेटिव मास क्या होगा, रिलेटिव एटॉमिक मास क्या होगा? ऊपर आएगा मास ऑफ वन एटम। अब कंपेयर किससे किया जा रहा है, कंपेयर किससे किया जा रहा है? वन एएमयू से। किससे? वन एएमयू से, वन एएमयू से, ठीक है सर, ठीक है सर। बताना जरा राम, बताना हीलियम का कितना होगा, हीलियम का रिलेटिव एटॉमिक मास हीलियम का ऊपर आ जाएगा mass of one atom of helium. Compare किससे किया जा रहा है? वन एएमयू से। किससे? वन एएमयू से, ठीक है सर। रिलेटिव एटॉमिक मास बताना, रिलेटिव एटॉमिक मास बताना ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का ऊपर आएगा mass of one atom of oxygen, ऊपर ऑक्सीजन का मास आएगा। कंपेयर किससे किया जा रहा है सर? ये आईयूपीएसी ने बोला है वन एएमयू से कंपेयर करना, वन, ठीक है सर। इसकी वैल्यू कितनी आएगी? कोई ना कोई वैल्यू आएगी ना, जैसे ये देखो, ये देखो आपने ए का कंपैरिजन किया बी से, कोई वैल्यू आई, ए का कंपैरिजन किया सी से, कोई वैल्यू आई। ऐसे यहां पर भी कोई ना कोई वैल्यू आएगी ना, आएगी। वो कितनी आएगी भाई? जो भी इसका सिंबल होता है, जैसे हीलियम का सिंबल होता है ये, ये, ये इसका मास नंबर लिख दियो यहाँ पे, मास नंबर लिख दियो, मास नंबर। ऑक्सीजन का सिंबल होता है ये, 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 ये लिख दियो यहाँ पे।
मैं नहीं मानता आपकी बात को, ये कैसे मान लूं, ये रटवा रहे हो क्या, रटवा रहे हो, यहां पे फोर आएगा, सिक्सटीन आएगा। नहीं नहीं भाई, नहीं नहीं, आराम से आराम से आराम से, दो पेज पीछे चलेंगे, सारी कहानी क्लियर हो जाएगी। जल्दी से बता दे, चाहे एक प्रोटॉन का मास हो या एक न्यूट्रॉन का मास हो, वो वन एएमयू ही होता है। बोलो हाँ या ना? Yes sir, yes sir, yes sir, ये ये ठीक है सर, ये ठीक है। ये ये क्या है? ये मास ऑफ वन प्रोटॉन है या मास ऑफ वन न्यूट्रॉन है, क्योंकि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का मास सेम ही होता है। एक एटम के अंदर, एटम के अंदर तीन चीजें होती हैं, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन का वेट बहुत कम होता है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से पता कितना कम होता है? वन एट थ्री सेवन। कितना? वन एट थ्री सेवन। न्यूट्रॉन के कंपैरिजन में इलेक्ट्रॉन कितना हल्का होता है? वन एट थ्री सेवन टाइम्स हल्का होता है। तो एटम के मास में या तो प्रोटॉन का मास काउंट करते हैं या न्यूट्रॉन का, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों का, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों का, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों का करते हैं। तो बताते हैं अब आपको, अब आपको कि यहां पर फोर कैसे आया। आ जाओ इधर आ जाओ। हीलियम के अंदर कितने प्रोटॉन है? आज निकालना सीखा, दो प्रोटॉन। कितने न्यूट्रॉन है? दो न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन कितने हैं? दो। ये आज सीखा है, सीखा, अब ये मत पूछना कैसे, आज की क्लास में सिखाया हमने। मुझे बताओ, एक एटम ऑफ हीलियम में दो प्रोटॉन का मास आएगा, दो न्यूट्रॉन का मास आएगा। क्या यहां पर फोर एएमयू लिख दूं? हां सर। प्रोटॉन का मास भी वन एएमयू होता है, न्यूट्रॉन का मास भी वो वन एएमयू होता है। दो प्रोटॉन, दो एएमयू, दो न्यूट्रॉन, दो एएमयू, दो प्लस दो चार आ गया। नीचे किससे डिवाइड करेंगे सर? वन एएमयू से, वन एएमयू से, ये एएमयू से एएमयू कैंसिल आउट हो गया। पता चल गया फोर कैसे आया, पता चल गया फोर कैसे आया। अब कुछ रटना तो नहीं पड़ेगा, अब कुछ रटना तो नहीं पड़ेगा। वेरी गुड सर। कार्बन से कंपेयर क्यों करते हैं, किसी और से नहीं? सबसे कंपेयर करके देख चुकी है आईयूपीएसी, फिर उनको मोस्ट सूटेबल कार्बन लगा। जल्दी से जल्दी से मुझे सल्फर का राम बताओ, सल्फर का राम बताओ, राम that is relative atomic mass. मुझे फॉस्फोरस का राम बताओ, फॉस्फोरस का राम बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। फॉस्फोरस, क्या सल्फर का यही आएगा? बत्तीस। पता चल गया बत्तीस कैसे आएगा, कुछ रटना तो नहीं पड़ेगा, बस सिंबल पता होना चाहिए। सिंबल क्वेश्चन में गिवन होगा, सिंबल जब भी आपका एग्जाम आएगा उसमें गिवन होगा, उसमें गिवन होगा। ठीक है सर, ठीक है। राम तो पता चल गया सर। आगे मुझे ऐसा लग रहा है ये अपने आप ही पता चल गया। क्या ये रिलेटिव मास है वन मॉलिक्यूल का? वन मॉलिक्यूल का बोलो भाई जल्दी जल्दी, क्या आप मुझे रिलेटिव मास CO2 का बता सकते हो? ऊपर आएगा mass of one molecule, compare किससे कर रहे हो? वन एएमयू से। मैं सिंबल बता दूं, सिंबल क्या मैं सिंबल बता दूं तो क्या आप मुझे mass of one, relative mass बता सकते हो? हाँ sir, mass of one molecule निकालना सिखाया तो था आपने अभी। Carbon one into twelve, oxygen sixteen into two, sir forty four आएगा। बिल्कुल सही कहना है सर, 44। ऊपर 44 एएमयू, नीचे वन एएमयू, एएमयू से एएमयू कैंसिल आउट हो गया। नहीं सर मुझे समझ नहीं आया ये कैसे आया 44, आप झूठ बोल रहे हो सर, मैं नहीं मानता आपकी इस बात को। कोई बात नहीं यार, पहले इसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन निकाल लें। नंबर ऑफ प्रोटॉन निकालने आते हैं? हाँ सर, आज तो सिखाया आपने। सिक्स इंटू वन और two into eight. Number of neutron निकाल लें, this minus this, six into one, this minus this, two into eight करके देख ले, ये भी 22 है, ये भी 22 है। 22 प्रोटॉन का मास 22 एएमयू, 22 न्यूट्रॉन का मास 22 एएमयू, 22 प्लस 22, क्या अब समझ आया 44 एएमयू कैसे आया? बढ़िया बढ़िया बढ़िया, शाबाश। मैं कहूं कि सिर्फ और सिर्फ मुझे ये टर्म बतानी है, टर्म। क्या आप अपने आप इसे कर सकते हैं? ये कर लो, कैल्शियम आयन कर लो, कैल्शियम ऐसे लिखा जाता है, बताओगे भाई? R I M, ionic mass, आज ही पढ़ा हमने। इसमें कितने प्रोटॉन थे, कितने न्यूट्रॉन थे, कितने प्रोटॉन थे, कितने न्यूट्रॉन थे, वो निकाल लो, ऐड कर लो, एएमयू से मल्टीप्लाई कर दो। सर इसमें प्रोटॉन आए थे 20, न्यूट्रॉन भी आएँगे 20, नीचे तो पता ही है 1 एएमयू, ये भी AMU, sir 40 AMU divided by AMU, sir 40 आएगा, 40, बिल्कुल सही कह रहे हैं जी, बिल्कुल। पहले प्रोटॉन न्यूट्रॉन निकाल लो, उसको एएमयू से मल्टीप्लाई कर दो। बेटा इलेक्ट्रॉन थोड़ा, इलेक्ट्रॉन थोड़ा, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन बोला, इलेक्ट्रॉन तो बहुत हल्का होता है ना, इलेक्ट्रॉन तो बहुत हल्का होता है, इलेक्ट्रॉन तो बहुत हल्का होता है, उसका मास एटम में आता ही नहीं है।
इलेक्ट्रॉन नहीं, आइए ये देखिए, ये देखिए <clears throat> क्या ए का खुद के नंबर कितने थे? 20। हाँ, बी से कंपैरिजन किया तब फाइव बाई सेवन आए, या ए से, सी से कंपैरिजन किया तब टू बाय वन आया, ठीक है, बट खुद के कितने हैं? 20। अब यही बात करने लगे हम लोग यहां पे, एब्सोल्यूट एटॉमिक मास, यह खुद का मास, खुद का, खुद का, कंपैरिजन नहीं, खुद का absolute mass of one atom, absolute mass of one atom. Sir ये कैसे निकालेंगे? आम, अरे बोल तो दिया ये खुद का मास है यार, एक एटम का खुद का मास है वन एटम का। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है। क्या हम आम को ऐसे लिख सकते हैं, mass of one atom divided by one AMU है? डिवाइड क्यों किया भाई? किसी भी चीज को सेम चीज से डिवाइड कर दो, सेम चीज से मल्टीप्लाई कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैंने एक एटम का मास लिया, उसको वन एएमयू से डिवाइड किया, वन एएमयू से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो आम कैसे निकलेगा? जितना राम आया था उसको वन एएमयू से मल्टीप्लाई कर देना, खत्म, टाटा बाय बाय। जितना राम आया था उसको वन एएमयू से मल्टीप्लाई कर देना। सर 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 रुको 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 सर, ऐसे ही एब्सोल्यूट मॉलिक्यूलर मास भी होगा, बिल्कुल, जितना रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास आया था उसको वन एएमयू से मल्टीप्लाई कर देना। ऐसे ही एब्सोल्यूट आयनिक मास भी होगा, जितना रिलेटिव आयनिक मास आया था उसको वन एएमयू से मल्टीप्लाई कर देना। अगर किसी को लगे कि ये एनसीईआरटी का टॉपिक नहीं है तो फिर एनसीईआरटी को एक बार नहीं दस बार पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि एनसीईआरटी में रिलेटिव मास वगैरह सब कुछ दे रखा है, सब कुछ दे रखा है, ठीक है। तो सर आम की यूनिट ग्राम होगी या एएमयू? एएमयू को लिखोगे तो ग्राम में ही आ जाएगा। करोगे? करोगे? जल्दी से मुझे ऑक्सीजन का आम बताओ, ऑक्सीजन का आम बताओ। सर आपने तो बोला जितना राम आएगा उसको वन एएमयू से मल्टीप्लाई कर देना। राम कितना आएगा? ये रहा, ये थोड़ा sixteen into one AMU. One AMU की वैल्यू बताओ सर, ग्राम में कि किलोग्राम में? ग्राम में बता दो, तो लो ग्राम में हो गई।
किलोग्राम में रखते तो किलोग्राम में आ जाती है, उसमें कौन सी बड़ी बात है सर। नहीं नहीं नहीं, मुझे हीलियम का, हीलियम का, हीलियम का आम बताओ, हीलियम का आम बताओ, आम बताओ हीलियम का। जितना राम आया था इंटू वन एएमयू, राम कितना आया था? इतना ही आया था, हाँ sir. Number of protons plus number of neutrons into one AMU, that is four into one point six seven into ten S minus twenty four gram. ऐसे भी लिख सकते हो, फोर ए एम यू भी आंसर हो सकता है और ये भी हो सकता है four into one point six seven into ten minus twenty four. अगर मैं कहूं एब्सोल्यूट मॉलिक्यूलर मास बताओ CO2 का, जितना रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास आया था CO2 का उसको वन ए एम यू से मल्टीप्लाई कर दो, कितना आया था? नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स। सर 44 आया था, अभी अभी किया था, तो क्या ये 44 AMU हो जाएगा? बिल्कुल सही कह रहे हैं सर आप। सर ग्राम में लिखना तो यार वन AMU की वैल्यू रख दे। सर किलोग्राम में लिखना है तो उसको किलोग्राम में रख दे। मुझसे क्या पूछ रहा है भाई, वो मुझसे क्या पूछा जा रहा है? ग्राम में रखोगे तो ग्राम में आ जाएगा, किलोग्राम में रखोगे किलोग्राम में आ जाएगा। कोई बोले सर मुझे एब्सोल्यूट आयनिक मास बताओ कैल्शियम का, जितना रिलेटिव आया था उसको वन AMU से मल्टीप्लाई कर देना। रिलेटिव कितना आया था सर इसका? 40 आया था, तो 40 इंटू वन AMU। Sir 40 AMU, बिल्कुल। ग्राम में रखना कि किलोग्राम में? सर ग्राम में रखना है तो AMU की ग्राम वाली वैल्यू रख दो। किलोग्राम में रखना होता तो यहां पर टेन माइनस ट्वेंटी फोर की जगह टेन माइनस ट्वेंटी सेवन आ जाता। लो भाई, ठीक है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। एक कह रहा है रिलेटिव एटॉमिक आयनिक मास गलत आएगा, 40 की जगह 38 आएगा। बिल्कुल गलत कह रहे हैं जी आप, बिल्कुल ही गलत कह रहे हैं आप। करो भाई लोग क्वेश्चन करो। कितने मॉलिक्यूल्स होंगे 132 AMU ऑफ CO2 में, 128 AMU ऑफ SO2 में एंड 85। पहले ए वाला करते हैं। इसका RMM कितना है? 44। जल्दी से बताना, 44 AMU क्या इसका एब्सोल्यूट मॉलिक्यूलर मास है? यस सर, ऑफ CO2 के अंदर मॉलिक्यूल कितने होंगे सर? एक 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 एक, वो लिखा हुआ है सर, लिखा हुआ है एब्सोल्यूट मॉलिक्यूलर मास की डेफिनेशन में लिखा हुआ है। ये देखो, ये देखो कहां गया, R M M into one, ये एक मॉलिक्यूल का था, एक मॉलिक्यूल का, एक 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 एक।
तो बताओ 132 में कितने होंगे? Sir one by forty four into one thirty two, तीन आएगा। सर नहीं मुझे समझ ही नहीं आई कैलकुलेशन। अरे वाह, कोई बात नहीं, मैं दोबारा बता देता हूं। 44 एएमयू में एक मॉलिक्यूल था, तो 1 एएमयू में कितना होगा? 44 रुपीस की एक चॉकलेट आती थी, तो एक रुपए की कितनी आएगी? वन बाई फोर्टी फोर। और 132 की कितनी आएंगी? सर जितनी एक रुपए की आती है उसको 132 से मल्टीप्लाई कर देंगे 3 से, 3 आ जाएगा 44 के टेबल पे। सर ये वाला सल्फर का आर एम एम कितना आएगा सल्फर डाइऑक्साइड का? सर जितने प्रोटॉन्स हैं जितने न्यूट्रॉन्स हैं उसको ऐड कर लो। प्रोटॉन्स इतने आएंगे, दिस माइनस दिस 16, न्यूट्रॉन नहीं प्रोटॉन आ गया 16, और ये भी 8 इंटू टू कितना होता है। सिमिलरली न्यूट्रॉन भी इतना ही है, दिस माइनस दिस 16 कितना आएगा, 64 आना है, हाँ। और ये दिस माइनस दिस कितना आएगा, करके देख लेना, 64 आना है, 32 और 32, हाँ 64 आना। तो मुझे जल्दी से बताओ 64 एएमयू में, 64 एएमयू में कितने मॉलिक्यूल्स होंगे? सर एक। 64 रुपीस की एक चॉकलेट आती है तो एक रुपए की कितनी आएगी? One by sixty four. One twenty eight की कितनी आएंगी? 128 की कितनी आएंगी? 128 की one by sixty four into one twenty eight comes out to be two. Clear है? क्लियर है? कल लास्ट एग्जाम है जी केमिस्ट्री का, कुछ बच्चे बोल रहे हैं तो फिर ऑल द बेस्ट, अच्छा अच्छा करके आना। सर कैल्शियम 2 पॉजिटिव है, भाई कितनी बार बताऊं, उसने इलेक्ट्रॉन लूज किए हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन तो उतने रहेंगे। मास जो है वो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पे डिपेंड करता है, इलेक्ट्रॉन पे डिपेंड नहीं करता है, नहीं करता है, नहीं करता है। जैसे मैं तुम्हें बताऊं, कुछ बच्चों का दिमाग इतना हल्का होता है कि जब उनके वे, बॉडी का वेट लिया जाता है ना, तो दिमाग का वेट काउंट ही नहीं करते। कह रहे क्यों? कह रहे जी इसका दिमाग तो बड़ा हल्का है, उसे काउंट करो या ना करो मैटर नहीं करता। वही मैं कह रहा हूं, जब एटम का मास लिया जाता है तो इलेक्ट्रॉन बहुत हल्का होता है, उसका मास काउंट नहीं करते हैं, सिर्फ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का मास काउंट करते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का। ठीक है, कैसे बताएं, है ना। एएमयू को ही यू भी लिखते हैं, ये भी बताया था। क्या सी का आंसर, सी का आंसर, क्या सी का आंसर 5 आया है?
क्या फाइव आया है? बढ़िया बढ़िया बढ़िया, शाबाश। आइए बात करते हैं ग्राम एटॉमिक मास। सर ये ऑलरेडी बता चुके हो आप, ये ऑलरेडी बता चुके हो। एब्सोल्यूट मास है, ये भी एब्सोल्यूट मास है Na एटम्स का। एक एटम्स के एब्सोल्यूट मास को एब्सोल्यूट एटॉमिक मास बोलते हैं। Na एटम्स के एब्सोल्यूट मास को, Na एटम्स के एब्सोल्यूट मास को हम लोग क्या बोलते हैं? ग्राम एटॉमिक मास बोलते हैं। क्या ग्राम एटॉमिक मास यही होगा? एक एटम का एब्सोल्यूट मास ये रहा, Na से मल्टीप्लाई कर दो, Na से मल्टीप्लाई कर दो। क्या इसकी जगह ये लिख सकता हूं, Ram into one A M U? Yes sir. क्या वन ए एम यू क्या ग्राम में आएगा? ऑब्वियसली ग्राम में आएगा, ग्राम में, ग्राम में, ग्राम में। अगर ये ग्राम में रखा, ग्राम में, किलोग्राम में रखा, किलोग्राम में, बट मैं ग्राम में मान रहा हूं। ध्यान सुनना, क्या मैं वन ए एम यू की जगह वन बाई एन ए लिख सकता हूं? नहीं सर, मैं आपकी बात नहीं मानता। मैं दिखाता हूं ना तेरे को, मानना तो पड़ेगा भाई, मानना तो पड़ेगा, पड़ेगा, पड़ेगा। ये रहा भाई, ये रहा, ये ले, ये ले। क्या ये one A M U one by N A ही है? ये वन बाई एन ए ही है, ये एन ए ही है ना, एवोगैड्रो नंबर, वही कह रहा हूं मैं लिखने को, वही कह रहा हूं मैं लिखने को, वही कह रहा हूं मैं भी लिखने को। ये वन ए एम यू की जगह क्या लिख दूं? वन बाई एन ए, ये वाला भी एन ए, क्या ये कैंसिल आउट हो जाएगा? यस। तो गाम किसके बराबर आ जाएगा? राम के बराबर आ जाएगा सर। बस ग्राम में लिखना, ग्राम में। क्या कोई ऐसा है, क्या कोई ऐसा है जो कहे मेरे को कि इसका रिलेटिव एटॉमिक मास बताओ, एब्सोल्यूट एटॉमिक मास बताओ? कौन बताएगा भाई? और ग्राम एटॉमिक मास बताओ, जल्दी जल्दी बताओ भाई, जल्दी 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 बताओ। सर आपने रिलेटिव एटॉमिक मास का बड़ा शानदार तरीका बताया था, ये एटम के लिए जितना ये number of protons plus number of neutrons, चार। आम पता क्या था, जितना राम आया था उसको एएमयू से मल्टीप्लाई कर दो, ये लो। गाम पता क्या था, जो राम है वही वही, बस ग्राम में लिखना, ग्राम में फोर ग्राम, फोर ग्राम, फोर ग्राम। बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
एक और करके दिखाओ, एक और जल्दी से। इसका राम, ऑक्सीजन का आम, ऑक्सीजन का गाम, ऑक्सीजन का। जल्दी जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी, बी क्विक। सर राम का आपने बड़ा शानदार तरीका बताया था, जितने प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है वो यही है, यही है, मास नंबर वही होता था, number of protons plus number of neutrons. आम क्या था, जितना राम आया था उसको एएमयू से मल्टीप्लाई कर दो। सर गाम क्या, गाम जितना ये है उसके आगे ग्राम लगा दो, खत्म। राम के आगे ग्राम लगा दो, बस राम के आगे ग्राम लगाओगे गाम बन जाएगा। अगर ये लाइन क्लियर है तो ये अपने आप क्लियर है। ग्राम मॉलिक्यूलर मास, जितना रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास आया था उसको ग्राम में लिख दो। रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास कैसे निकाला, वही mass of number of proton number of neutron, ये भी वही था, number of proton number of neutron, ये भी number of proton number of neutron, तो ये भी number of proton number of neutron, बस उसको ग्राम में लिख दो, ग्राम में, ग्राम में, ग्राम में, खत्म, टाटा बाय बाय। इसी कारण एटम के अंदर, मॉलिक्यूल के अंदर, आयन के अंदर सबसे पहले मैंने प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन ही फाइंड आउट करना सिखाया था। बढ़िया बढ़िया बढ़िया, शाबाश। मुझे ग्राम मॉलिक्यूलर मास फाइंड आउट करके दिखाओ SO2 का, SO2 का, SO2 का। सर बेसिकली पता क्या पूछ रहे हो आप, number of protons plus number of neutrons plus number of protons number of neutrons. बताओ भाई, नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने हैं? सर 32। कितने सल्फर हैं? 1 प्लस ऑक्सीजन के अंदर number of protons number of neutron, sir 16 16 16, mass number into 2, क्योंकि दो है यहाँ पे। सर ये 64 आएगा, बिल्कुल सही कह रहे हो। मुझे ग्राम मॉलिक्यूलर मास निकाल के दिखाओ H2SO4 का। फिर वही mass number 1, number of protons plus number of neutron into 2, क्योंकि दो हाइड्रोजन है। सल्फर का मास नंबर 32 इंटू 1, क्योंकि एक सल्फर है यहाँ पे, प्लस ऑक्सीजन का मास नंबर 16 इंटू 4 ऑक्सीजन है यहाँ पे, सर 98 आ जाएगा। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश। आइए बात करते हैं मोल के बारे में। किसके बारे में? मोल के बारे में। सर मोल होता क्या है, मुझे ये बताओ। डजन क्या होता है? सर डजन होता है बारह। अगर मैं कहूं मेरे पॉकेट के अंदर एक डजन पेन्स हैं तो बताओ कितने पेन्स निकलेंगे? सर बारह पेन्स निकलेंगे, ठीक है। अगर दो डजन पेन्स हैं तो सर ट्वेंटी फोर निकलेंगे। थ्री डजन पेन्स हैं तो थर्टी सिक्स निकलेंगे। थ्री इंटू ट्वेल्व थर्टी सिक्स आ जाएगा, ठीक है। सिमिलरली मोल जो है वो भी एक नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है, वो भी एक नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है। वो नंबर कौन सा है? दैट इज एवोगैड्रोस नंबर। कौन सा नंबर है वो? Avogadro's number. One mole represents Avogadro's number, that is N A, N A, N A, ठीक है। अगर मैं कहूं मेरी पॉकेट के अंदर पेन्स कितने हैं, वन मोल पेन्स हैं, तो कितने पेन्स होंगे? Sir Avogadro number of pens होंगे, जिसकी वैल्यू कितनी है? Six point zero two two into ten raise to power twenty three, ठीक है। एन ए की वैल्यू कितनी है? Six point zero two two into ten raise to power twenty three. But simplify करने के लिए हम इसको six into ten raise to power twenty three भी लिखते थे। अगर मैं कहूं मेरे पॉकेट के अंदर टू मोल पेन्स हैं, बताओ पेन्स कितने हैं, तो two into six point six point zero two two into ten twenty three. Three mole pens हैं तो three into six point zero two two into ten raise to power twenty three, ठीक है जी। अगर वन मोल पोटैटो है, कितने पोटैटो होंगे? Six point zero two into ten raise to twenty three. One mole बनाना है, कितने बनाना होंगे? Six point zero two two into ten raise to power twenty three. Sir mole find out कैसे करते हैं? मोल की वैसे एग्जैक्ट डेफिनेशन देखेंगे, एग्जैक्ट डेफिनेशन कर, देखेंगे तो अभी लिखवाई है बट फिर लिखवा देता हूं। Twelve gram of carbon twelve has Avogadro number of atoms, या आप ये भी कह सकते हैं हैज, आप ऐसे भी कह सकते हैं, ये लिखना है ये लिख लो, ये भी कह सकते हैं has one mole of atoms. Avogadro number का मतलब वही है, वन मोल, वन मोल। एग्जैक्ट डेफिनेशन है, एग्जैक्ट डेफिनेशन। अगर कोई पूछे कि एग्जैक्ट डेफिनेशन क्या है, वो ये वो यही है। ट्वेल्व ग्राम ऑफ कार्बन के अंदर वन मोल ऑफ एटम्स होते हैं, या एवोगैड्रो नंबर ऑफ एटम्स होते हैं, इसी को वन मोल बोलते हैं, इसी को वन मोल बोलते हैं।
ठीक है, आइए मोल फाइंड आउट कैसे करते हैं, मोल फाइंड आउट कैसे करते हैं? बहुत सारे तरीके हैं मोल फाइंड आउट करने के, बहुत सारे तरीके हैं मोल फाइंड आउट करने के, बट आप कौन से यूज करेंगे उसके बारे में हम बात करते हैं। Number of moles small N से लिखा जाएगा। सर हमने न्यूट्रॉन भी इससे पढ़े थे, कोई बात नहीं, अब नंबर ऑफ मोल्स को एन से लिखा जाएगा, ठीक है। कई तरीके हैं मोल्स फाइंड आउट करने के, कई सारे तरीके हैं। पहला तरीका, अगर क्वेश्चन के अंदर, अगर क्वेश्चन के अंदर आपको मास दे रखा है, क्या दे रखा है? मास दे रखा है, तो ग्राम मॉलिक्यूलर मास से डिवाइड कर देना, ग्राम मॉलिक्यूलर मास से डिवाइड कर देना, ठीक है, ग्राम मॉलिक्यूलर मास से डिवाइड कर देना, यस यस यस, ठीक है। या सर पार्टिकल्स दे रखे हैं, सर कौन से पार्टिकल? पार्टिकल तीन तरह के होते हैं, एटम, मॉलिक्यूल, आयन। कौन से? देखो मैंने क्या रखा है यहां पर, ग्राम मॉलिक्यूलर मास, तो इसका मतलब मैं मॉलिक्यूल्स की बात कर रहा हूं, divided by Avogadro number, Avogadro number. कभी भी नंबर ऑफ मोल्स निकालने हैं, मास दे रखा है तो मोलर मास से डिवाइड कर दो, या जिसको ग्राम मॉलिक्यूलर मास भी बोलते हैं, तो आपको मोल्स पता चल जाएंगे। अगर मॉलिक्यूल्स दे रखे हैं तो एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देना, तब आपको मोल्स पता चल जाएंगे। या आपको वॉल्यूम ऑफ गैस दे रखी है, कहां पे, एनटीपी या एसटीपी। सर ये एनटीपी एसटीपी क्या होता है बता रहा हूं, डिवाइडेड बाय 22.4 लीटर। इसको याद किया हुआ है बहुत सारे बच्चे जो हैं उसी से बता रहे हैं। दैट इज जो कैपिटल लेटर्स में लिखे उनका मतलब है, जो स्मॉल लेटर में लिखे उनका कोई मतलब नहीं है। मेरी मम्मी प्यार ना वैसे तो मुझसे करती हैं, है ना, बस जताने का जो तरीका है वो चप्पलों के थ्रू आता है, है ना, बस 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 वही है, ठीक है। That is mass divided by gram molecular mass, या जिसको मोलर मास भी बोलते हैं। अगर मास दे रखा है तो ये वाला फॉर्मूला लगाऊंगा। पार्टिकल्स दे रखे हैं, सर कौन से पार्टिकल? मॉलिक्यूल्स, तो डिवाइड करूंगा एन ए से, दैट इज एवोगैड्रो नंबर से, तब मोल्स पता चल जाएंगे। और अगर हमें दे रखी है वॉल्यूम किसकी, गैस की, अगर लिक्विड की दे रखी है ये फॉर्मूला नहीं लगेगा, सॉलिड की दे रखी है ये फॉर्मूला नहीं लगेगा। ये सिर्फ और सिर्फ किसकी दे रखी है, गैस की। कहां पे, एनटीपी पे या एसटीपी पे। डिवाइड किससे करेंगे, टी से। टी का मतलब है 22.4 लीटर से, 22.4 लीटर से। ये भी वॉल्यूम ऊपर लीटर में ही रखना, पता चले ऊपर मिली लीटर में रख दो, नीचे लीटर में रख दो, हाँ, ऐसी बेवकूफी करेंगे नहीं आप, बट फिर भी। सर आपने एनटीपी का मतलब नहीं बताया, बता रहा हूं। सर एसटीपी का बता रहा हूं, बता रहा हूं, बता रहा हूं। इसका मतलब है normal temperature and pressure, NTP का। एसटीपी का मतलब है स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर। ये जो आपको वॉल्यूम दे रखी है तब टेम्परेचर कितना होना चाहिए, 273 केल्विन, जिसको 0 डिग्री सेल्सियस भी बोलते हैं। और प्रेशर कितना होना चाहिए बेटा, दैट इज 1 एटीएम। कितना, 1 एटीएम, 1 एटीएम। सर जो नई एनसीईआरटी दे रखी है, जो नई एनसीईआरटी दे रखी है उसमें एनटीपी और एसटीपी में टेम्परेचर तो इतना ही है, प्रेशर 1 बार हो गया, प्रेशर 1 बार हो गया, 1 बार हो गया। न्यू एनसीईआरटी में जो एनटीपी है या एसटीपी है, टेम्परेचर तो इतना ही है 273 केल्विन, जिसको 0 डिग्री सेल्सियस भी बोलते हैं। प्रेशर कितना हो चुका है, 1 बार। प्रेशर कितना हो चुका है, 1 बार। देन अगर एनटीपी एसटीपी ये दिया होगा, ये दिया होगा तो 22.4 से डिवाइड करना है, अदरवाइज, अदरवाइज ऐसे लिख देता हूं, अदरवाइज 22.7 से डिवाइड करना है। यहां पर 22.4 भी आ सकता है, 22.7 भी आ सकता है। कुछ भी नहीं दिया हुआ, कुछ भी नहीं दिया हुआ तो 22.4। ये दिया हुआ है 1 एटीएम एनटीपी एसटीपी, तब भी 22.4। और अगर ये दिया हुआ है प्रेशर 1 बार है एनटीपी एसटीपी पे, तब 22.7। बोलो भाई बात समझ आ गई क्या? बात समझ आ गई? यस और नो, यस और नो, ठीक है।
बढ़िया बढ़िया बढ़िया, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, कुछ क्वेश्चंस करेंगे। मैंने जैसा कि आपको बोला था, एनटीए क्या कहती है इस चैप्टर के बारे में, वो सबसे ज्यादा मैटर करता है आपके टीचर से भी ज्यादा, क्योंकि on the end of the day exam उन्होंने ही बनाना है। एनटीए कहती है कि इस चैप्टर में से उन्होंने कुछ सेलेक्टिव क्वेश्चन दे रखे हैं जो हर साल बच्चों को करके जाने चाहिए according to the pattern of NTA. पहला क्वेश्चन मैं आज का करा रहा हूं वो ये रहा, वो ये रहा, करिए। एनटीए की प्रैक्टिस टेस्ट में ये क्वेश्चन दे रखा है, वहां से मैंने क्वेश्चन उठाया है। पहली बार मैं भी लाइव में ये क्वेश्चन करा रहा हूं, फर्स्ट टाइम umeed 2024 में ये क्वेश्चन हो रहा है। एनटीए कहती है कि ये क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करना चाहिए, अगर आप ये सही करते हैं तो आप सही ट्रैक पे हैं। इसी कारण मैंने बोला कि आज जितने भी ऐसे क्वेश्चन होंगे वो जरूर करके जाइए। एज इट इज वैल्यू वहां से ली है, मैंने अपने मन से कुछ भी नहीं लगाया। नंबर ऑफ मोल्स पूछे हुए हैं 11.2 लीटर से। क्वेश्चन थिंक विदाउट इंक से ही हो जाएगा, पेन नहीं उठाना पड़ेगा। मोल्स फाइंड आउट करने हैं, वॉल्यूम दे रखी है, ये गैस होती है, तो 11.2 डिवाइडेड बाय 22.4, 11.2 डिवाइडेड बाय 22.4, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल आउट होगा, ऊपर 112 नीचे 224, 1 डिवाइडेड बाय 2 आ जाएगा, यानी कि 0.5 होगा इसका आंसर। बट फिर भी कोई कहेगा ना सर ना, तो बस फिर लिखो, ऊपर लिखो volume of gas at NTP divided by 22.4। Sir point से पॉइंट कैंसिल आउट होगा तो ऊपर 112 नीचे 224। 112 के टेबल पे ये 1 पे आता है, ये 2 पे आता है, ये हाफ हो गया, ये 0.5 हो गया। मैंने बोला एनटीपी या एसटीपी में प्रेशर मेंशन नहीं है तो आप वॉल्यूम 22.4 लोगे, 1 एटीएम मेंशन्ड है तब भी 22.4 लोगे, और अगर 1 बार मेंशन्ड है तब 22.7 लेंगे। एनटीए ने किया ऐसा तभी बोल रहा हूं मैं। आंसर कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए, बोला ही था, इसके लिए ए बी सी डी ऐसे ही आंसर देना था। ए आंसर है, 95% बच्चों का सही है जी। पायल है, वंशिका, इताची, श्रेयस और मिली। आइए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन भी एनटीए की प्रैक्टिस शीट में से है, मैं नहीं बोल रहा हूं, एनटीए बोल रही है कि ये क्वेश्चन आपको करके जाना चाहिए। ठीक है, इसके लिए answer A B C D.
चलिए चलिए जल्दी करिए। एक मिक्सचर है जिसके अंदर 5.4 ग्राम एल्यूमिनियम है, 1.2 ग्राम मैग्नीशियम है, 4.6 ग्राम इथेनॉल है, उनके मोल्स की रेशो बताओ। Mass by atomic mass 1 by five point two आएगा, है ना, थिंक विदाउट इंक से ही हो जाएगा। 1.2 डिवाइडेड बाय 24, 1 बाई 20 आएगा, पॉइंट जीरो फाइव हो जाएगा। 4.6 डिवाइडेड बाय 46, 46, 46, 46, 46 इसका मोलर मास है, 46 और पॉइंट वन हो जाएगा। क्या ये 2 नहीं, इसके हिसाब से करूंगा तो 1 2 और ये 4, 4 1 2 दे रखा है, 4 1 2, ये रहा ऑप्शन नंबर, है ना। ऐसे क्वेश्चन थिंक विदाउट इंक से ही हो जाते हैं भाई। बट हाँ, कोई पेन उठाना चाहे, कहे नहीं सर मैं बनूंगा टॉपर, मुझे तो पेन उठाना है, तो सॉल्व करिए। मास दे रखा है तो फॉर्मूला क्या लगेगा, फिर वही मेरी मम्मी वाला, that is mass by molar mass, mass by molar mass. क्या ये 54 बाय 270 है? यस, 54 के टेबल में ये 5 पे जाता है, 1 बाय 5 कितना होता है, 0.2। नंबर ऑफ मोल्स मैग्नीशियम के, फिर वही मास दे रखा है, mass by molar mass, 12 by point हटाऊंगा तो 240 हो जाएगा। 12 के टेबल में ये 1 पे, ये 20 पे, 1 बाई 20 पॉइंट जीरो फाइव होता है। नंबर ऑफ मोल्स कौन सा है, ये इथेनॉल। इथेनॉल का मोलर मास निकालेंगे, 46 आएगा, करके देख लेना चाहे। 2 कार्बन का 24, 6 हाइड्रोजन का 6 और इसका 16 ऐड करो, 16 प्लस 6 प्लस 24, 46 आएगा। 4.6 डिवाइडेड बाय 46, 1 बाई 10, पॉइंट वन हो गया। निकालो इनकी रेशो, निकालो इनकी रेशो, निकालो रेशो 0.2, रेशो 0.05, रेशो 0.1। सबको सबसे छोटे से डिवाइड कर दो, 0.05 से डिवाइड करो ये 1 आ जाएगा, 0.05 से डिवाइड करो 2 आ जाएगा, 0.05 से डिवाइड करो 4 आ जाएगा। तो 4 ratio 1 ratio 2, option number A. But ऐसे क्वेश्चन थिंक विदाउट इंक से होने चाहिए, ठीक है। पेपर में पेन उठाने की ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पेन उठाने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन करेक्ट करना विदाउट पेन उठाए, ठीक है, कोशिश करें, ठीक है। एक और करेंगे क्वेश्चन, नंबर ऑफ मोल्स निकालने हैं, सबके आंसर थिंक विदाउट इंक से बताओ। मोल्स निकालने हैं 68 ग्राम ऑफ NH3 में मोलर मास दे रखा है, mass by molar mass 68 by 17 4 आएगा। मॉलिक्यूल्स दे रखे हैं, पार्टिकल्स दे रखे हैं, पार्टिकल में वही था प्यार ना, that is particle divided by Avogadro number, particle divided by Avogadro number 6.022 into ten is twenty three, ten is twenty three cancel out हो जाएंगे, ऊपर 18.066, नीचे 6.022, दैट इज 3 आएगा। ऊपर वॉल्यूम दे रखी है, ऊपर वॉल्यूम दे रखी है, नीचे जो है आ, गैस की और एनटीपी पे, तो डिवाइड किससे करेंगे, दैट इज 67.2 को डिवाइड करेंगे 22.4 से, सर 3 आएगा। बिल्कुल सही कह रहे हैं जी, बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये वाला क्वेश्चन भी करते हैं, बट जानबूझ के यहाँ पर कर देता हूँ एनटीपी 273 केल्विन और प्रेशर 1 बार, प्रेशर 1 बार। आपकी बार 45.4 को डिवाइड कैसे करूंगा, 22.7 से, 22.7 से, तब 2 आएगा, है ना। प्रेशर 1 बार दे रखा है तो डिवाइड करना है 22.7 से, अगर प्रेशर 1 एटीएम दे रखा है या नहीं दे रखा है तब 22.4 से, तब 22.4 से, 22.4 से। अच्छा क्वेश्चन था, बढ़िया बढ़िया बढ़िया, शाबाश। हाँ, जो जो भी आंसर दे रहे हैं अच्छा आंसर दे रहे हैं। एनटीए प्रैक्टिस शीट के बहुत सारे क्वेश्चंस हैं आगे ना, बहुत सारे क्वेश्चंस। हाउ टू फाइंड, या तो मास फाइंड आउट करना है, या मॉलिक्यूल फाइंड आउट करने हैं, या वॉल्यूम फाइंड आउट करनी है। अगर कोई भी एक चीज दे रखी है तो, कोई भी एक चीज दे रखी है तो, कोई भी एक चीज दे रखी है, मान लो मास दे रखा है, volume of gas find out करनी है एनटीपी पे, वॉल्यूम ऑफ गैस दे रखी है, मॉलिक्यूल फाइंड आउट करने हैं, मॉलिक्यूल दे रखे हैं, मास फाइंड आउट करना है, मास दे रखा है, वॉल्यूम फाइंड आउट करनी है, मॉलिक्यूल दे रखे हैं, वॉल्यूम फाइंड आउट करनी है। तीन चीजों में से कोई एक चीज दे रखी होगी, बाकी दोनों फाइंड आउट करने होंगे, बाकी दोनों फाइंड आउट करने होंगे। सबसे पहला step find number of moles, वो करने आते हैं, यस सर, अभी अभी आपने सिखाया वो मेरी मम्मी वाले से, है ना, मास बाय मोलर मास या पार्टिकल बाय एवोगैड्रो नंबर या volume of gas at NTP divided by 22.4। Sir फिर क्या करेंगे, फिर क्या करेंगे, ये तो मोल्स आ गए। मोल्स हमेशा याद रखेंगे, 1 मोल के अंदर मास होता है ग्राम मॉलिक्यूलर मास। अगर नंबर ऑफ मोल्स 5 आए हैं, मास निकालना है तो 5 into gram, gram molecular mass. Number of moles 2 आए हैं, मास निकालना है तो 2 into gram molecular mass. Number of moles 3 आए हैं, मास निकालना है 3 इंटू ग्राम मॉलिक्यूलर मास। ऐसे करते रहेंगे। 1 मोल के अंदर मॉलिक्यूल्स होते हैं, मॉलिक्यूल्स एवोगैड्रो नंबर। मोल्स 3 आए हैं, मॉलिक्यूल निकालने हैं 3 इंटू एवोगैड्रो नंबर। मोल 7 आए हैं, मॉलिक्यूल निकालने हैं 7 इंटू एवोगैड्रो नंबर। बस जितना भी ये मोल्स आए हैं उसको एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर देना। 1 मोल ऑफ गैस की वॉल्यूम होती है, वॉल्यूम होती है एनटीपी पे या एसटीपी पे, दैट इज 22.4 लीटर। फिर भाई अगर प्रेशर 1 एटीएम है, अगर प्रेशर 1 एटीएम है, ठीक है, मान लो मोल्स 3 आए हैं, वॉल्यूम निकालनी है तो 3 इंटू 22.4, 7 आए हैं 7 इंटू 22.4, 6 आए हैं 6 इंटू 22.4, ऐसा ही करते रहेंगे जी, ठीक है। ब्रेक तो भाई भूल जाओ अभी ना, चैप्टर बड़ा है, ब्रेक ही देते रहेंगे, मोमेंटम ब्रेक हो जाएगा। चलिए करिए करिए, ये नहीं पहले ये वाला करो, पहले ये वाला करो, ये कौन सा वाला करोगे पहले, हाँ ये करो। चलो मोल्स आए हैं, आपसे क्या पूछा हुआ है, है ना, एनटीए की प्रैक्टिस टेस्ट में से क्वेश्चन पूछा हुआ है जी। मोल्स आए हैं, दे रखे हैं, एटम फाइंड आउट करने हैं, एटम पहले मॉलिक्यूल फाइंड आउट कर लो, मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल बताओ भाई, एक मोल के अंदर कितने मॉलिक्यूल, सर ये तो है क्या सर आप भी पेन उठा रहे हो तो थिंक विदाउट इंक से हो जाएगा सर। एक मोल के अंदर एन ए मॉलिक्यूल्स होते हैं, तो पॉइंट वन मॉलिक्यूल के अंदर, पॉइंट वन के अंदर कितने होंगे, पॉइंट वन इंटू एन ए। एक मॉलिक्यूल के अंदर ट्राई एटॉमिक गैस है, ट्राई एटॉमिक, तीन एटम्स होते हैं, तीन, तो बताओ पॉइंट वन इंटू एन ए में कितने होंगे, point one into N A into three, point three N A, six point zero two two को या six in, uh, six point zero two two की जगह six into ten twenty three को तो पॉइंट थ्री से मल्टीप्लाई कर दो सर, हो गया। आप भी पता नहीं क्यों पेन उठाए जा रहे हो, बट चलिए कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। एक मोल के अंदर मॉलिक्यूल कितने होते हैं, एन ए, तो पॉइंट वन के अंदर कितने होंगे, point one into N A. Tri atomic gas का मतलब क्या है कि एक मॉलिक्यूल में तीन एटम्स हैं, डाई एटॉमिक होती तो दो होते, मोनोएटॉमिक होती तो एक होता। तो बताओ भाई एक मॉलिक्यूल में तीन एटम्स हैं तो इतने मॉलिक्यूल में कितने होंगे, पॉइंट वन इंटू एन ए में कितने होंगे सर, पॉइंट वन एन ए से मल्टीप्लाई कर दो, एन ए की वैल्यू रखो six into ten S twenty three. क्या ये एक पॉइंट से एक पॉइंट कैंसिल आउट हो जाएगा, eighteen into ten raise to twenty T आ जाएगा। है कोई ऐसी option eighteen into ten raise to power twenty two है कोई? एटीन ही किया ना, हाँ सही किया, यही है, यही है, बी है, B B B B for Bombay.
अरे यही तो है, पॉइंट इधर लेके जाऊंगा तो ये टेन ट्वेंटी टू हो जाएगा, इतने बुरे हालात थोड़ा होंगे कैलकुलेशन में। अगला भी एनटीए की प्रैक्टिस शीट का ही क्वेश्चन है, ये भी एनटीए की प्रैक्टिस टेस्ट का ही क्वेश्चन था, ये भी प्रैक्टिस टेस्ट का ही क्वेश्चन है। कितना फॉस्फोरस प्रेजेंट होगा 1.375 ग्राम ऑफ PCl3 में? करना सबसे पहले मोल्स ही है। मोल्स किसके बराबर आएगा? मास बाय मोलर मास। निकालो मोलर मास फॉस्फोरस का 31, इसका 35.5 इंटू थ्री, one hundred six point five में 31 ऐड करना, 137.5 मोल्स आ गए, वन पॉइंट, वन बाई हंड्रेड आ गया, पॉइंट जीरो वन आ गया, पॉइंट जीरो वन, पॉइंट जीरो वन। एक मोल का मास जो है वो, अच्छा फॉस्फोरस कितना है वो पूछा हुआ है, मेरे को लगा पूरे का निकालना। चलिए आइए आइए आइए, gram molecular mass of PCl3, एक फॉस्फोरस वन इंटू थर्टी वन, तीन क्लोरीन है, three into thirty five point five, ये अभी अभी तो सर आपने बताया था 137.5 आ जाएगा। जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, क्या 137.5 ग्राम ऑफ PCl3 में फॉस्फोरस कितना है? सर आप भी मजाक करते हो बिल्कुल ना। इसके अंदर फॉस्फोरस कितना था सर? 31 था, तो एक ग्राम में कितना होगा? एक ग्राम में सर 31 डिवाइडेड बाय 137.5। इतने रुपए की इतनी टॉफी आती है तो एक रुपए की कितनी आएगी? निकाल ली, हमें कितने में निकालनी है? 1.375 में, 1.375 में मल्टीप्लाई कर लो, मल्टीप्लाई कर लो, मल्टीप्लाई कर लो। सर पॉइंट हटा दो, पॉइंट हटा दिया, ये हटाया तो 1000 आ गया नीचे, ये हटाया तो 10 आ गया ऊपर, cancel out, cancel out, sir point three one आ गया। बिल्कुल सही कह रहे हैं sir, point three one, point three one, point three one, ये रहा ऑप्शन नंबर 3। मजेदार क्वेश्चन है भाई, है ना। ये क्वेश्चन आपको पक्का करके जाने चाहिए क्योंकि एनटीए कहती है कि ये क्वेश्चन जरूर करके जाए आप। ये रहा एक और क्वेश्चन, 5.8 लीटर गैस एसटीपी पे इतना मास है, वो गैस कौन सी होगी? पहले मोलर मास निकाल लेते हैं, फिर उनके मोलर मास से मैच कर लेंगे। आओ करते हैं। क्या अभी अभी किया था हमने? 5.8 लीटर में मोल्स कितने होंगे? ये रहा वन बाय फोर आ जाएगा। नहीं नहीं, वन बाय फोर नहीं, सिक्स फोर सिक्स फोर कितना होगा, फाइव फोर सा ट्वेंटी और एट फोर सा थर्टी टू होता है। नहीं, थोड़ा सा कम आएगा, इसको फाइव पॉइंट एट की जगह फाइव पॉइंट सिक्स कर लेता हूँ, क्वेश्चन थोड़ा जल्दी हो जाएगा। हाँ सही कह रहे हैं, five point six divided by twenty two point four, point cancel out हो जाएगा। क्या ये वन बाई फोर हो जाएगा, क्या ये पॉइंट टू फाइव हो जाएगा? पॉइंट टू फाइव मोल का मास आपको दे रखा है, दे रखा कितना दे रखा भाई, सेवन पॉइंट टू फाइव। तो एक मोल का कितना होगा, एक मोल का इसे डिवाइड कर देंगे, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल आउट, टू, फिर ये नाइन पे जाएगा, एट पे जाएगा, ट्वेंटी फाइव टू ज़ा सेवेंटी टू, ट्वेंटी नाइन के आसपास, ट्वेंटी नाइन के आसपास, सो बारह सोलह अट्ठाईस चवालीस चवालीस चौदह और सोलह। ये तो क्वेश्चन अजीब सा हो गया यार, ये तो फंस गए हम लोग, फंस गए ना। कहीं कैलकुलेशन गलत तो नहीं करी, कहीं कैलकुलेशन गलत तो नहीं करी सर आपने ये गड़बड़ कर दी ना। अगर इसे फाइव पॉइंट एट ले लेते ना, मेरा मोबाइल का है, कैलकुलेट करके देख लेते हैं, तब आंसर सही आएगा, क्योंकि जहां पर ये अप्रॉक्सीमेशन ली रायते की तरह फैल गया क्वेश्चन। कैलकुलेटर, कैलकुलेटर ट्वेंटी नहीं कितना था, five point eight, five point eight divided by कितना था, twenty two point four, point two five eight है ये, पॉइंट टू। आप मत रब करना क्योंकि आप तो सिर्फ फाइव पॉइंट एट ही कर लो, point two five eight, point two five eight, seven point two five, seven point two five divided by point two five eight. हाँ ये आ रहा है ट्वेंटी एट आ रहा है एग्जैक्ट। अब ये इसी का मोलर मास ट्वेंटी एट होगा ना, बारह कार्बन का, सोलह ऑक्सीजन का, ट्वेंटी एट। ठीक है जी।
चलो भाई जल्दी से करके दिखाओ, नंबर ऑफ एटम्स निकालो ऑक्सीजन गैस में, ऑक्सीजन गैस में O2 में। पहले जो आपको बताया है मोल्स निकालो, मॉलिक्यूल निकालो, फिर एटम निकालेंगे, उसमें कौन सी बड़ी बात है। मोल्स कैसे निकालेंगे sir? Mass by molar mass. क्या मोलर मास इसका यही आएगा? दो है ना, two into sixteen, sir three point two divided by thirty two, sir point one आ गया। बिल्कुल। एक मोल के अंदर मॉलिक्यूल कितने हैं? अभी अभी बताया सर, अभी अभी जस्ट एन नहीं, तो पॉइंट वन के अंदर कितने होंगे? पॉइंट वन एन ए। जल्दी से बताओ, एक मॉलिक्यूल के अंदर एटम्स कितने हैं ऑक्सीजन के? एटम्स कितने हैं जल्दी जल्दी बताओ सर। दो, बस फिर एक मॉलिक्यूल के अंदर इतने एटम्स हैं तो इतने मॉलिक्यूल के अंदर कितने होंगे सर? टू से मल्टीप्लाई कर दो। अभी अभी तो किया सर जस्ट आपने एक ऐसा similar question, point two into six into ten raise twenty three, बारह करूंगा तो है कोई ऐसी ऑप्शन? ये रही सर, ये रही, ये रही, ये रही, ये रही। इन्होंने सर यहां पर सिक्स पॉइंट जीरो टू लिया। अरे कोई बात नहीं यार, सही किया है। बारह को दस से करूंगा तो हाँ वन पॉइंट वन टू आना था सर, यहाँ पर पॉइंट वन टू आना था, आपने वन पॉइंट टू आना था। अब ठीक है बेटा, अब ठीक है, ठीक है, ठीक है, यही है, यही है। ऑप्शन रॉन्ग है, बिल्कुल सही है जी ऑप्शन। ऑप्शन कहां से गलत हो गए? हमने एवोगैड्रो नंबर ये माना है, इन्होंने एवोगैड्रो नंबर ये माना है। मैंने बोला था सेक ऑफ सिंप्लिसिटी हम इन दोनों को सेम मानेंगे। बिल्कुल सही है दोनों, गलत कहां से हो गया? लो भाई अगला क्वेश्चन भी एनटीए की प्रैक्टिस शीट में है। पहले मोल फाइंड आउट करो, मॉलिक्यूल फाइंड आउट करो, फिर एटम से मल्टीप्लाई कर दो। करें, एटम फाइंड आउट करने हैं सर। सबसे पहले मोल्स करोगे सर, मोल्स लो भाई, mass by atomic mass, sir आ गया दस। एक मोल के अंदर कितने मॉलिक्यूल होते हैं?
Na, तो 10 मोल के अंदर कितने होंगे सर? 10 Na। जल्दी बताओ, एक Fe के अंदर एटम्स कितने होंगे? एटम्स सर एक ही होगा, तो बस इसको एक से मल्टीप्लाई करना है, इसको एक से मल्टीप्लाई करना है, सर 10 Na आएगा, 10 Na। बहुत बढ़िया। अब करके देखो जरा इसके अंदर twice that in 16 gram of carbon. Option 1 को सॉल्व कर रहा हूं। मोल्स कैसे फाइंड आउट करोगे सर? ये आ गए मोल्स। एक कार्बन के अंदर कितने एटम्स होंगे सर? एक ही होगा, तो 5 मॉलिक्यूल्स कैसे निकालोगे सर? 5 Na। एक मॉलिक्यूल के अंदर एक एटम है, 5 Na के अंदर कितने होंगे? 5 Na। इसका डबल कर दो, इसका डबल सर 10 Na आ जाएगा, डबल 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 2 इंटू 5 करूंगा तो 10। सर वो भी 10 Na, ये भी 10 Na, तो ये तो करेक्ट है सर, ये तो करेक्ट है सर। पर सर बाकी ऑप्शन भी एक्सप्लेन नहीं, 6.022 10 इस 23 होंगे, नहीं नहीं, उसका 10 टाइम्स होंगे, 10 टाइम्स, ये तो नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है। Half that of 8 gram helium, पहले मोल्स निकालो, 8 डिवाइडेड बाय 4, पता है ना हीलियम का ग्राम एटॉमिक मास 4 होता है सर, 2 मोल आ गए, 2 मोल। एक मोल के अंदर Na मॉलिक्यूल्स होते हैं, 2 मोल के अंदर 2 Na होंगे। एक He के अंदर एटम भी कितने हैं? एक, तो 2 Na के अंदर कितने होंगे? 2। हमें चाहिए 10 Na, ये भी गलत है सर। क्या इतने होंगे? 558.5 इंटू 6, नहीं नहीं नहीं, 10 Na होंगे, 10 इंटू 6 0.023 इंटू 10 23 होंगे, 558.5 थोड़ा होंगे। आंसर तो ए आ ही चुका था, मैं तो बाकी ऑप्शन भी एक्सप्लेन किया आपको, वैसे तो आंसर ए आ जाता, हम आगे बढ़ जाते पेपर में, बट मैंने एक्सप्लेन करने के लिए कि मैं कहा चारों ऑप्शन एक्सप्लेन कर दूं आपको। लीजिए अगला क्वेश्चन भी है एनटीए प्रैक्टिस शीट का, जल्दी जल्दी क्वेश्चन करिए। मैं आपको सबके मोलर मास लिख देता हूं ताकि आपका टाइम बच जाए, क्योंकि क्वेश्चन में भी गिवन होगा ना, जब फाइनल में क्वेश्चन आएगा तब भी ये चीजें आपको गिवन होंगी। एंड 28 और 16 44, ये भी 44, ये भी 28, ये भी 28। करो करो, करिए करिए करिए। किसके अंदर मॉलिक्यूल सेम होंगे 1 ग्राम के अंदर, किसके होंगे? 1/44, 1/28। 1/28 को Na से मल्टीप्लाई करूंगा और 1/44 को Na से मल्टीप्लाई, गलत है सर ये। सी थ्री ओ टू का भी मोलर मास लिख देता हूं मैं, 36 और 32 कितना होता है बेटा? 68। जरूरत नहीं पड़ेगी वैसे इसकी, बट चलो कोई नहीं। मोल्स आए 1/28, 1/68, मॉलिक्यूल कितने आएंगे? Na से मल्टीप्लाई, गलत है सर। मोल्स आए 1/28, 1/28, मॉलिक्यूल कितने आएंगे सर? Na से मल्टीप्लाई करो, 1/28 इंटू Na, 1/20, हाँ सर यही है ऑप्शन।
क्वेश्चन बिना पेन उठाए ही सॉल्व होना चाहिए, तभी टॉपर बन पाएंगे। अगर इन चक्करों में फंस जाएंगे तो बस फिर तो भूल भुलैया है जी। किसी बच्चे को देखा है क्या वो डिजर्विंग कैंडिडेट हो और पेपर में बाहर आके बोले कि पेपर टफ आया था? जब आप एनटीए के पेपर एग्जाम देके बाहर आते हैं, अगर कोई भी बच्चा बोल रहा है सारा पेपर टफ आया था, साफ समझ लीजिए कि पेपर जो था वो उसने अटेम्प्ट करने की तैयारी ही नहीं करी पिछले एक साल या दो साल जब से वो तैयारी कर रहा है, ठीक है। पेपर हमेशा ऐसा आता है जिसमें क्या होता है, आपकी स्पीड चेक करी जाती है, ठीक है, पेपर आसान ही आता है। तो अगर इन चक्करों में पड़ गए ऐसे वन मोल के अंदर मॉलिक्यूल होते हैं एन ए, तो वन बाय ट्वेंटी एट के अंदर होंगे one by twenty eight into N A, और इसको सॉल्व करने लग गए, हो गया काम, दुनिया गई खत्म, टाटा बाय बाय। पेपर जो है वो थिंक विदाउट इंक से होना चाहिए जी। एक बच्चा कह रहा है कि सर इसमें आपने कुछ गलती कर दी है, आप बता दीजिए। आपको अगर ज्यादा लग रहा है तो यहां पर सिक्स पॉइंट जीरो टू लिख दूं, सिक्स पॉइंट जीरो टू लिख दूं, ऐसा हो जाएगा। अब ऐसा हो जाएगा। अब गलती है भाई, ये बता दे तू भाई, बता दे गलती है क्या? कम से कम थोड़ी थोड़ी कैलकुलेशन करनी तो आनी चाहिए भाई। ओ भाई लो भाई, neet में कितना आसान क्वेश्चन आया है वो करिए और बताइए। हैं, एक मोल कार्बन का मास ट्वेल्व ग्राम होता है, तो इसके अंदर एटम्स कितने होंगे? अरे एक मोल के अंदर एटम्स होते हैं, एवोगैड्रो नंबर। अरे सर ये तो क्वेश्चन देखते ही हो गया सर, हैं सॉल्व थोड़ा करना अब इसको। सर वन बाय ट्वेंटी एट कैसे किया? मोल्स फाइंड आउट किए, मास बाय मोलर मास। सबसे पहले मोल्स ही फाइंड आउट करने होते हैं, सबसे पहले मोल्स ही फाइंड आउट करने होते हैं।
करो भाई करो। ये भी एनटीए प्रैक्टिस टेस्ट का क्वेश्चन है। अब देखो क्वेश्चन करना कैसे है। राम को 1.71 ग्राम ऑफ शुगर दी गई है ताकि वो टी मीठी कर सके। कितने कार्बन एटम होंगे? पहले मोल्स निकालूंगा, मास बाय मोलर मास, इन दोनों को डिवाइड करूंगा, वन बाई ट्वेंटी आएगा। वन बाई ट्वेंटी होता है पॉइंट जीरो फाइव, तो मोल्स कितने हो गए? अब मॉलिक्यूल कितने हो गए? Point zero five into N A, multiply point zero five हो गया, one by twenty into N A, point zero five, one by twenty into N A, point zero five N A है, पॉइंट जीरो फाइव होना चाहिए ना साला, पॉइंट जीरो सिक्स कैसे दे रखा है? अच्छा कार्बन के एटम्स पूछे हैं, सॉरी सॉरी हाँ सॉरी हाँ, ये तो अभी वो आया मोल्स आए हैं, सॉरी सॉरी हाँ। इसके अंदर 12 से मल्टीप्लाई कर लो, वन बाई ट्वेंटी को, वन बाई ट्वेंटी को जो मोल्स आए थे वन बाई ट्वेंटी एन ए को 12 से मल्टीप्लाई करना, बारह बाई ट्वेंटी हो गया, ट्वेल्व बाई ट्वेंटी कितना होता है? Twelve by twenty, three by five, three by five कितना होता है? पॉइंट पॉइंट जीरो सिक्स करके आएगा कुछ, point zero six, I think A होगा इसका आंसर, 1 होगा। कहते हैं, मैं करके दिखा देता हूं। नंबर ऑफ मोल्स शुगर के, पहले मास फिर मोलर मास। अगर आप पॉइंट हटा देंगे 100 इधर आ जाएगा। अच्छा वन बाई टू हंड्रेड हो गया, वन बाई हंड्रेड थोड़ा हुआ, वन बाई टू हंड्रेड हुआ, पॉइंट वन बाई टू होता है पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव में भी दो जीरो और लगाओ, पॉइंट डबल जीरो फाइव हो गया, या वन बाई टू हंड्रेड ही रहने दो, कोई बात नहीं। मॉलिक्यूल्स निकालो, मॉलिक्यूल्स सर एक मोल में एन ए मॉलिक्यूल्स होते हैं, इतने मोल में कितने होंगे? एन ए से मल्टीप्लाई कर दो। सर एटम्स बताओ, एटम्स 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 कार्बन के, एक मॉलिक्यूल के अंदर 12 एटम्स हैं, इतने मॉलिक्यूल के अंदर कितने होंगे सर? 12 से मल्टीप्लाई कर दो, 12 से मल्टीप्लाई कर दो, 12 से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये 3 के टेबल पे जाएगा, 4 के टेबल में वो 3 पे जाएगा, ये 50 पे जाएगा। थ्री बाई फिफ्टीन कितना होता है यार? Three by fifty, three by fifty, one by sixteen या वन बाई सेवनटीन आएगा, वन बाई सिक्सटीन या वन बाई सेवनटीन, हाँ पॉइंट जीरो सिक्स ही आएगा, पॉइंट जीरो सिक्स ही आएगा। कैलकुलेट करके देख लूँ एक बार मैं भी मोबाइल से, बट मेरे ख्याल से यही आएगा। Three by fifty, three divided by three divided by fifty, हाँ पॉइंट जीरो सिक्स ही आएगा, सही है सही है। यानी कि जो थिंक विदाउट इंक से किया था और जो हमने पेन उठा के किया, दोनों सेम है, दोनों सेम है।
सर ये प्रैक्टिस टेस्ट कहाँ पे मिलेंगे? मैं बैठा हुआ हूँ ना, मैं करा तो रहा हूँ, हर एक चैप्टर में कराता चलूंगा। Which of the following has, which of the following has maximum number of atoms? करने का तरीका सेम ही है, पहले मोल फिर मॉलिक्यूल फिर एटम। मोल निकालो वन बाय ट्वेंटी फोर, मॉलिक्यूल निकालो one by twenty four into N A. एक मॉलिक्यूल के अंदर एक ही एटम है तो one by twenty four into N A, N A by twenty four. देख लो कितनी फास्ट फास्ट हो रहा है। मोल निकालो, मोल निकालो वन बाय थर्टी टू, पता है ना मोलर मास थर्टी टू आएगा, टू इंटू सिक्सटीन। मॉलिक्यूल निकालो one by thirty into two into N A. एक मॉलिक्यूल के अंदर दो एटम्स हैं तो one by thirty two into N A into two, sir one by sixteen आ जाएगा, N A by sixteen. Moles निकालो वन बाय सेवन, मॉलिक्यूल निकालो one by seven into N A, atom निकालो one by seven into N A into one, sir N A by seven आ जाएगा sir seven. Sir one by one hundred eight moles आ गए। मॉलिक्यूल निकालो one by one hundred eight into N A, एक मॉलिक्यूल में एक ही एटम है, N A by one hundred eight. Denominator सबका सेम है, सॉरी न्यूमिनेटर सबका सेम है। आपको मैक्सिमम पूछा हुआ है, मैक्सिमम मतलब डिनोमिनेटर सबसे छोटा होना चाहिए, डिनोमिनेटर सबसे छोटा होना चाहिए। क्या आंसर थ्री है? अच्छा क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, सारे जबरदस्त क्वेश्चन दे रखे हैं इन्होंने। लो neet 2018 का क्वेश्चन है, PYQs भी कर रहे हैं, एनटीए प्रैक्टिस शीट के क्वेश्चन भी कर रहे हैं, तो टाइम तो लगेगा ही लगेगा भाई ना। कोई कहे जी टाइम नहीं लगेगा, ऐसे कैसे होगा यार। क्वेश्चन अभी हटा दूंगा तो देखो टाइम कितनी जल्दी होने लगेगा। In which case number of molecules of water maximum होंगे, मॉलिक्यूल मैक्सिमम होने चाहिए। वॉल्यूम दे रखी है 22.4 से डिवाइड कर दो, ये आ गए मोल्स। मॉलिक्यूल निकालने हैं, एन ए से मल्टीप्लाई कर दो। मास दे रखा है, मोलर मास से डिवाइड कर दो, मोल्स आ गए, एन ए से मल्टीप्लाई कर दो, मॉलिक्यूल्स आ गए। वॉल्यूम दे, अच्छा वाटर डेंसिटी, ये क्वेश्चन कंप्लीट नहीं है, अब हो गया क्वेश्चन कंप्लीट। वाटर दे रखा है, वाटर जो है वो जीरो डिग्री सेल्सियस पर गैस नहीं होता, नहीं होता, तो पहले इसका मास निकालूंगा। मास वॉल्यूम इंटू डेंसिटी होता है, 18 ग्राम। मोल्स कितने हो जाएंगे, moles mass by molar mass, वो भी इसका 18 होता है। मॉलिक्यूल कितने हो जाएंगे, मॉलिक्यूल जितने मोल आए हैं उसको एन ए से मल्टीप्लाई कर दो।
या तो मोल दे ही रखे हैं, आपको मॉलिक्यूल निकालने हैं तो एन ए से मल्टीप्लाई। बताओ भाई मैक्सिमम वैल्यू कहाँ पे है, मैक्सिमम वैल्यू कहाँ पर है, मैक्सिमम वैल्यू कहाँ पे है? मेरे को तो ये वाली लग रही है maximum value, option number three, option number three. भाई इतना ही टाइम लगना चाहिए, क्वेश्चन में कैलकुलेशन बहुत ज्यादा थी बट हमें मिनिमम टाइम में ही कैलकुलेशन करनी है। आप सोचो जी आप इसको सॉल्व करने लगोगे फिर बताओगे अरे यार एन ए को लेस देन जीरो से, लेस देन वन से मल्टीप्लाई कर रखा है, एन ए को लेस देन वन से मल्टीप्लाई कर रखा है, एन ए को लेस देन वन मल्टीप्लाई से वन से मल्टीप्लाई कर रखा है, एन ए को वन से मल्टीप्लाई कर रखा है। सबसे बड़ी वैल्यू ये होगी यार। किसी भी चीज को बड़ी चीज से मल्टीप्लाई करते हैं चीज बड़ी हो जाती है, छोटी चीज से मल्टीप्लाई करते हैं चीज छोटी हो जाती है। सर प्रीवियस क्वेश्चन में सिक्सटीन कैसे आया? बाबू मोलर मास निकालना है यार, ओ टू थर्टी टू आएगा तो सर फिर यहां पर थर्टी टू आना चाहिए था ना। भाई ऐसे मत कर यार, ऐसे मत कर, ऐसे मत कर भाई। ये देखिए मोल्स आगे बेटा, ये मोल्स आगे बेटा, क्या जितने मोल आए थे एन ए से मल्टीप्लाई करूंगा मॉलिक्यूल आगे बेटा, उसको टू से मल्टीप्लाई करूंगा एटम्स आगे बेटा, वही आ गया ना एन ए बाई सिक्सटीन। ऐसे मत करो यार, है ना। क्लास की शुरुआत में moles, molecule, electron, proton, neutron, but sir वो तो एमएल में है। कहां पर एमएल में है बाबू? हाँ तो ये लिक्विड है ना यार, ये लिक्विड है ना। कैसी बातें कर रहा है यार, कैसी बातें कर रहा है भाई, कैसी बातें कर रहा है भाई। आओ मानो ना मानो आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है। एनटीए प्रैक्टिस टेस्ट के क्वेश्चन में फ्रेशनेस है हाँ या ना? फ्रेश तो है ये क्वेश्चन, आप मानो ना मानो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप झूठ भी बोल सकते हैं, मैं सच बोल रहा हूं, बट मुझे इतना पता है फ्रेशनेस तो है उन क्वेश्चंस में, है ना। Yes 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 yes. आइए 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 आगे बढ़ते हैं। टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बताने हैं one mole of peroxide ion में। ये रही peroxide ion, peroxide ion के वन मोल के अंदर बताने हैं। हाँ पहले मॉलिक्यूल बता दो, मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल। <laughs> आप भी सर कैसी बातें कर रहे हो, वन मोल के अंदर एन मॉलिक्यूल्स होंगे, ठीक है। एक मॉलिक्यूल में कितने आयंस होंगे? आयंस नहीं इलेक्ट्रॉन।
सर अभी अभी तो आपने सिखाया था, पहले इसके प्रोटॉन निकाल लो, proton that is 8 into 2, फिर प्लस माइनस चार्ज लिखा था आपने। सर 2 नेगेटिव है, इसका मतलब 2 इलेक्ट्रॉन गेन किए होंगे, 16 प्लस 2 कितने होते हैं, 18। एक मॉलिक्यूल में 18 इलेक्ट्रॉन है, तो Na मॉलिक्यूल्स में कितने होंगे, Na मॉलिक्यूल्स में कितने होंगे, Na में कितने होंगे सर, Na इंटू अट्ठारह, अट्ठारह Na होना चाहिए। है कोई ऑप्शन? ये रही ऑप्शन नंबर 2, ऑप्शन नंबर 2। बढ़िया बढ़िया बढ़िया, खींच के रखो काम को। लो भाई अगला भी क्वेश्चन है एनटीए प्रैक्टिस टेस्ट का। क्वेश्चंस में कोई कमी नहीं रखेंगे, टाइम जितना मर्जी लग जाए। Let the molar mass of an element be a gram. Molar mass a gram है, 10 एटम का मास निकालना है। सर आज ही तो आपने सिखाया था जीएमएम किसके बराबर होता है, आरएमएम इन ग्राम। सर उल्टा कर दो, उल्टा कर दो, अगर ये ए ग्राम दे रखा है तो आरएमएम निकाल दो बेटा, आरएमएम सर वो ए हो गया, ए हो गया, तो एएमएम कितना हो जाएगा, एएमएम कितना हो जाएगा सर, ए एएमयू। ये एक एटम का मास था, हमें 10 एटम का मास निकालना है। Sir A into ten A M U, ten A M U, उसको ग्राम वगैरह में रखना हो ग्राम में रख लेना, हमें क्या, ये रहा ten A, ten A, ten A, आप चाहो तो ए एम यू हटा दो वहां से। ये आज ही पढ़ा था ना, G M M R M M के बराबर होता है। लो भाई प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, नहीं ये क्वेश्चन हो गया, सॉरी क्वेश्चन हो गया, दोबारा गलती से आ गया। आइए ये क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, हो गया, क्या हो गया, चेक कर, क्या हो गया था,
पेज रिलोड हो गया था पर
कोई प्रॉब्लम तो नहीं? ठीक है ठीक है। ऑडियो वीडियो क्लियर है भाई, एक बार बता देना, कुछ यहां पे प्रॉब्लम हो गई थी, अब ठीक है सब कुछ?
पिछले वाले का आंसर कुछ बच्चे बता रहे हैं कि डी आएगा। नहीं जी, डी नहीं आएगा, डी नहीं आएगा जी। अच्छा अच्छा अच्छा, उसने आपने ए एम यू लिखा हुआ सर, हाँ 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 सॉरी, ए एम यू लिखा हुआ ना, ए एम यू लिखा हुआ, तो ए एम यू के हिसाब से उन्होंने निकाल रखा। आओ मैं कर दूं एक बार, मैं एक बार कर दूं। मैंने ए एम यू में लिखा हुआ था ना, आपने ए एम यू की वैल्यू रख दी, सही कह रहे हैं आप। आइए आइए आइए, मोलर मास एक ग्राम है, जल्दी जल्दी बताइए क्या 6.023 इंटू टेन रेस twenty three atoms का मास एक ग्राम है? यस सर। एक एटम का कितना होगा सर? इतना। सर हमें 10 का निकालना है, 10 का, 10 का, 10 का, 10 का, तो 10 से मल्टीप्लाई कर दो। सर आपने उस क्वेश्चन से भी यही निकाला था, क्या उस क्वेश्चन में भी यही लिखा था? क्या उस क्वेश्चन में भी यही लिखा? और क्या ये दोनों सेम है? क्या ये दोनों सेम है? क्योंकि वन ए एम यू यही होता था, दोनों सेम है। सही है जी, सही है, सही है, सही है ना। मैंने ए एम यू पे ध्यान नहीं दिया था। सही है, बिल्कुल सही है, आप you are absolutely right on your part. Question कौन सा दिया था अगला? बच्चे कह रहे हैं सर उसको ए एम यू में पूछा हुआ है, 10 एटम्स का ए एम यू में पूछा हुआ है, ए एम यू में, ए एम यू में, ए एम यू में, ए एम यू में। तो सही है भाई, ये सही है, यही है, सही है, सही है, सही है, है ना। दोनों ही सही है, दोनों में गलत कुछ नहीं है, दोनों ही सही है, दोनों में कुछ गलत नहीं है, बट आंसर उसने ए एम यू में पूछा हुआ है, ए एम यू में, ए एम यू में पूछा हुआ है, तो 10 ए ए एम यू आएगा। दोनों आंसर सही है, दोनों में कोई गलती नहीं है, बट आंसर उसने ए एम यू में पूछा हुआ है, इसी कारण आंसर ये है, इसी कारण आंसर ये है। क्वेश्चन कहाँ गया यार, मेरा क्वेश्चन ही भूल जाता हूँ हर बार। ये था क्वेश्चन, यही था, हाँ यही था, हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है। कितने एटम्स हैं? हाँ भाई पहले मोल निकाल लो, इसका मोलर मास होता है 17, वर्बली हो जाएंगे क्वेश्चन, 4.25 डिवाइडेड बाय 17, 1/4। मॉलिक्यूल कितने होंगे? एक मोल के अंदर एन होते हैं, 1/4 के अंदर 1/4 इंटू एन ए।
एक मॉलिक्यूल के अंदर चार एटम्स हैं, तो one by four N A में कितने होंगे? One by four N two four, one by four N A into four, four से फोर कैंसिल आउट, एन ए आएगा, एन ए, एन ए, एन ए, ये रहा। अब कोई कहेगा ना जी ना, हमें तो शुरू से बताओ, शुरू से, तो ये लो भाई, mass by molar mass. Molecule कैसे निकालूँगा? एक मोल के अंदर एन ए होते हैं, वन बाई फोर के अंदर one by four into N A. एक मॉलिक्यूल में एटम कितने हैं? एटम सर चार हैं, चार कैसे, चार कैसे आए सर? एक नाइट्रोजन का, तीन हाइड्रोजन के, तो इतने मॉलिक्यूल में वन बाई फोर एन ए में एटम्स कितने होंगे? भाई एक रुपए की चार टॉफी आती हैं, तो इतने रुपए की कितनी आएंगी सर? चार से मल्टीप्लाई कर दो, आंसर आएगा एन ए, आंसर आएगा एन ए, एन ए। ये भी एनटीए नहीं, ये भी एक एनटीए प्रैक्टिस सेट करो भाई लोग, करो। 3.011 इंटू टेन रेज़ पावर 22 एटम्स का मास 1.15 ग्राम है। आपसे एटॉमिक मास पूछा हुआ है, 6.022 इंटू टेन पावर 23 का निकालना है, 23 आएगा, 2.3 को 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 23 आएगा। ये रहा यार भाई, क्वेश्चन ऐसे ही होंगे, आप कहें नहीं नहीं सर ऐसे कैसे, तो मेरा क्या भाई, मैं तो देखो पेन उठा के भी बता दूंगा। इतने एटम्स का मास 1.15 ग्राम है, तो बताओ एक एटम का कितना होगा सर? 1.15 डिवाइडेड बाय 3.011। Sir Avogadro number of atoms का निकाल लो, वही एटॉमिक मास होता है, वही एटॉमिक मास होता है, एटॉमिक मास होता है। क्या ये 11.5 इंटू टू बच जाएगा, क्योंकि 100 आना था ना पॉइंट हटा के, एक पॉइंट का, क्या 23 आ गया?
ये भी एनटीए प्रैक्टिस शीट का क्वेश्चन है। ग्राम एटम, एटम नहीं, ग्राम एटम कैसे निकाले जाते हैं? ग्राम एटम कैसे निकाले जाते हैं? Mass by gram atomic mass, mass by gram atomic mass. जैसे वन मोल का मास ग्राम मॉलिक्यूलर मास होता है, वैसे ही वन ग्राम एटम का मास ग्राम एटॉमिक मास होता है, ग्राम एटॉमिक मास होता है, ग्राम एटॉमिक मास। जल्दी से बता दो भाई इसका मास कितना आएगा वन ग्राम एटम का? सर ट्वेल्व ग्राम आएगा। हाफ मोल का मास कितना आएगा? एक मोल का मास कितना होता है सर? ग्राम मॉलिक्यूलर मास, जो कि सोलह है इसका, तो हाफ मोल का कितना होगा? हाफ इंटू सिक्सटीन, आठ ग्राम। वो इतना तो क्लियर है, G M M C H four का सोलह कैसे आया? इतने बुरे हालात तो नहीं है, आज कराया ये। दस एम एल वाटर का, वाटर फिर वही गैस में नहीं दे रखा, डेंसिटी इसकी वन ग्राम पर एम एल मानूँगा, तो बताओ इसका मास कितना आ जाएगा पानी का? Sir volume into density, sir दस ग्राम आ जाएगा। इतने एटम्स ऑफ ऑक्सीजन, फिर वही six point zero two two into ten is twenty three atoms का मास कितना होगा? एटम, मॉलिक्यूल नहीं, एटम, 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 तो ग्राम एटॉमिक मास लिखूँगा। अगर यही मॉलिक्यूल लिखे होते तो ग्राम मॉलिक्यूलर मास लिखता, वो तो जो चीज लिखी उसी का मास लिखूँगा। तो three point zero one one का कितना होगा सर? ये बिल्कुल उसका आधा है, तो उसका आधा कर दो। कौन सबसे बड़ा है, कौन सबसे बड़ी वैल्यू है? सर वन है, वन वन। भाई ये एटम लिखे हैं तो ग्राम एटॉमिक मास लिखूँगा, यही मॉलिक्यूल लिखे होते हैं तो ग्राम मॉलिक्यूलर मास लिखता। आइए आगे बढ़ते हैं। ये एक क्वेश्चन आप होमवर्क में भी करेंगे। आइसोटोप्स, आइसोबार्स एंड आइसोटोन्स। हमारे इस चैप्टर में सिर्फ और सिर्फ आइसोटोप्स हैं, बाकी आप एटॉमिक स्ट्रक्चर में पढ़ेंगे, वहाँ पर बात करेंगे। मुझे बात करनी है यहाँ पर आइसोटोप्स के बारे में। सर आइसोटोप्स क्या होते हैं? जिनका सेम एटॉमिक नंबर होता है बट डिफरेंट मास नंबर होता है। सर कोई एग्जाम्पल दे सकते हैं? हाँ बेटा, कई एलिमेंट्स के डिफरेंट डिफरेंट आइसोटोप पाए जाते हैं। जैसे हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप पाए जाते हैं, एक ये, एक ये और एक ये। एटॉमिक नंबर तीनों का सेम है बट मास नंबर डिफरेंट है। सर इसको प्रोटियम भी बोलते हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं, और एच से भी लिखा जाता है इसे। सर इसे ड्यूटीरियम भी बोलते हैं और इसको स्मॉल डी से भी लिखा जाता है, और इसको ट्रिटियम भी बोलते हैं और उसको कैपिटल टी से, इस कैपिटल टी बोलना था, गलती से स्मॉल बोल दिया, से भी लिखा जाता है। ठीक है, ब्रेक देंगे जी आपको थोड़ी देर में देंगे मेरे ख्याल से, अप्रॉक्सीमेटली हाफ एन आवर के बाद, हाफ एन आवर के बाद ब्रेक दे देंगे आपको, ये वाला टॉपिक खत्म हो जाए। आइए, एवरेज एटॉमिक मास। बेटा जब भी आप पीरियोडिक टेबल में, जैसे ये देखिए पीरियोडिक टेबल अलग, हम्म, क्या हो रहा है इसे नहीं आ रहा, कोई बात नहीं, ठीक है। क्या आपने कभी ना कभी पीरियोडिक टेबल में क्लोरीन का ऐसे मास देखा होगा 35.5? ये बेसिकली क्लोरीन का मास नहीं है, क्लोरीन का एवरेज एटॉमिक मास है। क्या है? क्लोरीन का एवरेज एटॉमिक मास। क्लोरीन के जितने भी आइसोटोप पाए जाते हैं उनकी जितनी भी परसेंटेज पाई जाती है उसका एवरेज है। क्लोरीन के जितने भी आइसोटोप पाए जाते हैं उनकी जितनी भी परसेंटेज पाई जाती है उसका एवरेज है, ये एवरेज। जैसे हाइड्रोजन का भी हम लोग एटॉमिक मास जो है वो वन ग्राम लिख देते हैं, बट रियलिटी में पता कितना होता है? वो होता है one point zero zero eight. ये भी क्या है? One point zero zero eight क्या है? ये भी एवरेज एटॉमिक मास है। क्या है? एवरेज एटॉमिक मास है। किसका? हाइड्रोजन के सारे आइसोटोप्स की सारी परसेंटेज का। सर कैसे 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 करेंगे? आइए निकालते हैं। एवरेज एटॉमिक मास कैसे निकालेंगे किसी भी एलिमेंट का? जितनी परसेंटेज पाई जाती है किसी भी एलिमेंट की multiplied by gram atomic mass of each isotope. यहां पर ईच आइसोटोप लिखना है।
divided by 100। समझा रहा हूं, समझा रहा हूं, समझा रहा हूं। मान लीजिए किसी भी, किसी भी एलिमेंट के दो आइसोटोप पाए जाते हैं, एक 80% एक 20%, एक 80% एक 20%। पहले 80% लिखूंगा, उसके ग्राम एटॉमिक मास से मल्टीप्लाई करूंगा, फिर प्लस का साइन लगाऊंगा, 20% लिखूंगा, उसके ग्राम एटॉमिक मास से मल्टीप्लाई करूंगा, ठीक है, ऐड करके 100 से डिवाइड कर दूंगा, ऐड करके 100 से डिवाइड कर दूंगा, ठीक है। अगर दो आइसोटोप पाए जाते हैं, दो आइसोटोप पाए जाते हैं, हर एक की परसेंटेज 50% है, 50% है, तो एवरेज एटॉमिक मास पता क्या होगा? एवरेज एटॉमिक मास पता क्या होगा? ग्राम एटॉमिक मास का एवरेज, ग्राम एटॉमिक मास का एवरेज। एक एलिमेंट के दो आइसोटोप पाए जाते हैं, दोनों 50-50% पाए जाते हैं। एक का मास ग्राम एटॉमिक मास 16 है, दूसरे का 20 है, दूसरे का 20 है। तो आप पता उसका एवरेज एटॉमिक मास कैसे निकलेगा? उसकी एवरेज निकाल दो, 16 प्लस 20 डिवाइडेड बाय 2, 16 प्लस 20 डिवाइडेड बाय 2 कितना आ जाएगा सर? 16 प्लस 20 होता है 36, 36 को 2 से डिवाइड कर दो, 18 आ जाएगा सर। कितना? 18 आ जाएगा, ठीक। Whosoever has higher percentage, average atomic mass is nearer to it, nearer to it. दोनों में से जिसकी परसेंटेज ज्यादा होगी, एवरेज एटॉमिक मास की वैल्यू उसके पास होगी, एवरेज एटॉमिक मास की वैल्यू उसके पास होगी, ठीक है। एक बच्चा कह रहा है सर एग्जांपल दीजिए, दीजिए ये रे एग्जांपल लीजिए, अगले पेज पे कर दूं, ये देखिए, element exist in two isotopes having 50% each and gram atomic mass of first isotope 8 gram, दूसरे वाले का 10 ग्राम। तो एवरेज एटॉमिक मास किसके बराबर होगा? उनके ग्राम एटॉमिक मास का एवरेज, उनके ग्राम एटॉमिक मास का एवरेज 8 प्लस 10 डिवाइडेड बाय 2, ऐसे निकाली जाती है ना एवरेज। यस सर, दो हैं तो दो से डिवाइड कर दिया सर, 9 आ जाएगा। ये रहा, बिल्कुल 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 बिल्कुल।
आगे देखिए, आप में से कोई है सर, फिर मेरे दिमाग की बत्ती चली और मुझे पता चला कि हाइड्रोजन का एटॉमिक वेट 1.008 या 1.00797 कैसे होता है। हाँ, वो एवरेज एटॉमिक मास है हाइड्रोजन का, एक हाइड्रोजन का मास नहीं है, तीनों हाइड्रोजन के जो परसेंट, हाइड्रोजन के जो आइसोटोप पाए जाते हैं उनका एवरेज है, एवरेज, ठीक है। क्वेश्चन देखिए और करिए। बोरोन के दो आइसोटोप पाए जाते हैं, एक 10 बोरोन 90%, एक 11 बोरोन 81%। तो एटॉमिक मास जो बोरोन का पीरियोडिक टेबल में आएगा वो कितना होगा? पीरियोडिक टेबल में वही आता है एवरेज एटॉमिक मास। करने का तरीका तो क्या है, इसकी परसेंटेज को इससे मल्टीप्लाई करो, इसकी परसेंटेज को इससे मल्टीप्लाई करो, दोनों को ऐड करके 100 से डिवाइड कर दो, दोनों को ऐड करके 100 से डिवाइड कर दो। बट इतना टाइम हमारे पास करने के लिए है ही नहीं। मैंने क्या बोला था, जिसकी परसेंटेज ज्यादा होगी एवरेज एटॉमिक मास उसके पास होगा, 11 के पास की वैल्यू होगी, 11 के पास। ये तो 11 से बहुत दूर है, ये तो 11 से ज्यादा हो ही नहीं सकता, ये भी 11 से दूर है, आंसर यही होगा, 11 के पास है ना, 10.8, 10.8, आंसर यहीं से आ जाएगा, ठीक है, आंसर यहीं से आ जाएगा। बट कोई कहे नहीं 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 सर, थिंक विदाउट इंक नहीं सीखोगे, पेपर में पेन रगड़ते ही रह जाओगे। Percentage into atomic mass, percentage into atomic mass divided by 100, divided by 100। 81 को 11 से मल्टीप्लाई करना, 810 में 81 ऐड करना, 891, 891 में 891 में 190 ऐड करना, कितना होता है? अ, 1091, यही होता ना, नहीं 1081 होता, सॉरी, 1081, उसको 100 से डिवाइड कर दो, देखो भाई 10.81 आ गया कि नहीं, 10.8। आगे बढ़े, एनटीए प्रैक्टिस शीट में क्वेश्चन दे रखा था और करिए ये क्वेश्चन। वैसे सिमिलर क्वेश्चन आईआईटी जेईई एडवांस में भी क्वेश्चन आया हुआ है, आईआईटी जेईई एडवांस में भी क्वेश्चन आया हुआ है, बट फिर भी बट एनटीए ने बोला है neet में अगर आपको करके जाना है तो ये क्वेश्चन आपको करके जाना चाहिए, ऐसा एनटीए कहती है, मैं नहीं कहता हूं। आ, तीन आइसोटोप हैं एफई के, एक 54, एक 56, एक 57। उनकी परसेंटेज दे रखी है, पहले वाले की 5%, 90% और 5%। एटॉमिक मास पूछा हुआ है, फिर वही average atomic mass, gram atomic mass into percentage plus gram atomic mass into percentage, फिर gram atomic mass into percentage divided by 100। करो भाई करो, आंसर बताओ।
सारे बच्चे कह रहे हैं 55.95 आएगा। एक बार चेक कर लें, हम्म, यही आएगा जी, double five nine five by hundred fifty five point nine five. ठीक है जी, ये वाला टॉपिक कर ले, फिर उसके बाद बच्चों को ब्रेक देंगे। हमेशा mole concept में बड़ी छोटी सी चीज है, सब बच्चों को पता होगी, फिर भी मैं भी एक बार बता सक देता हूं कि हमेशा दो चीजें जो ऐड होंगी या सब्ट्रैक्ट होंगी, ठीक है, वो सेम ही रहेंगी, सेम ही। पता चले, देखो भाई, मास में से मास सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, मास में मास ऐड कर सकते हो, ऐसा नहीं कर सकते कि मास में से वॉल्यूम निकाल लो, वॉल्यूम में से मॉलिक्यूल निकाल लो, ऐसी हरकतें नहीं करनी है, नहीं करनी है, नहीं करनी है, ठीक है। तो सर कभी भी मास में से वॉल्यूम माइनस करनी है, ऐसे लिखा हुआ है, अ, 5 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड में से 22.4 लीटर, जो भी है, अ, point two two, point zero two two four litre of C O two gas जो है हमने माइनस कर दी, तो बताओ कितना मास बचा। हमेशा पहले दोनों चीजों को सेम चीज में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है, हमेशा दोनों को सेम चीजों को में कन्वर्ट करेंगे। सर कैसे करेंगे, मैं बता रहा हूं, बता रहा हूं, बता रहा हूं। मोल निकाल लो, और फिर ये आपको पता ही है सर, ये ऑलरेडी लिखवा दिया आपने, मैं भी जानता हूं। गैस एट एनटीपी या एसटीपी हैज वॉल्यूम 22.4 लीटर। मोल निकाल लो और फिर सॉल्व करो, फिर सॉल्व करो। 1 मोल का मास इतना होता है, 1 मोल के मॉलिक्यूल इतने होते हैं, 1 मोल ऑफ गैस की वॉल्यूम जो होती है वो 22.4 लीटर होती है। फिर करो सर, क्वेश्चन करके दिखाओगे? बिल्कुल करके दिखाएंगे, क्यों नहीं करके दिखाएंगे। देखो 5 मोल में से 64 ग्राम ऑक्सीजन रिमूव कर दी, बताओ कितने मोल बचे। फिर भाई मोल में से मास माइनस नहीं कर सकते, आपको पहले इसको भी, ये मोल है तो इसको भी मोल में कन्वर्ट कर लो, इसको भी मोल में कन्वर्ट कर लो। बताओ कैसे करेंगे sir? Mass by gram molecular mass. क्या हम सबको ग्राम मॉलिक्यूलर मास O2 का अब तक निकालना आ गया है? कोई ऐसा महारथी तो नहीं है जो कहे कि मुझे ये क्या कर रहे हो, मुझे ये समझ नहीं आ रहा है।
64 divided by molar mass. 5 mole थे, उसमें से 2 मोल निकालने हैं, बताओ भाई कितने मोल्स बचे होंगे, बताओ भाई कितने मोल्स बचे होंगे। 5 रुपए थे, 2 रुपए अपने खर्च कर दिए, कितने बचे होंगे? 3। ठीक, तो पहले सेम चीज में कन्वर्ट कर लो, मोल में से मोल ही माइनस हो सकते हैं, मोल में से मास थोड़ा माइनस कर दूँगा। 24 ग्राम ऑफ कार्बन में से इतने एटम्स निकाल लिए, बताओ कितने एटम बचे होंगे। पहले इसको भी एटम में कन्वर्ट करो, कैसे? मोल्स करके, mass by gram atomic mass. एक मोल के अंदर मॉलिक्यूल होते हैं Na, तो बताओ 2 मोल में कितने होंगे? सर 2 इंटू एन ए। एक कार्बन के मॉलिक्यूल में एटम कितने हैं? एक, तो टू एन ए मॉलिक्यूल्स में एटम कितने होंगे? टू एन ए एटम्स। एक रुपए की एक टॉफी आती है, इतने रुपए की कितनी आएँगी? सर इतनी आएँगी, 5 रुपए की 5 आएँगी, 10 रुपए की 10 आएँगी, टू एन ए की टू एन ए आएँगी। दो एन ए एटम्स में से एक एन ए एटम्स माइनस कर दिए, ये एन ए तो है, एन ए तो है, बताओ फिर एटम्स लेफ्ट कितने हुए, एटम्स बचे हुए कितने हुए, थे कितने एटम्स? दो एन ए, उसमें से चले कितने गए? एन ए, बचे कितने होंगे? एन ए। बढ़िया बढ़िया बढ़िया, शाबाश, खींच के रखो काम को। एक और 20 ग्राम कैल्शियम में से इतने एटम्स माइनस कर दिए, कितने एटम्स बचे होंगे? फिर भाई इसके एटम निकालो, कैसे निकालोगे सर? पहले moles mass by molar mass, फिर मॉलिक्यूल। एक मोल के अंदर इतने मॉलिक्यूल्स होते हैं, तो हाफ के अंदर कितने होंगे सर? हाफ होंगे, एन ए बाई टू। एक कैल्शियम के मॉलिक्यूल के अंदर एक ही एटम होगा, तो इतने मॉलिक्यूल्स में कितने एटम्स होंगे? इतने ही होंगे। एक रुपए की एक टॉफी आती है तो एन ए बाई टू की एन ए आएँगी। एन ए बाई टू एटम्स में से एन ए बाई टू कितने होते हैं भाई? Six into ten raised power twenty three by two. उसमें से माइनस कितने करने हैं? ऐसे लिख दूं, one point two into ten raise to power ten. अब सॉल्व आप कर लेना खुद, सॉल्व योर सेल्फ, है ना, इतना तो कर ही सकते हो। माइनस करना, माइनस करना, माइनस ये करो, चलो जल्दी जल्दी करो।
जल्दी जल्दी करिए। एक बच्चा कह रहा है सर मुझे एक नंबर जाना है, उसके लिए ब्रेक दे दो। अरे यार ये तो बड़ा इमरजेंसी है यार, है ना, नहीं तो तू तो चैट में ही कर देगा बिल्कुल। भाई ये लास्ट क्वेश्चन है यार, लास्ट क्वेश्चन, इसके बाद ब्रेक ले लो तुम, इसके बाद ब्रेक ले लो। चार मोल CO2 थे, उसमें से 88 ग्राम रिमूव कर दिया, कितना बचा होगा? एक मोल का मास होता है 44, चार मोल का कितना होगा? 44 इंटू फोर, वन मोल का मास, मोलर मास। चार मोल का मास कितना होगा? फोर इंटू मोलर मास। बताओ फिर मास बचा कितना होगा? था कितना? 176, निकल कितना गया? 88, बचा कितना होगा? 88। खत्म, टाटा बाय बाय। टाइम हुआ है सवा आठ। आपसे मिलेंगे हम, ठीक है, आपसे मिलेंगे 8:35 पीएम पे। 20 मिनट का ब्रेक दे रहा हूं, डिनर करके आ जाओ। आज Umeed 2024 की केमिस्ट्री की पहली क्लास है, लास्ट होप है। अगर अगले साल भी ड्रॉप करना हो, अगले साल भी मजे लेने हो और 2-3 साल जो है बकैती करनी हो, वापस मत आना, कोई टेंशन की बात नहीं है। बट अगर ये आपका लास्ट ड्रॉप है, I will see you till the last drop of my blood. I will see you at 8:35 AM. ठीक है जी, मिलते हैं आपसे 8:35।
लो भाई आ गए हैं हम लोग सही टाइम पे वापस, और मुझे पूरी उम्मीद है कि तुम लोगों ने भी डिनर कर लिया होगा। ठीक है, आओ फिर शुरुआत करते हैं। अगला टॉपिक जो हमारा है mole concept का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सबसे ज्यादा क्वेश्चन जो है वो इसी टॉपिक से पूछे जाते हैं, जिसका नाम है स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट रिलेशंस, या इसमें मास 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 वॉल्यूम या वॉल्यूम वॉल्यूम रिलेशनशिप भी आती है। लिमिटिंग रिएजेंट भी इसी में से आता है, जिसमें से भर भर के क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जाते हैं। ठीक है, आ गए सर, आ गए सर, आ गए sir, let's proceed sir, yes sir, hello sir.
सर जी सो जाओ, अब बहुत देर हो गया भाई, अब भी तो रात जवान है और मेरे को लग रहा है तू भी जवान ही है भाई, ठीक है। तो जवान, होशियार और तैयार हो जाओ और आओ खींचते हैं, मचाते हैं भाई लोग। आइए, स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट, केमिस्ट्री के टेस्ट में फिर से केमिकल रिएक्शन को बैलेंस करना भूल गया। अबे घोंचू, हमसे पढ़ा नहीं क्या तू? आइए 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 सुनते हैं भाई। सबसे पहले स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट समझते हैं, धीरे धीरे शुरू करते हैं चीजों को, पर ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा। मान लो कोई रिएक्शन है, A plus B gives you C plus D। मान लेते हैं ये गैस में है, ये भी गैस में है, ये गैस में है और ये वाला या तो लिक्विड में है और या सॉलिड में। ये जो ए से पहले लिखा जाएगा, मान लेते हैं एक्स, ये वाई, ये जेड और ये डब्ल्यू, यही है भाई स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट। क्या है ये? स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट। सर इनका मतलब क्या होता है? ठीक है, इनको स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट बोलते हैं, शॉर्ट फॉर्म में हम इनको एस सी बोल देंगे, बट ये स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट होते क्या हैं वो बताइए, वो बताइए, ठीक है, ध्यान से सुनिए। स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट मोल्स हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं भाई? मोल्स हो सकते हैं। यानी कि मैं ऐसे बोल सकता हूं, X moles of A react with Y moles of B, react इस कारण बोल रहा हूं क्योंकि ये रिएक्टेंट है, to give you Z moles of C and W moles of D। क्या ये बात समझ आई कि स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट क्या हो सकते हैं? मोल्स हो सकते हैं। आप ऐसे बोल सकते हैं X moles of A react with Y moles of B to give, क्या है ये, Z moles of C and W moles of D। ठीक सर, स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट क्या सिर्फ मोल्स ही हो सकते हैं? नहीं नहीं, ये भाई मॉलिक्यूल्स भी हो सकते हैं। अच्छा, यानी कि X molecules of A react करेंगे Y molecules of B to give you Z molecules of C and W molecules of D। But ऐसा नहीं करना कि या तो ये सारे मोल्स होंगे, सारे मोल्स या सारे मॉलिक्यूल्स, ऐसी वाहियात हरकत नहीं करनी है कि X moles हो गए A के और Y molecule हो गए B के। That would be absolutely wrong. X molecules of A react with Y molecules of B to give Z molecules of C and W molecules of D. ठीक, या तो ये मोल्स हो सकते हैं या ये मॉलिक्यूल हो सकते हैं। तीसरा बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट, बहुत ही सही पॉइंट, दैट इज कि स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट वॉल्यूम भी हो सकती हैं। आगे पढ़ो, आगे पढ़ो, इंपॉर्टेंट लाइन है, for gases only at same temperature and pressure. Stoichiometric coefficient को हम गैस, अ, वॉल्यूम बोल सकते हैं, बट सिर्फ और सिर्फ गैस के लिए। किसके लिए? गैस के लिए। किसी और के लिए गैस करने की जरूरत नहीं है भाई, ये सिर्फ और सिर्फ गैस के लिए होंगे। अगर लिक्विड दे रखा है तो उसके स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को हम वॉल्यूम नहीं बोल सकते। सॉलिड दे रखा है तो उसके स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को हम वॉल्यूम नहीं बोल सकते, नहीं बोल सकते, नहीं बोल सकते। ठीक है, आइए बात करते हैं। तो इसको मैं वॉल्यूम बोल सकता हूं क्योंकि ये गैस है, वॉल्यूम बोल सकता हूं, ये गैस है, वॉल्यूम बोल सकता हूं, ये गैस है। इसको मैं वॉल्यूम नहीं बोल सकता, इस stoichiometric coefficient, I am so sorry, इसको मैं वॉल्यूम नहीं बोल सकता। तो क्या मैं ये बोल सकता हूं X litre of A react with Y litre of B to give Z litre of C, but W litre of D नहीं बोल सकता, नहीं बोल सकता, नहीं बोल सकता। ठीक है, यस यस यस, ये करना है बेटा। जब टीचर पढ़ा रहा हो चैट बॉक्स में लिखना है उड़ीसा बॉयज, अभी थोड़ी देर में उड़ीसा गर्ल्स, फिर महाराष्ट्रियन गर्ल्स, महाराष्ट्र बॉयज, ये करते रहो बेटा, ऐसे ही टॉप रैंक आता है, यही एक तरीका है। बट ये बात आप किसी और को नहीं बताएंगे, अपना जो टैलेंट है वो आप क्लास में दिखाएं जरूर, बट किसी को बताएं ना कि ऑल इंडिया रैंक 1 जब टीचर पढ़ा रहा हो अपनी स्टेट के नाम के साथ अपना जेंडर, अगर बॉयज और गर्ल्स में से कोई है तो डेफिनेटली बता सकते हैं, आजकल जेंडर भी 100 टाइप्स के हो गए तो <clears throat> बता सकते हैं। ठीक है, बढ़िया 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 बढ़िया। आइए आइए <clears throat> बेटा, ध्यान से एक बार सुन लेना और समझ लेना, एक ही लाइन है, उसके बाद सिर्फ क्वेश्चंस, क्वेश्चंस एंड क्वेश्चंस हैं।
सिर्फ यस और नो में रिप्लाई देंगे। कितने भी रिएक्टेंट दे रखे हैं, कितने भी प्रोडक्ट दे रखे हैं, मैं मान रहा हूं दो रिएक्टेंट हैं, दो ही प्रोडक्ट हैं, ये एक्स है, ये वाई है, ये जेड है, ये डब्ल्यू है। ये भी मैंने गैस में ले लिया, आपकी बात गैस में ले लिया, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। रिएक्शन चेंज कर दिया मैंने। ध्यान से सुन लेना, समझ लेना, ध्यान से सुन लेना, समझ लेना। क्वेश्चन कैसे आएगा वो देख लो जरा। इन सब में से ए, बी, सी और डी में से कोई एक चीज गिवन होगी, एक चीज गिवन होगी, दूसरी पूछी होगी, एक चीज गिवन होगी, दूसरी पूछी होगी। हो सकता है इसका मास दे रखा हो, इसके मोल्स पूछे हो, इसका मॉलिक्यूल दे रखा हो, इसकी वॉल्यूम पूछी हो, इसके मास दे रखा हो, इसके मॉलिक्यूल पूछे हो, कुछ भी, कोई एक चीज दे रखी होगी, दूसरी चीज पूछी होगी, एक चीज दे रखी होगी, दूसरी चीज पूछी होगी, ठीक है। If one substance given and all other reactant excess में, एक्सेस, एक्सेस समझते हो, एक्सेस समझते हो बाबू, ए दे रखा है, बी एक्सेस में है, एक्सेस मतलब बहुत ज्यादा क्वांटिटी में दे रखा है, ठीक है। उल्टा भी हो सकता है, उल्टा भी हो सकता है। क्वेश्चन में आपको बी के दे रखे हैं, मास, वॉल्यूम, मॉलिक्यूल्स, कुछ भी मोल्स दे रखे हैं और ये एक्सेस में है, ठीक है। सर क्या करना है, क्वेश्चन कैसे करना है, जो भी सब्सटेंस गिवन है बाबू, ए गिवन है तो ए, बी गिवन है तो बी, सी गिवन है तो डी गिवन है तो वो तो मुझे क्या पता, वो तो क्वेश्चन पे डिपेंड करेगा। उसके मोल्स फाइंड आउट कर लो। कर लिए सर, कर लिए, कर लिए, कर लिए। सर सेकंड स्टेप बताओ, सेकंड स्टेप, जो भी सब्सटेंस आपको फाइंड आउट करना है, क्या बोला मैंने, जो भी सब्सटेंस आपको फाइंड आउट करना है, बेटा क्वेश्चन में यही तो होता है, एक चीज दे रखी है, एक चीज पूछी हुई है, जो पूछी हुई है, जो निकालना है उसे बोलते हैं फाइंड आउट करना है। पता कैसे करना है, कैसे करना है, जो स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट फाइंड आउट करने वाले के divided by stoichiometric coefficient given के into moles of substance given. आराम से, आराम से, आराम से, कोई जल्दी नहीं है, कोई जल्दी नहीं है। हाय हाय ये कैसे आ गया, कैसे आ गया, वो भी करा दूंगा, वो भी करा, बस दो मिनट का टाइम दो, चैट बॉक्स की जगह इधर ध्यान दो। बाबू मान लो, मान लो आपको इसके मोल्स पूछे हुए हैं, ठीक, तो moles of substance find out, इसके मोल्स फाइंड आउट करने हैं। कैसे करेंगे, पहले ऊपर लिखेंगे जो स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट फाइंड आउट करने वाले का जेड, डिवाइडेड, और ये गिवन है, ये गिवन है, ये गिवन है। ऊपर क्या लिखेंगे? स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट फाइंड आउट करने वाले का, that is Z, divided by stoichiometric coefficient given वाले का, दैट इज एक्स। ऊपर आ जाएगा जेड, नीचे आ जाएगा एक्स, ऊपर आ जाएगा जेड, नीचे आ जाएगा X, into moles of substance given. इसके मोल्स दे रखे होंगे दो, तीन, चार, पता नहीं कितने, वो तो क्वेश्चन में देख लेना, मैं क्या बताऊं, ठीक है। तो ऊपर जेड, नीचे एक्स, इंटू जो भी मोल्स दे रखे होंगे, दो होगा तो दो, तीन होगा तो तीन, इसके मोल्स आ जाएंगे, इसके मोल्स आ जाएंगे। बोलो भाई ये बात क्लियर है? बोलो भाई ये बात क्लियर है? मैं क्वेश्चन करके दिखाऊं, क्वेश्चन करके दिखाऊं, आओ। ऐसे दे रखा है थ्री मोल, ये two gives you four plus two. If six moles of A react with excess of B, find moles of C formed. देखो पहले मैं लॉन्ग मेथड से करके दिखाऊंगा, लॉन्ग मेथड से, फिर मैं करके दिखाऊंगा हमारे ये वाले मेथड से, आपको पता चल जाएगा कि दोनों से आंसर सेम आएगा, दोनों से आंसर। देखो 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 कैसे कैसे कैसे, ये गिवन है, गिवन पड़ा ही है, देखो given six moles of A, ये एक्सेस में है और ये आपको फाइंड आउट करना है, फाइंड आउट करना है। क्या स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट मोल्स हो सकते हैं? मोल्स, हाँ, तो क्या मैं ऐसे बोल सकता हूं three moles of A gives moles of C कितने बेटा? सर फोर, फोर। अगर ये बाबू मोल्स है तो ये भी मोल्स है, ये मॉलिक्यूल होते हैं तो ये भी मॉलिक्यूल होते हैं, अगर ये दोनों गैस हैं तो फिर ये वॉल्यूम भी हो सकते हैं। तो बताओ एक मोल से कितना बनेगा? अगर तीन मोल रिएक्ट करते हैं ए के तो सी के कितने मोल्स बनते हैं? चार। तीन रुपए की कितनी टॉफी आती है? चार। तो एक रुपए की कितनी आएंगी? सर फोर बाई थ्री। हमें कितने मोल से फाइंड आउट करना है? सिक्स। तो सिक्स मोल से कितने होंगे? That is four by three into six. क्या ये भी आंसर एट आ जाएगा? क्योंकि थ्री टू सा सिक्स होता है। अब देख भाई, अब देख, ये मैंने लॉन्ग मेथड से किया और अब ये देख मैं इससे करूंगा, मैं इससे करूंगा। Moles of substance find out करने हैं। मोल्स किसके फाइंड आउट करने हैं? किसके फाइंड आउट करने हैं? किसके? सी के फाइंड आउट करने हैं। एफ ओ लिख दूं, इज इक्वल टू स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट जो फाइंड आउट करना है और जो स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट जो गिवन वाले का है। स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट किसका जो फाइंड आउट करना है, that is 4 divided by stoichiometric coefficient जो गिवन है हमें, जो गिवन है इसका stoichiometric coefficient 3 into moles of substance given, जो कौन सा सब्सटेंस गिवन है, कौन सा सब्सटेंस गिवन है, दैट इज ए के कितने गिवन है, 6। क्या आंसर यहां से भी 8 ही आया? बोलो यस और नो। क्या ये क्लियर हो गया? क्या ये क्लियर हो गया? क्या ये क्लियर हो गया कि आंसर इससे और इससे दोनों से सेम आया है? आंसर इससे और इससे दोनों से सेम आया। बढ़िया बढ़िया बढ़िया, शाबाश शाबाश शाबाश। ऑलमोस्ट सारे बच्चे वापस आ गए हैं जितने ब्रेक से पहले थे। भगवान करे जैसे तुम कड़ी मेहनत कर रहे हो हर एक क्लास में, तुम्हारी ये मेहनत सफल हो जाए यार, है ना। I really loved it. इतनी दूर हमसे ऑनलाइन बैठे हुए भी बच्चा जब बात को मानता है ना तो बहुत अच्छा फील होता है। आइए क्वेश्चन करते हैं। 1 mole of SO2 react with excess of H2S, H2S, तो मोल्स ऑफ S बताओ कितने बनेंगे? मोल्स ऑफ S बताओ, इसके मोल्स फाइंड आउट करने हैं। मोल्स ऑफ S, सर आपने फॉर्मूला क्या बनाया? स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट फाइंड आउट करने वाले का, स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट गिवन वाले का, मोल्स ऑफ सब्सटेंस गिवन वाले के। किसके मोल्स फाइंड आउट करने हैं? S। उसके स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट कितने? 3 divided by stoichiometric coefficient given वाले का, SO2 का stoichiometric coefficient that is 1 into जितने इसके मोल्स गिवन है, जो गिवन है उसके moles that is 1। Sir answer आ जाएगा 3, आंसर आ जाएगा 3 3 3 3। शाबाश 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 शाबाश, आ जाइए। अगर 5 मोल SO2 के लिए होते तब कितने बनेंगे? फिर भाई moles of S, stoichiometric coefficient find out करने वाले का divided by stoichiometric coefficient given वाले का मल्टीप्लाइड बाय जितने मोल्स दे रखे हैं गिवन के, सर कितने दे रखे हैं? 5, सर 15 आ जाएगा, खत्म, टाटा बाय बाय। बढ़िया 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 बढ़िया, खींच रहे हो, खूब खींच रहे हो, शाबाश शाबाश। और करोगे और करोगे, लो करो करो करो, कितने मोल्स, और ये करो तुम पोल में, मजा आ जाए, सही आंसर देना। कितने मोल बेरियम फॉस्फेट के बनेंगे इस रिएक्शन में जब 4 मोल Na3PO4 के लिए, इसके मोल है 4, फिर भाई मोल्स ऑफ बेरियम फॉस्फेट जो आपको फाइंड आउट करने हैं, जो आपको फाइंड आउट करने हैं, क्या था? स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट फाइंड आउट करने वाले का 1 है डिवाइडेड बाय स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट जिसका गिवन है, गिवन है इसका स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट बताओ सर 2 into moles जो सब्सटेंस गिवन है, कितने मोल्स गिवन है उसके? 4। क्या आंसर 2 आ गया और आंसर ऑप्शन नंबर बी है, बी है, बी है, ऑप्शन नंबर बी है। 2 नहीं लिखना है, बी लिखना है, तभी तुम्हारा आंसर काउंट होगा। पहले भी बताया मैंने। 95% बच्चों का सही है जी, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया, हाँ वेल डन। चलो भाई, चलो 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 जल्दी से बताओ कितनी वॉल्यूम CO2 की बनेगी, ठीक है, अगर 5 लीटर ऑफ प्रोपेन अंडरगोज कंबशन, ठीक है, इसका 5 लीटर दे रखा है, मोल्स की जगह वॉल्यूम कर दूंगा, मोल्स की जगह वॉल्यूम कर दूंगा, वॉल्यूम ऑफ CO2 जो आपको फाइंड आउट करनी है, फाइंड आउट करनी है। ऊपर स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट जो फाइंड आउट करना है, जिसका जो फाइंड आउट करना है सर, इसके moles stoichiometric coefficient divided by stoichiometric coefficient जो गिवन है, ये रहा प्रोपेन, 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 इसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट 1 इंटू, भाई यहां पर मोल्स लिखा था तो यहां पर मोल्स आया था, यहां वॉल्यूम लिखा है तो यहां पर वॉल्यूम आएगा। क्या आंसर 15 आ गया? आंसर 15 आ गया। आप चाहो तो यहां पर यह भी कर सकते हो, moles can be replaced by volume if both are gases. जो फाइंड आउट करना है वो भी गैस है और जो गिवन है वो भी गैस है, at same temperature and pressure, at same temperature, यानी कि यहां पर मोल्स होगा तो ये भी मोल्स होगा, वही स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट मोल्स हो सकते हैं, ये वॉल्यूम होगा तो ये भी वॉल्यूम होगा। ऐसा नहीं कर सकते ये मोल हो गया वो वॉल्यूम हो गया, वो गलत हो जाएगा फिर। चलो जल्दी जल्दी क्वेश्चन करके दिखाओ। ऐसा है, ऐसा है, ठीक है। क्वेश्चन में थोड़ा टाइपिंग एरर था। मोलर मास BaCO3 का ये क्वेश्चन में गिवन होगा। बेरियम का होता है 137 है ना, 137 में 60 ऐड करना, 137 में 60 ऐड करना, 97, 197, हाँ अब सही है, 197 है ना। चलिए आइए सर, हमसे वॉल्यूम पूछी हुई है बट मास दे रखा है सर, तो पहले मोल्स फाइंड आउट करो यार, पहले मोल्स फाइंड आउट करो। मोल्स सर, मोल्स कैसे फाइंड आउट करते थे sir? Mass by molar mass. इसको 10 से करूंगा तो 98.5 और फिर 98.5 को 2 से करूंगा तो 197। सर 1 बाई ट्वेंटी आ जाएगा, 0.05 आ जाएगा। लीजिए लीजिए, हो गया क्वेश्चन, हो गया हो गया हो गया हो गया। सर पहले मोल्स कर लो, moles, moles of CO2 formed, moles of CO2। Stoichiometric coefficient जो आपको फाइंड आउट करना है, 1 डिवाइडेड बाय स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट जो आपको गिवन है, that is 1 into moles of substance given, इसके मोल्स हैं, इसके मोल्स 0.05। सर ये तो मोल्स आए हैं, हमें वॉल्यूम निकालनी है। अबे कितनी बार बताऊं भाई, एक मोल की वॉल्यूम एनटीपी या एसटीपी पे 22.4 लीटर होती है, तो 0.05 की कितनी होगी सर? 0.05 से मल्टीप्लाई कर दो सर, 0.05 होता है 1 बाई ट्वेंटी, टेन से करता तो 2.24 होता है, 2.24 को भी 2 से डिवाइड कर दो, 1.12, 1.12, 1.12, 1.12, ये रहा option number B, option number B, B B B B B B. Reaction मैं बताऊंगा, सॉल्व आप करोगे। सर हमने ये रिएक्शन पढ़ी है सर, कैल्शियम कार्बाइड में वाटर में डालते थे, तो सर हम ऑर्गेनिक पढ़ रहे हैं, इथाइन बनता था सर, इथाइन। वाह बेटा वाह, तुम्हें तो बहुत कुछ याद है, बट चलिए ना भी याद हो तो मैं तो हूं। मोलर मास कैल्शियम कार्बाइड का, कैल्शियम कार्बाइड का 40 और 24 कितना होता है बेटा? 64। करो, कितनी वॉल्यूम गैस की निकलेगी? ये गैस है, ये गैस है, बैलेंस्ड है, हाँ बैलेंस्ड है, करो करो। सर पहली बात तो फाइंड आउट करनी है इसकी वॉल्यूम, हाँ ठीक है, बट उसके लिए मोल्स चाहिए, तो मोल्स निकाल लेते ना, कैल्शियम कार्बाइड के मोल्स निकाल लो sir, mass by molar mass. Sir अब करेंगे sir volume of नहीं वॉल्यूम नहीं, मोल्स, सॉरी पहले मोल्स आएगा, C two H two. Stoichiometric coefficient जो फाइंड आउट करना है, स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट जो गिवन है इनटू मोल्स जो आपको गिवन है। सर ये हंड्रेड बाई सिक्सटी फोर आ जाएगा। सर ये तो मोल्स आए हैं, हमें वॉल्यूम निकालनी है। कितनी बार बताऊं, एक मोल की वॉल्यूम 22.4 लीटर होगी, तो इतने मोल्स की कितनी वॉल्यूम होगी, इतने मोल्स की कितनी वॉल्यूम होगी। सर 22.4 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 22.4 से मल्टीप्लाई कर देंगे। सॉल्व कर लेना, अब सॉल्व कर लेना। One point something, one point something, देखो ये थोड़ा सा वन से बड़ा है ना, थोड़ा सा वन से बड़ा है, तो 22.4 से थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, थोड़ा सा बड़ा, थोड़ा सा बड़ा, यही आंसर है। ले खत्म, दिमाग लगाना ही नहीं यार, है ना। सॉल्व करके देख लियो, यही आएगा, क्योंकि ये वैल्यू वन से थोड़ी बड़ी है, तो जो आंसर आएगा उसके वन से थोड़ा बड़ा होगा। वन से मल्टीप्लाई करूंगा 22.4, 22.4 को थोड़ा वन से बड़ा मल्टीप्लाई, तो एक ही ऑप्शन है 35। ये हो नहीं सकता क्योंकि फिर वो थ्री से ज़्यादा मल्टीप्लाई करना पड़ा, ये तो वन से भी छोटा है, ये भी वन है, ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, तो यही आंसर होगा, खत्म। पहले आपको कंबशन में बैलेंसिंग सिखाऊंगा, फिर वॉल्यूम कॉन्ट्रैक्शन सिखाऊंगा। पहले बैलेंसिंग फिर कॉन्ट्रैक्शन। आ जाओ। हाइड्रोकार्बन, सिंपल हाइड्रोकार्बन किन्हें बोलते हैं सर? एल्केन, एल्कीन, एल्काइन, ऐसे, ऐसे बेंजीन वगैरह ऐसे, ठीक है। इनका जब भी कंबशन कराया जाता है, क्या कराया जाता है? कंबशन कराया जाता है, हमेशा CO2 gas में और H2O liquid में बनता है। हालांकि वो वेपर में फिर दोबारा कन्वर्ट होता है H2O gas में, बट जब हम बैलेंसिंग करते हैं, जब हम बैलेंसिंग करते हैं तब उसको H2O liquid में ही लिखा जाता है। अनलेस और अनटिल क्वेश्चन में ही लिख दिया जाए कि H2O के वेपर बने हैं, तब तो मैं भी H2O gas लिख दूंगा, बट आपको नहीं गिवन है तो आप H2O liquid लिखेंगे। रिपीट कर दूं शुरू से, हाइड्रोकार्बन का जब भी कंबशन कराया जाता है तब एक तो CO2 gas में बनता है और साथ में H2O liquid बनता है। सर इसको बैलेंस कैसे करेंगे? अगर यहां स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट आपने वन रखा है तो ऑक्सीजन का स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट होगा x plus y by four. X पता है ना, नंबर ऑफ एटम्स कार्बन के, y पता है ना, नंबर ऑफ एटम्स हाइड्रोजन के।
अगर ये स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट वन है तो ये x plus y by four होगा, अगर ये वन है तो ये x होगा, और ये वन है तो ये y by two होगा। अब आप किसी भी हाइड्रोकार्बन का कंबशन कर लो, किसी भी हाइड्रोकार्बन का कंबशन कर लो, आपको इक्वेशन बैलेंसिंग करनी आ गई है, अपने आप कर सकते हैं आप, आपको दिमाग लगाने की कोई भी जरूरत नहीं है, नहीं है, नहीं है। ये देखो जरा, बताओ भाई, कार्बन के कितने एटम्स हैं यहां पे? सर दो। हाइड्रोजन के कितने एटम्स हैं यहां पे? सर छह। तो बताओ भाई ऑक्सीजन कितना आएगा यहां पर? That is x plus y by four. X बताओ two, y by four, six by four. Solve करना आता है इसे, एलसीएम लेंगे दो, सर ये चार प्लस तीन सेवन बाई टू हो जाएगा, एब्सोल्युटली राइट। इसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना होगा? एक्स। एक्स कितना है? दो। और हाइड्रोजन का स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना होगा? Y divided by two, six divided by two. क्या ये बैलेंसिंग हो गई? क्या ये बैलेंसिंग हो गई? बोलिए यस और नो, यस और नो। राहुल जी कह रहे हैं सर मेरा फोर जी है, नेट खत्म हो गया है, मैं उन्नीस रुपए का रिचार्ज करके पढ़ रहा हूं। Well done Rahul, that shows your commitment, that shows you are very very serious student, है ना। रिजल्ट सेलिब्रेशन पे आएगा तो मुझसे अपने उन्नीस रुपए वापस लेके जाइए, है सर। अगर हाइड्रोकार्बन ऐसा ना हुआ, कार्बन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन वाला हुआ, जैसे कोई अल्कोहल होता है, एल्डिहाइड होता है, कीटोन होता है, उसका कंबशन कराएंगे तब क्या होगा? तब भी सी ओ टू गैस बनेगी, एच टू ओ लिक्विड बनेगा। यहां पर अभी भी y by two ही आना है, ये x ही आना है, ये वन ही आना है, बस यहां पे चेंज आएगा, यहां पे x plus y by four minus z by two, minus z by two, minus z by two, ठीक है। मेरे को लग रहा है मैंने राहुल को कमिटमेंट करके गलती कर दी, क्योंकि उन्नीस उन्नीस रुपए लेने वाले भी अभी राइट नाउ लगभग शायद सात हजार के आसपास बच्चे हैं, ठीक है। तो उन्नीस को सात हजार से मल्टीप्लाई कर दिया जाए, ओह भैया मेरा घर बिक जाएगा भाई, इसमें इसमें मेरा घर जाएगा।
भैया मेरे मुंह से निकल गई है ना, मेरी जुबान टूट गई थी भैया, भैया मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ कर दो भैया, मेरी तौबा, मैं आगे से कभी ऐसा नहीं बोलूंगा पूरी जनता को। पूरी जनता जो है वो रिचार्ज करा के बैठी हुई है उन्नीस रुपए वाला, और कई जाने तो मौके पे चौका मार रहे हैं, कह रहे सर हमने दो सौ उनतालीस वाला करा रखा है, अबे ओए सात हजार को दो सौ उनतालीस से मल्टीप्लाई करेंगे और इसमें मेरे पूरे खानदान का घर जाएगा भाई, बुआ चाचा मामा सबको बेचने पड़ेंगे घर। <laughs> मैं चैट नहीं पढ़ूंगा अब, नहीं तो, नहीं तो ऐसा नहीं होता, वो, वो नहीं होते वो लोग जुआरी लोग नहीं होते जो घर जाते हैं और उनको पता चलता है उनका घर ही बिक गया पीछे से, है ना, घर जाके पता चलता है। आज मैं जब घर जाऊंगा तो मेरे घर वालों को भी पता चलेगा कि ये घर थोड़े ही दिन का बचा हुआ है, neet का रिजल्ट आते ही घर गया, खत्म, टाटा बाय बाय। जी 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 जी, आइए आइए, अब इस चैट पे ध्यान नहीं दिया जाएगा अगर मुझे इस घर में रहना है तो। आइए <clears throat> देखिए, अगर कोई और हाइड्रोकार्बन हो, जैसे एल्डिहाइड हो, कीटोन हो, कार्बोक्सिलिक एसिड हो, कोई भी हो, ठीक है, उसका कंबशन कराएंगे तो बस यहां पर स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट में चेंज आएगा, बाकी तो ये सेम ही है, बिल्कुल पीछे वाला सेम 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 सेम। आओ ध्यान से सुनिए समझिए। <clears throat> X कितना है, नंबर ऑफ एटम्स कार्बन के, Y कितना है, नंबर ऑफ एटम हाइड्रोजन के, Z कितना है, नंबर ऑफ एटम्स ऑक्सीजन के। बताओ भाई यहां पर कितना आना है, X plus Y by four minus Z by two, three by two में से हाफ जाता है तो वन बचता है, थ्री आएगा सर। यहां पर ये x बनना है यानी कि टू, ये y बाई टू बनना है यानी कि थ्री। लो भाई बैलेंस हो गया जी है। आगे से कभी भी आप ये नहीं कहेंगे कि हमें अब बैलेंसिंग करनी नहीं आती है किसी भी हाइड्रोकार्बन की। लो भाई करो क्वेश्चन, कितनी वॉल्यूम ऑक्सीजन की लगेगी अगर 20 एम एल इथीन का कंबशन कराना है। इथीन होता है C two H four, C two H four, ethene gas होती है, ये तो सर पता ही है। कितना ऑक्सीजन लगेगा? हालांकि इससे आगे प्रोडक्ट लिखने की कोई जरूरत नहीं है, आंसर मेरा यहीं से आ जाएगा क्योंकि ये गिवन है, ये फाइंड आउट करना है, ये गिवन है, ये फाइंड आउट करना है, उसकी जरूरत है नहीं, बट लिखना चाहो तो आप लिख सकते हो, लिखना चाहो आप लिख सकते हो, टाइम की वेस्टेज होगी बट वो।
एक्स कितना है दो, वाई कितना है चार। ये कितना लगना था sir? X plus Y by four, two plus Y by four, sir तीन आ जाएगा। क्या आज हमने पढ़ा, आज हमने पढ़ा वॉल्यूम ऑफ किसकी फाइंड आउट करनी है? O2 की। स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट जो फाइंड आउट करना है, स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट जो गिवन है, अगर यहां वॉल्यूम थी तो यहां वॉल्यूम लिखूंगा, मोल्स होता तो मोल्स लिखता, वॉल्यूम है तो वॉल्यूम लिखूंगा। बताओ भाई इसकी कितनी वॉल्यूम दे रखी है? ट्वेंटी दे रखी है सर, आंसर आ जाएगा साठ, sixty M L, sixty M L, sixty, sixty, sixty. ये तो कर लिया, कर लिया, टाइम पास है, मतलब कि पढ़ लिया हमने, पढ़ लिया हमने, ठीक है सर। कहां पढ़ लिया, कहां पढ़ लिया? ये जो स्टोशियोमेट्री पढ़ा था वही है ये, बस नाम चेंज है इसका, mass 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 volume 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 relationship. मैं मतलब बता देता हूं, एक का मास गिवन होगा दूसरे का फाइंड आउट करना है, एक का वॉल्यूम गिवन होगा दूसरे की फाइंड आउट करनी है, एक का मास गिवन होगा दूसरे की वॉल्यूम, यही है, सेम सेम सेम, करने का तरीका सेम ही रहेगा, कोई फर्क नहीं है, नहीं है, नहीं है। ओए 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 कहाँ गया पेज? हाँ ये रहा। मोल्स फाइंड आउट कर लोगे? यस सर। मोल्स के बाद अगर मास फाइंड आउट करना है, एक मोल का मास मोलर मास होता है, जितने मोल्स आए होंगे उसे मल्टीप्लाई कर देना। मॉलिक्यूल फाइंड आउट करने हैं, एक मोल के अंदर मॉलिक्यूल एन होते हैं, आज ही लिखा है, तीन मोल आए होंगे तो तीन से मल्टीप्लाई कर देना, बारह आए होंगे बारह से मल्टीप्लाई कर देना, फिफ्टीन आए होंगे फिफ्टीन से multiply. Volume of gas find out करनी है एनटीपी एसटीपी पे, तो वो तो यहीं से आ जाएगी सीधा, वो तो यहीं से आ जाएगी क्योंकि ये भी वॉल्यूम हो जाएगा, ये भी वॉल्यूम, तो टेंशन आई नहीं, सीधा क्वेश्चन करते हैं सीधा। ओए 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 रुक जा रुक जा रुक जा भाई, रुक जा रुक जा रुक जा। अब देखो अच्छा क्वेश्चन है ये, कितने मोल ऑक्सीजन के लगेंगे अगर कंबशन कराना है? एक मोल प्रोपेन का, प्रोपेन का फॉर्मूला पता है, यस सर, और दो मोल ब्यूटेन का। क्या हमें इक्वेशन बैलेंस करनी आती है या नहीं? सर अभी अभी तो सीखा हमने, वैसे तो इसको लिखने की कोई भी जरूरत नहीं है क्योंकि ये दे रखा है, ये पूछा हुआ है, इसकी जरूरत ही नहीं है। जरूरत होती तो मैं करता, वैसे टाइम की वेस्टेज होगी। एक्स कितना है भाई? थ्री, वाई कितना है? फोर। जब ये वन होता था इसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना होता था? X plus Y by four, sir पांच आएगा। ऐसे ही ब्यूटेन का भी कर लेते हैं। आप प्रोडक्ट चाहो लिख सकते हो, बैलेंस कर सकते हो, बट टाइम की वेस्टेज है, मैं नहीं कर रहा इसका। एक्स कितना है यहां पर? फोर है ना, वाई कितना है? Ten. X plus Y by four ये होता है फाइव बाई टू, फोर में फाइव बाई टू ऐड करूंगा, two point five, thirteen by two हो जाएगा, सिक्स पॉइंट फाइव है, थर्टीन बाई टू है। जल्दी जल्दी बताओ भाई, जल्दी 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 जल्दी। एक के मोल्स दे रखे हैं, दूसरे के पूछे हुए हैं, फिर भाई इसके मोल्स पूछे हुए हैं, moles of oxygen find out करने हैं। इसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट ऊपर, जो गिवन है उसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट नीचे, इनटू नंबर ऑफ मोल्स। कितने मोल्स हैं, कितने मोल्स हैं प्रोपेन के? वन वन वन, वो रहा वन। सर क्या फाइव आ गया? यहां से भी मोल्स ऑफ ऑक्सीजन, इसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट ऊपर, इसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट नीचे, मल्टीप्लाइड बाय जितने इसके मोल्स दे रखे हैं, कितने? दो। क्या total moles, total moles oxygen के कितने आ जाएंगे सर? यहां आए पांच, यहां आए थर्टीन, टोटल मोल्स कितने लगेंगे सर? एटीन। क्लियर है भाई? शाबाश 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 शाबाश। एक और करोगे? आओ, एक ग्राम कोई कार्बोनेट है M two C O three, उसका एच सी एल के साथ रिएक्शन कराया, point zero one one eight six mole बने सी ओ टू के, मोलर मास पूछा हुआ है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। मेटल कार्बोनेट का जब एच सी एल के साथ, एसिड के साथ रिएक्शन कराते हैं तो बनता है मेटल क्लोराइड, साथ में H two C O three जो कि टूट जाता है एच टू ओ में और सी ओ टू में। आओ आराम से देखो, क्वेश्चन वही है, क्वेश्चन वही है, एक चीज दे रखी है, एक चीज पूछी हुई है। अ, इसके मोल्स दे रखे हैं, इसके मोल्स निकाल लेता हूं, निकालो निकालो निकालो, आओ इसके मोल्स फाइंड करने हैं, इसके मोल्स फाइंड करने हैं, इसके मोल्स, आओ ना। फिर भाई moles of M two C O three, बाबू जो फाइंड आउट करना है उसका स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट ऊपर, जो गिवन है उसका स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट नीचे, मल्टीप्लाइड बाय उसके मोल्स। कितने moles? Point zero one one eight six. Sir ये मोल्स आ गए, मोल्स, हमें तो मोलर मास निकालना है। अबे मोल्स, <clears throat> मोल्स का फॉर्मूला क्या होता है sir? Mass by molar mass. क्या आंसर आ चुका है? मास वन दे रखा है, वन दे रखा है, क्या मोलर मास यही आ गया? ये इधर जाएगा, ये इधर आ जाएगा। One divided by point zero one one eight six, point हटाओगे तो ऊपर पाँच जीरो आ जाएँगी, पाँच आएँगी ना। लाइट पड़ रही है, कुछ नजर नहीं आ रहा, दो तीन, हाँ एक और आएँगी। सॉल्व कर लेना अब इसको ना। कितना आएगा? ग्यारह सौ, बारह सौ है, सौ हजार, दस हजार, लाख, सौ से ऊपर आएगा, सौ से ऊपर आएगा, है ना, सौ से ऊपर, लाख है ना, लाख है ना, कि दस आएगा, हाँ सौ, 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 ये आएगा, थर्ड आएगा, थर्ड आएगा। नहीं सौ से ऊपर आता तो सौ से नीचे आएगा सर, सौ से नीचे आएगा, सौ से नीचे, सॉरी अगर सौ होता तो एक लाख अट्ठारह हजार छह सौ हो जाता ना, ऊपर एक लाख है ना, सौ हजार दस, हाँ सॉरी, सौ से नीचे आएगा, सौ से नीचे, सॉरी सौ से नीचे आएगा, एटी फोर पॉइंट थ्री। क्योंकि अगर मैं यहाँ पे हंड्रेड करूँ तो डिनोमिनेटर बड़ा हो जाएगा, न्यूमिनेटर छोटा हो जाएगा, तो सर फिर वो सौ से छोटा आएगा। हम्म, यहाँ पर एमसीएल होगा सर, सही कह रहे हैं जी आप, एमसीएल होगा। भाई क्या कर रहा हूं मैं, एमसीएल होगा क्योंकि मेटल पे प्लस वन है ना, तो यहां पर भी प्लस वन ही रहेगा। चलिए, हाइड्रेटेड सॉल्ट, ये कोई हाइड्रेटेड सॉल्ट, हाइड्रेटेड का मतलब पानी साथ में जुड़ा हुआ है।
Undergo 73% loss in mass on heating. आपने इसको हीट किया, हीट करने पर 63% लॉस हुआ और ये एनहाइड्रस बन गया, पानी उड़ गया, पानी उड़ गया। आपको x की वैल्यू बतानी है। सर हमारी x की वैल्यू तो पता नहीं, बेटा आपके x की वैल्यू नहीं, इसके x की वैल्यू बतानी है। ओके, जितना भी इसका मास है, जितना भी इसका मास है, जितना भी इसका मास है, हीट करने पर, हीट करने पर 63% उड़ गया। ये है उसका 63%, ये उड़ गया, उड़ गया, उड़ गया, उड़ गया, टाटा बाय बाय हो गया ये। ठीक है, आइए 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 सॉल्व करते हैं, सॉल्व करते हैं, सॉल्व करते हैं। कैसे करें सर? पहले तो इसका मोलर मास निकाल लेते हैं। मोलर मास निकालना आता है सबको? हाँ सर। सोडियम का एटॉमिक मास होगा 23, कार्बन का 12, ऑक्सीजन का 16, हाइड्रोजन का 1। तो मोलर मास निकाल लो इसका, डॉट एक्स एच टू ओ का कितना? दो सोडियम है सर, टू इंटू ट्वेंटी थ्री, एक कार्बन है वन इंटू ट्वेल्व, तीन ऑक्सीजन है थ्री इंटू सिक्सटीन, और X H two O, H two O का एटीन आता है, एक्स से मल्टीप्लाई कर दूंगा, एटीन एक्स हो जाएगा। बेटा एच टू ओ का एटीन होता है, एक्स एच टू ओ है तो एक्स इंटू एटीन हो जाएगा। बाबू ये फोर्टी सिक्स और ट्वेल्व, फिफ्टी एट, फिफ्टी एट और फोर्टी एट, फिफ्टी एट और फोर्टी एट, एक सौ छः ना, हाँ एक सौ छः प्लस अट्ठारह एक्स। बताओ भाई इसका सिक्सटी थ्री परसेंट, इसका सिक्सटी थ्री परसेंट क्या यही होगा? यही उड़ गया था ना, यही उड़ गया था, हाँ सर यही है। अब एक्स निकाल लो यार, अब एक्स निकाल लो। 63 को 106 से मल्टीप्लाई करना, 63 को 106 से, पहले तो इधर लिख देता हूँ अट्ठारह सौ एक्स, 63 को 106 से, 63 को 100 से करते हैं तो 6300 आता है, उसमें 6 ऐड करेंगे तो 63 को 6 से कर दो, 360 में 18 ऐड करना, 360, 378, 6300 में 378 ऐड करना सर, 6678। ओह देख लेना भाई कैलकुलेशन सही करी है कि नहीं।
और 63 को 18 से करना, 63 को 20 से करता तो आता 1260। 1260 में से 160, सॉरी 126 माइनस करना, 1260 में से 126 माइनस करना, 1260 में से 126 करो ना, ग्यारह सौ चौंतीस, डबल वन थ्री फोर। देख लेना है कैलकुलेशन, थोड़ा सा देख लेना। ये उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, माइनस करूंगा तो बाबू कितना बच जाएगा, 500 नहीं 664 नहीं 666, अप्रोक्सीमेटली 10 है, अप्रोक्सीमेटली 10 है, अप्रोक्सीमेटली 10 10 10 10 10। ये रहा। सर मैं तो आपसे भी ज्यादा स्मार्ट हूं। मैंने कहा कैसे? सर मुझे तो फॉर्मूला ही पता था कि Na2CO3 dot ten H two होता है, तो यहां पर 10 ही आना था, अगर इसकी जगह कुछ और दे देते फिर तो तेरा आंसर गलत हो जाता। हाँ दोबारा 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 आजा, दोबारा देखते हैं, दोबारा देखते हैं, दोबारा आओ ना आओ। एक हाइड्रेटेड सॉल्ट है, हीट किया, 63% मास लॉस हो गया और वो एनहाइड्रस बन गया। हीट किया, 63% मास गया गया गया, खत्म, टाटा बाय बाय, और ये एनहाइड्रस हो गया। ठीक है, जितना भी इसका मास है, जितना भी इसका मास है, इसका 63% मास ये है। मैंने इसका मोलर मास निकाल लिया, वो तो कोई बताने वाली बात है नहीं, मोलर मास निकाल लिया, वो कोई बताने वाली बात है नहीं, वो सबको पता है। इसका 63% ये है, ये इसका 63%, इसका मास कितना, 18x। अब एक्स निकाल लिया। अब आइए आगे बढ़ते हैं, चलिए बात करते हैं लिमिटिंग रिएजेंट की। किसकी? लिमिटिंग रिएजेंट की। स्टोशियोमेट्रिक कैलकुलेशन का सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा, बहुत सारे क्वेश्चन इसमें से पूछे जाते हैं। स्टोशियोमेट्रिक कैलकुलेशन ही चल रही है, बट लिमिटिंग रिएजेंट है। सर पहली बात, लिमिटिंग रिएजेंट का कॉन्सेप्ट कब लगेगा? कॉन्सेप्ट कब लगेगा? स्टोशियोमेट्रिक कैलकुलेशन अभी पढ़ाना शुरू किया, लगभग आधे एक घंटे से जब भी शुरू किया, उसमें मैंने पता क्या बोला था, एक सब्सटेंस गिवन होगा और दूसरा एक्सेस में होगा। ऐसा नहीं है आपकी बार, ऐसा नहीं है। दोनों रिएक्टेंट्स की वैल्यू गिवन होगी या तीनों रिएक्टेंट्स की वैल्यू गिवन होगी। पहले रिएक्टेंट के 2 मोल गिवन है, दूसरे रिएक्टेंट के 4 मोल गिवन है, तब कॉन्सेप्ट लगेगा लिमिटिंग रिएजेंट का। ठीक है सर, लिमिटिंग रिएजेंट होता क्या है? होता क्या है? जो सब्सटेंस रिएक्शन में खत्म हो जाता है, जो सब्सटेंस रिएक्शन में खत्म हो जाता है वो क्या कहलाता है? लिमिटिंग रिएजेंट। क्या कहलाता है? लिमिटिंग रिएजेंट। जैसे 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 एक सैंडविच बनाने के लिए दो ब्रेड की स्लाइस लगती हैं, एक चीज का स्लाइस लगता है। दो ब्रेड और एक चीज के स्लाइस से मिल, मिलके बनता है एक सैंडविच। हमारे पास 28 स्लाइसेस हैं ब्रेड की और 11 स्लाइसेस हैं चीज की। ये भी रिएक्टेंट है, ये भी रिएक्टेंट है, दोनों में से कोई एक एक्सेस में नहीं है, इसके भी वैल्यू गिवन है, इसकी भी वैल्यू गिवन है। अब लिमिटिंग रिएजेंट का कॉन्सेप्ट लगेगा, इन दोनों में से कोई एक सब्सटेंस है जो खत्म हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, वही लिमिटिंग रिएजेंट होगा, वही लिमिटिंग रिएजेंट होगा, ठीक है, वही लिमिटिंग रिएजेंट होगा। आइए बात करते हैं, जल्दी से बताइए। <clears throat> 28 स्लाइसेस ब्रेड के, 11 स्लाइसेस चीज के, बताइए कितने सैंडविच बनेंगे? सर एक सैंडविच बनाने के लिए एक चीज का स्लाइस लगता है, यस, तो क्या इससे 11 सैंडविच बनने चाहिए? बिल्कुल। बट किसी ने आंसर अगर इससे दिया, दो स्लाइसेस से एक बनता है, तो 28 से कितने बनेंगे? 14। बताओ किसका आंसर करेक्ट है, ब्रेड वाले का कि चीज वाले का? ब्रेड वाले का कि चीज वाले का? सर ये वाला आंसर करेक्ट है और ये वाला रॉन्ग है। मैंने कहा कैसे? इसके अकॉर्डिंग आंसर 14 आना चाहिए, इसके अकॉर्डिंग 11 आना चाहिए। सर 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 11 सैंडविच बनने के बाद ये खत्म हो जाएगा, चीज फिनिश हो जाएगा, खत्म, टाटा बाय बाय हो जाएगा। बाकी सबको सैंडविच में अकेली ब्रेड खिलाओगे क्या? अकेली ब्रेड खिलाओगे? नहीं ना। हाँ, ये हमारा लिमिटिंग रिएजेंट है। कोई आंसर पूछेगा, कोई आंसर पूछेगा तो इससे आंसर देना है, इससे, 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 इससे आंसर देना। एक और, एक और, एक और, आओ। रात का टाइम हो गया है, जंक फूड नहीं खाना चाहिए, बट फिर भी, फिर भी, फिर भी है ना, जंक फूड पे एक क्वेश्चन है। बताइए जी, 4 बन दे रखे हैं, 1 2 3 4 5 6, 6 ये चीज स्लाइस दे रखी हैं, 3 ये दे रखी हैं, पता नहीं अंग्रेजों की कोई सब्जी है भाई, लेटस बोलते हैं शायद मेरे ख्याल से इसे, ठीक है, और 5 ये बर्गर के टिक्की दे रखी है भाई साहब। तो जल्दी से बताइए कौन लिमिटिंग रिएजेंट है? बन, चीज, लेटस, अंग्रेजों की पत्ता गोभी, और ये क्या बोलते हैं इसे, मैं तो टिक्की ही बोलूंगा बेटा, है ना। जल्दी से बताइए जी, वही अंग्रेजों की पत्ता गोभी है, लेटस बोलते हैं इसे, ठीक है। जल्दी जल्दी बताइए, ये भी एक लगना है, ये भी एक लगना है, ये भी एक लगना है और ये भी एक लगना है। बताइए कितने बर्गर बनेंगे, कितने बर्गर बनेंगे? अगर इससे आंसर देता कोई बच्चा तो कह रहा है चार बर्गर बने, चार बर्गर बनने चाहिए। किसी ने आंसर चीज से दिया एक दो तीन चार पांच, कह रहा है छह बनने चाहिए। कोई कह रहा है लेटस से आंसर दे रहा है तो तीन बनने चाहिए, और बर्गर बन से आंसर दे रहा है तो पांच बनने चाहिए। बट आंसर है थ्री बर्गर्स बनेंगे सिर्फ, क्योंकि तीन बर्गर बनने के बाद ये भी बचा होगा, ये भी बचा होगा, ये भी बचा होगा, बट ये खत्म हो जाएगा। यही हमारा लिमिटिंग रिएजेंट है, यही हमारा लिमिटिंग रिएजेंट है, ठीक। तो लिमिटिंग रिएजेंट होता क्या है वो तो देखो पता चल गया सर। सर जब लिमिटिंग रिएजेंट से क्वेश्चन आएगा तब कैसे करना है सर, तब कैसे करना है? आइए बात करना शुरू करते हैं टॉपिक के ऊपर, बात करना शुरू करते हैं टॉपिक के ऊपर। सबसे पहले <clears throat> जो भी सब्सटेंस गिवन है उनके मोल्स फाइंड आउट कर लो, पता है ना? हाँ सर, मास होगा तो mass by molar mass, particle होंगे एवोगैड्रो नंबर, वॉल्यूम होगी 22.4 से डिवाइड कर देना। सेकंड, फाइंड लिमिटिंग रिएजेंट है। लिमिटिंग रिएजेंट कैसे फाइंड आउट करेंगे? तरीका बता रहा हूं आसान सा। ऊपर रखना नंबर ऑफ मोल्स, नीचे स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, जिसका भी लोएस्ट आएगा, जिसका भी लोएस्ट आएगा वही क्या होगा, लिमिटिंग रिएजेंट, वही क्या होगा, लिमिटिंग रिएजेंट होगा, ठीक है। मान लो तीन रिएक्टेंट दे रखे हैं, पहले का number of moles divided by stoichiometric coefficient, दूसरे का number of moles stoichiometric coefficient, तीसरे के number of moles stoichiometric coefficient, जिसकी भी वैल्यू सबसे छोटी आएगी वही क्या होगा, लिमिटिंग रिएजेंट, वही क्या होगा, लिमिटिंग रिएजेंट। फिर सर क्या करना है सर, उसके बाद तो वही करना है, जो भी सब्सटेंस फाइंड आउट करना है आपको, मान लो उसके मोल्स फाइंड आउट करने हैं सर, वही वाला फॉर्मूला लगा लेना, स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट जो आपको फाइंड आउट करना है, स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट जो कि लिमिटिंग रिएजेंट है, एंड मोल्स लिमिटिंग रिएजेंट के, जहां पर गिवन था, गिवन की जगह लिमिटिंग रिएजेंट आ गया, गिवन की जगह लिमिटिंग रिएजेंट आ गया है, आ गया जी, ठीक है जी।
आओ एनसीईआरटी नहीं, पहले ये वाला क्वेश्चन करेंगे, फिर ये एनसीईआरटी एग्जाम्पलर वाला करेंगे, है ना। आइंस्टाइन साहब क्या कह रहे हैं, how you feel when you get the limiting reagent right. आ, सही कह रहे हैं जी आप। आइए, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन को मिलके क्या बनाया जा रहा है? अमोनिया। एक मोल नाइट्रोजन का लिया है और हाइड्रोजन का लिया है और अमोनिया बनाया जा रहा है। आपसे मोल्स पूछे हुए हैं, इसके मोल्स पूछे हुए हैं, ये इसके मोल्स फाइंड आउट करने हैं, इसके मोल्स फाइंड, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आ जाओ जरा, सबसे पहले, सबसे पहले जो भी गिवन है उसके मोल्स निकालने हैं, वो दे ही रखे हैं, तो लिमिटिंग रिएजेंट निकाल लो, या तो वो नाइट्रोजन होगा या हाइड्रोजन होगा। सर हमें कैसे पता नाइट्रोजन के मोल्स कितने हैं? 1 divided by stoichiometric coefficient, sir 1 आ गया। हाइड्रोजन के मोल्स कितने हैं? Sir 1 divided by stoichiometric coefficient 3। कौन सी वैल्यू लोएस्ट है? सर ये लोएस्ट है, ये लोएस्ट है, तो ये हो गया हमारा लिमिटिंग रिएजेंट, ये नहीं होगा। नाइट्रोजन बच जाएगा, हाइड्रोजन खत्म हो जाएगी, नाइट्रोजन बच जाएगा, हाइड्रोजन खत्म हो जाएगी। ठीक है सर, ठीक है, ठीक है सर। फिर क्या करना था? यही तो सिखाया यार अभी, नहीं ये तो रहा क्वेश्चन, कहाँ गया, ये रहा। जो भी सब्सटेंस गिवन था मोल्स फाइंड आउट कर लो, वो क्वेश्चन में दे ही रखे थे। लिमिटिंग रिएजेंट हो गया। जो भी मोल्स फाइंड आउट करने हैं सब्सटेंस के, उसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, लिमिटिंग रिएजेंट का स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, लिमिटिंग रिएजेंट के मोल्स, बस क्वेश्चन खत्म, टाटा बाय बाय। आ जाओ, क्या फाइंड आउट करना है? Moles of NH3 find out करने हैं, उसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, लिमिटिंग रिएजेंट का stoichiometric coefficient, sorry limiting reagent ये, इसका stoichiometric coefficient into limiting reagent के जो मोल्स दे रखे हैं दैट इज 1। आंसर आ जाएगा two by three, two by three, two by three. हाँ, इसको पॉइंट सिक्स सिक्स या पॉइंट सिक्स सेवन भी आप कह सकते हैं। एक और क्वेश्चन है एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का। Two C plus one O two gives you two C O is carried out by taking 24 gram of carbon, 96 gram of oxygen. ये 24 ग्राम लिया है, ये 96 ग्राम लिया है। लिमिटिंग रिएजेंट बताइए, कौन रिएक्टेंट बच गया है, कितने मोल सीओ के बनेंगे और कितना दूसरा रिएक्टेंट बच गया। आराम से आराम से एक एक क्वेश्चन करेंगे। सबसे पहले जो भी सब्सटेंस गिवन है उसके number of moles find out करो। कार्बन के करना, कार्बन के मोल्स, कार्बन के mass by gram atomic mass, जो सबको नजर आ रहा है कार्बन का 12 मोल्स ऑक्सीजन के mass by gram molecular mass two into sixteen आएगा।
96 बाई 32, 3 आ गया। सर सेकंड स्टेप क्या था? लिमिटिंग रिएजेंट फाइंड आउट करना था, या तो वो कार्बन होगा और या वो ऑक्सीजन होगा। सर कैसे फाइंड आउट करेंगे? कार्बन के moles divided by stoichiometric coefficient, oxygen के moles divided by stoichiometric coefficient. Carbon के मोल्स कितने हैं भाई? 2। स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट कितना है? 2। सर 1 आ गया। ऑक्सीजन के मोल्स कितने हैं? 3। स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट कितना है? 1। कौन सी वैल्यू छोटी है? सर ये छोटी है, ये लिमिटिंग रिएजेंट है, ये लिमिटिंग रिएजेंट नहीं है। सर फिर क्या था आगे? जिसके भी मोल्स आपको फाइंड आउट करने हैं, जिसके भी मोल्स फाइंड आउट करने हैं, जिसके भी, सर किसके करने थे? सीओ के करने थे, सीओ, उसका stoichiometric coefficient divided by limiting reagent का stoichiometric coefficient into limiting reagent के मोल्स। क्या 2 आ जाएगा? यस सर। सर ये भी हो गया, ये भी। कौन सा रिएक्टेंट बच गया? कौन सा रिएक्टेंट बच गया? ये खत्म हो गया, ये बच गया, ये खत्म हो गया, ये बच गया। Oxygen is left in excess. Sir question पूछा हुआ है कितना बच गया, कितना बच गया। फिर वही, फिर वही करने का तरीका सेम ही रहेगा। Moles of oxygen react, react जो फाइंड आउट करना है उसका stoichiometric coefficient divided by limiting reagent का stoichiometric coefficient into, into, uh, limiting reagent के नंबर ऑफ मोल्स। कहाँ है भाई लिमिटिंग रिएजेंट के number of moles? 2, 2, 2, 2। Sir 1 आ गया, 1। बताओ फिर कितने मोल्स ऑक्सीजन के बच गए होंगे भाई? टोटल मोल्स कितने थे? टोटल कितने थे सर? 3 मोल टोटल थे, उनमें से 1 मोल रिएक्ट कर गया तो बचे कितने होंगे सर? 2 मोल बचे होंगे, 2 मोल, 2 मोल। एसी ऑन कर दो यार, गर्मी लग रही है बहुत ज्यादा। ठीक है भाई, ग्राम पूछे हैं तो ग्राम निकाल लेना, उसमें कोई है। बच्चा कह रहा है सर ये वाला पार्ट जो है वो रिपीट कर दो, रिपीट कर देते हैं यार। इसके मोल्स कितने रिएक्ट किए हैं वो फाइंड आउट करने हैं, ये गिवन है, ये लिमिटिंग रिएजेंट है, तो जिसके फाइंड आउट करने हैं उसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, लिमिटिंग रिएजेंट का स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, लिमिटिंग रिएजेंट के मोल्स वन आ गया। टोटल मोल्स ऑक्सीजन के थे कितने? तीन। रिएक्ट कितने कर गए? एक, तो बचे कितने होंगे? दो। सर नहीं, हमें मास पूछा हुआ है, मास, मास। अरे कैसी बात कर रहा है यार, एक मोल का मास होता है मोलर मास, दो मोल का मास कितना होगा? Two into molar mass, molar mass इसका थर्टी टू है, ले खत्म। चले क्वेश्चन करिए जल्दी जल्दी, आज लीडर बोर्ड पे आना है तो आना है, ठीक है, जल्दी जल्दी। कंसंट्रेशन टर्म आज ही पढ़ाएँगे, बिल्कुल जो यहाँ पे है आ, क्लास इलेवेंथ के mole concept में वो तो पढ़ाएँगे भाई। जैसे नॉर्मेलिटी नहीं है, इक्विवेलेंट मास नहीं है, वो आप क्लास ट्वेल्थ वाले में पढ़ोगे, बट जो क्लास इलेवेंथ में है वो तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे ना। एक रिएक्टेंट है जो कि लार्ज अमाउंट में है, लिमिट कर देता है amount of product formed, is called limiting reagent. वो रिएक्टेंट जो कि लार्ज अमाउंट में, which is present large amount, limit the amount of product formed. Large में थोड़ा होता है, ये क्या कर रहा है ये? Amount of product does not depend upon the amount of reactant taken. <laughs> ये फॉल्स है पक्का। आगे क्या लिखा हुआ है? रिएक्टेंट जो कि लार्ज अमाउंट में होगा, limit the amount of product formed is called limiting reagent. Come amount में होगा ना, कम अमाउंट में होगा, कम अमाउंट में है ना, जो कम अमाउंट में होता है उससे प्रोडक्ट भी कम बनता है, उसी को लिमिटिंग रिएजेंट बोलते हैं। दोनों फॉल्स है, ऑप्शन नंबर फोर होना चाहिए, फोर, फोर मतलब डी आंसर होना चाहिए, फोर मतलब डी। सेवेंटी परसेंट बच्चों का सही है, है ना। आइए नेक्स्ट टॉपिक है परसेंटेज यील्ड। परसेंटेज यील्ड परसेंटेज यील्ड होती क्या है भाई? परसेंटेज यील्ड वही है जो आपके परसेंटेज आते हैं एग्जाम के अंदर, वही परसेंटेज यील्ड है, वही परसेंटेज यील्ड है। सर कैसे कैसे, थोड़ा सा समझाओ सर, थोड़ा समझाओ। आइए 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 समझाते हैं। देखो भाई, 100 मार्क्स का जो है पेपर हुआ, आपके मार्क्स आए 90, तो आपकी परसेंटेज कितनी हुई सर? 90 डिवाइडेड बाय 100 इंटू 100, बस वही है परसेंटेज यील्ड। जितने मार्क्स आए हैं डिवाइडेड बाय जितने मैक्सिमम आ सकते थे मल्टीप्लाइड बाय 100। यहां पर भी ऐसा ही है, जितना प्रोडक्ट बन, बना है डिवाइडेड बाय जितना मैक्सिमम बन सकता था, जितना बना है जितना बन सकता था इंटू 100, वही होती है percentage yield. Product formed divided by maximum product that can be formed from stoichiometric calculation into 100, into 100. भाई मैक्सिमम प्रोडक्ट बन सकता था 10 मोल, बना है 8 मोल, बना है 8 मोल, तो 8 डिवाइडेड बाय मैक्सिमम कितना बन सकता था 10 इंटू 100, 80% आ जाएगी सर परसेंटेज यील्ड, 80% आ जाएगी सर, है ना। बच्चे ने बड़ा इंटरेस्टिंग और बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा है, है ना। तो बच्चा पूछ रहा है, कह रहा सर आज तक आपको नहीं देखा है बिना चश्मे के क्लास लेते हुए, है ना। आप बताओ आपने इस एज में आके क्या चेंज किया है अपने डाइट में, अपनी एक्सरसाइज में क्या चेंज किया है कि आपका चश्मा हट गया है, है ना। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपको भी इससे सीखना चाहिए। एक्चुअली मेरा चश्मा कल कहीं छूट गया है, <laughs> ठीक है, अब वो मुझे भी नहीं पता कि कहाँ छूट गया है, ठीक है, घर जाएंगे तो पता चलेगा। इसके कारण आज हमने चश्मा नहीं लगा रखा है, हालांकि मैं गॉगल्स लेके आया था आज, क्योंकि आंखों में पेन होता है, यहां पर लाइट बहुत ज्यादा होती है, बट मैंने कहा कि अगर मैं गॉगल्स पहन लूंगा, अगर मैं गॉगल्स पहन लूंगा तो तुम तो वही बोलोगे ना, है ना, यस तेनू काला चश्मा जचदा है, है ना, जचदा है तेरे मुखड़े ते। तो उसी से आगे बढ़ते हुए क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन आइए आइए, फाइंड। हालांकि ये चश्मा लगा लेते हैं तो यहां पर बहुत सारी लाइट होती है, थोड़ा लाइट से बचाव हो जाता है। आइए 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 आइए, ठीक है, शुरू करते हैं, शुरू करते हैं।
Find percentage yield of following reaction if 5 moles of C are formed by 3 moles of A and B is in excess. I क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन करते हैं। 3 मोल्स ए के, चलिए ठीक है। हैंडसम लग रहे हो sir, tell me something which I don't know, that I know. <laughs> आइए आइए शुरू करते हैं ना। बड़ा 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 अच्छा लग रहा है क्योंकि, अ, लाइट का ग्लेयर बहुत ज़्यादा, ऊपर कितनी लाइट्स लगी हुई हैं, 8 बड़ी बड़ी, नीचे 2 लाइट्स लगी हुई हैं 10, तो थोड़ा आइस को ग्लेयर कम जा रहा है तो अच्छा लग रहा है, है ना। आओ भाई, परसेंटेज यील्ड निकालनी है, जितना प्रोडक्ट बना है डिवाइडेड बाय जितना मैक्सिमम प्रोडक्ट बन सकता था। आओ पहले इसके बारे में बात करते हैं। मैक्सिमम प्रोडक्ट कहां से बन सकता है? स्टोशियोमेट्रिक कैलकुलेशन से निकाल लो। परसेंटेज यील्ड निकालनी है, अगर 5 मोल सी के बने हैं, 3 मोल ऑफ ए से, 3 मोल ऑफ ए से, आओ भाई मैं मोल्स ऑफ सी जो बन सकते हैं मैक्सिमम कैसे निकालूंगा, ये फाइंड आउट करना है। इसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट और जो दे रखा है, दे रखा है, ये देखो ए ही दे रखा है, इसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट मल्टीप्लाइड बाय जो इसके मोल्स हैं, इसके मोल्स हैं सर 3, सर आंसर आ जाएगा 2। है ये क्या कर दिया मैंने, इसकी जगह 1 कर दो, इसकी जगह 1 कर दो, 1, अब सही हो जाएगा। चलिए चलिए चलिए, अब निकालो परसेंटेज यील्ड। परसेंटेज यील्ड जितना प्रोडक्ट बना है और जितना मैक्सिमम बन सकता था, कितना बना भाई, कितना बना, कितना बना, कितना है एक, मैक्सिमम कितना बन सकता था, दैट इज 2 इंटू 100, सर 50% आ जाएगा। क्या आ जाएगा? 50% आ जाएगा। ठीक है, थैंक यू। वो भी चाहिए, चाय वगैरह कुछ नहीं चाहिए, डिनर करेंगे अभी 1 घंटे बाद। आइए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं।
इस चैप्टर का सबसे आसान हिस्सा स्टार्ट कर रहे हैं हम, ठीक है, that is laws of chemical combination, जिसमें सबसे पहला लॉ है law of conservation of mass. ये पता क्या कहता है कि जितना मास किसी केमिकल रिएक्शन में टोटल रिएक्टेंट्स का होता है उतना ही टोटल मास प्रोडक्ट्स का होता है। बड़ी सिंपल सी बात है सर। सर अगर आपने मान लीजिए राजमा और चावल मिक्स किए हैं, राजमा है 40 ग्राम, चावल है 20 ग्राम, तो बताइए टोटल कितने राजमा चावल बनेंगे? That is 40 plus 20 comes out to be 60। यहां पर भी ऐसा ही है, यहां पर भी ऐसा ही है कि अगर कोई केमिकल रिएक्शन हो रही है, रिएक्टेंट्स उसमें फुली कंज्यूम हो रहे हैं, मान लो इसके आप 12 ग्राम आपने लिया, पूरी तरह रिएक्ट कर गया, इसका 32 ग्राम लिया, पूरी तरह रिएक्ट कर गया, तो ये पता कितना बनेगा, ये कितना बनेगा सर, ये बनेगा 44 ग्राम। टोटल मास रिएक्टेंट का, टोटल मास रिएक्टेंट का is equal to total mass of product, total mass of product. ठीक, ये लॉ कहां पर एप्लीकेबल नहीं है सर? न्यूक्लियर रिएक्शंस में। पता ही है आपको न्यूक्लियर रिएक्शंस में एनर्जी और मास का इंटर कन्वर्जन होता है by Einstein's mass energy relationship, that is delta E is equal to delta M C square, है ना, वो पता है, मतलब कि उसके बारे में बात बताने वाली कोई जरूरत नहीं है। सर इसके ऊपर कोनो न्यूमेरिकल करा दो, न्यूमेरिकल। आइए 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 ख्वातीनो हजरात, क्वेश्चन करते हैं। 6.3 ग्राम ऑफ NaHCO3, ओके, इसका रिएक्शन करा रहे हैं 15 ग्राम ऑफ CH3COH के साथ। जो रेजिड्यू बचेगा, रेजिड्यू होता है सॉलिड या लिक्विड फॉर्म में जो बचेगा वो क्या कहलाता है? रेजिड्यू। वो क्या कहलाता है? रेजिड्यू। ठीक है, रिएक्शन कराते हैं तो साथ में C H three C O N A बनता है और H two C O three बनता है जो कि टूट जाता है एच टू ओ और सी ओ टू गैस में। What is the mass of C O two released? अच्छा अच्छा, ये दे रखा है बाबू 6.3, ये दे रखा है 15। रेजिड्यू जो बचा है, रेजिड्यू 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 कितना बचा है? 18 ग्राम, और साथ में इसका मास पता ही है, टोटल मास रिएक्टेंट का और टोटल मास प्रोडक्ट का सेम रहेगा, तो x कितना आ जाएगा सर? ये हो गया 21.3, ये 18 उधर जाके सब्ट्रैक्ट हो जाएगा सर, 3.3 ग्राम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? 3.3 ग्राम हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े, लॉ ऑफ कांस्टेंट कॉम्पोजिशन या डेफिनेट प्रोपोर्शन भी बोलते हैं, ये किसने दिया था? जेएल प्रॉस्ट ने दिया था। ये पता क्या कहता है कि भाई साहब अगर कंपाउंड सेम है वो हमेशा सेम एलिमेंट से ही बना होगा, सेम एलिमेंट से ही बना होगा, ठीक है, और उनकी परसेंटेज भी उस पर सेम ही होगी। मैं बता रहा हूं, बता रहा हूं, बता रहा हूं, ठीक है। केमिकल कंपाउंड हमेशा सेम एलिमेंट से ही बना होगा और same fixed proportion of mass में होंगे। मैं बता रहा हूं, बता रहा हूं। जैसे मान लीजिए किसी ने बोला मुझे पानी पीना है, किसी ने पानी लिया नल का, है ना, टैप वाटर, किसी ने लिया आरओ वाटर, किसी ने लिया बिस्लेरी वाटर और किसी ने लिया किनले वाटर, ठीक है। कोई भी पानी ले लीजिए, पानी जो हमेशा होगा उसमें दो एटम हाइड्रोजन के होंगे, एक एटम ऑक्सीजन का होगा, चाहे सोर्स कोई भी हो, सोर्स कोई भी हो। कोई बोले मैंने बिस्लेरी वाला वाटर लिया है, कौन से वाला? बिस्लेरी वाला, तो उसमें जो परसेंटेज मास की होगी हाइड्रोजन की वो उतनी ही होगी जितने के किनले वाले वाटर में, जितने टैप वाटर में, जितने के बाकी किसी और सोर्स ऑफ वाटर में। बताओ भाई कैसे निकालोगे परसेंटेज? सर कितनी बार बताएँ, परसेंटेज निकालने का एक ही फॉर्मूला होता है सर। किसकी निकालनी है? हाइड्रोजन की, तो ऊपर मास हाइड्रोजन का। सर कहां से निकालनी है? H2O से, तो नीचे मास H2O का इंटू हंड्रेड। ये जो परसेंटेज ऑफ मास आएगी, चाहे किनले से लो, बिस्लेरी से लो, टैप वाटर से लो, सब में सेम आएगी। सर जो परसेंटेज ऑक्सीजन की आएगी, चाहे किनले से लो, ऑक्सीजन से, बिस्लेरी से लो, किसी से भी लो, वो भी क्या आएगी? सेम आएगी। वो भी क्या आएगी? सेम आएगी। हाँ, साइंटिस्ट का नाम याद करना कर सकते हैं जी, बस आपको परसेंटेज निकालनी है। अगर परसेंटेज सेम आ रही है, law of constant composition valid है। अगर परसेंटेज अलग अलग आ गई तो law of constant composition valid नहीं है। लिमिटेशंस क्या है लॉ ऑफ कांस्टेंट कंपोजिशन की? भाई जब भी आप कंपाउंड बना रहे हैं तो इस बात का ख्याल रखिएगा कि आपको आइसोटोप सेम रखना है, आइसोटोप सेम रखना है। पता चले आइसोटोप ही चेंज कर दें तो परसेंटेज भी चेंज हो जाएगी, आइसोटोप चेंज कर देंगे तो परसेंटेज भी चेंज हो जाएगी। यहां पर एग्जांपल दे रखा है CO2 का। भाई कार्बन डाइऑक्साइड बना रहे थे, एक बार कार्बन का 12 वाला आइसोटोप ले लिया और एक बार कार्बन का 14 वाला आइसोटोप ले लिया। अब इसमें परसेंटेज कार्बन की निकालोगे, इसमें निकालोगे, अलग अलग आएगी, ठीक है। तो परसेंटेज अगर सेम रखनी है तो आपको आइसोटोप भी सेम रखना पड़ेगा, otherwise law of constant composition valid नहीं होगा, नहीं होगा। देख लो चाहे।
इसके अंदर 12 ग्राम कार्बन है, ऑक्सीजन कितना है, एक ऑक्सीजन 16, दो का 32, सर 3 रेशो 8 आ गया, बिल्कुल सही कह रहे हैं। यहां पर निकालो कार्बन रेशो ऑक्सीजन, यहां पर कार्बन 14 है, दो ऑक्सीजन का 32, एक का 16, दो का 32, तो सर ये 7 रेशो 16 आ गया। ये रेशो और ये रेशो अलग अलग है, बिल्कुल अलग अलग है। यहां से जो परसेंटेज कार्बन की आएगी, यहां से जो परसेंटेज कार्बन की आएगी वो अलग अलग आएगी, वो अलग अलग आएगी। बताओ भाई कितना कार्बन है यहां पे? सर 12। टोटल मास कितना है इसका? 12, इसका 32, 44 हो गया इंटू 100। यहां पर जो परसेंटेज कार्बन की होगी CO2 में, कार्बन का मास कितना है सर? 14, टोटल कितना होगा इसका 32, इसका 14। सर ये परसेंटेज सेम नहीं आएगी, ये दोनों एक दूसरे के इक्वल नहीं है। तो याद रखिएगा अगर आप लॉ ऑफ कांस्टेंट कंपोजिशन के बारे में बात कर रहे हैं तो आपको परसेंटेज सेम रखनी है, तो आइसोटोप सेम रखना पड़ेगा जी, ठीक है। सेकंड, कभी कभी क्या होगा, यहां पर क्या था, <clears throat> कंपाउंड सेम ही बना, ये भी CO2 है, ये भी CO2 है, ठीक है, बस वो, ये कार्बन 14 वाला है, ये सी, सी ट्वेल्व वाला है, ठीक है। कंपाउंड सेम बना है, परसेंटेज अलग अलग आई है क्योंकि आइसोटोप अलग अलग लिया था। यहां पर उल्टा है भाई साहब, परसेंटेज सेम आ जाएगी, कंपाउंड ही अलग अलग बना होगा, कंपाउंड ही अलग अलग बना होगा। सर जैसे एग्जांपल ये देखो, C two H six O, इसमें भी दो कार्बन हैं, छह हाइड्रोजन हैं, एक ऑक्सीजन है। इसके अंदर भी देखो दो कार्बन है, छह हाइड्रोजन है, एक ऑक्सीजन है। ये भी कार्बन 12 है, कार्बन 12 है, हाइड्रोजन 1 है, हाइड्रोजन 1 है, ऑक्सीजन 16 है, ऑक्सीजन 16 है, ठीक है। बट दोनों में परसेंटेज भी सेम है, percentage of carbon in C two H five O H उतनी ही आएगी जितनी percentage of carbon C H three O C H three में आएगी। बट दोनों कंपाउंड ही अलग अलग हैं, दोनों कंपाउंड, ये डाईमिथाइल ईथर है और ये इथेनॉल है, एक डाईमिथाइल ईथर है और एक इथेनॉल है, ठीक है, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं। सर क्वेश्चन करने का तरीका सेम रहेगा, बस परसेंटेज निकालनी है आपको एक बार, दूसरी बार अगर परसेंटेज सेम आ रही है तो law of constant composition valid है, नहीं आ रही तो वैलिड नहीं है। आइए बात करते हैं। 2.16 gram of copper metal, copper ले लिया, कितना बाबू 2.16। पहले रिएक्शन कराया उसका नाइट्रिक एसिड के साथ, HNO3 के साथ, फॉलोड बाय इग्निशन। इग्निशन होता है हीट, of the copper nitrate. अच्छा अच्छा, पहले बना कॉपर नाइट्रेट और फिर उसका इग्निशन कराया, इग्निशन मतलब हीट किया, क्या बना? 2.7 gram of copper oxide, 2.7 gram of copper oxide. तो 2.7 ग्राम कॉपर ऑक्साइड में कॉपर कितना है ये, ठीक है। इन अनदर एक्सपेरिमेंट, कोई और एक्सपेरिमेंट किया गया, 1.15 ग्राम ऑफ कॉपर ऑक्साइड, ये कोई कॉपर की ऑक्साइड थी, कितनी? 1.15 ग्राम। अपॉन रिडक्शन विद हाइड्रोजन, इसका रिएक्शन कराया हाइड्रोजन के साथ, गिव 0.92 ग्राम ऑफ कॉपर, साथ में H2 बनेगा, बट ये मिला 0.92 ग्राम। बताइए लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन या law of constant composition valid है कि नहीं? यहां पर परसेंटेज कॉपर की निकालो कॉपर ऑक्साइड में, यहां पर परसेंटेज कॉपर की निकालो कॉपर ऑक्साइड में, अगर सेम आ रहा है तो वैलिड है, सेम नहीं आ रहा तो वैलिड नहीं है, खत्म, टाटा बाय बाय। निकालो भाई, बताओ भाई परसेंटेज कैसे निकालोगे? कॉपर का मास कितना है? 2.16, किसमें से निकालनी है? कॉपर ऑक्साइड में से, 2.7 इंटू 100। यहां पर भी निकालो परसेंटेज कॉपर की, जिसकी परसेंटेज निकालनी है कॉपर की उसका मास ऊपर, जिसमें से निकालनी है उसका मास नीचे, इंटू 100। सॉल्व करके देखो क्या दोनों से परसेंटेज सेम आ रही है, क्या दोनों से परसेंटेज सेम आ रही है? सेम आएगी भाई, सेम आएगी। कोई है इसमें कैलकुलेटर वगैरह? कैलकुलेटर 80%, दूसरा वाला भी चेक कर लेते हैं, 80% लो भाई लो, दोनों से परसेंटेज सेम आ रही है, law of definite proportion valid है। दोनों से परसेंटेज अलग अलग आती है, law of definite proportion valid नहीं होता।
Law of multiple proportion क्या कहता है, ध्यान से सुनिएगा समझिएगा, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा समझिएगा। ये क्या कहता है, दो एलिमेंट आपस में कंबाइन करके दो या उससे ज्यादा कंपाउंड बनाएँगे। Fixed mass of one element, एक एलिमेंट का, देखो दो एलिमेंट है ना, उन दोनों ने आपस में रिएक्ट करके या तो दो या दो से ज्यादा कंपाउंड बनाए। एक का मास फिक्स कर दो, दूसरे का फाइंड आउट करो। एक का मास फिक्स करके दूसरे का फाइंड आउट करो, जो दूसरे का मास है वो सिंपल रेशो बनाएगा। Fixed mass of one element will form simple ratio of other element. Sir मुझे यह बात आपकी समझ नहीं आई। बिल्कुल अब समझ आएगी जी, एग्जांपल देखिए जरा सामने। आपने दो एलिमेंट ले लिए, कार्बन और ऑक्सीजन, उन्होंने मिलके क्या बनाया है, एक तो सीओ और एक CO2। क्या यहां तक लाइन क्लियर हो गई? दो एलिमेंट कंबाइन करके दो या दो से ज्यादा कंपाउंड बना रहे हैं, बना लिए, बना लिए, बना लिए, बना लिए। सर आगे क्या लिखा है, Fixed mass of one element, किसी एक का मास फिक्स कर दो, चाहे कार्बन का चाहे ऑक्सीजन का। सर चलो कार्बन का कर लेते हैं, सर कितना, एक ग्राम, दो ग्राम, चार ग्राम, छह ग्राम, भाई जितना मर्जी कर लो, आंसर हमेशा करेक्ट आना है। बट अगर ग्राम एटॉमिक मास कर लोगे, ग्राम एटॉमिक मास कर लोगे तो कैलकुलेशन करनी आसान हो जाएगी, कैलकुलेशन करनी आसान हो जाएगी। मैंने कार्बन का कितना मास फिक्स कर लिया, ट्वेल्व, तो बताओ जरा twelve gram of carbon react with oxygen, कितने ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहा है? एक का मास फिक्स करो, दूसरे का फाइंड आउट करो। ट्वेल्व के साथ कितना ऑक्सीजन रिएक्ट कर रहा है, सिक्सटीन, सर सिक्सटीन कर रहा है। यहां पर ट्वेल्व ग्राम कितने के साथ कर रहा है सर, दो ऑक्सीजन है, तो two into sixteen sir thirty two. ये जो ऑक्सीजन है जो कि सीओ से आया है और सीओ टू से आया है, क्या ये आपस में सिंपल रेशो बना रहा है? सिंपल रेशो बना रहा है, हाँ या ना, हाँ या ना?
सर एक और एग्जांपल दे दो, एक और दे देते। फिर वही मैंने दो एलिमेंट ले लिया अलग अलग, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ये रिएक्ट करके बना रहे हैं, एक तो H2O और एक H2O2। हाइड्रोजन का मास 1 होता है, ऑक्सीजन का 16 होता है। किसी एक का मास फिक्स कर दो, दूसरे का फाइंड आउट करो, दूसरे का फाइंड आउट। मैंने किसका फिक्स कर दिया? ऑक्सीजन का। कितना करूं? 1 ग्राम, 2 ग्राम, 100 ग्राम, जितना मर्जी कर लो। ग्राम एटॉमिक मास फिक्स कर दोगे, कैलकुलेशन करना आसान हो जाएगा। तो बताओ जरा, mass of hydrogen, mass of hydrogen react with 16 gram of oxygen. जल्दी जल्दी बताओ कितना। एक ऑक्सीजन का 16, 16 के साथ कितना हाइड्रोजन रिएक्ट कर रहा है? सर दो। यहां पर एच टू ओ टू है, दो ऑक्सीजन यानी कि 32, 32 के साथ कितना कर रहा है? दो। 32 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन के साथ कितना कर रहा है? दो। तो 16 के साथ कितना करेगा? 2 बाय 32 इंटू 16, सर 1 करेगा। सर इतनी लंबी कैलकुलेशन मत करो ना, देखो इसको हाफ किया ना आपने, तो इसका भी हाफ कर दो, 1 आना था। बढ़िया भाई, बढ़िया बढ़िया। क्या ये जो हाइड्रोजन की रेशो है एच टू ओ से और एच टू ओ टू से, क्या ये आपस में एक सिंपल रेशो बना रही है बाय मास? सिंपल रेशो बना रही है by mass. Sir notes PDF form में मिलेंगे? बिल्कुल मिलेंगे जी। सर इसमें से क्वेश्चन कैसे आएंगे? ये रहा एनटीए की प्रैक्टिस शीट में क्वेश्चन दे रखा है, आप देखिए, आप बताइए। दो सब्सटेंसेस हैं 1 एंड 2, ठीक है, of carbon and oxygen. Carbon और ऑक्सीजन से मिलकर दो सब्सटेंस बने हैं, एक है 1 और एक है 2। उनके अंदर ऑक्सीजन कितना है? इसके अंदर परसेंटेज ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन की 72.73 है, दूसरे के अंदर कितनी है? 47.06 है। तो ये कौन सा लॉ फॉलो करेंगे? लॉ ऑफ रेसिप्रोकल अब हमारे सिलेबस में है नहीं, मैं बात नहीं करूंगा। Law of definite proportion, sir अगर ये लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन होता, लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन, तो यहां पर जो परसेंटेज ऑक्सीजन की आती वही परसेंटेज यहां पर आती। सर ये भी नहीं हो सकता। Sir law of constant conservation of mass होता, सर उसमें तो क्या होता है, जितना मास रिएक्टेंट का होता है उतना ही प्रोडक्ट का होता है, जितना रिएक्टेंट का होता है उतना ही प्रोडक्ट का होता है। सर ये भी नहीं हो सकता। कौन सा होगा? लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन ही होगा। दोनों कंपाउंड अलग अलग बने होंगे, एक सीओ एक CO2, एक सीओ और दूसरा CO2, ठीक है जी।
सर लिमिटेशंस क्या हैं लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन की? ये लॉ कई ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में फेल हो जाता है, कई ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में क्या हो जाता है, फेल हो जाता है। जैसे कार्बन के केस में कैटिनेशन होती है। सर कैटिनेशन का मतलब क्या? कार्बन अपने ही एटम के साथ बॉन्ड बनाता है, कार्बन अपने ही एटम के साथ बहुत सारी बॉन्ड बनाता है। एग्जांपल दे रखा है C four H ten, C five H twelve. देखो देखो देखो, let us fix mass of किसका कर रखा है, कार्बन का 12 ग्राम। मास ऑफ हाइड्रोजन निकाल रहा हूं, मास ऑफ हाइड्रोजन 12 ग्राम के साथ निकालोगे तो यहां पर आएगा 2.5, यहां पर निकालोगे तो 2.4, और हेक्सेन वाले में निकालोगे सी सिक्स एच फोर्टीन है 2.33। 12 ग्राम ऑफ कार्बन के साथ हाइड्रोजन यहां पे कितना रिएक्ट कर रहा है 2.5, 12 ग्राम के साथ यहां कितना रिएक्ट कर रहा है 2.4, 12 ग्राम ऑफ कार्बन के साथ यहां कितना रिएक्ट कर रहा है हाइड्रोजन 2.33। ये आपस में सिंपल रेशो नहीं बना रहा है, नहीं बना रहा है, नहीं बना रहा है, ठीक है, नहीं बना रहा है। हाँ, limitations of law of multiple proportion, ठीक है, नॉन स्टोशियोमेट्रिक कंपाउंड्स में भी ये लॉ फॉलो नहीं होता है। सर नॉन स्टोशियोमेट्रिक कंपाउंड्स क्या होते हैं? ये देखो यहां पर साफ लिखा हुआ है, दो एटम हाइड्रोजन के एक एटम ऑक्सीजन के साथ जो है कंबाइन करेगा और बनाएगा एच टू ओ। बट यहां पर ऐसा नहीं है, यहां पर ऐसा नहीं है, यहां पर एफ ई पॉइंट नाइन थ्री है और ऑक्सीजन 1 है, हंड्रेड हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो 93 एटम्स ऑफ ऑक्सीजन 100 के साथ रिएक्ट कर रहे हैं, तो एक एटम कितने के साथ करेगा, 0.93 के साथ, 0.9। पता है ना ये नॉन स्टोशियोमेट्री क्यों आती है सर? आयरन क्योंकि वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है, प्लस टू में प्लस थ्री में, इसी कारण है ना। ये आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ेंगे, मैं ज्यादा इसमें डिटेल में नहीं जाना चाहता, ठीक है, लिखा भी हुआ है अलग अलग ऑक्सीडेशन स्टेट होने के कारण। यहां पर लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन जो है वो फॉलो नहीं होगा। कौन सा लॉ, कौन सा लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन को फॉलो कर रहा है? अच्छा, मोर देन वन करेक्ट है, more than one correct answer है, एक से ज्यादा आंसर है इसके, एक से ज्यादा आंसर है इसके। दो एलिमेंट जब आपस में कंबाइन करेंगे, दो या दो से ज्यादा कंपाउंड बनाएंगे, तब law of multiple proportion follow होगा, तब law of multiple proportion follow होगा।
हाइड्रोजन और ऑक्सीजन आपस में रिएक्ट करके दो कंपाउंड बना रहे हैं, H two H two O two. हाँ सर, ये फॉलो होगा। कार्बन और ऑक्सीजन आपस में कंबाइन करके दो कंपाउंड बना रहे हैं, C O and C O two. हाँ सर, फॉलो होगा। सल्फर और ऑक्सीजन आपस में कंबाइन करके क्या बना रहे हैं, S O two and S O three. हाँ फॉलो होगा। हाइड्रोजन और सल्फर आपस में कंबाइन करके एच टू एस और एस ओ टू। नहीं नहीं सर, यहां नहीं हो सकता, यहां पर तो हाइड्रोजन और सल्फर है, यहां पर सल्फर और ऑक्सीजन आ गया सर, यहां नहीं हो सकता। सल्फर और oxygen, sulphur oxygen, carbon oxygen, carbon oxygen, hydrogen oxygen, hydrogen oxygen. हाँ sir, one two and three, one two and three. बढ़िया बढ़िया बढ़िया, ये हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है, पढ़ लिया। आज पढ़ा था ना, स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट्स को हम लोग वॉल्यूम बोल सकते हैं, वही लाइन है, सेम सेम सेम। ये क्या कहता है, रिएक्टेंट भी गैस, प्रोडक्ट भी गैस, तो ये आपस में सिंपल रेशो बनाएंगे, बनी रही है। इस स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट को मैं वॉल्यूम बोल सकता हूं, हाँ वन लीटर। वॉल्यूम बोल सकता हूं, हाँ वन लीटर। वॉल्यूम बोल सकता हूं, हाँ टू लीटर। तो बन नहीं रही इनकी सिंपल रेशो आपस में। क्या आपस में सिंपल रेशो बन नहीं रही? इसका वन लीटर इसके वन लीटर के साथ कंबाइन करके इसके दो लीटर बनाएगा। हाँ सर बिल्कुल सही है, एब्सोल्युटली राइट, एब्सोल्युटली राइट, ठीक। हाँ नाम थोड़ा इसका कैजुअल है, ये घर वालों को पता नहीं होगा ना कि इस नाम का कुछ सदियों के बाद यूज किया जाएगा किसी और टर्म के लिए। आइए, एवोगैड्रोस लॉ। एवोगैड्रो लॉ क्या कहता है? दो गैसेस हैं बेटा, इनके टेम्परेचर और प्रेशर सेम है, तो जो इनकी वॉल्यूम की रेशो आएगी, जो इनकी वॉल्यूम की रेशो आएगी वही इनके मोल्स की रेशो आएगी। बता रहा हूं, बता रहा हूं, बता रहा हूं। देखिए एक कंटेनर है और ये कोई दूसरा कंटेनर है, टेम्परेचर एंड प्रेशर सेम, यहां पर ऑक्सीजन है, यहां पर नाइट्रोजन है, इसका टेम्परेचर इसका टेम्परेचर सेम है, इसका प्रेशर इसका प्रेशर सेम है, इसकी वॉल्यूम है फाइव लीटर, इसकी वॉल्यूम है फिफ्टीन लीटर। जो वॉल्यूम की इनकी रेशो आ रही है वही इनके मोल्स की या मॉलिक्यूल्स की रेशो आएगी। सर प्रूफ करके दिखाओ, करते हैं ना, लगाते हैं। PV is equal to nRT। ये लगाई मैंने पहले ऑक्सीजन के लिए, Pressure into volume of oxygen, number of moles of oxygen, R और टी। फिर लगाई मैंने इसके लिए नाइट्रोजन के लिए, pressure into volume of nitrogen, number of moles of nitrogen, R into T. दोनों को डिवाइड कर दिया। प्रेशर से प्रेशर कैंसिल आउट हो जाएगा क्योंकि सेम है, टेम्परेचर से टेम्परेचर कैंसिल आउट हो जाएगा क्योंकि सेम है, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट तो वैसे ही सेम होता है। क्या प्रूव हो गया? जो वॉल्यूम की रेशो है वही नंबर ऑफ मोल्स की रेशो है। वॉल्यूम की रेशो कितनी है? ये 5 है, ये 15 है सर, 1/3। मोल्स की भी रेशो उतनी ही है, मोल्स की भी रेशो उतनी है। हाँ सर 1/3। सर मोल्स तक तो हो गया, मॉलिक्यूल कैसे होगा? मॉलिक्यूल आओ ना, आओ इधर देखो, जब भी आपको मोल्स गिवन होते हैं मॉलिक्यूल्स कैसे निकालते हैं? मॉलिक्यूल्स कैसे निकालते हैं सर? जितने मोल्स गिवन है उसको एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर दो। सिमिलरली नाइट्रोजन के भी फाइंड आउट करने हैं, जितने मोल्स गिवन है उसको एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर दो। क्या ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा? क्या ये भी 1/3 आ गए? बिल्कुल सही कह रहे हैं सर, जो मोल्स की रेशो है, जो वॉल्यूम की रेशो है, जो मॉलिक्यूल्स की रेशो है, तीनों सेम है, तीनों सेम है। मॉलिक्यूल्स की रेशो, मोल्स की रेशो और वॉल्यूम की रेशो तीनों सेम है, same to same, at same temperature and pressure, at same temperature and pressure. आइए क्वेश्चन पढ़िए, एनटीए प्रैक्टिस टेस्ट का ही क्वेश्चन है जी, है ना। एनटीए कहती है कि ये क्वेश्चन आपको जरूर अटेम्प्ट करने चाहिए। एक चैप्टर खत्म होने के साथ हम चैप्टर के साथ साथ ही कर रहे हैं ताकि आपको प्रॉब्लम ना आए बाद में। मॉलिक्यूलर वेट O2 और SO2 का 3264 है, ठीक है। 15 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर दे रखा है एंड 150 mm ऑफ Hg pressure दे रखा है। एक लीटर के अंदर एन मॉलिक्यूल्स हैं O2 के, तो मॉलिक्यूल्स बताइए 2 लीटर के अंदर जब टेम्परेचर और प्रेशर सेम है, अरे वॉल्यूम की रेशो कितनी है? वॉल्यूम की, इसका एक, इसका दो, इसके एक लीटर के अंदर एन मॉलिक्यूल्स हैं तो ये कितने होंगे? टू एन, खत्म, टाटा बाय बाय। यही पूछा हुआ था, जो वॉल्यूम की रेशो है वही मॉलिक्यूल्स की रेशो आएगी, खत्म।
अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है कि ये टू एन कैसे आया तो इसको एक्स रख लो, लो अब आ गया कि नहीं एक्स, क्रॉस मल्टीप्लाई करने पर टू एन, है ना, ठीक। एनटीए प्रैक्टिस टेस्ट का यही। चलिए, दो कंटेनर्स दे रखे हैं, एक है नाइट्रोजन गैस और एक है ओजोन गैस। उनकी वॉल्यूम एक की फाइव लीटर है, एक की ट्वेंटी लीटर है, सेम टेम्परेचर प्रेशर पे। मोल्स की रेशो निकालिए, मॉलिक्यूल्स की रेशो निकालिए, एटम्स की रेशो निकालिए। सर आपने अभी अभी बताया जो मोल्स की रेशो वही होगी जो कि वॉल्यूम की रेशो होगी। वॉल्यूम कितना है? Five by twenty, one by four. Molecule की भी रेशो वही होगी जो मोल्स की होती है वही मॉलिक्यूल्स की होती है। बट एटम्स की कितनी होगी? एटम, हाँ ध्यान से देखना, ध्यान से, इधर आ जाओ, इधर इधर, ओ जिसको नींद आ रही है, आऊं वहीं उड़ाऊं तेरी नींद। अबे एक साल और लगाना पड़ेगा, एक साल सोच समझ के झपकी ले, ये झपकी एक साल महँगी पड़ेगी। As a student what I have felt कि जब मुझे नींद आ रही है पढ़ते टाइम, मैं उठूँगा अपने स्टडी टेबल से, बाहर जाऊँगा, फेस वॉश करके आऊँगा, फिर वापस आऊँगा, फिर पढ़ने बैठूँगा, आधा एक घंटा आराम से निकल जाएगा, फिर नींद आएगी, फिर जाऊँगा। ऐसा एक दो बार करूँगा, नींद गायब भाई साहब। ठीक है, हम जाग रहे हैं सर, हम जाग रहे हैं। जी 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 जी, आइए, मॉलिक्यूल्स की रेशो कितनी है सर? मॉलिक्यूल्स तो आ गए वन बाय फोर। एटम्स की रेशो बताओ, एटम की। अरे लल्लू, एक मॉलिक्यूल के अंदर कितने एटम्स हैं सर? दो, तो वन इंटू टू कर दे। एक मॉलिक्यूल के अंदर कितने एटम्स हैं? थ्री, तो थ्री इंटू फोर कर दे। ले भाई सर जी, टू बाई ट्वेल्व यानी कि one by six, one by six साथ में रख दो ना, बाहर रख दो, पेमेंट हो गया, हम्म, बाहर रख दो। चलिए चलिए चलिए, लो भाई लोग, इक्वल मास दे रखा है। अच्छा, ओ भैंस की आँख, क्या दे रखा है? इक्वल मास दे रखा है, ऑक्सीजन का, हाइड्रोजन का, मीथेन का। अच्छा, वॉल्यूम की रेशो पूछी हुई है। एक चीज सिखा देता हूं, पूरी फिजिकल केमिस्ट्री में काम आएगी।
कभी भी इक्वल मास बोला हो ना, इक्वल मास बोला हो, जिसका भी बोला हो, इनके मोलर मास का लिख देता हूं, कभी भी इक्वल मास बोला हो तो जो मोलर मास होंगे ना गैस, जो भी सब्सटेंस के, उनके एलसीएम को लेना, उनके एलसीएम को लेना इक्वल मास। कैलकुलेशन करना बड़ा आसान हो जाएगा, कैलकुलेशन करना क्या हो जाएगा, बहुत आसान हो जाएगा। आइए आइए क्वेश्चन पढ़ते हैं। इक्वल मास दे रखा है O2 का, H2 का और मीथेन का, ठीक है। आइडेंटिकल कंडीशंस है, टेम्परेचर प्रेशर सेम है, वॉल्यूम की रेशो पूछी हुई है। अरे मोल्स की रेशो निकाल लो, जो मोल्स की रेशो होगी, जो मोल्स की रेशो होगी वही वॉल्यूम की रेशो होगी, वही वॉल्यूम की रेशो। मोलर मास O2 का 32, हाइड्रोजन का 2, मीथेन का 16। अरे कौन है ऐसा जो कह रहा है मुझे एलसीएम निकालना नहीं आता? चलें फिर क्लास फोर्थ में दोबारा चलें। ओ भाई, इन तीनों का जो एलसीएम है क्या वो 32 ही आएगा? तो बस निकाल ले मोल, सब निकाल ले मोल्स। जो मोल्स की रेशो वही वॉल्यूम की रेशो। मोल्स कैसे निकालूंगा? मोल्स कैसे निकालूंगा? Mass by molar mass. Moles कैसे निकालूंगा? Mass by molar mass. Moles कैसे निकालूंगा? Mass by molar mass. Sir ये हो गया 1, ये 16, ये 2, 1 16 2, 1 16 2, 1 16 2, ये रहा option number B, option number B, ठीक है, ठीक है जी। आइए बात करते हैं एम्पिरिकल फॉर्मूला के बारे में। सर एम्पिरिकल फॉर्मूला होता क्या है? किसी भी मॉलिक्यूल के मॉलिक्यूलर फॉर्मूला का सबसे सिंपलेस्ट रेशो, सबसे सिंपलेस्ट फॉर्मूला कह सकते हैं हम। जैसे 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 आओ आओ इधर आओ इधर आओ इधर आओ, मान लीजिए सी सिक्स एच ट्वेल्व लिखा हुआ, ये है मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। क्या है ये? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। शॉर्ट फॉर्म में लिखूंगा MF, C six H twelve. Sir इसका इंपेरिकल फॉर्मूला कैसे निकालेंगे? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला में जितने भी एटम्स हैं उसको सबसे बड़े इंटीजर से डिवाइड कर दो, सबसे बड़े इंटीजर से डिवाइड कर दो। जल्दी जल्दी बताओ, 6 और 12 को <clears throat> कौन से सबसे बड़े इंटीजर से डिवाइड किया जा सकता है? सर सिक्स से। सिक्स के टेबल पे ये भी आता है, ये भी आता है, ये तो ये कहलाएगा इसका एम्पिरिकल फॉर्मूला, ये कहलाएगा इसका एम्पिरिकल फॉर्मूला। मॉलिक्यूलर फार्मूला लिखो, जितने सबसे बड़े इंटीजर से डिवाइड किया जा सकता है डिवाइड कर दो, आपके पास आ जाएगा एम्पिरिकल फार्मूला। सर एक और, एक और आना करते हैं ना, ये है मॉलिक्यूलर फार्मूला। बताओ सिक्स, ट्वेल्व एंड सिक्स सबसे बड़े कौन से इंटीजर से डिवाइड किया जा सकता है? सर सिक्स से डिवाइड किया जा सकता है। सिक्स के टेबल में ये भी आता है, ये भी आता है, ये भी आता है। सिक्स के टेबल में ये वन पे आता है, ये टू पे आता है, ये वन पे आता है। सर ये रहा एम्पिरिकल फार्मूला, ये रहा एम्पिरिकल फार्मूला। ठीक, और भी कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं हमने। ईथेन का मॉलिक्यूलर फार्मूला ये है, टू से डिवाइड कर दिया, टू के टेबल में ये भी आता है, ये भी आता है। इसको सिक्स से डिवाइड कर दिया, इसको फाइव से डिवाइड कर दिया, इसको वन से डिवाइड कर दिया। सर अमोनिया के केस में इंपेरिकल फार्मूला और मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है, बिल्कुल सेम है, वन से मल्टीप्लाई किया हुआ यानी कि इसके केस में हमें फाइव से मल्टीप्लाई करना है, इसके केस में हमें सिक्स से मल्टीप्लाई करना है, इसके केस में हमें टू से, सॉरी थ्री से मल्टीप्लाई, टू से मल्टीप्लाई करना है, के आ जाएगा। सर इंपेरिकल फॉर्मूला हम फाइंड आउट कैसे करेंगे? ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा। मैंने तीन अलग अलग एलिमेंट्स ले लिए, तीन क्या, दो, चार, कुछ भी हो सकते हैं, मैंने तीन रखे, ए बी सी। इनकी परसेंटेज आपको दे रखी है Q R S, mass percentage है, ए की क्यू है, बी की आर है, एस की, सी की एस है। इनका atomic mass, gram atomic mass ये है एम एन ओ। सबसे पहले दोनों को डिवाइड कर दो, सबसे पहले परसेंटेज को और ग्राम एटॉमिक मास को डिवाइड कर दो। क्यू को एम से, आर को एन से, एस को ओ से। ठीक, कोई ना कोई वैल्यू आ जाएगी, कोई ना कोई वैल्यू आ जाएगी। बेटा सारे एलिमेंट्स की परसेंटेज दे रखी होगी, सबका ग्राम एटॉमिक मास पता होगा, आप इनको डिवाइड कर दीजिए। डिवाइड कर दिया सर, कुछ ना कुछ वैल्यू आएगी। हाँ सर, ए मान लो आया, बी आया, सी आया, डिवाइड इट बाय स्मॉलेस्ट।
डिवाइड करने पर इसको ए आया, बी आया, सी आया। Let A is smaller than B और सी, तीनों में से जो सबसे छोटा है उससे डिवाइड करना है। मैंने मान लिया कि ए सबसे छोटा है तो सबको ए से डिवाइड कर दो, ए से डिवाइड कर दो, ए से डिवाइड कर दो। Now convert it into integers, खत्म, टाटा बाय बाय। परसेंटेज को एटॉमिक मास से डिवाइड करो, जो भी वैल्यू आए उसमें सबसे छोटे से डिवाइड कर दो, खत्म भाई, ठीक है। यही दो स्टेप करने हैं, पहले परसेंटेज को ग्राम एटॉमिक मास से डिवाइड करो, फिर जो भी इनमें से छोटा है ए बी सी में से जो भी वैल्यू छोटी है उनमें से तीनों को डिवाइड कर दो, इंटीजर में कन्वर्ट कर देना, इंटीजर में कन्वर्ट कर देना, ठीक। क्या ये लाइन यहां से क्लियर हो गई है? बट फिर भी मैं एक बार दोबारा बता देता हूं। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या आएगा? इंपेरिकल फॉर्मूला को किसी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यहां पर इंपेरिकल फॉर्मूला को किससे मल्टीप्लाई करूंगा? टू से, तो ये आ जाएगा। यहां पर इंपेरिकल फॉर्मूला किससे मल्टीप्लाई करूंगा? सिक्स से, तो ये आ जाएगा। इंपेरिकल फॉर्मूला को फाइव से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आ जाएगा। इंपेरिकल फॉर्मूला को वन से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आ जाएगा। तो ये था पहला पॉइंट, इंपेरिकल फॉर्मूला कैसे फाइंड आउट करेंगे। सेकंड, अभी अभी बताया मॉलिक्यूलर फॉर्मूला किसके बराबर होगा? इंपेरिकल फॉर्मूला को किसी इंटीजर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा? किसी इंटीजर से। मैंने उसका नाम एक्स रख दिया, कुछ भी हो सकता है। सर ये एक्स निकलेगा कैसे? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला का जो मास होगा और जो इंपेरिकल फॉर्मूला का मास होगा, इंपेरिकल, इंपेरिकल फॉर्मूला का मास, दोनों को डिवाइड कर दीजिएगा, दोनों को डिवाइड कर दीजिएगा, ठीक है, दोनों को डिवाइड कर दीजिएगा, आपके पास x की वैल्यू आ जाएगी। नहीं सर मुझे एक्सप्लेन करके दिखाओ कि वाकई ऐसे आएगा, कर लेते हैं ना, आओ ना। C six H twelve O six, ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, इसका मास निकालना आता है। हाँ सर वही ग्राम मॉलिक्यूलर मास जैसे निकालते थे, वन एटी आएगा सर। ये इंपेरिकल फॉर्मूला है, इसका मास आएगा निकाल के फिर वही one into twelve, two into one, one into sixteen निकालना आता है, वो थर्टी आएगा। देखो भाई एक्स आया कि नीचे, ये ऊपर वन एटी मॉलिक्यूलर फॉर्मूला का मास, नीचे इंपेरिकल फॉर्मूला का मास, क्या सिक्स आ गया? क्या वाकई ऐसा था? इसको सिक्स से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आ जाएगा। सर कुछ क्वेश्चन हो जाए इन पे तो मजा आ जाए। आइए पहला क्वेश्चन आपके सामने पेशे खिदमत है, एनटीए के प्रैक्टिस टेस्ट का क्वेश्चन है। एक कार्बन का कंपाउंड है जिसमें कार्बन भी है और ऑक्सीजन भी है, ठीक है, उसका मोलर मास दे रखा है 290, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला का मास दे रखा है 290, एक कार्बन है एक ऑक्सीजन है।
जब उसको एनालाइज किया पाया गया 50% मास है हर एक दोनों एलिमेंट का, कार्बन भी 50% और ये ऑक्सीजन भी कितना 50%। मॉलिक्यूलर फार्मूला बताइए, पहले एम्पिरिकल फार्मूला निकालूंगा, बताओ भाई कैसे कैसे निकालेंगे। सर अभी अभी तो आपने बताया था परसेंटेज को एटॉमिक मास से डिवाइड कर देंगे, परसेंटेज को एटॉमिक मास से डिवाइड कर देंगे। बैटरी भी डाउन हो गई है, बट भाई की बैटरी डाउन नहीं हुई है, आ? और तुम्हारी भी नहीं होनी चाहिए। <coughs> ये जो यहां पर चल रहा है, अगर आपको ना पता हो तो ये तुम्हारे लिए ही चल रहा है, ठीक है। <coughs> सब लोग आईडी शेयर करो। अब शर्म कर ले भाई, शर्म कर ले भाई, थोड़ी थोड़ी कर ले भाई। परसेंटेज को एटॉमिक मास से डिवाइड करेंगे भाई। परसेंटेज क्या है? 50 कार्बन की, एटॉमिक मास है 12, ऑक्सीजन की बताओ 50, एटॉमिक मास है 16, 4 पॉइंट समथिंग आएगा, ये 3 पॉइंट समथिंग आएगा, बट थोड़ा कैलकुलेशन कैलकुलेशन कर लेते हैं ताकि टाइम बच जाए। 50 को 12 से 4.16, ऑक्सीजन वाला क्या था 50 को 16 से 3.125, जो दोनों छोटे हैं उनमें से डिवाइड कर दो। सर 4.16 को भी डिवाइड करेंगे 3.125 से, सर 1.33 आ जाएगा, और इसको भी 3.125 से सर 1 आ जाएगा। अब दोनों को इंटीजर में कन्वर्ट करना है, बताओ भाई कैसे करूं, कैसे करूं? सर 3 से मल्टीप्लाई कर दो, 3 से, इसको भी 3 से मल्टीप्लाई करो अप्रॉक्सीमेटली 4 आ जाएगा, इसको भी 3 से मल्टीप्लाई करो अप्रॉक्सीमेटली 3 आ जाएगा। C four O three, C four O three, ये सी फोर ओ थ्री। ओए ये तो अभी इंपेरिकल फॉर्मूला आया, इंपेरिकल फॉर्मूला, इंपेरिकल आया भाई, इंपेरिकल। आपसे मॉलिक्यूलर पूछा हुआ है, सॉरी हाँ, ये तो इंपेरिकल आया, इंपेरिकल आया, मॉलिक्यूलर पूछा हुआ है। सर मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता था, इंपेरिकल फॉर्मूला को एक्स से मल्टीप्लाई करते थे, एक्स से, और एक्स किसके बराबर आएगा? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला का mass divided by empirical formula का मास। निकालना इंपेरिकल फॉर्मूला का मास, फोर इंटू ट्वेल्व, एक कार्बन का ट्वेल्व होता है, चार का फोर इंटू ट्वेल्व, तीन ऑक्सीजन का थ्री इंटू सिक्सटीन, फोर्टी एट, और ये भी फोर्टी एट और ये भी फोर्टी एट, नाइन्टी सिक्स करना भाई, थ्री आएगा, हाँ थ्री आएगा, थ्री करना जरा मॉलिक्यूलर फार्मूला। इंपेरिकल फार्मूला को एक्स से मल्टीप्लाई कर दो, एक्स थ्री आया, C twelve O nine, C twelve O nine, ये रहा ऑप्शन नंबर 1। इंपेरिकल फार्मूला ये था, बट मॉलिक्यूलर फार्मूला।
आगे बढ़े, ये करो। इंपेरिकल फॉर्मूला इतना है, मॉलिक्यूलर वेट इतना है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला पूछा हुआ है। फिर भाई मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होता है? Empirical formula multiplied by x, x निकाल लो। मॉलिक्यूलर वेट 180 दे रखा है, इंपेरिकल फॉर्मूला का निकालो, निकालना जरा। कार्बन का 12, दो हाइड्रोजन का दो, एक ऑक्सीजन का 16, सर ये 30 आ जाएगा, 30, 6 आ गया, तो कर दो फिर सी एच टू ओ को 6 से मल्टीप्लाई कर दो, C six H twelve O six, C six H twelve O six. आगे बढ़े, लो भाई एनटीए प्रैक्टिस टेस्ट का क्वेश्चन है और करिए, मैं भी करता हूं। एक आयनिक कंपाउंड है, उसमें मोल्स की रेशो कैटायन टू एनायन दे रखी है। ये कैटायन और एनायन, कैटायन कितना दे रखा है बाबू? 1 और एनायन 2। अच्छा, एटॉमिक मास मेटल और नॉन मेटल का, बेटा ऑब्वियसली मेटल इलेक्ट्रॉन लूज करता है, ये कैटायन का दे रखा है, ये इलेक्ट्रॉन गेन करता है, ये एनायन का दे रखा है। ठीक है, करेक्ट स्टेटमेंट बताइए। Molecular mass of the compound is 176, पता नहीं, निकाल के देख लेते हैं, इतना तो पता है, एक कैटायन है, दो एनायन है। निकालो भाई इसका मॉलिक्यूलर मास, एक कैटायन है, 1 into one thirty eight plus two into nineteen, one thirty eight और थर्टी एट, हाँ वन सेवेंटी सिक्स, हाँ सर ये सही है। नहीं नहीं, मॉलिक्यूलर मास थोड़ा आएगा, फॉर्मूला मास आएगा, फॉर्मूला मास, क्योंकि आयनिक कंपाउंड है ना, आयनिक ग्राम फॉर्मूला मास आएगा, ग्राम फॉर्मूला मास, फॉर्मूला आयनिक है ना, आयन है, आयन है, आयन है। अच्छा क्वेश्चन है, देखो एनटीए प्रैक्टिस टेस्ट में पहला ऑप्शन यही लगा के आ जाते बच्चे। अबे मॉलिक्यूल तो कोवलेंट कंपाउंड का होगा ना, ये तो आयनिक कंपाउंड है ना, आयनिक, आयनिक का तो ग्राम फॉर्मूला मास होगा, ग्राम फॉर्मूला मास होगा। मैं यहां पर ग्राम लिख दूंगा तो ग्राम फॉर्मूला मास हो गया, ग्राम हटा दूंगा तो फॉर्मूला मास हो गया। अच्छा क्वेश्चन है ये आपसे। अरे ये तो परसेंटेज पूछ लिए सोडियम सल्फेट में, परसेंटेज तो आज पढ़ा ही है हमने जी, परसेंटेज निकालनी है सोडियम की, तो ऊपर मास किसका आएगा? सोडियम का, नीचे सोडियम सल्फेट का, इंटू हंड्रेड। निकालो निकालो जल्दी जल्दी करो। परसेंटेज ऑक्सीजन की निकालनी है, ऊपर मास ऑक्सीजन का, नीचे एन ए टू एस, वही total total into hundred. Sir sulphur की भी निकाल लो, अबे इन दोनों को ऐड करके हंड्रेड से माइनस कर देना, सल्फर की आ जाएगी। नहीं सर फिर भी निकालो, अरे टाइम पास मत करेंगे, फायदे में रहेंगे, बट करना चाहो कर लो। चलो सोडियम का मास बताओ, सोडियम का सर 23, सल्फर 32, ऑक्सीजन 16। बताओ भाई सोडियम का। सर दो सोडियम है इसमें, तो टू इंटू ट्वेंटी थ्री, नीचे total molar mass two into twenty three, thirty two और ये फोर इंटू सिक्सटीन, नाइन्टी सिक्स और फोर्टी सिक्स कितना होता है, नाइन्टी सिक्स और forty six, one forty two into hundred. Oxygen का फोर इंटू सिक्सटीन, सिक्सटी फोर, नीचे तो वन फोर्टी टू ही रहेगा इंटू हंड्रेड। सल्फर का थर्टी टू, नीचे तो वही रहेगा one forty two into hundred. Solve कर लेंगे इसे, सॉल्व कर लेंगे। भाई मैं एक बात बता दूं, जिनको थोड़ी सी भी प्रॉब्लम हो, एक क्वेश्चन आप करेंगे होमवर्क में, जिनको थोड़ी सी भी प्रॉब्लम हो, जिनको लगे ओहो हम ना सर कर नहीं पा रहे, अब ना मजा नहीं आ रहा, कोई टेंशन नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। ऐसा बहुत सारे बच्चों को neet के एग्जाम से एक दिन पहले भी लगेगा, ऐसा लगेगा, बहुतों को लगेगा। मैं ये तो नहीं चाहता कि आपको लगे, बट बहुतों को लगेगा, ठीक है। ऐसा आपके कहने से धरती रुकती नहीं है, ये चलती ही रहेगी, चलती ही रहेगी। अगले दिन neet का एग्जाम होगा ही होगा, बच्चे उसमें सेलेक्ट होंगे ही होंगे और उसमें से रिजल्ट आएगा ही आएगा। आपका जब मन करे, आज से पांच सात दस साल बाद आप आइएगा, हम स्वागत करेंगे आपका umeed 2034 में। मैं ही पढ़ाता हुआ मिलूंगा, ठीक है, या तो फिजिकल या ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक, मैं ही मिलूंगा, यही मिलूंगा, यही इधर ही अपन इधर, तब बशर्ते आपका मन करे, है ना भैया। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है, चलिए, है ना। ये एक क्वेश्चन होमवर्क में करिएगा, एनटीए प्रैक्टिस टेस्ट में है। अब हमारे टॉपिक बचे हैं दो, एक है कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स और एक वो छोटा सा टॉपिक है सिग्निफिकेंट फिगर वगैरह, यानी कि कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स ही बची हैं, ठीक है। मैं आप लोगों को दूसरा ब्रेक दे रहा हूं, ठीक है, ताकि किसी ने अगर डिनर ना किया हो मेरे जैसे गरीब की तरह, क्योंकि अपन ने भी डिनर नहीं किया, अभी अभी डिनर आया है, मैं भी डिनर कर लूं, ठीक है। आप लोग भी फेस वॉश करिए, वॉक लीजिए फाइव टू टेन मिनट्स का, ठीक है। ब्रेक मैं दस पंद्रह बीस मिनट का दे रहा हूं, ठीक है। कुछ अच्छा सा गाना वाना सुनिए, ठीक है। वापिस आइए मुंह धो के, है ना। किस्मत को अगर बदलना है तो मुंह पे चमकी हुई जो धूल मिट्टी और नींद है उसको हटाना ही पड़ेगा, ठीक है। फेस वॉश करो, वापिस आओ, मैं इधर मिलता हूं आप लोगों को। टेन थर्टी हुए, मैं टेन फिफ्टी पे मिलता हूं आपको, टेन फिफ्टी पी एम, ठीक है, मिलते हैं। और कसम खा के जाना कि वापस जरूर आना है, नहीं तो अगले साल वापस आना पड़ेगा। मर्जी आपकी है, अभी वापस आना है या अगले साल वापस आना है, वो मर्जी आपकी है।
लो भाई जवानों, आ गए हम लोग वापस, है ना, क्लास को शुरुआत करने के लिए, क्योंकि छोटा सा टॉपिक हमारा बचा हुआ है, दैट इज कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स, और साथ में क्या है वो सिग्निफिकेंट फिगर्स एंड ऑल है। तो आओ फिर शुरू करते हैं क्लास को, शुरू करते हैं क्लास को। आया नहीं अभी तक, टाइम लेगा, कोई बात नहीं। हम्म, थोड़ा आगे कर दो, थोड़ा पीछे चल रहा है शायद। हम्म, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए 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 चलिए। <clears throat> सबसे पहली बात, कॉन्सेंट्रेशन टर्म में हमें पढ़ना है सॉल्यूशन किसे कहते हैं। सॉल्यूशन कैसे कहते हैं भाई साहब? सॉल्यूशन के अंदर होते हैं दो या दो से ज्यादा कंपोनेंट। एक होता है सॉल्वेंट, एक होता है सॉल्यूट। सॉल्वेंट वो होता है जिसमें चीजों को डिसॉल्व किया जाता है, सॉल्यूट वो होता है जो जिस चीज को आपने डिसॉल्व किया है। जैसे नमक वाला पानी, पानी जिसमें नमक को डिसॉल्व किया जा रहा है, पानी जो होगा वो सॉल्वेंट होगा, और जो नमक होगा वो क्या होगा, सॉल्यूट होगा। सॉल्वेंट को मैं throughout this concentration term A से डिनोट करूंगा, इसको बी से डिनोट करूंगा।
अगर मैंने कहीं पर लिखा है एन ए, एन का मतलब आपको पता ही है नंबर ऑफ मोल्स किसके, ए के, दैट इज सॉल्वेंट के। मोल्स किसके, सॉल्वेंट के। सर वो कैसे फाइंड आउट करेंगे? भाई वो तो उसके बड़े सारे तरीके हैं sir, mass by molar mass, molecule by Avogadro number, volume by अगर गैस की है एनटीपी एसटीपी पे डिवाइडेड बाय 22.4, वो तो डिपेंड करेगा। ये है mass of A by molar mass of A, this is mass of A by molar mass of A. अगर कहीं पे लिखा हुआ है एन बी तो क्या मतलब है? एन का मतलब तो पता ही है सर मोल्स, बी का मतलब है कि वो सॉल्यूट के हैं। फिर भाई सॉल्यूट के भी मोल्स फाइंड आउट करने के कई तरीके हो सकते हैं, मास की टर्म में, पार्टिकल्स की टर्म में, है ना, किसी भी चीज, मैं मास की टर्म में लिख देता हूं। इसका मतलब है मास या वेट ऑफ बी, केमिस्ट्री में मास और वेट सेम होते हैं, divided by molar mass of B, mass of B divided by molar mass of B. ठीक, करें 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 करें। आइए सबसे पहली कॉन्सेंट्रेशन टर्म पढ़ते हैं, दैट इज मोलैरिटी। क्या है मोलैरिटी? सर मोलैरिटी होती क्या है? ऊपर आएंगे मोल्स ऑफ सॉल्यूट, नीचे आएगी volume of solution in litre. कितने मोल सॉल्यूट के एक लीटर में प्रेजेंट होंगे, कितने मोल सॉल्यूट के एक लीटर ऑफ सॉल्यूशन के अंदर होंगे। ये एक लीटर सॉल्यूशन है, इसके अंदर कितने मोल सॉल्यूट के डाल रखे हैं, वही मोलैरिटी है, वही मोलैरिटी है। ठीक है, मान लीजिए फोर मोल्स सॉल्यूट के दो लीटर ऑफ सॉल्यूशन में प्रेजेंट हैं, तो बताओ मोलैरिटी कितनी होगी? मोलैरिटी कितनी होगी? दो लीटर के अंदर चार मोल्स हैं तो एक लीटर के अंदर कितने होंगे? एक के अंदर कितने होंगे सर? फोर बाय टू, दो होगा बिल्कुल। मान लीजिए नाइन मोल्स सॉल्यूट के थ्री लीटर में प्रेजेंट है, तब मोलैरिटी कितनी होगी? तब मोलैरिटी कितनी होगी? तीन लीटर में नौ मोल्स हैं तो एक लीटर में कितना होगा? नाइन डिवाइडेड बाय थ्री। तीन रुपए की नाइन कैंडीज आती हैं, एक रुपए की कितनी आएंगी? Nine divided by three comes out to be three. यही है मोलैरिटी। क्या मैं मोलैरिटी को ऐसे भी लिख सकता हूं? मोल्स का फॉर्मूला सॉल्यूट का यही लिखा था, मास बाय मोलर मास। मान लीजिए वॉल्यूम सॉल्यूशन की, वॉल्यूम सॉल्यूशन की लीटर की जगह मिलीलीटर में दे रखी है या सेंटीमीटर क्यूब में दे रखी है, बात एक ही है, बात एक ही है, बात एक ही है।
वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन मिलीलीटर में दे रखी है या सेंटीमीटर क्यूब में दे रखी है, उसको लीटर में कन्वर्ट करना करेगा, थाउजेंड से डिवाइड करूंगा, वो ऊपर चला जाएगा, वो ऊपर चला जाएगा। यूनिट क्या होता है सर मोलैरिटी का? ऊपर मोल्स, नीचे लीटर, मोल्स पर लीटर। इसको मोलर भी बोलते हैं या कैपिटल एम भी बोलते हैं, मोलर भी बोलते हैं या कैपिटल एम भी बोलते हैं। मोलर या कैपिटल एम। जल्दी जल्दी मोलैरिटी निकालिए। फोर मोल सॉल्यूट के एक लीटर सॉल्यूशन में है तो मोलैरिटी कितनी होगी? ऊपर मोल सॉल्यूट के नीचे वॉल्यूम सॉल्यूशन की, सर फोर आएगी। ट्वेल्व मोल्स टू लीटर में प्रेजेंट है तो मोलैरिटी कितनी होगी? ऊपर मोल सॉल्यूट के नीचे वॉल्यूम सॉल्यूशन के लीटर में, six molar. Twenty seven moles nine litre में प्रेजेंट है तो मोलैरिटी कितनी होगी? ऊपर मोल सॉल्यूट के नीचे वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन लीटर में, सर थ्री मोलर आएगा, ये आएगी मोलैरिटी। क्या ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं? यस, ऊपर मोल सॉल्यूट के रखने हैं, नीचे वॉल्यूम सॉल्यूशन की रखनी है लीटर के अंदर। सर ये देखिए, ये वाला क्वेश्चन करते हैं, ये neet का ही PYQ है। 6.02 into ten raised power twenty molecules of urea present है 100 ml ऑफ सॉल्यूशन में। आपसे कॉन्सेंट्रेशन पूछी हुई है, आंसर मोलैरिटी में दे रखा है तो मोलैरिटी पूछी हुई है। ऊपर मोल सॉल्यूट के नीचे वॉल्यूम सॉल्यूशन की लीटर में। बताओ भाई नंबर ऑफ मोल्स कैसे निकालूंगा? सर नंबर ऑफ मोल्स निकालने का फॉर्मूला था एक तो मास बाय मोलर मास, वो यहां पे लग नहीं सकता क्योंकि मास नहीं दे रखे, मॉलिक्यूल दे रखे हैं, तो फिर पार्टिकल लगा लो। ऊपर मॉलिक्यूल्स, नीचे एवोगैड्रोस नंबर, सर नीचे थाउजेंड बच जाएगा बस, तो नंबर ऑफ मोल्स आ गया वन बाय थाउजेंड। वॉल्यूम लीटर में रखनी है, कितनी दे रखी है? हंड्रेड एम एल दे रखा है। सर इसको लीटर में करना है, कभी भी लीटर मिलीलीटर को लीटर में करना होता है तो थाउजेंड से डिवाइड कर देते हैं, सर वन बाई टेन आ जाएगा, सर पॉइंट वन आ जाएगा। बिल्कुल सही कह रहे हैं जी, ये रखा हमने पॉइंट वन, सॉल्व करेंगे इसे, ये पॉइंट से पॉइंट कैंसिल आउट हो जाएगा, वन बाई हंड्रेड, इसको ten raised power minus two भी बोल सकते हैं, पॉइंट जीरो वन भी बोल सकते हैं। अब वो देख लेते हैं कि आंसर ये रहा, पॉइंट जीरो वन दे रखा, हो सकता है आंसर ये दिया होता है, ये दिया होता है, ये बात तो एक ही है, बात तो एक ही है, ठीक है। बढ़िया बढ़िया बढ़िया।
<clears throat> नेक्स्ट, अगला है फॉर्मेलिटी। नाम से ही पता चल रहा है मैं खाली फॉर्मेलिटी के लिए हूँ यहाँ। बिल्कुल, जो भी चैट बॉक्स में जिन्होंने चैट बॉक्स को टेंडर बना रखा है वो भी इस साल neet 2024 सिर्फ फॉर्मेलिटी के लिए ही दे रहे हैं। जी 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 ठीक है, आइए आइए। फॉर्मेलिटी और मोलैरिटी में कोई फर्क नहीं है, बस जब सॉल्यूट आयनिक कंपाउंड होता है, जब सॉल्यूट आयनिक कंपाउंड होता है, जब सॉल्यूट आयनिक कंपाउंड होता है तब हम मोलैरिटी को फॉर्मेलिटी बोल देते हैं, तब हम मोलैरिटी को फॉर्मेलिटी बोल देते हैं। जब सॉल्यूट आयनिक कंपाउंड होता है, आयनिक कंपाउंड यानी कि मोलर मास की जगह यूज ग्राम फॉर्मूला मास, निकालने का तरीका सेम ही है, निकालने का तरीका सेम ही है, तो हम उसको फॉर्मेलिटी बोल देते हैं, फॉर्मेलिटी बोल देते हैं। ऊपर मास नीचे ग्राम फॉर्म। निकालने का तरीका वही है, जैसे मोलर मास निकालते थे वैसे ही ग्राम फॉर्मूलर, फॉर्मूला मास भी निकालते हैं, कोई फर्क नहीं है। वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन लीटर में होगी तो ऊपर थाउजेंड नहीं आएगा, मिलीलीटर में होगी तो आपको पता ही है थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा, डिनोमिनेटर को किसी से डिवाइड करते हैं तो ऊपर चला जाता है। ठीक है, आइए, कितने ग्राम NaOH के लगेंगे जो कि डिसॉल्व करने हैं, यानी कि ये सॉल्यूट है, यानी कि ये सॉल्यूट है, इसको B से लिखा जाएगा, इसका मास निकालना है। ठीक है, डिसॉल्व टू मेक 100 ml, अच्छा वॉल्यूम दे रखी है ml में 100 ml of 0.1 molar NaOH solution. Molarity भी बोल सकते हो या फॉर्मेलिटी भी बोल सकते हो, क्योंकि सॉल्यूट पानी में डालने के बाद आयनिक ही होगा, तो मोलैरिटी बोलो फॉर्मेलिटी बोलो, दोनों सेम है, दोनों सेम है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ग्राम फॉर्मूला मास दे रखा है जीएफएम 40 ग्राम, करो भाई करो। सर फॉर्मेलिटी का फॉर्मूला होगा डब्ल्यू बी एम बी, वॉल्यूम अगर एम एल में है तो ऊपर 1000 आएगा। बताओ भाई फॉर्मेलिटी कितनी दे रखी है? सर 0.15। मोलैरिटी और फॉर्मेलिटी दोनों सेम है, कोई फर्क नहीं है, ये हमें निकालना है मास। मोलर मास दे रखा है, हाँ वो 40, फॉर्मूला मास या मोलर मास बात एक ही है। वॉल्यूम एमएल में कितनी दे रखी है? 100। लो सर सॉल्व हो गया ये क्वेश्चन।
तो डब्ल्यू बी कितना आ जाएगा? पॉइंट वन फाइव को <clears throat> फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, पॉइंट सिक्स ग्राम आ जाएगा। कितना आ जाएगा? पॉइंट सिक्स ग्राम आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, मोलैलिटी किसे बोलते हैं? अच्छा, मोलैरिटी क्या होती थी? Moles of solute in one litre of solution. ये क्या है? Moles of solute in one KG of solvent. वहां वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन थी लीटर में, यहां पर मास ऑफ सॉल्वेंट है किलोग्राम में। यहां पर क्या है? मास ऑफ सॉल्वेंट है किलोग्राम में। ठीक है, मोलैलिटी क्या होगी? ऊपर मोल्स ऑफ सॉल्यूट, नीचे mass of solvent in kilogram, mass of solvent in kilogram. ऊपर मोल्स ही रहेंगे, नीचे मास ऑफ सॉल्वेंट है। पता ना इसको कैसे लिख सकते हैं? तो मोल्स को ऐसे लिख सकते हैं। और अगर मास ऑफ सॉल्वेंट ग्राम में दिया हुआ है, ग्राम में, तो बताओ किलोग्राम में कैसे करेंगे? कोई भी चीज अगर ग्राम में दे रखी होती थी, किलोग्राम में निकालनी होती, थाउजेंड से डिवाइड करते हैं, थाउजेंड से डिवाइड करते हैं, वो ऊपर चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। सर इसका यूनिट क्या हो जाएगा? यूनिट, ये मोल है, ये केजी है, मोल पर केजी, या जिसको मोलल भी बोलते हैं, या स्मॉल एम से भी लिखा जाता है। तीनों में से कोई भी चीज हो सकती है। मोलैरिटी में ऊपर मोल्स थे, यहां पर भी मोल्स हैं, वहां पर नीचे वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन थी लीटर में, यहां पर मास ऑफ सॉल्वेंट है किलोग्राम में। क्या है? मास ऑफ सॉल्वेंट है किलोग्राम में। <clears throat> अरे तुमने मुझे बताया नहीं कि मोलैलिटी और मोलैरिटी दोनों डिफरेंट मीनिंग होता है। हाँ, ये तुम्हारे कोई दोस्त जैसा ही है जिसका पढ़ाई लिखाई से कोई लेना देना नहीं है। अबे तुझे बताया था, बट तू तो लगा हुआ था जब वही मेट में, उसी पिक्चर का है ना। हाँ देख ले, वो भी नहीं मिली, और तुझे मोलैलिटी और मोलैरिटी का डिफरेंस भी नहीं पता चला अभी तक। चलिए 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 चलिए, ठीक है, <clears throat> आइए शुरू करते हैं, शुरू करते हैं, है ना। मैं जानता हूं आजकल तुम थोड़े नाराज तो होगे, क्योंकि अभी अभी इनकी एक्स इनके पास से गुजरी थी और इनको भाव भी नहीं दिया। दुख तो हुआ होगा मैं जानता हूं, बट तुम गाना गाना कौन से वाला, आओगे जब तुम साजना, हाँ बस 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 बस, है ना। बहुत सारे चिन्ने चिन्ने लोगों ने वो वीडियो देख लिया होगा, है ना। <clears throat> शुरू करते हैं जी, शुरू करते हैं, शुरू करते हैं। <clears throat> गर्मी लग रही है बहुत ज्यादा।
<clears throat> गर्मी लग रही है, टेम्परेचर कम करो इसका। मोलालिटी ऑफ यूरिया सॉल्यूशन, ठीक है, यूरिया सॉल्यूशन की मोलालिटी के बारे में बात हो रही है, जिसमें यूरिया कितना डाल रखा है, डिसॉल्व किया हुआ है, तो ये सॉल्यूट होगा। इसका मास कितना दे रखा है बेटा, 0.01 gram, is added to 0.3 decimetre of water at STP। Volume of water दे रखी है, निकालनी मोलालिटी है, बात यहां पर वॉल्यूम की हो रही है। डेसीमीटर क्यूब और लीटर सेम होते हैं, डेसीमीटर क्यूब और लीटर सेम होते हैं। सर मिलीलीटर में कन्वर्ट कर लो, 1000 से आ जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे। सर मोलालिटी में हमें ऊपर तो मोल्स ऑफ सॉल्यूट रखने हैं, नीचे मास ऑफ सॉल्वेंट रखना है। Sir mass of solvent gram में होगा तो ऊपर 1000 आ जाएगा, किलोग्राम में होगा तो ऊपर 1000 नहीं आएगा। बट सर हमें तो वॉल्यूम दे रखी है, मास कैसे निकालेंगे? कोई बात नहीं यार, क्या हम सबको डेंसिटी ऑफ वाटर पता है? That is 1 gram पर एम एल, यस। तो क्या मास ऑफ वाटर जिसे डब्ल्यू ए बोलेंगे हम लोग, that is volume into density, volume into density. हाँ सर, लो सर मास भी आ गया, रखो फिर वैल्यू। सोच क्या रहे हो? अरे सोच क्या रहे हो, इसका मोलर मास निकालोगे तो 60 आएगा, 60 रखो वैल्यू। मोल्स कैसे रखोगे? Mass, molar mass, mass of solvent 300 और ऊपर 1000। अब सॉल्व करना है तुम्हारा काम। ये दो जीरो से दो जीरो गए, ये भी गया, ये भी गया, one by three hundred. One by three कितना होता है? Point three three into ten raised पर माइनस टू, यानी कि point double zero double three, यही होगा। है कोई? अरे कौन सा है, कुछ गड़बड़ कर दिया क्या? हाँ सर आपने 6 के ऊपर ध्यान नहीं दिया शायद, है ना? 6 के ऊपर ध्यान नहीं दिया ना, 6 के ऊपर ध्यान नहीं दिया गलती से। <clears throat> क्या कर दिया, दोबारा करूँ कैलकुलेशन। दो जीरो से कौन सी दो जीरो कैंसिल आउट हुई थी? ये हुई थी शायद, फिर एक ये कैंसिल आउट हुआ था। हाँ वन बाई, हाँ वन बाई एटीन है ये, वन बाई एटीन है ना, हाँ वन बाई एटीन है, सही सही सही। कौन सा आएगा ये वन बाई एटीन?
ये आएगा point zero five five five, ऐसे चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, है ना। कैसे लिख सकते हैं इसको, कैसे लिख सकते हैं इसको? ए होगा, ए बाई वन बाई एटीन, हंड्रेड नहीं होगा, वन बाई एटीन ही होगा, <clears throat> वन बाई एटीन होगा, यही होगा। वन बाई एटीन हंड्रेड कहाँ से आ गया? अच्छा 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 अच्छा, हम्म, ठीक है, ठीक है, हम्म, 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 ठीक है, ठीक है, सही कहना, सही कहना है ना, दो बार वो डबल जीरो कर दिया वो। आइए शुरू करते हैं नेक्स्ट वाला, है ना। कैलकुलेशन देख लेना आप, कैलकुलेशन देख लेना, मेरे ख्याल से ए होगा, बट एक बार देख लेना। वन बाई एटीन होता है point zero five, point zero five into ten minus two, हाँ ठीक है, हाँ सही है, सही है, यही है, यही आंसर है, यही आंसर है, सही है। <clears throat> मोल फ्रैक्शन, नाम से पता चल रहा है, मोल्स को फ्रैक्शन की फॉर्म में लिखना है। फ्रैक्शन का मतलब होता है एक चीज न्यूमिनेटर में होगी, एक डिनोमिनेटर में होगी। मोल फ्रैक्शन को ऐसे भी लिखा जाता है काई, या एक्स की टर्म्स में भी लिखा जाता है। ऐसे लिख लो या ऐसे लिख लो, अगर किसी की याद नहीं आ रही तो ऐसे, याद आ रही है तो फिर ऐसे, है ना। सर ये आपने क्या लिखा है? ये तो लिखा है मोल फ्रैक्शन। ए का मतलब है किसकी? सॉल्वेंट की। सर ये मोल फ्रैक्शन होती क्या? अभी अभी तो बोला ये एक फ्रैक्शन है, रेशो है, जिसकी मोल फ्रैक्शन फाइंड आउट कर रहे हो उसके मोल्स ऊपर आएंगे डिवाइडेड बाय टोटल मोल्स, उसके मोल्स ऊपर आएंगे divided by total moles. Mole fraction solvent की फाइंड आउट करोगे तो ऊपर सॉल्वेंट के मोल्स, नीचे टोटल मोल्स है। सर मान लीजिए मोल फ्रैक्शन सॉल्यूट की फाइंड आउट कर रहे हैं, ये क्योंकि बी लिखा हुआ है तो सॉल्यूट है, ए लिखा होगा तो सॉल्वेंट, अभी अभी बताया दस पंद्रह मिनट पहले। जिसकी मोल फ्रैक्शन फाइंड आउट कर रहे हो उसके मोल्स बेटा ऊपर आएंगे, सॉल्यूट की फाइंड आउट कर रहे हो तो सॉल्यूट के ऊपर आएंगे, नीचे आएंगे टोटल मोल्स। <clears throat> अगर ये बाइनरी सॉल्यूशन है, बाइनरी का मतलब सिर्फ दो कंपोनेंट है इसमें, एक ए और एक बी, तो दोनों की मोल फ्रैक्शन को ऐड करके वन आएगा, दोनों की मोल फ्रैक्शन को ऐड करके वन आएगा। करके भी देख सकते हो, इन दोनों को ऐड करोगे डिनोमिनेटर में भी Na प्लस एनबी आएगा, न्यूमिनेटर में भी Na प्लस एनबी आएगा, दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे तो क्या बच जाएगा? वन। क्या बच जाएगा? वन बच जाएगा। ठीक है, दूसरी बात, किसी एक की मोल फ्रैक्शन पता चल जाए, दूसरे की फाइंड आउट करनी है तो वन में से सब्ट्रैक्ट कर दो। मान लो ये पॉइंट टू है, ये पॉइंट टू है, तो ये कितना होगा, वन में से पॉइंट टू गया पॉइंट एट, ये पॉइंट टू फाइव है तो ये कितना होगा, वन में से पॉइंट टू फाइव गया पॉइंट टू सेवन फाइव। ठीक, एक और बात, जो मोल फ्रैक्शन की रेशो होती है वही मोल्स की रेशो भी होती है। सर प्रूफ करो, ये रहा प्रूफ, इसको इससे डिवाइड कर दो, ऊपर ये रखो नीचे ये रखो, क्या ये दोनों कैंसल आउट हो जाएंगे? यस सर, आ गया N B over N A, yes sir. ये जो मोल फ्रैक्शन होती है ये यूनिट लेस होती है, is unit less as it is a ratio, क्योंकि ये एक रेशो है, ठीक, रेशो। सर अगर ट्राईवैलेंट सॉल्यूशन, इसका मतलब तीन कंपोनेंट होंगे उसमें, chi A, chi B, chi C. Chi A होगा N A divided by N A plus N B plus N C, यहां पर भी एन सी और आ जाएगा। काई सी भी होगा N C divided by N A plus N B plus N C, तब chi A plus chi B plus chi C one होगा, है ना। बट हमें बाइनरी सॉल्यूशन ही आएगा जनरली। <clears throat> क्वेश्चन देखिए, तीन मोल वाटर में एक मोल शुगर को डाला है, तो बताइए मोल फ्रैक्शन बताइए वाटर की और शुगर की। वाटर की निकालनी है तो ऊपर मोल्स आएंगे वाटर के, divided by total moles three plus one. Sir ये आ गया three by four point seven five. Mole fraction किसकी निकालनी है अब? शुगर की निकालनी है। सर वैसे वन में से इसे सब्ट्रैक्ट कर दो तब भी आ जाएगी, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बट अगर वैसे भी फाइंड आउट करनी है, शुगर की फाइंड आउट करनी है, तो शुगर के moles divided by total moles point two five. Sir एक और क्वेश्चन, बिल्कुल 138 ग्राम ऑफ इथाइल अल्कोहल, ये रहा ethyl alcohol, mixed with 72 gram of water, ठीक है। रेशो निकालनी है मोल फ्रैक्शन की इथाइल अल्कोहल टू वाटर। अच्छा मोलर मास दे रखे हैं आपको, रेशो निकालनी है मोल फ्रैक्शन की। जस्ट अभी अभी मैंने बताया जो मोल फ्रैक्शन की रेशो होती है वही नंबर ऑफ मोल्स की रेशो होती है, वही नंबर ऑफ मोल्स की रेशो होती है। नंबर ऑफ मोल्स कैसे निकालेंगे sir? That is mass by molar mass. यहां पर भी भाई mass divided by molar mass, denominator को किसी से भी डिवाइड करते हैं ऊपर चला जाता है, ये थ्री पे जाएगा, ये फोर पे जाएगा, थ्री रेशो फोर हो जाएगा, ये रहा three ratio four, three ratio four.
मास परसेंटेज या वेट परसेंटेज या इसको W बाय डब्ल्यू बी बोलते हैं, W बाय डब्ल्यू बी बोलते हैं, ठीक है। सर ये होगा क्या हो, मान लीजिए, मान लीजिए, मान लीजिए, ये देखिए, ये एक कोई कंटेनर है, इसके ऊपर लिखा हुआ है थर्टी परसेंट, कोई भी सॉल्यूट हो सकता है, अब वो मुझे नहीं पता कौन सा होगा, मान लेते हैं एच एन ओ थ्री है बाय मास। तो इसका मतलब पता क्या है, जो परसेंटेज का मतलब होता है, बताओ परसेंटेज का मतलब क्या होता है। <clears throat> मान लो किसी के थर्टी मार्क्स आए आउट ऑफ हंड्रेड, तो थर्टी मार्क्स आए हैं आउट ऑफ हंड्रेड, यहां पर भी वही है, thirty of solute present in hundred of solution. But sir solute का क्या, सॉल्यूट का मास है, वॉल्यूम है, कोई और चीज है, ये सिंपल तरीके से आपको बता रहा हूं। कभी भी ऐसा कुछ लिखा होगा, ये ऊपर वाला यूनिट होगा सॉल्यूट का, नीचे वाला यूनिट होगा सॉल्यूशन का। W बाय W का मतलब है सॉल्यूट का यूनिट भी आपको मास में रखना है, सॉल्यूशन का यूनिट भी आपको मास में ही रखना है। यानी कि ये ग्राम में है तो ये भी ग्राम में होगा, ये किलोग्राम में है तो ये भी किलोग्राम में होगा। तो थर्टी परसेंट बाय मास का मतलब है thirty gram of solute present in hundred gram of solution, present in hundred gram of solution, hundred gram of solution, ठीक। मास परसेंटेज ऑफ, मान लो किसी की भी निकालनी है, ए की निकालनी है, तो ऊपर मास ए का, नीचे मास सॉल्यूशन का, इंटू हंड्रेड। नहीं सर बी की निकालनी है, बी की, अरे तो भाई ऊपर मास बी का रख लियो यार, ये कैसी बातें कर रहे हो तुम भी ना, नीचे मास सॉल्यूशन का। पता है ना ए क्या है सॉल्वेंट, बी क्या है सॉल्यूट, ये मास परसेंटेज सॉल्यूट की निकाली है, ये सॉल्वेंट की निकाली है। अगर कभी भी सीधा परसेंटेज बाय मास दे रखी हो ग्राम पर एमएल में और डेंसिटी दे रखी हो, sorry mass percentage by gram हो गई, सॉरी मास परसेंटेज परसेंटेज बाय मास होगी ग्राम में, ग्राम में, और मोलैरिटी और डेंसिटी सॉल्यूशन की दे रखी हो, सीधा मोलैरिटी फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर कभी भी परसेंटेज बाय मास दे रखी हो, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन दे रखी हो और मोलैरिटी निकालनी हो, सीधा फॉर्मूला ये लगा सकते हैं, सीधा परसेंटेज बाय मास जितनी भी होगी, 10%, 20%, 30%, 49% जितनी भी होगी, into density into 10 divided by M B, divided by M B. सीधा है ये रिलेशन, डेरिवेशन वगैरह कुछ करना नहीं है आपको, सीधा परसेंटेज बाय मास जितनी दे रखी है उसको डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन इंटू 10 से मल्टीप्लाई करो, डिवाइड कर दो मोलर मास ऑफ सॉल्यूट से, मोलर मास, आपको सीधा मोलैरिटी पता चल जाएगी। चार चीजें दे रखी हैं, 1 2 3 4, चार में से कोई तीन दे रखी होंगी, चौथी पूछी होगी, जनरली ये, ये और ये दिया होता है, ये पूछा होता है। सर क्वेश्चन ये रहा, molarity of HNO3 in a sample which has a density of, density दे रखी है 1.4 ग्राम पर ml and mass percentage, mass की परसेंटेज भी दे रखी है, परसेंटेज बाय मास 63%। आपसे मोलैरिटी पूछा हुआ है, अभी अभी तो बताया सर, जितना परसेंटेज बाय मास है into density into 10 divided by molar mass, divided by molar mass, जो कितना दे रखा है 63, 60 सीधे 60 कैंसिल आउट हो जाएगा, 14 एम आ जाएगा, 14 एम आ जाएगा, ठीक, 14 14 14, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। <coughs> नेक्स्ट है परसेंटेज बाय वॉल्यूम। जैसे मास परसेंटेज निकाली है वैसे वॉल्यूम परसेंटेज निकालेंगे। मान लीजिए किसी कंटेनर के ऊपर लिखा हुआ है ऐसे 25% सॉल्यूट, पता नहीं कौन सा होगा, मान लेता हूं HCl, पर लिखा हुआ है बाय वॉल्यूम, या जिसको V बाय V भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? V बाय V, मतलब वही है, क्या लिखा हुआ है 25% लिखा हुआ है, तो 25 of solute present in 100 of solution. किसी के 25% आते हैं तो हम यही बोलते हैं ना, 25 मार्क्स आए हैं out of 100। But sir volume का, वॉल्यूम का कुछ, सॉरी, इसका सॉल्यूट का कोई यूनिट होगा, सॉल्यूशन का कोई यूनिट होगा, बिल्कुल जी। ये देखिए, ये अगर एमएल में है, ये सॉल्यूट का यूनिट है, बोला था न्यूमरेटर वाला, और डिनोमिनेटर वाला सॉल्यूशन का यूनिट है। सॉल्यूट का यूनिट भी वॉल्यूम भी होगा तो सॉल्यूशन का यूनिट भी वॉल्यूम में होगा। बेटा ये अगर एमएल रखा है तो ये भी एमएल होगा, ये लीटर रखा है तो लीटर होगा, सेंटीमीटर क्यूब रखा है सेंटीमीटर क्यूब होगा, डेसीमीटर क्यूब रखा है डेसीमीटर क्यूब होगा।
सर वॉल्यूम परसेंटेज कैसे निकालते हैं? मान लो एक ही निकालनी है तो वॉल्यूम ऑफ ए, जिसकी परसेंटेज निकालनी है उसको ऊपर रखो, नीचे टोटल को ही रखो, मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। नहीं सर मुझे ए की नहीं निकालनी, बी की निकालनी है, ए सॉल्वेंट है बी सॉल्यूट है, तो ऊपर सॉल्यूट की वॉल्यूम रखो, नीचे सॉल्यूशन की वॉल्यूम रखो, जैसे हमेशा परसेंटेज निकालते हैं यार। क्या लिखा हुआ है? You are beautiful, thank you, and never forget that you are talented, thank you, amazing and wonderful. अबे एंड में गर्ल लिख दिया, अबे बकवास कर दिया, पूरा मूड खराब कर दिया यार तुमने तो है। मैं सोच रहा हूं मेरी तारीफ के कसीदे पड़े जा रहे हैं, अबे यहां पर तो तुम लड़की पटा रहे हो। अबे मेरे को लगा मेरी तारीफ हो रही है, मैंने ऐसा पूरा पढ़ लिया भाई। बेटा तुम्हारी बात हमें बिल्कुल पसंद नहीं आई है ना, पूरा मूड खराब करके रख दिया। <laughs> आइए आइए आइए, है ना, रात के साढ़े ग्यारह बजे भी लौंडियाबाजी करने से बाज नहीं आ रहे भाई तुम। बस थोड़ी सी शर्म कर लो भाई, थोड़ी शर्म कर लो। मेरे को लग रहा कहीं तो कॉमर्स और आर्ट्स वाले भी आए होंगे, कह रहे चश्मा सा लगा रखा, बंदा सही लग रहा है, है? चले इसकी क्लास में जरा, क्योंकि लड़की तो चाहे कॉमर्स की हो, साइंस की हो, आर्ट्स की हो, जिंदा होनी चाहिए तुम्हारे लिए। इनकी क्वालिटी यही है भाई, जिंदा हो, सांसें चलती हुई होनी चाहिए, है ना। हाँ मोए मोए कर दिया यार, मूड खराब कर दिया यार तुमने। चलिए चलिए आइए बात करते हैं परसेंटेज बाय स्ट्रेंथ। बेटा परसेंटेज बाय स्ट्रेंथ को W बाय वी से भी लिखा जाता है। फिर वही बात, ये किसका यूनिट है? सॉल्यूट का। ये किसका यूनिट है? सॉल्यूशन का, सॉल्यूशन का। आपने कभी लाइफ में हॉस्पिटल में अगर कोई एडमिट हुआ होगा अनफॉर्चुनेटली, वहां पे जाके देखा होगा सोडियम क्लोराइड का पॉइंट नाइन परसेंट सॉल्यूशन दिया जाता है, डब्ल्यू बाई वी होता है, परसेंटेज बाय स्ट्रेंथ होता है। ऑस्मोटिक प्रेशर ऑफ ब्लड को मेंटेन करने के लिए, बेसिकली ब्लड प्रेशर को मेंटेन करने के लिए, ब्लड प्रेशर को, है ना। चलिए चलिए देखिए जरा, मान लीजिए किसी <clears throat> कोई भी सॉल्यूट है, पता नहीं ऐसे लिखा हुआ है, ट्वेंटी फोर परसेंट सॉल्यूट है कोई, मान लेते हैं एन ए सी एल, उसका मतलब है twenty four of solute present in hundred of solution.
अरे सर यूनिट बताओ ना, 24 क्या? ये रहा सॉल्यूट का यूनिट मास में होगा, सॉल्यूशन का यूनिट वॉल्यूम में होगा, यानी कि अगर ये ग्राम है तो ये एमएल में होगा। थोड़ा अच्छे तरीके से लिख दूं इसको, 100 एमएल, 100 एमएल। मान लीजिए परसेंटेज स्ट्रेंथ पूछी हुई है सॉल्यूट की, अगर ये ग्राम में है तो ये एमएल में है, क्लियर, ठीक है। बट ये बताइए, ये बताइए अगर ये किलोग्राम में है, अगर ये किलोग्राम में है तो बताइए इसका यूनिट क्या होगा। देखें जरा कितना आपका बता पाते हैं आप, ठीक है। ये किलोग्राम में है तो फिर इसका यूनिट क्या होगा, ये ग्राम है तो ये एमएल है, मान गए, ठीक है। परसेंटेज स्ट्रेंथ ऑफ सॉल्यूट क्या होगा, ऊपर फिर वही स्ट्रेंथ है तो ऊपर मास होगा, नीचे वॉल्यूम होगा, इंटू हंड्रेड इंटू हंड्रेड, ठीक। अबे लीटर कहने वालों, एक लीटर पानी लो, वो चुल्लू भर से तो बेटा ज्यादा ही होगा, उसमें बेटा इकट्ठे है ना, सामूहिक खुदकुशी कर रहे हो बेटा, सामूहिक खुदकुशी एक लीटर पानी में। अबे ये सीजीएस है, अबे तुम लोगों ने फिजिक्स भी नहीं पढ़ रखी बे केमिस्ट्री के साथ साथ। हाँ निशा ने सही बताया, मीटर क्यूब होगा, मीटर क्यूब, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ वॉल्यूम का ऐसा यूनिट, अगर इसका ऐसा यूनिट लूंगा तो उसका भी तो ऐसा यूनिट लूंगा। क्वेश्चन करेंगे, question. Find molality of 20% W by V अगर डेंसिटी दे रखी है, अगर डेंसिटी दे रखी है। पहले इस लाइन का मतलब बताओ सर, इसका मतलब है 20 gram of glucose present in, अब इंग्लिश में पढ़ेंगे हम, present in 100 ml of solution. Okay sir, हमें फाइंड आउट करनी है मोलालिटी। क्या फाइंड करनी है? अंग्रेजों भारत छोड़ो, जल्दी जल्दी बताओ मोलालिटी। करो करो जल्दी करो, तुम करोगे तो देश आजाद होगा, जल्दी जल्दी चल जल्दी बताओ भाई। हाँ W B, W B that is mass of solute 20 दे रखा। ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है C six H twelve O six, molar mass होता है 180। सर 180 नहीं नहीं 180, बान 180। डब्ल्यू ए बताइए, डब्ल्यू ए हो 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 सर डब्ल्यू ए नहीं दे रखा है, कोनो बात की फिक्र नहीं।
क्या मुझे, क्या मुझे मास ऑफ सॉल्यूशन दे रखा है? मास ऑफ सॉल्यूशन, क्या वो mass of solvent plus mass of solute होता है? Yes sir. Mass of solution. Sir मुझे वॉल्यूम दे रखी है, डेंसिटी दे रखी है, हाँ तो निकल जाएगा ना मास, वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, ये मुझे निकालना है और ये भी दे रखा है 20। ओके सर, 200 में से 20 जाएगा, फिर क्या आएगा सर? फिर आएगा 180। यस, 180 नहीं 180। अबे सही किया ना सब, अच्छा कोई गड़बड़ी हो जाए, नहीं सब सही है जी। 189। अब सॉल्व तुम करोगे वो है तुम्हारा काम, ठीक। English needs to learn you, yes. बहुत सारी कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स हमने पढ़ ली, mole fraction, molarity, molality, formality, और कौन सी पढ़ी अभी अभी, percentage by mass, percentage by volume, percentage by strength, ठीक है। टेम्परेचर चेंज करने से कौन सी कॉन्सेंट्रेशन टर्म पे इफेक्ट पड़ता है और किस पे इफेक्ट नहीं पड़ता है, हमेशा याद रखिएगा वॉल्यूम, क्या बोला मैंने, वॉल्यूम टेम्परेचर के साथ चेंज होती है, वॉल्यूम टेम्परेचर के साथ चेंज होती है, मास कभी भी टेम्परेचर के साथ चेंज नहीं होता, ठीक है। आपने HCl लिया, वो लिया आपने मान लेते हैं 5 लीटर, ठीक। अगर उसे श्रीनगर में रखोगे जहां पर अभी बहुत ठंड है, या उसे गुजरात में रखोगे जहां पर अभी बहुत गर्मी है, तो आप देखेंगे उसकी वॉल्यूम चेंज हो जाएगी। किस क्या चेंज हो जाएगी? वॉल्यूम, क्योंकि वॉल्यूम टेम्परेचर के साथ चेंज हो जाती है, बट उसका मास चेंज नहीं होगा, उसका मास चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो जिन जिन कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स में वॉल्यूम है, जिन जिन कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स में वॉल्यूम है वो टेम्परेचर के साथ चेंज हो जाएंगी, जिनमें वॉल्यूम नहीं है वो टेम्परेचर के साथ चेंज नहीं होंगी। बताओ भाई जल्दी जल्दी, क्या मोलैरिटी टेम्परेचर के साथ चेंज होगी? टेम्परेचर के साथ चेंज होगी? यस। मोलैलिटी सर इसमें मोल्स बाय मास है, यानी कि कहीं वॉल्यूम है ही नहीं। टेम्परेचर के साथ चेंज होगी? नो। फॉर्मेलिटी क्या टेम्परेचर के साथ चेंज होगी? Yes, number of moles divided by volume था, तो आंसर आएगा यस। मोल फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन क्या टेम्परेचर के साथ चेंज होगा? मोल्स डिवाइडेड बाय मोल्स था, मोल्स मास से ही आते हैं, तो आंसर आएगा नो। और बताओ, और परसेंटेज बाय मास, सर नाम से पता चल रहा है मास है इसमें, आंसर आएगा no. Percentage by volume, answer आएगा यस, वॉल्यूम इन्वॉल्व है ना। परसेंटेज बाय स्ट्रेंथ, सर इसमें भी वॉल्यूम इन्वॉल्व है, वॉल्यूम जहां पर भी वॉल्यूम इन्वॉल्व हो जाएगी वो टेम्परेचर के साथ चेंज हो जाएगी। ठीक है जी। कोई चैट बॉक्स में अलख पांडे सर का नाम लेके लिख रहा है मैं आपकी सैलरी काट लूंगा। तुम्हें पता है एक आध बार ऐसे ही मैं पढ़ा रहा था लाइव में और सच में अलख सर आए थे, है ना। मुझे पता नहीं चला, मैंने ऐसे लगा, मेरे को लगा कोई स्पैमर होगा यार, मैंने ध्यान ही नहीं दिया। क्लास के बाद सर ने मैसेज किया हुआ था, कह रहे सर मैंने आपको क्लास में मैसेज कर रहा था, आपने पढ़ा ही नहीं। मैं सर मैंने तो पढ़ा ही नहीं सर। आइए असर्शन रीजनिंग करते हैं। असर्शन, लड़कों आज का टारगेट है कि लीडर बोर्ड पे जरूर आना है। आओ फिर आ जाओ, शुरू हो जाओ। मोलैरिटी टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं करती, मोलैलिटी करती है। अबे उल्टा लिखा हुआ है, मोलैरिटी करती है, मोलैलिटी नहीं करती। मोलैरिटी और molality both on the depend only on the number of moles, नहीं, मोल्स डिवाइडेड बाय वॉल्यूम है इसके केस में, मोल्स डिवाइडेड बाय मास है। दोनों ही फॉल्स लग रहे हैं मेरे को तो। हाँ, दोनों फॉल्स हैं, दोनों फॉल्स हैं, दोनों फॉल्स हैं, सही कह रहे हैं हम, दोनों फॉल्स हैं भाई। मोलैरिटी टेम्परेचर पे डिपेंड करती है, मोलैलिटी नहीं करती। पहली वाली तो उल्टी लिखी हुई है, दूसरा लिखा हुआ है मोलैरिटी सिर्फ मोल्स और मोलैलिटी मोल्स पे नहीं यार, that is moles divided by volume, moles divided by mass of solvent. तो ऑब्वियसली मोल्स के साथ साथ वॉल्यूम और मास पे भी डिपेंड करता है। ऑप्शन नंबर डी है सही आंसर, ऑप्शन नंबर डी। 90% बच्चे अभी भी सही आंसर दे रहे हैं। क्या बात है भाई, क्या बात है। ये कौनो बढ़िया बढ़िया नाम लिख रही हो तुम, इनका प्रोनाउंसिएशन कैसे करते हैं वे?
आइए बात करेंगे हम, रिलेशन है, डेरिवेशन हमें नहीं करना है, हमें सीधा और सीधा रिलेशन पता होना चाहिए मोलैलिटी का और मोल फ्रैक्शन का। पूछा सीधा जाएगा ये मोलैलिटी और मोल फ्रैक्शन का relation, that is chi B over chi A into M A into thousand. खत्म, टाटा बाय बाय। क्वेश्चन आएगा कैसे? मोल फ्रैक्शन दे रखी होगी, मोलैलिटी पूछी होगी, या उल्टा मोलैलिटी दे रखी होगी, मोल फ्रैक्शन पूछी होगी, तभी ये रिलेशन लगाना है। मोलैलिटी दी होगी, मोल फ्रैक्शन पूछी होगी, मोल फ्रैक्शन दी होगी, मोलैलिटी पूछा होगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन देखिए। 5.2 मोलल एक्वस सॉल्यूशन दे रखा है मिथाइल अल्कोहल का, मोल फ्रैक्शन पूछी हुई है। देखिए मोलैलिटी दे रखी है, मोल फ्रैक्शन पूछी हुई है, मोलैलिटी दे रखी है, मोल फ्रैक्शन पूछी हुई है, पूछी हुई है। करिए मोलैलिटी 5.2, मोल फ्रैक्शन पूछी हुई है। क्या मैं काई ए को 1 माइनस काई बी लिख सकता हूं? Yes sir. Chi A plus chi B किसके बराबर था? 1 के इक्वल था, तो काई ए किसके बराबर होगा? 1 माइनस काई बी। और M A, M A, M A, M A, molar mass of solvent, अबे एक्वा सॉल्यूशन, हाँ ये रहा, ये रहा सॉल्वेंट, पानी है पानी, और पानी का मोलर मास आप सबको पता है 18 होता है, 18। चलिए सॉल्व कर लो अब यार इसे ना। 5.2 को 18 से, फिर 5.2 को 18 से, फिर काई बी और उधर 1000 काई बी। ओए होए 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 होए, पहले इसको पूरा मल्टीप्लाई कर दिया, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया। 52 को 18 से, ऐसे कर लेता हूँ। 52 को 20 से करना, 1040, उस 1040 में 104 माइनस करना, करो ना, 936, सही कह रहे हो, गलत तो नहीं कह रहे कहीं तुम? तो फिर ये हो जाएगा 936 का मतलब है 93.6, यहां पर भी 93.6। अबे कहीं गलत तो नहीं बता दिया मुझे तुमने? सर आपने खुद ही बताया है 93.6। ये इधर आएगा तो 1093.6 हो जाएगा। तो सॉल्व कर लो यार। अब ये 100 होता और ये 1100 होता, नहीं 1100 होता, ये 100 होता 1100 होता, वन बाई इलेवन आता। वन बाई इलेवन कितना होता है?
One by eleven, one by eleven, हाँ point zero eight point zero nine, ये आंसर है मेरे ख्याल से, ये आंसर है मेरे ख्याल से। कहते हो तो मैं सॉल्व करके आपको दिखा देता हूँ, बट आंसर यही है मेरे ख्याल से, थिंक विदाउट इंक से किया है तो आंसर यही है, बट फिर भी आप कहते हो 93.6 डिवाइडेड बाय 1093.6, 0.0855 वही है जी, 0.086 बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल। इतनी कैलकुलेशन तो पेन बिना उठाए हो जानी चाहिए, बट फिर भी मैं क्रॉस वेरीफाई कर रहा हूँ ताकि कोई प्रॉब्लम ना रह जाए। ये क्वेश्चन कहाँ से आ गया? <clears throat> ये भी होमवर्क में करिएगा। ये एक्चुअली पिछले टॉपिक का क्वेश्चन था, गलत जगह पे आ गया, तो ये भी होमवर्क में करिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। रिलेशन है मोल फ्रैक्शन में और मोलैरिटी में। किसमें? मोलैरिटी। गलती से यहां पर आर एल लिख दिया गया है, बट आएगा आर आर। सीधा फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, आपको डेरिवेशन नहीं करना है, फॉर्मूला सीधा पूछा जाएगा और उसी के ऊपर न्यूमेरिकल बेस्ड होगा। काई बी ओवर काई ए, वॉल्यूम अगर एम एल में है तो 1000 और साथ में एन ए। मोल फ्रैक्शन दे रखी होगी, मोलैरिटी पूछी होगी, उल्टा भी हो सकता है, मोलैरिटी दे रखी हो, मोल फ्रैक्शन पूछी हो, ठीक है, ठीक है, सीधा सीधा। आइए, अबे क्वेश्चन दोबारा आ गया, कैसे रिपीट हो रहे हैं क्वेश्चन, कॉपी क्या कर रखा है? अच्छा पेज दो बार आ गया होगा गलती से। Okay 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 okay, ये रहा। फिर इसको भी, इसका मतलब डिलीट करना है क्योंकि पेज दो बार आया गया होगा। ये रहा क्वेश्चन, हाँ ये करिए जी। कोई एक्वस सॉल्यूशन है जिसमें काई भी दे रखा है, मोल्स ऑफ वाटर भी दे रखे हैं, वॉल्यूम भी दे रखी है, मोलैरिटी पूछा हुआ है, मोलैरिटी देख रहे हैं, मोल फ्रैक्शन दे रखा है और आपसे मोलैरिटी पूछा हुआ है। काई ए किसके बराबर आ जाएगा sir? 1 minus chi B. Number of mole solvent के कितने दे रखे हैं? वाटर के, वाटर के 21 है, और वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन लीटर में दे रखी है कितनी? 3 लीटर। निकालो भाई सर, मोलैरिटी का फॉर्मूला है chi B over chi A, volume litre में है तो ऊपर 1000 नहीं आएगा, मिली लीटर में होती तो 1000 आता।
रखो भाई साहब वैल्यू जल्दी जल्दी रखेंगे। वॉल्यूम लीटर में three, N A twenty one, seven point से पॉइंट कैंसिल आउट, सेवन से सेवन कैंसिल आउट, थ्री आ जाएगा, थ्री। रिलेशन सीधा पूछा गया है मोलारिटी, मोलालिटी और डेंसिटी का। हम लोगों को जो डेरिवेशन मैंने नहीं कराए हैं वो हमें करने भी नहीं है। तीन चीजें हैं, एक है मोलारिटी, मोलालिटी, डेंसिटी। तीनों में से कोई दो चीजें दे रखी होंगी, तीसरी पूछी होगी, तीसरी पूछी होगी। So molarity is equal to molality into density, one plus M M B by thousand, M B by thousand. Molarity is equal to molality into density, one plus molality into molar mass of solute divided by thousand. इन तीनों चीजों में से कोई दो चीजें दे रखी होंगी, तीसरा फाइंड आउट करना होगा। सीधा एज इट इज आप ये फॉर्मूला लगा सकते हैं। क्वेश्चन इसके ऊपर ये रहा, एक एक्वस सॉल्यूशन है यानी कि वाटर सॉल्वेंट है, इथेनॉल का ये सॉल्यूट है, डेंसिटी दे रखी है, मोलैरिटी भी दे रखी है, मोलैलिटी पूछी हुई है, फिर वही मोलैरिटी दे रखी है, डेंसिटी दे रखी है, मोलैलिटी पूछा हुआ है। सीधा फॉर्मूला आप लगा सकते हैं, इसी से आंसर आ जाएगा। मोलैरिटी कितनी दे रखी है, टू, मोलैलिटी पूछी हुई है, डेंसिटी कितनी दे रखी है, one point zero two five into molality, one plus M, M M M है molality, M B forty six, sir one point zero two five M, नीचे एलसीएम लूंगा तो थाउजेंड, यहां पर क्या आ जाएगा थाउजेंड, यहां पर फोर्टी सिक्स, डिनोमिनेटर में को किसी चीज से डिवाइड करते हैं वो ऊपर चला जाता है, बन गया टू। One point zero two five M को थाउजेंड से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये कैंसिल आउट ही हो जाना है पॉइंट हटने पर, बट फिर भी चलो लिख दिया थाउजेंड प्लस फोर्टी सिक्स, सर कर दीजिए क्रॉस मल्टीप्लाई, टू को करूंगा थाउजेंड से टू थाउजेंड, टू को करूंगा फोर्टी सिक्स से ninety two, one zero two five M, तो two thousand is equal to one zero two five, ये भी एम था ना, एम एम, हाँ, ये नाइन्टी टू उधर जाके माइनस होगा तो आ जाएगा नाइन थर्टी थ्री, तो एम किसके बराबर आ गया टू थाउजेंड बाय नाइन थर्टी थ्री, साफ पता चल रहा है टू पॉइंट समथिंग होगा, two point something, two point something, oh but two point भी दे रखा है और नन ऑफ दीज भी दे रखा है। भाई साहब ये तो सॉल्व करना पड़ेगा फिर, क्योंकि आंसर ये भी हो सकता है, ये भी तो हो सकता है, ये भी तो हो सकता है। टू थाउजेंड को डिवाइड करेंगे nine double three, two point one four, हाँ यही है जी, यही है, यही है, ठीक है, two point one four, two point one four, ठीक है जी, ठीक है जी। क्लास कब खत्म होगी? चैप्टर खत्म होने पे ही क्लास खत्म हो जाएगी। तो ऐसा नहीं होगा कि चैप्टर खत्म हो जाएगा क्लास चलती रहेगी, बेटा ये भी खत्म हो जाएगी, ये भी खत्म हो जाएगी, खत्म। <clears throat> डाइल्यूशन इक्वेशन, मार्केट से कई ऐसी चीजें होती हैं। चलो पहले डेली लाइफ का एक एग्जांपल लेते हैं। जैसे पेप्सी है ना, पेप्सी, पेप्सी मार्केट से लाते हैं, आप क्या करते हैं ना, बस उसको ओपन करते हैं और गटक कर पी जाते हैं, है ना, बिल्कुल। बट कई ऐसी चीजें होती हैं मार्केट से जो बहुत ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में मिलती हैं आपको। किसमें मिलती हैं? कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में मिलती हैं। उनको आप घर पे लाते हैं, उनको थोड़ा सा निकालते हैं, उसमें पानी डालते हैं, ठीक है, वो डाइल्यूट हो जाता है, ठीक है, फिर आप उसे पीते हैं। सर एग्जाम्पल, अरे रूह अफ़ज़ा, रूह अफ़ज़ा को मार्केट से लाते हो, ढक्कन खोल के मुंह के साथ थोड़ा लगा लेते हो उसे। हाँ आज कुछ तूफानी करते हैं बट इतना भी तूफानी थोड़ा करना है, ठीक है। आप क्या करते हो, रूह अफ़ज़ा ले, लेके आते हो मार्केट से, उसमें से थोड़ा सा बाहर निकालते हो, एक गिलास में डालते हो उसे थोड़ा सा, दस एम एल, बीस एम एल, पचास एम एल, फिर उसमें पानी डालते हो और डाइल्यूट करके उसे आप पीते हो। ऐसा ही है ना। अबे ये विस्की का एग्जाम्पल कौन ले रहा भाई, थोड़ी थोड़ी शर्म करो, आर्ट्स वाली हरकतें ना करें, ठीक है, इधर ध्यान दें। आइए टॉपिक पर वापस चलते हैं। ऐसा ही केमिकल्स के केस में भी होता है। मार्केट से जो केमिकल मिलते हैं, मान लीजिए एचसीएल, वो हमेशा कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में मिलते हैं, तो उनको आप लैब में लेके आएंगे, उनमें से थोड़ा सा बाहर निकालेंगे, फिर उसको डाइल्यूट करेंगे और बनाएंगे डाइल्यूट सॉल्यूशन। फिर वही आप यूज करेंगे उसे एक्सपेरिमेंट करने में। हाँ, बट उसको पीना नहीं है रूह अफ़ज़ा की तरह। पता चले सर आपने बोला था रूह अफ़ज़ा डाइल्यूट करके पीना है, सर ऐसे ही मैं एचसीएल मार्केट से लाया, मैंने डाइल्यूट किया और मैंने उसे पी लिया, बस फिर बेटा अगले जन्म में मुलाकात होगी, अगले जन्म में करनी पड़ेगी एमबीबीएस। हाँ, पीना नहीं है उसे, पीना नहीं है, ठीक है। तो आइए किसी भी कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन से, ठीक है, कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन से डाइल्यूट बनाना के लिए हम यूज करते हैं डाइल्यूशन इक्वेशन। क्या यूज करते हैं? डाइल्यूशन इक्वेशन। इसे बोलते हैं डाइल्यूशन इक्वेशन। एम वन क्या है? Molarity of concentrated solution, molarity of concentrated solution, concentrated solution, ठीक। इसको स्टॉक सॉल्यूशन भी बोलते हैं, बोलते नहीं है तू आजा बस, मैंने तेरे लिए स्टॉक रखा हुआ है। हाँ, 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 ये वही है, वही कॉन्सेंट्रेटेड है ना। बोलते नहीं है दोस्त कि तू आजा, घर पे रूह अफ़ज़ा पड़ा हुआ है, है तेरे, तेरे, तेरे हिस्से का स्टॉक मैंने रखा हुआ है, तू आजा, उसको डाइल्यूट करके तेरे को पिला देंगे। हाँ, रूह अफ़ज़ा की बात हो रही है यहाँ पे, आइए आइए आइए, ठीक है। नेक्स्ट, ये क्या है? वॉल्यूम ऑफ कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन। वही वही जब अपने दोस्त के यहाँ जाओगे वो रूह अफ़ज़ा निकाल के नहीं देगा तुम्हें, दस एम एल, बीस एम एल, तीस एम एल, ये वही है, वही है, वही है, वही है। अच्छा अच्छा अच्छा, फिर तुम कहोगे अरे पागल, ऐसे थोड़ा पीऊंगा मैं रूह अफ़ज़ा, इसको डाइल्यूट कर, पानी डाल इसमें, है ना, बर्फ बर्फ डाल दे थोड़ी सी। हाँ, तो ये है वॉल्यूम ऑफ डाइल्यूट सॉल्यूशन। पानी डालने के बाद, बर्फ डालने के बाद जब ग्लास पूरा भर जाता है, ठीक है, ये वो वाली वॉल्यूम है, ये वो वाली वॉल्यूम है, ठीक है। और ये मोलैरिटी क्या है? ये है मोलैरिटी ऑफ डाइल्यूट सॉल्यूशन। ये वो रूह अफ़ज़ा है जो मार्केट से लेके आए हैं, ये वो रूह अफ़ज़ा है जिसको आप घर में बना के पी रहे हैं पानी डालने के बाद, पानी डालने के बाद, ठीक है। चलिए चलिए चलिए, ठीक है। शर्म करो, शर्म, थोड़ी थोड़ी शर्म करो, है ना। टीचर के साथ ऐसी बातें करते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती? सर हम लोग शर्म बेच के ही तो ये रूह अफ़ज़ा की बॉटल लाए हैं सर। अबे देख रहे हो, यही हो रहा है। When you dilute a solution, oh, I'm sorry, did I break your concentration? ऐसा ही तो होता है। जैसे जैसे आप पानी डालते जाते हैं, पानी डालते जाते हैं, ये वॉल्यूम बढ़ती जाती है, वॉल्यूम बढ़ती जा रही है, कॉन्सेंट्रेशन कम होती जाती है, कॉन्सेंट्रेशन कम होती जाती है, वही लिखा हुआ है। और इसका मतलब ये नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि पढ़ते हुए पानी नहीं पीते।
कि सर <clears throat> आप बाद में कहें ओहो कॉन्सेंट्रेशन कम हो गई। आइए आइए क्वेश्चन पढ़ते हैं, करते हैं, ठीक है। Find volume of 6 molar HCl which is required to prepare 500 ml of 3 molar HCl। अच्छा अच्छा, वॉल्यूम निकालनी है 6 मोलर HCl की, V1 निकालना है, मोलैरिटी उसकी 6 दे रखी है, और बनाना क्या उससे 500 ml। अच्छा, पानी डालने के बाद 500 ml बना लेना है। अच्छा, फीका फीका लगेगा थोड़ा सा। और मोलैरिटी कितनी होगी तब? 3 मोलर। रूह अफ़ज़ा, रूह अफ़ज़ा। आइए, M one V one M two V two, M one छः है, वी वन निकालना है, ये 3 है, ये 500 है, क्या ये 500 बाई 3 होगा या one hundred six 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 point six seven भी लिख सकते हैं, ठीक है। भाई 250 कहाँ से आ जाएगा? मैंने गड़बड़ कर दी क्या? अच्छा, 2 से डिवाइड करना था, मैंने 3 से कर दिया गलती से। भाई साहब मुझे रूह अफ़ज़ा चढ़ गया, मैं तुम्हें बता रहा हूँ, है ना। यस, हाँ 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 हाँ, है ना, <laughs> रूह अफ़ज़ा चढ़ गया सर। देख लो, किसी चीज के बारे में सोचो भी तो वो असर, वो असर करने लगती है बॉडी पे। चलिए आइए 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 आइए, क्वेश्चन शुरू करते हैं, ठीक है। तो समझा नहीं तो नहीं समझा। <laughs> आइए अगला क्वेश्चन करते हैं, PYQ है, ठीक है। 29.2% परसेंटेज बाय मास दे रखी है, डब्ल्यू बाई डब्ल्यू है, HCl, स्टॉक सॉल्यूशन है, स्टॉक, हाँ सर ये कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन के बारे में बात हो रही है ना। Has a density of 1.25 gram per ml, ठीक है। मॉलिक्यूलर वेट भी दे रखा है, अच्छा परसेंटेज बाय मास दे रखी है, जितना दे रखा है पहले वो लिख ले, नहीं तो भूल जाएंगे। 29.2%, डेंसिटी भी दे रखी है 1.25 ग्राम पर एमएल, मॉलिक्यूलर वेट भी दे रखा है, एम भी दे रखा है, एम बी 36.5 ग्राम पर मोल। वॉल्यूम बतानी है स्टॉक सॉल्यूशन की, यानी कि we one बताना है। टू प्रिपेयर, अच्छा डाइल्यूट करने के बाद बनाना क्या है, 200 एम एल बनाना है, ज्यादा हो जाएगा। और मोलैरिटी कितनी रखनी है, 0.4 मोलर, 0.4 मोलर, ठीक। तो सर लगाओ फॉर्मूला, M one V one M two V two, ये भी दे रखा है, ये भी दे रखा है, ये निकालना है बस, एम वन निकाल लो। क्या आज ही हमने पढ़ा कि जब भी परसेंटेज बाय मास दे रखी होती है उसको डेंसिटी से और टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइडेड बाय दिस। सॉल्व करो भाई लोग, सॉल्व, सॉल्यूशन तुम्हारे हाथ में है, ठीक है। थोड़ा टाइम बचाने के लिए two nine two multiplied by one, ओह ये तो बहुत आसान हो गया यार, थ्री सिक्स फाइव, तो टेन आ गया सीधा, ऐसा है क्या? अच्छा टू नाइनटी नाइन को वन पॉइंट टू फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री सिक्सटी फाइव ही आता है। वे ये तो बहुत आसान था यार, चलिए था तो था। टेन वी वन निकालना है, एम टू पॉइंट फोर है और ये टू हंड्रेड है, वी वन ये गया ट्वेंटी को फोर से एटी एट आ जाएगा, ठीक, एट के एटी एट आएगा बाबू, एट ही आएगा। आइए बात करते हैं पार्ट्स पर मिलियन, शॉर्ट फॉर्म में हम लोग पीपीएम बोलते हैं। पार्ट्स पर मिलियन का मतलब क्या है? एक मिलियन के अंदर, एक मिलियन के अंदर कितना हिस्सा प्रेजेंट है, एक मिलियन के अंदर कितना हिस्सा प्रेजेंट है। मान लो, मान लो, मान लो कहीं पर कोई सॉल्यूशन है, उसके अंदर लिखा हुआ है ten parts per million calcium chloride का लिखा हुआ है। इसका मतलब पता क्या है? Ten of calcium chloride present in million of solution. अगर इस सॉल्यूशन के मिलियन पार्ट्स होते, मिलियन पार्ट्स होते तो उसके से टेन पार्ट्स जो हैं, मिलियन होता है ten raise to power six, दस लाख, एक मिलियन का मतलब होता है दस लाख, दस लाख हिस्सों में से दस हिस्से जो होंगे वो इसके होंगे। सर ये पार्ट्स पर मिलियन किसके हो सकते हैं, है ना, कोई ना कोई होगा, ये बाय मास भी हो सकते हैं। इसका मतलब है टेन ग्राम और ये भी ग्राम, डब्ल्यू बाय डब्ल्यू जिसे बाय मास बोलते थे। सर अगर वॉल्यूम होता, वॉल्यूम होता टेन पीपीएम कैल्शियम क्लोराइड का बाय वॉल्यूम होता, वॉल्यूम बेटा तब भी यही रहता, ten of CCl two present in ten raised power six of solution. But अब यूनिट क्या हो जाते, सॉल्यूट का भी वॉल्यूम, इसका भी वॉल्यूम, ये भी एमएल हो जाता, ये भी एमएल हो जाता। सर बाय स्ट्रेंथ होता, by strength ten ppm by strength, स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ सर बेटा तब भी 10 पार्ट्स ही होते इसके, तब भी ten is to power six parts में ही होता सॉल्यूशन के, बट डब्ल्यू बाई वी होता। सॉल्यूट का यूनिट मास में होता, सॉल्यूशन का यूनिट एमएल में होता, ये ग्राम में होता, ये एमएल में होता, ठीक। इसे खुद अटेम्प्ट करिएगा। पीपीएम दे रखा है 15 ग्राम ten raise to power six gram में प्रेजेंट है, तो 1 किलोग्राम में कितने होंगे वो फाइंड आउट करिएगा। 1 किलोग्राम में कितने होंगे वो फाइंड आउट करिएगा। अब हम बात कर रहे हैं कॉन्सेंट्रेशन ऑफ मिक्सचर की। पहले बात समझ लो, मिक्सचर का मतलब क्या है? 2 या 3 या 4 चीजें जो आप इकट्ठी ऐड कर रहे हो, आप इकट्ठी ऐड कर रहे हो, ठीक है। अच्छा, तब उसमें किसी एक चीज की आपको कॉन्सेंट्रेशन या मोलैरिटी आपको फाइंड आउट करनी है। मुझे बताना जो आज हमने पढ़ा है मोलैरिटी, क्या उसका फॉर्मूला यही था? Moles by volume into litre, yes. यानी कि मोल्स निकालने का फॉर्मूला होता है मोलैरिटी इंटू वॉल्यूम। क्या? Molarity into volume. अच्छा अच्छा, सुनो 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 सुनो, मान लो कैल्शियम क्लोराइड आपको दे रखा है 2 लीटर और 4 मोलर, तो इसके कितने मोल्स दे रखे हैं? Moles, moles of calcium chloride कितने दे रखे हैं सर? ये बोला तो अभी आपने, molarity into volume, molarity into volume, sir 4 into 2 8 दे रखे हैं सर, 8 मोल्स दे रखे हैं। क्या आपको पता है जब भी कैल्शियम क्लोराइड टूटेगा तो एक कैल्शियम आयन बनेगा, 2 क्लोराइड आयन बनेंगे, बिल्कुल। स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट को आज पढ़ा है हमने, इसको मोल्स बोल सकते हैं, मोल्स। इसके एक मोल से इसका एक मोल बनेगा। इसके मोल्स हैं कितने सर? 8, तो ये भी कितने बनेंगे? 8। इसके एक मोल से इसके 2 मोल्स बनेंगे। इसके मोल्स हैं कितने कैल्शियम क्लोराइड के? 8, तो ये कितने बनेंगे? 2 इंटू आठ, that is sixteen, that is 16 moles बनेंगे, 16।
ये कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए क्योंकि यही यूज होना है हमेशा, यही यूज होना है हमेशा। आइए, concentration of mixtures if their nature is same. Same का मतलब है they do not react with each other. बता रहा हूं, बता रहा हूं। मिक्सचर का मतलब समझ आ गया कि दो तीन चीजों को आपस में मिक्स कर रहे हो, इन सबकी नेचर सेम है, या तो सारे एसिड हैं या सारे बेस हैं या सारे सॉल्ट हैं, या आपस में रिएक्ट नहीं करते हैं। एसिड्स आपस में रिएक्ट नहीं करते हैं। पहले बीकर में भी एसिड है तो दूसरे बीकर में भी एसिड है, तीसरे बीकर में भी एसिड है, चार है तो चौथे बीकर में भी एसिड है, सबको मिक्स कर दीजिए, एसिड्स आपस में रिएक्ट नहीं करते हैं। ठीक है, ये रहा फर्स्ट बीकर, ये रहा सेकंड बीकर, दोनों को आपने मिक्स कर दिया, ये रहा थर्ड बीकर। यहां से मोल्स निकालो, यहां से मोल्स निकालो, इनको ऐड कर दोगे तो आ जाएंगे टोटल मोल्स। उसी टोटल मोल्स को आप डिवाइड कर दोगे टोटल वॉल्यूम से तो बताओ क्या हो जाएगी सर? मोलैरिटी आ जाएगी। वही तो निकालनी थी हमें, वही तो निकालनी थी, वही तो निकालनी, खत्म, टाटा बाय बाय। सर ये किसकी मोलैरिटी निकाल रहे हो? बेटा जिसके मोल्स हैं, ये जिसके मोल हैं, मान लो ये एच पॉजिटिव आयन के मोल्स हैं, ये भी एच पॉजिटिव आयन के मोल्स हैं, ये भी एच पॉजिटिव आयन के होंगे ऐड करने पर, और टोटल वॉल्यूम तो बताइए, तो ये मोलैरिटी एच पॉजिटिव आयन की होगी। मान लो ये क्लोराइड के मोल्स हैं, ये भी क्लोराइड के हैं, ये भी क्लोराइड के हैं, तो ये टोटल मोल्स क्लोराइड के हैं, ये मोलैरिटी क्लोराइड की होगी। वो मुझसे क्या पूछ रहे हो ना, वो तो क्वेश्चन बताएगा आपको। Find molarity of H positive ion अगर 2 litre of 1 molar HCl is mixed with 4 litre of 2 molar HCl। आइए आइए आइए, एक HCl से क्या एक H पॉजिटिव आयन बनता है? यस। जितने इसके मोल्स होंगे उतने इसके मोल्स होंगे। बहुत बढ़िया, पहला बीकर, दूसरा बीकर, दोनों को ऐड कर दिया, तीसरा बीकर। यहां पर भी HCl, यहां पर भी HCl, यहां पर भी HCl है, बट हमें H पॉजिटिव आयन फाइंड आउट करना है। बताओ भाई बताओ, यहां पर मोल्स बताओ H पॉजिटिव आयन के। सर जितने HCl के मोल्स होंगे उतने ही H पॉजिटिव आयन के मोल्स होंगे, तो HCl के मोल्स बता दो, वॉल्यूम इंटू मोलैरिटी, 2 इंटू 1 2 आ गया। यहां पर मोल्स बता दो H पॉजिटिव आयन के, HCl के H पॉजिटिव आयन के, बात एक ही है क्योंकि एक HCl से एक H पॉजिटिव आयन बनता है। वॉल्यूम इंटू मोलैरिटी, सर 8 आ गया। टोटल मोल्स बताओ, total moles, total moles H positive ion के इस बीकर के अंदर, इसमें मोल्स थे 2, इसमें थे 8, तो टोटल कितने हो जाएंगे सर? 10 हो जाएंगे, 10।
टोटल वॉल्यूम बताओ, टोटल वॉल्यूम, टोटल वॉल्यूम बताओ। सर ये थी दो लीटर है, ये चार लीटर है, सर छह लीटर हो जाएगा, छह लीटर। लो भाई निकाल लो मोलैरिटी एच पॉजिटिव आयन की, total moles divided by total volume, खत्म। सब बच्चे हैप्पी बर्थडे विश कर रहे हैं बेटा, थैंक यू सो मच। 2025 में आएगा हमारा बर्थडे, ठीक है। मैं नहीं चाहता हूं कि आप 2025 में भी मुझे विश करें उम्मीद की क्लास में। अगर आप ये भी, आप भी नहीं चाहते हैं तो अभी पढ़ लीजिए, हैं? <laughs> मेरा दूसरा नाम सैवेज है भाई, ठीक है। सर एक क्वेश्चन और, एक क्वेश्चन और, और करो यार। मोलैरिटी क्लोराइड आयन की निकालनी है, अगर NaCl और कैल्शियम क्लोराइड मिक्स किया, एक NaCl से एक ही क्लोराइड आयन बनता है, बट एक कैल्शियम क्लोराइड से दो क्लोराइड आयन बनते हैं, ठीक ठीक है। चलिए ये रहा पहला बीकर, दूसरा बीकर, और ये इनको मिला के आ गया तीसरा बीकर। आइए जल्दी से बताइए, जल्दी से। यहां है NaCl, यहां है कैल्शियम क्लोराइड। किसकी निकालनी है मोलैरिटी? क्लोराइड आयन की। तो मोल्स भी किसके निकालोगे? क्लोराइड आयन के। निकालो भाई निकालो, जितने NaCl के उतने क्लोराइड आयन के, दैट इज वन इंटू टू, दो आ जाएंगे सर जी, दो। यहां पर मोल्स क्लोराइड आयन के, यहां पर जितने कैल्शियम क्लोराइड के होंगे उसका डबल होंगे। कैल्शियम क्लोराइड के कितने हैं? दो इंटू वन, टू इंटू वन दो। इसके एक से ये दो बनता है तो दो से कितने बनेंगे? चार आएगा सर जी, चार, चार। जल्दी से बता दो यहां पर टोटल मोल क्लोराइड के, टोटल मोल क्लोराइड के। ओए भाजी जल्दी जल्दी बता दो अब मेरे को। सर जी दो प्लस चार और छह होते हैं सर जी। लो जी फिर छह। और मैं कह रहा हूं लगे हाथ मुझे वॉल्यूम भी बता दो, बिना शर्माए हमें बताएं वॉल्यूम कितनी हो गई है। और सर जी एक लीटर इसमें है, दो लीटर इसमें है, और सर जी लो जी ये भी होगी तीन। मैं कह रहा हूं ओ मजा आ जाए, बल्ले बल्ले करा दांगे जे तुम मोलैरिटी बता दो। और सर जी टोटल मोल तो टोटल वॉल्यूम डिवाइड कर देते हैं। ओ लो जी सर जी ला करती भी करती।
चलिए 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 चलिए। ओ इसी सॉल्यूशन में, इसी सॉल्यूशन में वो हमें सोडियम आयन की मोलैरिटी निकालनी है, सोडियम की। वो इसी पेज पे कर देते हैं क्योंकि अपने पास है बहुत सारी जगह। जो घर बनाने के लिए जगह ली थी उसी को बेच के तो ये जगह खरीदी है, तो यहां पर भी कर लेते हैं। फिर चल भी चल, जल्दी जल्दी बता दे मेरे को कि इसके मोल जितने होंगे इसके भी इतने ही होंगे। इसके कितने थे? ओ सर जी दो। ओ पाजी यहां पे बताओ सोडियम आयन के मोल्स कितने हैं? ओ सर जी अंडा। ओ सर जी ये कैल्शियम क्लोराइड है, कैल्शियम क्लोराइड है, इसके अंदर सोडियम आयन नहीं है, नहीं है, नहीं है। टोटल मोल बता दो सोडियम आयन के। पहले में थे दो और दूजे में अंडा। सांडे हो या मंडे रोज खाए अंडे। और टोटल वॉल्यूम बता दे, वॉल्यूम पहले मतलब एक, दूजे में दो, दोनों मिला के होगी तीन। ला फिर चक दे सजना, मोलैरिटी बता दे मेरे को सोडियम आयन की। टोटल मोल तो टोटल वॉल्यूम, ओ मैं क्या होगी टू बाई थ्री एम। ला भी ला, चल फिर जल्दी से बता दे मोलैरिटी कैल्शियम आयन की। और पहले बीकर में तो कैल्शियम आयन है ही नहीं क्योंकि उसमें सोडियम क्लोराइड है। दूसरे बीकर में बता दो, दूसरे बीकर में एक कैल्शियम क्लोराइड से एक कैल्शियम आयन बनता था, तो जितने इसके मोल्स उतने इसके मोल्स। जल्दी से बताना जरा, कैल्शियम क्लोराइड के मोल्स कितने थे? दो। तो कैल्शियम क्लोराइड के दो थे तो कैल्शियम आयन के भी दो होंगे। चलो टोटल मोल बताओ, टोटल मोल कैल्शियम आयन के। पहले बीकर में अंडा, दूजे में दो, मिला के हो गए दो। टोटल वॉल्यूम बता दो, वॉल्यूम, वॉल्यूम मेरे ख्याल से पहले की एक थी, दूजे की दो थी, होगी तीन। फिर मोलैरिटी बता दो फिर कैल्शियम आयन की, और टोटल मोल टोटल वॉल्यूम ला भी चक। आगे बढ़े आगे।
Concentration of mixtures if nature is not same. Nature concept लगेगा लिमिटिंग रिएजेंट का, कॉन्सेप्ट लगेगा लिमिटिंग रिएजेंट का, जो आज हमने पढ़ा है वही लगेगा। ये आपस में रिएक्ट कर जाएंगे। सर कैसे? एक एसिड होगा, दूसरा बेस होगा। आओ सर जी क्वेश्चन करके देखते हैं। वही जो लिमिटिंग रिएजेंट में सीखा था वही अप्लाई करेंगे, कोई नई चीज नहीं बता रहे हैं। जो लिमिटिंग रिएजेंट में सीखा था वही अप्लाई करेंगे। मोलारिटी H पॉजिटिव आयन की निकालनी है, एक एसिड है दूसरा बेस है, एक एसिड है दूसरा बेस है। एसिड और बेस आपस में रिएक्ट करके क्या बनाते हैं सर? सॉल्ट। चलिए सबसे पहले क्या करते थे सर, लिमिटिंग रिएजेंट वाले कॉन्सेप्ट में मोल्स निकालते थे। मोल्स निकाल लो, इसके भी मोल्स। सर कैसे निकालेंगे? वॉल्यूम इंटू मोलारिटी। सर जी आ जाएंगे 10। इसके भी मोल्स निकाल लो, कितने हैं यार? वॉल्यूम इंटू मोलारिटी, ओए ये भी 10 है, अच्छा कोई नहीं। लिमिटिंग रिएजेंट निकालो, लिमिटिंग रिएजेंट जल्दी जल्दी बता दो, जल्दी जल्दी। क्या लिमिटिंग रिएजेंट H2SO4 है? लिमिटिंग रिएजेंट वाले कॉन्सेप्ट में यही होता था, पहले मोल्स निकालते थे, फिर लिमिटिंग रिएजेंट निकालते थे, फिर कुछ आगे सॉल्व करते थे। जल्दी बताओ, लिमिटिंग रिएजेंट इसके number of moles divided by stoichiometric coefficient 10 आएगा। नंबर ऑफ मोल्स NaOH के डिवाइडेड बाय स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट 5 आएगा, 2 5 आएगा। सर ये वाली वैल्यू छोटी है, ये लिमिटिंग रिएजेंट है ये, और ये हो जाएगा खत्म, H2SO4 बच जाएगा। ठीक है जी, देखते हैं पहले तो H2SO4 रिएक्ट कितना करेगा, है तो 10 मोल, रिएक्ट कितने करेंगे सर? फिर भाई जो आपको फाइंड आउट करना है उसके स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, ठीक है, डिवाइडेड बाय लिमिटिंग रिएजेंट के स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय लिमिटिंग रिएजेंट के नंबर ऑफ मोल्स, ठीक है सर। सर ये 5 आ गया, 5। H2SO4 के मोल्स कितने बच जाएंगे? मोल्स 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 बताओ कितने बच जाएंगे, जल्दी जल्दी बताओ। लेफ्ट कितने बच जाएंगे सर? 10 मोल थे, 5 रिएक्ट कर गए, 5 बच जाएंगे। वॉल्यूम कितनी होगी सॉल्यूशन की टोटल? मेरे ख्याल से एक का 5 लीटर है, एक का 10 लीटर है, 15 लीटर हो जाएगा। एक H2SO4 से दो H पॉजिटिव आयन बनते हैं।
एक एच टू एस ओ फोर से दो एच पॉजिटिव आयन बनते हैं। बताओ जरा मोल्स कितने एच टू एस ओ फोर के? फाइव इंटू खत्म हो गया सब कुछ, fifteen, seventy five. Moles of H positive ion बता दो सर, डबल करना है, डबल वन फिफ्टी। मोलैरिटी बता दो, मोल्स, सॉरी मोल्स, मोल्स ही है ना, हाँ, डिवाइडेड बाय टोटल वॉल्यूम, दस आ जाएंगे जी, दस। नीचे इसी तरह से सेम क्वेश्चन आप करिएगा, बस अब की बार OH नेगेटिव आयन निकालना है। इसमें एसिड लिमिटिंग रिएजेंट आएगा, बेस बचेगा। एस यहां पर बेस लिमिटिंग रिएजेंट था, एसिड बचा था। कुछ बच्चे कह रहे हैं इसको लॉ ऑफ इक्विवेलेंस से कर सकते हैं, कर सकते हैं जी, बट वो इस चैप्टर में नहीं है। नेक्स्ट है कैनिज़ारो मेथड, एक लाइन में खत्म हो जाएगा। One mole of any compound must have at least, समझा रहा हूं, समझा रहा हूं, gram atomic mass of each element present in it. किसी भी कंपाउंड का एक मोल ले लो, मैंने ले लिया कार्बन डाइऑक्साइड का, इसके अंदर कौन कौन प्रेजेंट है सर? कार्बन और ऑक्सीजन, कम से कम उसका ग्राम एटॉमिक मास जरूर प्रेजेंट होगा। कम से कम इसके अंदर ग्राम एटॉमिक मास जरूर प्रेजेंट होगा, कार्बन का भी और ऑक्सीजन का भी। करके देख लो, चाहे करके देख लो, बताओ इस, इसके अंदर कार्बन कितना प्रेजेंट है? कार्बन सर एक है, वन इंटू ट्वेल्व, ट्वेल्व ग्राम, क्यों है ना ग्राम एटॉमिक मास इतना है ना, कम से कम ग्राम एटॉमिक मास होगा, उससे ज्यादा हो सकता है, उससे कम नहीं हो सकता। इसका एक मोल ले लो, इसका एक मोल, इसके अंदर दो ऑक्सीजन है, दो ऑक्सीजन, तो टू इंटू सिक्सटीन है ना, ग्राम एटॉमिक मास से ज्यादा प्रेजेंट है ना, कम तो नहीं प्रेजेंट है। ये एक ही लाइन है, एक ही लाइन। किसी भी कंपाउंड के एक मोल के अंदर कम से कम एक ग्रा, आ, ग्राम एटॉमिक मास जरूर प्रेजेंट होगा, ठीक है।
इंसुलिन के अंदर 3.4% सल्फर है। मिनिमम मोलर मास बताइए इंसुलिन का, एनटीए प्रैक्टिस टेस्ट में आइए, ठीक है जी। तो फिर वही बात, इसका मतलब क्या होगा, परसेंटेज का मतलब, इसका मतलब है 100 ग्राम के अंदर, 100 ग्राम के अंदर सल्फर कितना होगा, दैट इज 3.4 ग्राम। अभी अभी तो बोला कि एक मोल के अंदर, एक मोल के अंदर, ठीक है, कितना होगा सर सल्फर का ग्राम एटॉमिक मास तो होगा ही होगा, 32 तो होगा ही होगा, 32 से ज्यादा हो सकता है, 32 से कम नहीं हो सकता है। तो 3.4 ग्राम ऑफ सल्फर कितने में प्रेजेंट है इंसुलिन में, 100 ग्राम में, 100 ग्राम में। तो 1 ग्राम कितने में प्रेजेंट होगा सर, 100 बाय 3.4। तो 32 कितने, क्योंकि 32 तो होगा ही होगा, ग्राम एटॉमिक मास तो होगा ही होगा, इससे ज्यादा जरूर हो सकता है, इससे कम नहीं हो सकता। 100 बाय 32 ये आएगा 3200 को 3.2 से करते हजार के आसपास की वैल्यू होनी चाहिए ये, 3200 डिवाइडेड बाय 3.4, हाँ हजार के आसपास, हजार के आसपास तो, बट ये दोनों वैल्यूज दे रखी है ना, हजार के आसपास तो दोनों वैल्यू दे रखी है, ये हटेगा थाउजेंड, बत्तीस हजार और ये चौंतीस, सोलह हजार और ये सत्रह, नौ तो आना ही आना है, सॉल्व करना पड़ेगा, ये सॉल्व करना पड़ेगा। 941 आ रहा है, 941। अच्छा क्वेश्चन दे दिया क्योंकि कैलकुलेशन के हिसाब से इसी पर बेस्ड है ये नेक्स्ट। अरे ये तो वही सेम ही हो गया क्वेश्चन, सेम ही है ना आपकी बार, बस 3.2 दे रखा है, एक और था मेरे ख्याल से, हाँ ये करिए, पिछले वाला क्वेश्चन तो सेम ही हो गया, पिछले वाला क्वेश्चन तो सेम ही हो गया, ये वाला करना है आपको। नेक्स्ट है जी, लॉशमिट्स नंबर किसे बोलते हैं, ठीक है। Number of gas molecules present in One M L of gas at NTP या एसटीपी, एनटीपी या एसटीपी, ठीक है। बाईस हजार चार सौ एम एल के अंदर कितने होते हैं? एन ए, तो एक एम एल के अंदर कितने होंगे? एन ए डिवाइडेड बाय बाईस हजार चार सौ, two point six eight into ten raise to power nineteen, ठीक है। थ्योरेटिकल सी डेफिनेशन है। चैप्टर का सबसे आसान हिस्सा जो आप फिजिक्स में भी पढ़ते हैं और केमिस्ट्री में भी पढ़ते हैं, तो उसकी एक छोटी सी रिवीजन कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। आइए आइए, यूनिट ऑफ मेजरमेंट। यूनिट क्या होता है? एक स्टैंडर्ड रेफरेंस चूज किया जाता है ताकि किसी भी हम फिजिकल क्वांटिटी को क्या कर सकें, मेजर कर सकें, ठीक है। इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स में सात बेसिक यूनिट्स हैं जो कि यूज किए जाते हैं, जिनको हम फंडामेंटल यूनिट्स भी बोलते हैं। वो कितने हैं? सात। कौन कौन से हैं जी? ये रहे वो, ठीक है। Length, mass, time, electric current, thermodynamic temperature, amount of substance और ल्यूमिनस इंटेंसिटी। लेंथ को एल से डिनोट किया जाता है, उसका ऐसा यूनिट मीटर है, मीटर को एम से लिखा जाता है। मास को एम से लिखा जाता है, ऐसा यूनिट किलोग्राम है, उसको सिंबल कीजिए। टाइम को स्मॉल टी से, यूनिट उसका सेकंड है, उसको एस से लिखा जाता है, स्मॉल एस से। करंट को आई से लिखा जाता है, उसका यूनिट एम्पेयर है, उसको कैपिटल ए से लिखा जाता है। टेम्परेचर का ऐसा यूनिट केल्विन है, उसको कैपिटल के से लिखा जाता है। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को मोल्स में मेजर किया जाता है, उसका ऐसा यूनिट मोल है, एमओएल। और इंटेंसिटी का कैंडेला है और उसको सीडी से लिखा जाता है। इसके अलावा जितनी भी चीजें हैं वो सारी की सारी डिराइव्ड हैं, they are derived from fundamental units. Fundamental units. Sir जैसे डेंसिटी का निकालना है तो डेंसिटी का क्या होता है? Mass by volume. मास का ऐसा यूनिट क्या होता है? किलोग्राम। वॉल्यूम का क्या होता है? मीटर क्यूब। तो वॉल्यूम किलोग्राम पर मीटर क्यूब हो जाएगा। क्या हो जाएगा? किलोग्राम पर मीटर क्यूब हो जाएगा। कई बार क्या होती है, कई ऐसी क्वांटिटीज होती हैं जो बहुत छोटी होती हैं या बहुत बड़ी होती हैं, ठीक है। सम फिजिकल क्वांटिटीज या तो बहुत छोटी होती हैं या बहुत बड़ी होती हैं, उनके मैग्नीट्यूड को हम प्रीफिक्स में लिख लेते हैं बेस यूनिट के साथ। जैसे मैं बता देता हूं क्या, कहीं पे अगर ten raise power minus one लिखा हुआ है तो वहां पर हम डेसी लगा देते हैं। जैसे मीटर के साथ अगर मैंने आगे डेसी लगा दिया तो हो जाएगा one by ten metre, one by ten metre, one by ten metre.
अगर मैंने वही मीटर के साथ सेंटी लगा दिया तो वो हो जाएगा टेन माइनस टू यानी कि वन बाई हंड्रेड। मिली लगा दिया तो वो thousand, one by thousand. Micro लगा दिया one by ten raise to power six. Nano लगा दिया one by ten power nine, है ना। ये छोटी यूनिट, छोटे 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 के लिए। और अगर वही बड़ा कोई दे रखा है, मीटर के अगर मैंने डेका लगा दिया तो टेन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, हेक्टर लगा दिया हंड्रेड से मल्टीप्लाई हो जाएगा, किलो लगा दिया टेन पावर थ्री से मल्टीप्लाई, मेगा लगा दिया, है ना। ये सारे सारे ये पता होने चाहिए, इनके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में, ठीक है। डेसी लग जाएगा तो वही चीज वन टेंथ हो जाएगी, डेका लग जाएगा तो वही चीज में टेन का मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है भाई, एग्जाम में आया हुआ है, छोटा लग रहा है बट आया हुआ है, ठीक है। देखिए एनटीए के प्रैक्टिस टेस्ट में भी दे रखा है, गीगा का क्या मतलब होता है, ये रहा ten raise to power nine as it is. तो जो एनटीए प्रैक्टिस टेस्ट में चीज दे रखी है ना वो वाकई इंपॉर्टेंट है यार। डेंसिटी वाटर की वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब दे रखी है, उसको एसआई में कन्वर्ट करो, डेंसिटी ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। फिर वही ग्राम को किलोग्राम में करना है, किलो को जब ग्राम में करना होता है तो थाउजेंड से मल्टीप्लाई करते हैं, तो जब ग्राम को किलोग्राम में करना होगा थाउजेंड से डिवाइड करेंगे। तो लो जी थाउजेंड से डिवाइड कर दिया तो ये किलोग्राम में आ जाएगा। फिर वही मीटर को जब सेंटीमीटर में करना है तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं, और मीटर क्यूब को करना है तो one metre into one metre into one metre, ये भी क्या हो जाएगा hundred into hundred into hundred centimetre cube हो जाएगा, सेंटीमीटर इंटू सेंटीमीटर सेंटीमीटर। तो जब मीटर क्यूब को सेंटीमीटर क्यूब में करना है तो ten raise to power six से मल्टीप्लाई करना है, बट अगर सेंटीमीटर क्यूब को मीटर क्यूब में करना है तो टेन टू पावर सिक्स से डिवाइड करना है, टेन टू पावर सिक्स से डिवाइड करना है। सेंटीमीटर क्यूब नीचे था तो उसको one divided by ten raise power six करूंगा, वो ऊपर चला जाएगा, वो ऊपर चला जाएगा। कितना आ गया भाई, ten raise to power three आ गया किलोग्राम पर मीटर क्यूब। बच्चा कह रहा है यहाँ पर सेवेंटी फाइव इंटू टू होगा, किया वही है यार, गलती से मैंने सेवेंटी फाइव इंटू फाइव लिख दिया, बट किया वही है।
Mass and waste, mass क्या होता है? Quantity of matter contained in the body. Weight आपको पता ही है, जहां से वो, जहां से वो, आ, ग्रेविटी हमें जितना अट्रैक्ट करती है, W is equal to M G. Volume जो भी space occupied by the substance होती है, मान लीजिए ये क्यूबॉइड है, किसी क्यूबॉइड की वॉल्यूम निकालनी है तो जितना एरिया आएगा that is length into breadth, उसको हाइट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगी, वॉल्यूम आ जाएगी, length into breadth into height. One metre cube में कितने लीटर आएंगे वो बताइए। अच्छा, वन लीटर के अंदर थाउजेंड एम एल होते हैं या थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब भी होते हैं, बिल्कुल। और अभी अभी तो किया था, one metre cube is equal to ten raise to power six centimetre cube. क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, ten raise to power three into ten raise to power three? हाँ सर बिल्कुल लिख सकते हो। बताना फिर, ten raise to power three centimetre cube में क्या एक लीटर लिख सकता हूं? क्या एक लीटर लिख सकता हूं? एक, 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 एक को थाउजेंड से मल्टीप्लाई करूंगा तो थाउजेंड आ जाएगा, थाउजेंड आ जाएगा। ये करिए, वन लीटर को डेसीमीटर क्यूब में कन्वर्ट करना है, फिर वही वन मीटर में होता है दस डेसीमीटर, अगर इसको क्यूब कर दूंगा तो ये भी क्यूब हो जाएगा। और अभी अभी तो किया, एक metre cube is equal to ten power three litre, किया ना अभी पिछले पेज पे, अभी तो किया, हाँ ये किया तो ले, तो हो भी गया क्वेश्चन। ये एक मीटर क्यूब इतने सेंटीमीटर क्यूब के डेसीमीटर क्यूब के बराबर है, एक मीटर क्यूब इतने लीटर के बराबर है, तो दोनों को आमने सामने रख दो, दोनों को आमने सामने रख दो, कैंसिल आउट हो गया, one litre is equal to one decimetre cube. ये कन्वर्जन्स आनी चाहिए आपको, मैं जानता हूं ये फिजिकल में भी, फिजिक्स में भी सीखी होंगी आपने, बट फिर भी ये कन्वर्जन्स आनी चाहिए। टेम्परेचर क्या होता है? कोई भी चीज कितनी गर्म है या कितनी ठंडी है वो पता चलता है टेम्परेचर से ही पता चलता है। टेम्परेचर मान लीजिए आपको केल्विन में निकालना है, डिग्री सेल्सियस में दे रखा है, तो उसमें 273 क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। जैसे 25 डिग्री सेल्सियस को केल्विन में निकालना है तो जितना डिग्री सेल्सियस में है उसमें 273 ऐड कर देंगे, कितना आ जाएगा, 298 केल्विन आ जाएगा।
अच्छा, ये कन्वर्जन भी आपको पता होनी चाहिए। लेंथ के यूनिट्स दे रखे हैं, वन माइल में कितने यार्ड्स होते हैं, यार्ड में कितने फीट होते हैं, फीट में कितने इंच होते हैं, ये पता होने चाहिए भाई। छोटी छोटी, मैं जानता हूँ छोटी छोटी चीज़ें, बट पता होनी चाहिए। ये होमवर्क में करिएगा, किलोग्राम को कन्वर्ट करना है म्यूग्राम में। Uncertainty in measurement and significant figures के बारे में बात करेंगे, ठीक है। सबसे पहले प्रिसीशन एंड एक्यूरेसी। अगर कोई चीज की लेंथ मान लेते हैं लेंथ, ठीक है, ये कोई रोप है, इसकी लेंथ मेजर करने के लिए आपने अलग-अलग बच्चों को, एक बच्चे को बोला और उसने अलग-अलग वैल्यूज ली। अगर एवरेज वैल्यू करेक्ट वैल्यू के पास आई, अगर एवरेज वैल्यू इसकी तीन बार उसने रीडिंग ली, उसकी एवरेज वैल्यू करेक्ट वैल्यू के पास आई, तो मेजरमेंट को हम एक्यूरेट बोलेंगे, चाहे इंडिविजुअल वैल्यूज उसके पास हो या ना हो। अगर डिफरेंट मेजरमेंट्स आपने ली, वो एक दूसरे के पास है और एवरेज के भी पास है, तो हम उसे प्रिसाइज बोलेंगे। हम उसे क्या बोलेंगे? प्रिसाइज बोलेंगे। जो वैल्यूज ली हैं ये बार बार, ये भी एक दूसरे के पास है और एवरेज वैल्यू के भी पास है, तो हम क्या बोलेंगे कि वो प्रिसाइज है। जैसे ये रहा, मान लीजिए एक्चुअल लेंथ रूम की 10.5 मीटर है, आपने बच्चों को बार बार मेजर करने के लिए दिया, चार बच्चे हैं A B C D, A B C D वाले में ए ने ये रिजल्ट निकाला है, बी ने ये रिजल्ट निकाला है, सी ने ये रिजल्ट निकाला है, डी ने ये रिजल्ट निकाला है। तो बताइए जी कौन इसमें प्रिसाइज है, कौन एक्यूरेट है, बताओ जल्दी जल्दी। Measurement by person A is both accurate and precise, बोलो जल्दी जल्दी। क्या दोनों पास पास हैं? हाँ सर इक्वल ही है, और ये सारी वैल्यू भी पास पास है, ये सारी वैल्यू भी पास पास है, बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है। 10.3 से लेके 10.7 के बीच में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है, ठीक है। ये क्या हो गया, एक मिनट देखो जरा, हो गया। अगर एवरेज वैल्यू क्लोज है करेक्ट वैल्यू के तो उसको एक्यूरेट बोलेंगे, और वो एक दूसरे के भी पास पास है तो उसको प्रिसाइज भी बोलेंगे। ये एक दूसरे के भी पास पास है और एवरेज तो इसके आई, तो एक्यूरेट भी है और प्रिसाइज भी है, ठीक है। बी के बारे में बात करिए, बी पर्सन की एक्यूरेसी तो पुअर है, प्रिसीशन ठीक है। देखो जरा, प्रिसीशन ठीक है, प्रिसीशन ठीक है, देखो बार बार वैल्यू ले रहा है तो पास पास ही आ रहा है, बार बार वैल्यू ले रहा है तो पास पास ही आ रही है, बहुत ज्यादा डिफरेंस है नहीं, 10 से लेके 10.4 तक की है, सिर्फ 0.4 के बीच में ही प्रिसीशन तो है बट एक्यूरेट नहीं, एक्यूरेट नहीं है। देखो जरा एवरेज निकाला आया 10.2, आना चाहिए था 10.5, इससे दूर है, तो एक्यूरेट नहीं है बट प्रिसीशन है। सी वाले के बारे में बात करिए, पुअर प्रिसीशन है बट एक्यूरेसी गुड है। देखो जरा, प्रिसीशन इसका पुअर है बट एक्यूरेसी गुड है। हाँ सर, एक्यूरेसी तो साफ नजर आ रही है कि गुड है, एवरेज वैल्यू रियल वैल्यू के पास है बट प्रिसीशन नहीं है। देखो वैल्यू 10.1 से लेके 10.9 के बीच में आ रही है, कभी 10.1, 10.3, 10.5, बहुत बड़ा गैप है ना, 0.8 का गैप है, तो प्रिसीशन नहीं है। हर बार वैल्यू लेता है कुछ ना कुछ गलत ही आ जाता है, तुक्के ज्यादा मारता है बट कोई ना कोई तुक्का सही हो जाता है, तो इसी कारण वैल्यू करेक्ट आ गई है। डी के बारे में बात करें तो देखो जरा, प्रिसीशन तो बिल्कुल ही नहीं है, प्रिसीशन भी नहीं है, एक्यूरेसी भी नहीं है, बिल्कुल सही कह रहे हैं सर। देखो 10 से लेके 11 पॉइंट तक का वेरिएशन है, 1.1 का, प्रिसीशन भी नहीं है और एक्यूरेसी भी नहीं है। 10.5 वैल्यू आनी चाहिए थी, 10.8 आई है। ठीक है सर, ठीक है, आगे बढ़ते। ये एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन मैंने करा दिया चार पार्ट, एक आप करेंगे। राउंडिंग ऑफ, राउंडिंग ऑफ कैसे करते हैं भाई, राउंडिंग ऑफ कैसे करते हैं, जल्दी जल्दी बताओ सर। अगर जो लास्ट डिजिट है, अगर जो लास्ट डिजिट है वो ग्रेटर देन 5 है तब क्या करते हैं, लास्ट डिजिट को हटा दो, सेकंड लास्ट डिजिट में 1 को ऐड कर दो, है ना, ऐसे करते हैं राउंड ऑफ। और सर अगर लेस देन 5 है तो कोई भी चेंज नहीं आता सेकंड लास्ट डिजिट में, जैसी होती है लास्ट डिजिट हटा दो और सेकंड लास्ट डिजिट को एज इट इज लिख दो, एज इट इज।
और सर अगर इक्वल टू फाइव है तब चेक करते हैं second last digit, second last digit अगर वो ऑड है तो प्लस वन, और अगर वो इवन है तो नो चेंज, नो चेंज। यही है, ऐसे करते हैं ना राउंड ऑफ किसी भी नंबर को, ऐसे करते हैं। सिग्निफिकेंट फिगर्स क्या होते हैं, हमारा आज का लास्ट टॉपिक है जी ये। टोटल नंबर ऑफ डिजिट्स किसी भी नंबर में including the last digit, total number of digits including the last digit जिसकी वैल्यू अनसर्टन होती है उनको बोलते हैं सिग्निफिकेंट फिगर। उनके कुछ रूल्स हैं। सारे नॉन जीरो नंबर, और अगर कोई जीरोस होंगी नॉन जीरो में वो सिग्निफिकेंट होती है। जैसे ये देखो सारे नॉन जीरो नंबर हैं, कितने हैं ये, एक दो तीन, तो इसके अंदर तीन सिग्निफिकेंट फिगर है। और कोई भी नॉन जीरो, अगर दो नॉन जीरो के बीच में है, ये जीरो जो है वो नॉन जीरो के बीच में है, तब भी ये सिग्निफिकेंट होंगी। तो एक दो तीन चार, सर चार सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। दूसरा rule, zeros to the left of first non zero, non zero digit number वो सिग्निफिकेंट नहीं होते हैं। जैसे जैसे zeros to the left, zero two six, ये जीरो जो लेफ्ट में है, लेफ्ट में है, ठीक है, ये नॉन सिग्निफिकेंट है। इसमें कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगे, सिर्फ दो, ठीक है। अगर नंबर किसी जीरो पे एंड हो रहा है और वो zero right to the decimal point है तब वो सिग्निफिकेंट है, तब वो सिग्निफिकेंट है। अगर ये जीरो डेसिमल के राइट में है, राइट में, राइट में, तो ये सिग्निफिकेंट है। यहां पर एक दो तीन, तीन सिग्निफिकेंट फिगर है सर, ये दोनों जीरो डेसिमल के राइट में, तो ये भी काउंट होंगे, चार हो गए, एक दो तीन चार। अगर कोई नंबर जीरो में एंड हो रहा है बट ये zero right of the decimal place नहीं है तो ये सिग्निफिकेंट हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं, हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। जैसे ये देखिए, अगर नंबर एंड हो रहा है जीरो में तो राइट नाउ तो ये सिग्निफिकेंट नहीं है, है ना। ठीक है, दो है, दो है, दो है, ठीक है।
अगर कोई नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है डिजिट के साथ तो उसमें infinite number of significant figure होंगे, ये बात पता है आपको, मतलब कि फिजिक्स में पढ़ रखा है हमने ये सारी चीजें। चलो भैया एनटीए प्रैक्टिस टेस्ट में आइए, जल्दी जल्दी इसका आंसर बताओ। 161, 0.161 एंड 0.0161 के अंदर कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, जल्दी जल्दी आंसर बताइए। वे इसका आंसर भी कई जाने गलत दे रहे हैं, शाबाश। अबे फिजिक्स वाली चीजें तो पढ़ लो कम से कम। कभी कैलकुलेशन करनी हो तो क्या करना है देख लो जरा। एडिशन या सब्ट्रैक्शन का जो आंसर देना है आपको सिग्निफिकेंट फिगर में, उसमें उतनी ही डेसिमल प्लेसेस होनी चाहिए जितने के जिसमें लीस्ट नंबर में थे, लीस्ट नंबर में थे, उसका सिग्निफिकेंट फिगर से कोई लेना देना नहीं है। अगर किसी चीज को आप ऐड कर रहे हैं या सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो उसमें उतनी ही डेसिमल प्लेसेस देनी है जिसके अंदर least number of decimal places हैं, उसका सिग्निफिकेंट फिगर से कोई लेना देना नहीं है। बट अगर क्या कर रहे हैं आप, मल्टीप्लीकेशन कर रहे हैं या डिवीजन कर रहे हैं, तो जो फाइनल रिजल्ट देना है आपको वो उतने में ही देना है जिसमें least number of significant figures थे, जिसमें least number of significant figures थे। तो 2.1 इंटू 3.12, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके कोई आंसर देना है तो उसमें कितने सिग्निफिकेंट फिगर होने चाहिए, इतने, क्योंकि इसमें least number of significant figures हैं। और अगर बहुत सारे स्टेप्स हैं, ऐसा ही है, ऐसा ही है, ऐसा ही है, ये सेम सेम सेम, अगर मल्टीप्लीकेशन भी है, डिवीजन भी है, बहुत सारे स्टेप्स हैं, तो जो फाइनल आंसर होगा उसके अंदर वही लीस्ट सिग्निफिकेंट फिगर वाला इन्वॉल्व होगा, लीस्ट सिग्निफिकेंट फिगर, बस वो एग्जैक्ट नंबर नहीं होना चाहिए, एग्जैक्ट नंबर नहीं होना चाहिए। दैट्स इट। ये क्वेश्चन एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का है, आसान आसान से क्वेश्चन है, ये आप कर सकते हैं। फाइनली खत्म।
चलिए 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 चलिए, एंड तक आप में से बहुत सारे बच्चे टिके रहे हैं। मैंने बोला था एंड में देखेंगे हम लीडर बोर्ड, ठीक है। मुझे लगता है आप में से बहुत जाने जो एंड तक टिके हुए हैं उनका लीडर बोर्ड में नाम कहीं ना कहीं तो होना चाहिए, है ना। ईशान सिंह हैं, चिन्मय हैं, सौम्य दास हैं, इरफान, श्रेयस, पूजा, अंश, अनुज, काजल, अनुराधा और भी बहुत सारे हैं। मैं नाम पढ़ नहीं पाऊंगा बट मैं सा-, सामने नाम रख ज़रूर रहा हूँ, धीरे धीरे कर रहा हूँ ताकि आप ज़रूर पढ़ पाएँ और आपको लगे कि एंड तक रुकने का कोई ना कोई फ़ायदा तो डेफिनेटली हुआ है। धीरे धीरे कर रहा हूँ ताकि आप, आप तो पढ़ पाएँ एटलीस्ट, है ना। मज़ा आया अगर आप यही रिजल्ट में बताएं कि सर हम उम्मीद की क्लास में थे और सर जब हमारा वो लास्ट एंड आया था सर मैं टॉप हंड्रेड में भी था सर। इस टॉप हंड्रेड से तो देखो बहुत ज़्यादा मैटर करता है कि आप neet के रिजल्ट में बहुत अच्छा करें, ठीक है। चलिए चलिए चलिए, है ना, जो एंड तक टिके रहते हैं, अबे बहुत सारे हैं यार ये तो, है ना। इक्विलिब्रियम पढ़ा देना, पढ़ा देंगे इक्विलिब्रियम यार, और बताओ, ठीक है, बढ़िया बढ़िया बढ़िया। एनसीईआरटी रीडिंग करें एक बार, इसको अच्छे तरीके से पढ़ लेने के बाद हर एक क्वेश्चन जो होमवर्क का दिया है और जो क्लास में मैंने कराया उसको सॉल्व करने के बाद आप एनसीईआरटी रीडिंग कर सकते हैं, फ़ायदा ही देगी आपको, बट कुछ खास ऐड होने के लिए मिलेगा नहीं आपको, क्योंकि ऑलमोस्ट जो एनसीईआरटी में था वो हमने सारा इसमें इंक्लूड कर लिया है, ठीक है। प्रैक्टिस कर सकते हैं आप एनसीईआरटी के क्वेश्चंस की, वो फ़ायदा ज़रूर देगा आपको neet के एग्जाम के लिए, ठीक है। इसी तरह से जब क्लास में आए, क्लास के शुरुआत में कितने बच्चे होते हैं वो मैटर नहीं करता, क्लास में एंड तक कितने टिकते हैं वो ज़रूर मैटर करता है, ठीक है। मेरी दिल से यही तमन्ना है कि आप अगले दो तीन महीने अपने आप को बहुत खींच के रखें, बहुत ज़्यादा मेहनत करें, ताकि आपको जिस दिन आपका एग्ज़ाम हो या रिजल्ट आए आपको रिग्रेट नहीं होना चाहिए कि यार मैंने अपना बेस्ट फुट फॉरवर्ड नहीं रखा। आप अपना बेस्ट फुट फॉरवर्ड रखेंगे, आपका बेस्ट फुट फॉरवर्ड रखा हुआ आपको सिलेक्शन दिलवाने के लिए काफ़ी है जी, डेफिनेटली काफ़ी है, ठीक है। Thank you, thank you, thank you so much, ठीक है। नोट्स आपको ये मिल जाएंगे पीडीएफ फॉर्म में ही, हमारे, अ, pw के ऐप में umeed 2024 में जाएंगे, उसको सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करेंगे आप, ठीक है। सब्सक्राइब, सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करेंगे, यस <laughs> ठीक है। neet के एक्सपेक्टेड क्वेश्चन दे दो, मैंने बताया भाई, मैं क्या एनटीए खुद बता रही है कि ये क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करके जाना, वो मैंने आज क्लास में कराए भी हैं, ठीक है।
चलिए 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 फिर मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। Thanks for giving us your time. Thank you बच्चों।